कि आप यहां पकूछ टांब की लिए ही अच्छे लगते हो हम यहां रोज रोज है लगते हम आपको सासरे बीजते हैं हम इसी बरती के अंदर आपको सबको भेज़ दें पीछे रहोगे तो तकलीब होगी आपको ठीक है तो आज मैंने शुटी है और सुपर सुपर आपसे तोड़ा मिलके चला जाता है ठीक रहेगा ना चलो तो पुटेंगी क्या बन है यह अच्छा मैं तो पड़ों करों के बहुत बहुत धन्यवाद है ऐसे टाबर मिले हमको इतने सज्जन पूरुष है का दुनिया में देखे आपने कहीं तुम तो निक में हो तो टाइम पे नहीं आते हो यह होता दूसरी बार पढ़ाने आने के भाइदे है आते आते चूस इंस्टाट वे सोचो आमें 11 वजे तक पढ़ाओंगा आज हाँ हाँ चलो तो आराम से जहां बैटे कोपे किताबे बंद करके बैटो दो डंगी चीज़ें पढ़ते हैं लीकिवी चीज़ें आप एक्जाम तक तो आपको वैसे याद याद नहीं रहेगी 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 क्या अब दिमाग के उपर बढ़न नहीं होना ची आतारी कित लगां श которой Tao Chicago आपके जो जिके किकी सम आता तेंघ्याइड किसी भी सब्जेक से किड sounds अवाज बंद करो अब यारा बजे तक खाली यावाज मेरी आनी चारिये उसके बाद तो अनूसरा और वैसे भी नहीं है किए आपकी ठीक है तो ग्यारा बज़े थे एक तम आप सांती पर यह बैठे होगे ने तो मैं यहां से हिलूँगा ने आप यहां से हिलोगे ठीक है प्यास लगी तो भी यहां बैठे रहोगे भूग लगी तो भी आप यहां बैठे रहोगे चाही पीने की इच्छा है तो भी आप ऐसे मा बैठना पड़े हम फिर से अगली बार आके यहां पर बोलेंगे हैलो अच्छो फिर आपकी वही पूरानी सखले दिखें कि हमको अच्छा नहीं लगेगा हम चाहते हैं यहां पर हर बार सखले चेंज होती रहे ठीक है आप它 बोलेंगें हैं एक उस्ट्री टाया एक पॉलेटी होता है एक एक इकोनुमिक्स उता है एक जोग्रोपी नहीं शीचाए Ο कि अब सब्जिट किए दिए अपने बात करें तो इस्टी की बात करें तो इस्टी अपने इंडिया की पड़ें और मेने लगें लेकिन बात में बता चला के कि इतने आये आई नहीं मैंने आपको पॉलिटी पढ़ा ही पॉलिटी का मतलब है कि भारत देश के सविधान कि भारत देश के अपना नागरी गो तो भारत के कानून आपको पता होना चाहिए पर कोई क्यास होता है तूप अपने रिज़न ये हैं और जै भाई चाल तहdern तो आपको आपको Cayce कॉण्य क्यार महां रहाएगा ते लेकर करें तो हिमास प्रीम जा सकते हैं पिर आप जाओ कं़ित बैस पर इस चैनल है इसलिए मैंने दंग से कहस नहीं लड़ा, आपका कहस मैंने लड़ा, आप मेरे उपर इंजाब लगा दोगे, तो ले हमारा वकील बिग गया था, और आप यह क्योंगे वकुद बिग गया, बुंडे लगों की कहते हुए, इसलिए खुद का कहस आजमी खुद है, नहीं है, तो पॉलिटी का मतलब यही होता कि भारादेश के कानून पढ़ाई जाता है, इसमें भी करीब 6-7 महीन है, लगते हैं, लेकिन मुद्धे की बात यह है, कि आपको किशन की तो पूचेंगे, यही पूचेंगे, बीस ही पूचेंगे ना, इस बीस में लिख तो दो किशन मैट्स के आएंगे, जो आप सब करके आजाओगे, और आठे किसन के पूचेंगे, रिजनिंग के, और देश एक आसान-ासान किसन के पूचेंगे, जी के के पूचेंगे, आप कभी यूटूब पे मुँ तो नहीं मारते हो, कि यह इंपोर्टेंट चीज है, कोई आता कि, मै इसाम अज ए, मैं आज एक्जाम आगा, माम आहिका किना क?」 यह इनक्ति को किसे पूचेंगे से इस ब्यूच इस परकार में इसनिते हो कोई कमंड हो ठीक है वो यह कहते हैं कि हम चीजें पढ़ा देते हैं जो आपको एक्जाम में पूची जाएगी तो अभी लेटेस्ट मैंने एक साल के एक्जाम देखे जितने भी परकार के वे उन सबी के अंदर सेंसस जन करना के हर बार एक किसन पूचे जाते मैं हर बार पढ कि एक बात बताओ मैंने चनन गरना कर रही बाना की मैं सरकार हो ठीक है और मैंने चन करना कर मैं उससे आप कोपलेशन कंट्रोल कर लोगे कंट्रोल या ना कंड्रोल वह तो आपक्या आत में भेचे नड़ोगे आ देश के अंदर संसादन सिमीत है जमें सिमीत है इसलिए आप हैसाब से चलना जैसे अपने पैसे घर्च करता है न आपके बास 1000 रूपे हो और आपने 2000 रूपे घर्च कर दिये इसका मतलब क्या हुआ तो वैसे बारादेश के यदि आपको आज भी ये पूछ ले क्या जंड करना हर कितने साल में होती है दस साल में होती लेकिन कोवीड की वज़े से यह आंक रहे क्या होगे पाज पर गपाता ह्भी बारादेश के मिनिस्टर जनगना कर रहे है, कोर्से बारदेश के राष्टपत्ती परदान मंत्री आपका काम था टाइम पर क्या करानी थी जो कि सब्सक्रान के दोरान भी वे था जितने भी पखार के गेम थे सब्सक्राइब करा सकते थे लेकिन इसको जादा जरूरी नहीं समझा और लोकसबा इलेक्शन 2024 को और इससे पहले बंगाल के चुनाओ रजस्तान के चुनाओ मारस्ट के चुनाओ जो भी इतने भी चुनाओ आई उन्चुमा चुनाओ को क्या दी ज्यादा इंपोर्टनेस दीख किसकी बजाई जनगर्णा के उजाई चलो अब आपको लगना के सब्सक्राइब कर दोजार के अंदर हुई ती लेकिन आज आपको बैटे हैं क्यों आपको किशन पूचे जाईंगे सब्सक्राइब जाएंगे कुछ चीज़ें कि यह तो जो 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 सालों तक वह चैंज नहीं होता है जैसे भारत देश का पहला प्रद्ण मंत्री क्यों था एक आप चेज़ सकते हों इसकी संस्ताब की इस्ताब नहीं कर सकते हो उसको बोला जाता इस्टेतिक रएंदर वारत देश का परदान मंतरी कि पहली गर्भारत की पहली मुर्या राष्ट पति कि न्र आपएश्चफेत position कर सकते हो आप ठाण के भी चैंज नहीं कर सकते इसको बॉला जाता है इस्टेटिक जी के जो एकड़म फिक्स है रहता है उनी में से एक टॉपिक है जिसको अपन क्या कहते हैं सेंसस जन गंड़ना ठीक है तो आईए सबसे पहले अपने बात करते हैं यह जन गंड़ना इस परकार से करी सारे बच्चे बता नहीं बाते हैं इस परकार से एक वाईसा बाते हैं इस परकार के एक सरकार थेला दे देती है और फिर वो कुछ आँग्ने लिखके यह जो जन करना होती है वो लगबग सही मानी जाती है जहरत सरकार के 2011 के अंदर आमने जन गंड़ना खराई थी तो कराने के लिए उनको मैं सच्छा ही बताऊंगा बुंडे के लगए कि साफ पड़े लिए कि आजमी और 15-15 टापर करके बेटे हो लोगों को ज्यान दे रहो अच्छा नहीं लगे करना इसलिए एक डाटा नहीं होता है आंकलन करा जाता है चुनाओ का सर्वे होता पता आपको वो चुनाओ से पहले जिसको अपने एकजिक्ट पाल कहते है जो चुनाओ के नपीजे से पहले आता है बतगा जाता है कि इस पार जो भ१ूमत है वह किसका आने वाला है तो क्या वह एकसे होता है नहीं होता है लोग सब्सक्राइब पहले यह roadmap सरकार इकटन करें दुट के लाकेर नाइध करणे कि अधरा है वह को एकति के अधरा में सब्सक्राइब करद सब्सक्राइब जो है कि इस पूर्प में सेुब्स क्यों सारे नाच के लिए तो इसका मतलब क्या है आपने कोई ठान रगा है क्या जो जो सर बाते कहेंगे ऐसे कानों में अगुले नाल के बैठेंगे क्या दिमाग में सुना ही क्या देते हैं टीचर आ रहे बारा बारा गंटे परवचन सोना रहे फिर भी आपन सुन नहीं रहे है तो घलती किस्किया है में से कही कही है आज कल पड़ा ही का है लोगों नने दंदा Carm Calcula हो और पर अबसे दिया है उसका आपका क्नेक्शन खथम च्राफ, च्राफ, चेर के फिखा दॆ को में बिए खोल लो कि अठिया थाला, आपको यह फ्लीड पता चल जाएगी क्याँ जूस धंड़ाता ही होता है यह ध्यार क्या ध्योस धंड़ा हो गया गई इसको नई बात पता साफ के जूस पहले सा होता है कि कलास मेटों बहुत सारी नहीं चीज़ें को मिलेगी आपको साही ठंडी होती है जूस गरम होता है हाँ तो इधर ध्यान दो भारत के अंदर जो लास्ट बार जो जन्गर्णा हुई थी सेंसस हुई थी वोकब हुई थी लेकिन याद यह रखना है कि वो कौन सी जन्गर्णा थी पंधरवी अब बात यह थी कि पंधरवी मतलब इससे पहले सरकार ने कितनी बार जन्गर्णा करा लिए थी चवधा बार वोग जो लास्ट बार कर रही थी counting वो कौन से नंबर की थी जी 20 के जो सब्मिट है वो निश्वय नमबर का है इस गैम का यह नमबर है उसी परकार जो जंगर्ना का नमबर था वो कौन सा था यह पन्दरवा याद रखना कि 2011 के अंदर जंगन्ना कर रही थी वह याद रखना और उस टाइम जो आपके पास में जो कमिशनर भा उसका नाम क्या था डोक्टर सी चंदरमोली उन्होंने यह जंगन्ना कर रही थी जिस परकार इलेक्शन कमिशन होता है उसी परकार यहां पर भी एक चेर्मेन बनाये था क सवतंदर भारत की यह सात्वी जंगन्ना थी अब दो चीजें याद रखना आपको पूचा जाता कि 2011 के अंदर जो जंगन्ना थी वह कौन से नंबर की जंगन्ना थी तो दो आप्शन है एक तो भात आजात कब वह ता 15 आगस्त है 1947 को उससे पहले क्या जंगना नहीं होती थ अग्रेजयों का था अपने देश के कानून नहीं थे अपने कुछ भी चलती नहीं थी लेकिन जंगन्ना पहले भी होती थी और जंगन्ना बाद मैं भी होती थी अब इसका कहना है कि क्यों यह पंदर भी जंगना थी कौन सी 2011 कि लेकिन यह कह रहा है कि भारत आजा दोने के सिधा पूचा जाता कि यह कौन सी जनन गणना तो आप कहते हुआ और आगे आई कि सोल वां लेकिन भारत देश आ जा दोने के आप अराम से बैठ जाओ पैस ठीक है और यदि आपको सच में ही लिखना है मैं तो कह रहा हुआ रहा हुआ है ठीक है आज भारत देश के अंदर आश्टपती है परदान मंत्री है पहले यहां पर ऐसे होते थे लोड जो सरकार को जो देश को चाहते थे आज अपने कहते हैं त आपको क्लास से बाहर रिकाल दूंगा आप ऐसे नवर्म लिखेता हैं तूं कौन सा लाड साब है वो लाड साब होते थे जिसको इंग्लिस में क्या कहते थे लोड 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 इंग्लिस का वर्ड था अपने देशी लोगों को आता नहीं था लोड को चैंज करके लाड और मालीजिए यहां पर जो भी आपको आमदनी औरी कुछ भी हो रहा है मालीजिए 10 कुटल यहां पर कुछ भी हुआ है ठीक है उनमें से एक कुटल आप रखते और 9 बाद किसके पास जाता था अंग्रेजों के पास जैसे माल लो आप में 10,000 रूपे कमाते हो तो 1000 रूपे तो किसके पास जाएंगे अंग्रेजmetros मतलब इतने गुलाम अहां थे मंतलब मेनत करते थे पैसे किसके पास जाते थे ठीक है तो सरकार टेक्स में क्यूंजे इनकम इंकम इंक्स पीडिंग क्या है आपको इतने क्यी था हम सिरेट से सान से ऑफर यह रूपे कमाते हो तो उसक पर रेट कितनी लगती है कर्टी पसेंट यह नहीं नहीं यह ताना सही नहीं भारत देश को चला ही रखने के लिए आपको टैक्स देना पड़ेगा पड़ेगा जैसे सरकार रोड़े मना रही है जितनी जैसे आप एमस के अंदर लग जाओ गए यह सेलेरिया कहा साएगी यह फ़ना रही है इसके पैसे सरकार के बास न के पास प्यास आ रहें है अपन सरकार अपशा पैस लिभास नहींसाश करते हुए और M से बड़ा कोई होस्पेटल खोलो तो ऐसा कुछ भी नहीं से बड़ा नहीं खोल सकते हैं लुनिया में बड़ा कुछ भी नहीं आपको पता हिंद्रा गांधी की सरगार थी उस टाइम किसी नहीं यह सोचा नहीं था कि एक छोटी सी पार्टी वीजे भी सरगार ऐसी है कि एक दिन कांग्रिस को खतम कर देगी सोचा कभी आपने जैन सी माने से पहले कि सोचा मेरे साथ मिस पढ़ने होगे नहीं सोचा ताने फिर भी पढ़ी रहा हो ना यह जैसा सोते हैं वैसा मुझ भी नहीं होता है तो यहां पर द्यान दौब यह कर रहा कि भारत के अंदर पहली बार जो जन्गरना कराई थी वो कि अपर रही थी अटारहसों बैतर कंदर सेवंटी टू में वो किसने कराई थी लोड वह यह दिखने में ऐसे खुंकार आदमी थे जिनको आप याद रख नहीं सकते लेकिन यह मैं इस्ट्री बता रहा हूं जहां से अपने स्टाटिंग करी थी अगला कह रहा है भारत की पहली निमीत रूप से पहले ऐसे एक बार जन्गरना कराई थी एक तो हमने ऐसा करा यह क्लास है इसमें एक दिन रेंडम ली इस बच्चे को वैज़ा मैंने का गिन क्या बच् जोगो चैन नहीं आ रहा है तकलीब क्या है तकलीब जोड़ी जाएगी तो यही था पहली बार एक बार जन्गरना कराके थी अठारसो बैतर के अंदर उसके बाद लगा तार जन्गरना कप स्टार्ट कर दी थी 1881 के अंदर आपको यह पूचे के निमित रूप से लगा ता 1881 के बाद में हर 10 साल बाद में जिसके पीचे एक एक लगावा ना वहां वहां उन्होंने क्या कराई थी जन्गरना तो इक यह परकार जन्गरना होती है याद नहीं रहे जिसके पीचे पीचे एक लगावा वहां वहां पर क्या हुई थी जन्गरना हुई थी लेकिन यह पुचले के पहली बार ही कब हुई थी तो पहली बार तो कब हुई थी यह मैं बार बार इसलिए बता रहा हूं क्योंकि option के अंदर यह year भी आएगा और option के अंदर यह year भी बात किस ने गलुए तिलोड बींच करेंगे आ यह काम बढ़ते हैं अपन जन्दगरणा करा के देखते हैं पॉपलेशन है कितनी ऐसा तो नहीं होगी और यह संग की सूचि का विश्य है यहां पर ध्यान दूआ संग का मतलब क्या है किन लेस्ट है संग का मतलब होता है के अंदर सरकार आधे और एक होता है संग और एक होता समदी सुची समदी को बटा सेंटरल थे इस padres में अभी कितनी गवर्ण। और जानाँ आपन बैटा ये तो राजतान की सरकार चलती है और वहारत थे संटें की संटरी सूची का विषए है कभी ऐसे मिदो के ये य्यूंे कि प्हारत के आपको पूच ले तो आप ध्यान रखना यह काम किसा होता है सेटल गवर्मेंट का लेकिन आगे प्रेकेट में लेखा कि जबकी परिवार नहीं हो जानते हो फैमिली प्लानिंग वह जो हिस्सा है वह भारत की सरकार और स्टेट की सरकार दोनों का विसे हैं मतलब वहां पर सरकार दोनों सला सकती है लेकिन यहां जन करना काउंट कराना काम किसका है और भारत की सरकार का जिसको अपन कहते हैं सेंटर गवर्मेंट यह मैं सारी पीडिये बहुत दूंगा जिसको एक बार यह दिया आपको टाइम मिले तो आपड़ लेना नहीं मिले तो एक बार मेरे को याद करना एजन करना आपके फिर से याद हो जाएगी एक छोटा सा आप से क्यूशन पूच लूँ यह कहरा कि भारत में परतेग वरस में निमीत रूप से जनगर्णा कब होई थी यह कहरा आठवी दसवी बारवी कब यह कहरा कितने साल में एक और होती थी यहांपर आप 10 रगो गया क्यूशन सही हो जाएगा यह कहरा कि भारत में परतेग 10 वरसों के बाद में हर जनगर्णा होती रहती है चलो अगला क्यूशन देखोती है कहरा कि भारत की जनगर्णा 2.011 में शुटंतरता के बाद राष्ट गौन गणर साटवी नोसी न्वी फjekt पनरी स जुन से तुमरता को इसको में हटा दूँ तो कौन सी जुन कर्णहीं 15 और भारत में सालिज एक और प्हारत की पहली जुन करना आप मेरे को बता हैं कि Anandarと思います लेकिन भारत देश आजाद होने के बाद पूछ क्या रहा है यह सवतंतर भारत की पहली जनकरना अब अब यह अनुमान कैसे लगाओगे यह यह अनुमान ऐसे लगो भारत का देश आजाद कब वह था पहुअ है 1040 हे इसके पीचे एक नहीं इस के पीचे एक नहीं थी पीचे साहगे है तो घमाने का hundreds落ब शॉब यह उजाते तो थांस तो इसके पीचे में एक-एक प्रेंश की तइक हो जाता यह आप कहते हैं तो फिर भी ऐसा आजाता तो फिर उनसे अगली बार पेपर ही नहीं बनाएंगे आंदोलन कर देंगा हमारी मांगें पूरी करो जिससे पेपर बना रहे हैं उनको चेंज करो ठीक है और पेपर बनाने वाले पड़ने लिखें आद में होते हैं पता ना आपको प्रफिर भी ऐसा किसन आगया तो ऐसे गलत किसन कैसे आ सकते हैं अगला किसन यह कह रहा है कि भारत में पहली जंगन नहीं कब हुई थी आप मेरे को बताओ क्या भारत में सवतन तर्ता की या भारत आजादी की कोई बात करी यह तो पूछ रहा कि हमने जब पहली बार आजात का बुदा तो यह आजादी की साल से पहला है लेकिन यहां पर क्या करा ली थी इन्होंने पहली बार क्या आप आप शीर आपशन सही है नहीं ने बोला था कि हमारी जंगना हमारा क्या है बहुत इस यह है आठी को और यह चलो में दोन करते हैं तो आपका बेश इस दिन इस रीके आप को पढ़ा नहीं से अच्छे तीचिव करया नहीं यह प्लूंगे की थी यह पहले बाद में तो आप हमको देख लोगे आगे थोड़े दिन बाद हमारी कुद्धी पवर भाई साथी तो अपने यह देखते हैं कि अपने कितने आगाता है उसके बाद मीटर के बारे में सोच आए बाद में सोचोंगे पहले सोचना बढ़ेगा कि पनीर में कौन कौन सी सब्च् चटनी किस-किसी बढ़नी और मिटी मीटर की बना निए प्लानिंग कब की होती है पहले के मुद्ध होता है ऐसे होता है कि आपने घर का बजेट है ना साध्य करने का 50 लाग तार लेकिन बाद में तब बढ़ने वह तब पता चला था कि वह तो तो तोड इतने शेक बीड थी वह भी बिग और बिल बनके डैट गुरोड का ऐसा होता कभी नहीं सारे प्लान पहले से होते हैं इसका मतलब पहले से मुद्ध किलियर होता है कि यह चीजे अपने लाने बाले हैं तो जब सरकार पॉपलेस्टन को कंट्रोल करती तो उनके पहले से क्या होते हैं उमुते हुते है तो यह ख़ते हैं कि हम जवगों कौूंट केरेंगे हो कि घर के वह यह को पढ़िए हैं इसलिए नहीं जाता कि तकि आप सारे के सारे नौकरी लग़ेंगे तो वारत lle बारेत के अंदर हिस्से दारें नए जए लगने बाढ़ों की जादा उती है आप तो सồngडी कुछ लोग क्या है एंख हैं के सामने एंशी बड़े उस्पटिल खोलेे खेडिक है करें च़ों यह पर लिलोमेटर के दाइरे कंदर दोन कितने लोग रहा है पूरे भारत का निकार जाए गागा अंत्क्री है डिल्य क्या है तो वहां पर कांद है यह कहते हैं एक किलोमेटर के धाइरे के अंदर कितने लोग रहते हैं उसको आपन कहते हैं population density जिसको बोला जाता जन संग्या घनत्वे अगला है आपका सेक्स राइशियों है कि देश के अंदर डबले डबली地方 होना चीए बड़ाबर बराबर बड़ाबर और फमेल को यूखा चालिभ livres अभी आलां की जनगर्णा तो ही नहीं है लेकिन सरकार के कुछ पिछले साल ऐसे किसी ने कुछ अनुमानी डाटे निकाले थे जिसके अंदर यह बताए गया था कि लड़कियां अब लड़कों की तुल्ला में कहां जा रही है आगे मतलब पॉपुलेशन के अंदर तो यह फिर से दिकत आएगी फिर लड़कें किसे साधी करेगी फिर से चोरे कासों कम दीख रहे हैं फिर से त्यारी कारनी चोड़ देगी बोले अब बताओ जाएगी कहां वो पिते दिन साधी नहीं और इते दिन तो चोरे पट क्यो रहे थे इस लि प्रियास करेंगे उनके लिए अनके लिए क्या निकरेंगे योजना निकरेंगे बोले लड़कियां पेदा होगे तो हम आपको 10,000 रुपे सब्यों से लिएजरे हैं सकार के अगले ये कह रहा है क्या है कि हर 10 शाल में कित्री जंस बढ़ी जैसे अपन हजर्यंबर यहन अगली जंगृजुटिए बोलो सुने ग्यारा अब एक से 11 जनगर्णा थी नहीं कुछ 17% के आसपास बढ़ी थी तो जब अगली बार जनगर्णा 2021 के अंदर हो रही है और 21 के बाद में कब होगी 31 अब आपने कहते हैं कि यहां पर 25% बढ़ रही है और यहां पर 35% बढ़ रही है तो इसका मतलब आप सरकार को समझ आना चाहिए ठीक है अब सरकार को यह समझाना चाहिए एक बार इंद्रा गांधी जी ने क्या करा कि आज में को पकड़ो सब के नस्बंदिया कर दो टापर पेदा नहीं करेंगे और पोपुलेशन कंट्रोल नहीं हो रही है इंद्रा गांधी जी को किस ने आइडिया दे था बोले पोपुलेश खादम होना थे ताना सही होती है आज अपने भारत देश के अंदर कोई भी ताना सही लेका आएगा अपने सेहन करेंगे क्या कुछ लोग ऐसे कह रहे हैं कि वीजे भी कहले कि इस पार हमारी इतनी सीटा आई तो यह करें हम सवीदान के अंदर संसोधन कर देंगे सवीदान करेंगे तो यह बात कर रहा है तो यह बात कर रहा है तो यह कह रहा है कि इस परकार यह दी कुछ पॉपूलेशन भड़ी है तो हम इसको कंट्रोल में लेकाएंगे कि पहले इतनी थी तो अभी कितनी होने चाहिए पहले सत्रा परसेंट बढ़ी तो अभी कितनी बढ़नी चाहिए इतनी बढ़नी चाहिए या इससे कम बढ़ने चाहिए जादा जादा बढ़ेगी तो खत्रा है कि नहीं बोलो है अगल कुछ इलेक्षन आएंगी दोज़एंगे तो हम महीलाओं को आरेक्षन देंगे और 33 पॉइंट के कुछ आसपास महीलाओं को चुनाओं में खड़ी करेंगे लेकि यह कह रहें कि यह कब करेंगे पता है पहले हम जन्गंणा करेंगे ऐसे दो हमको पता कैसे लिगा महीला है कि अगला है आपके पास में यूटी का मतलब जानते हो जिसको अपन क्या कहते है यूणियन टेरेडिए जिसको कहता है कैंदर सासित जांपर कैंदर की चलती है तो मेरे को बताए केंदर सासित राज्य कितने भारत में आठ राज्य है और तो याद रखना 28 राज्य है और 8 तो यूटी का मतलब होता है वहां पर रहां पर उसी स्टेट की चलती नहीं है ठीक बात है किया वह सुख चोटे छोटे लागे जैसे दिल्ली है दिल्ली आपको बताए जोदपूर की बात करें नो पर यह जोटपूर शेर थोड़ी है जोटपूर के अंदर गाउं भी तो ह वोग जोत्पुर के अंदर बाओं के अंदर बढ़ा रहे हैं इसलिए कम टाइम के अंदर उन्हों कुद की क्या बना ली रास्तार नमणों इतना बड़ा है इधर जैस्नमेर रहा है उदर बाश्वारा दूंगरपुर काँ भूमे आदमी बड़ा सकता है बड़े ही नहीं खुद की सरकार इसलिए क्योंकि वो छोटे इलाग है यह से महर को रमेशर को यहां चुना लड़ना पड़े आपके सामने ही तो हम दोनों रोज आएंगे रोज अपना परजार करके चला जाएंगी क्योंकि आप लोग इतने हो इतने ही यही पूरी बोगित की कोटी में परज यह रहेंगे यह बारदेश का नक्सा तो आपने देख रहे होगा यह नहीं देखा है ओके ठीक है और इस नक्से के अंदर आप देखोगे अब मैं बता दूँ आपको यहां पर देखो आप सबसे बड़े-बड़े राजी दिख रहे हैं कुछ आपको राजिस्तान आपको स महारस्ट और गुजरात को यह आप लग-बग-बग मान सकते हो कापी क्या है जो बड़े हिलाके हैं वहां की वोपुलसन जाता है वहां की लोगसाभा की सीटें जाता है वहां की जंगरना करोगे तो लोग ज्यादा पाएंगे और वहां की चाई विजान सभा की सीट दखो कि लोगसाभा की सीट दोह रहें कि लोगो स्का इसलिए आपकर को जादा की सmb से जदा जो अपने हैं लोगसाभा की बात करें तो सबसे ज्यादा सीटें की बोलो मुष यूपी हैं ज्ड cooked jealousy ने लेकिन यह बड़े सीते लेकिन है यह बढ़ा हिलाका है तो ठीक है यह बहुsch के कुछ क्या है बड़े बड़े इलाके हैं अब देखो यह कह रहे हैं कि हम पॉपुलेशन की बात कर रही है कि 2011 के अंदर हमने जब पॉपुलेशन को कंट्रोल करके देखा था तब हमारी जंगरना कितनी थी जिसको आपन कह रहे हैं 121 को करोड आज भी कुछ नेता जब बास अबादी वाला देश पता ही ना अपन कैसे हनुमाल लगा सकते हैं के 121 क्रोड से 500 क्रोड हुए या भी यह तो अपना भारत देश का पहले कि इसको काड़ उटा के देख रहे हैं कि जब यह जन सेंग के बढ़ाने में पहले आगे थे तो अभी क्या है आगे ऐसे पिछली स वेवसाइड के आंक्रों के मताबिक यह बोला था कि चाहिना को पिछे रखे वार्त कौन से नमबर पे आगे हैं है वर्ट के अंदर पहला नमर किसका रहा है बारत के शाइना को आणा को गाउट करें कि क्या दूए लोग ना पच्चे पेदा करें बहाई कुछ नहीं वहां तो पीचे रहेंगे जनकन नहीं हम चाहिने से कहां निकलेंगे अगे उनों चाहिना क्या रख दिया आगे बोलत चाहिना की टेक्लोजी है इन चीजहों के चाहिने से निकल नहीं पाएंगे क्योंकि हमारा जोर नहीं चलता है लेकिन पूपूलेस्ट में आपको पूछ ले भारत के अंदर क्योंकि अभी एक्जाम के अंदर थोड़ा दिन पहले पूचा के बारत के जन संक्या कितनी है हैं 2011 के नुसार पहला option के अंदर यह लेका था 140 क्रोड दूसरे option के अंदर लेका 500 क्रोड मोदी जी की रेलियों में सुन तका था 500 क्रोड जेब दिए ठीक है तो इसका आज भी आंसर कितना रहेगा आपको 151 क्रोड अगला कह रहा है वारत के अंदर सर्वात दिक राजिये ऐसे हैं जिनकी जन गणना क्या है यूपी महरास्ट्र और ब्यार मैंने का बड़े राजिये जन से क्या रहेगी ज्यादा यूपी की जो 2011 के अनुसार लग बग जो जन गणना है वो कितनी है खाली 19 क्रोड यह पॉइंटा के अंदर है मैंने आपको मोटे तोर पर बताए क्योंकि बागी किसी भी राजिये की जन गणना 19 क्रोड के आसपास है नहीं तो सबसे ज्यादा जन से क्या का पर है यूपी के अंदर और वो कितनी है 19 क्रोड और मारास्ट्र की जो जन से क्या है वो लगबक कितनी है 11 क्रोड और वियार की जो जन से क्या है वो लगबक कितनी है नो क्रोड यह पॉइंट आपने बले शेतर पकी दस्टी से बड़े दिख रहे है पर इतने बले हैं टाबर पेदा करने में कहां पर है पीचे है क्योंकि आपने पास पैसे कि धあ यह स्लिए क्या कर रहे है कम कर रहा है टाबर ज्यादा पीश्चे क्या होंगे जदा होंगे भी रसतान लेकिन फिर भी यहा पर घया को बीर क्या है वियार ने तो खार-घार रखी तुम बड़ने हो हमसे आगे जार हो बाकी मेरे बड़ने हो नो बागिये का काम नहीं है लेकित तुमको वैसले मैं Лomund को दारे के अंदर ये जन्कन मन मैं तुमको आगे नहीं जाने दूँगा यह तो मेरे यह ़ान थका है सबसे जादा पॉपूलैशने कंदर नहीं नहीं होगा तो आफ सही क्लिए किसको करोगे जब यह दोनों ही नहीं होंगे तो किसको क्लिए करोगे पियार को क्लिक कर दो ग्राइट बाद आज जब यह कह रहें नियुन्तं लकडवाड़ी आदमी वो लेटाबर हम कम पेदा करेंगे लेकिन उनको कौलिटिऑ पूल आदमें बंगे अच्छी शिक्षा देंगे अच्छे कपड़े लएगे अच्छे संस्कार देंगे यह वह लोग है यह वह लोग क्यों है बता है कि है। कि चोटे हैंक मिजुरब बड़े को भारत केका हैं चींग बड़ा पीयार है इसको शिक्म को बियार से कुछ शीक आती है लेकिन फिर भी एसी के नहीं रहा लेकिन यह सीक रहा है कि यह ख्याबादी इतनी बढ़ चुकी है ताकि इन लोगों को अच्छी फैसलेटी मिल नहीं रही इसलिए इसमें लकड पहले ही आगे कि हम टाबर क्या करेंगे कम परदेश की है सबसे ज्यादा कुन से कम जंसी कि है ंसब से चमाइख की किरेंगे जो फ़ाद कि है ऑनराशल परदेश यह सबसे जादा भारत देश रहादरिए कंद्र सबसे कम फपूलस किसी है इससे थोड़ी सी बड़ी किसकी है नौलाग क्या असपास है इसकी और इसकी अरुनाचल परदेश की ये तो छोटे जो इलाके होते हैं ना वहां की लिटरेसी रेट दे अगनाम ऐसा साख शरतादर है वो भी ज्यादा आएगी क्योंकि लोग कम है तो कम लोगों को जागरू क जा सकता है अब कम लोगों को पढ़ाया जा सकता है तँछ 살아या तो नहीं सरकार बेंगे और अपने के स्थिरना ओला है कम वड़ा है अब इसके उपर क्योश्ण करते हैं यह कह रहा है कि भारत का सरवातिक जन्सिंग क्या वाला राजी है और ऑप्शन में से होना चाहिए कमिलनडू राजिस्तान यूपी करेक्ट बाद है यह थोड़ी याद है इसे को पर पांच यार क्योश्ण करते हैं यह तो गया चलो अगले किसन यह कह रहा कि 2011 के जनकर ना करूं सार किस बारत के राजिये में उत्र परदेश के बाद दूसरे नंबर पर यूपी के जन्सें क्या कितनी थी 19 करोड़ और माराश्ट की 11 करोड़ और उसके बाद 9 करोड़ अब कौन सा इसमें से कहां पर लिखा है टार है और यह क्या है यह किया है उन्युक्त की जैन्सें क्या सिर्क पांच राजियों से आती है 5 राजिय जो बड़े बड़े माराष्टर में सबसे ज्यादा करेंगे और उसके बाद राज़तान में सबसे ज्यादा करेंगे अब जब यूपी के अंदर जब वीजेपी की लेर चलेगी तो असी शीटा आई पड़ेगी यह यह जा रहा है कि भारत की आदी जनसें या फिर पांच राजियों से आती फैट बातें यह कहता है कि वें या यह वेस्ट बंगाल यह उन मेंते जाद़ां के टोढ़ा राजी है प्यो undertर की रही है के समीसरत आद सबसे क Hij एक नम्र फे कोड़ है के रहों वहां पर जो लिए पड़े लिखे लोग यह कह रहा है कि आप मापो की कैसे जैसे लिट्रेसी रेट है आपके डोगों को मापोगे चोटे-चोटे जो जिंगे होते ने टाबर जैसे इस बच्छे के आच चोड़ा हुआ आप तो गये होंगे हम तो पांच चाह साल के गए थे पहले कहीं दिन पहली क्लास मेटे थे फिर अच्छा तो लेने लगा फिर हम दूसरी में बैटने ही स्टार्ट हो गया और फिर गई दूसरी में थोड़ी एबीसीड एबीसीड लिखके शिधे तीसरी मेटेथे हम तो ऐसे ग्रोथ करते थे हम रिचल का वेट नहीं करते थे क्योंकि सर्कारी स्कूल में जाते ते वहांपर कोई क करना होता नहीं ग्राउन में वह खेज़ी आर पेट बहुते होते थे उसे बागे दूसरे के नीची ते बैठना होता था रिचल इतना फास्ट आथा भाईशा पूचो मते गारोंने पूच रहने के कौनसी गलास में पढ़ते हैं हमारे लिए कहना मुश्किल हो जाता काभी त साथ साल से अधिके लोग होने चीह किसको मगने के लिए लिटर सी रच शरत आडर यह साथ साल से यह किसी भी पासा में समझ सके या फिर फट सके या उसको समझधर हां ममाना जा सकता स्थाल का आदमी बॉल सकता है कि जंद। ने रहें यह कि है कि Running सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसको पॉइंटों में याद रख लगाना 74.0 मतलब सो लोगों में से लगबत चोतर लोग पड़े लिकेवे हैं जो बचगे 26 लोग वो क्या है आण पड़े हैं तो यहां करे खराब तो नहीं आखने क्या है अगली जंगना होगी जब भी होगी 24 साल में कभी ने कभी तो यह कराएंगे तब यह देख लाना लगब यह 85 को क्या कर जाएगा क्रॉस कर जाएगा ठीक है लेकिन अब यह कह रहे हैं कि महिला कितनी पड़े लिकिए पड़ें लिकिन पहले पता पहले लोग ऐसे बैदस करते देंगे लड़की और वो पैसे लगये किसी और रेड़न किसी को और को मिल रहा है ये तो वह बात हो गई मतलब बिजनेस मैंने करा और रिटन इसको मिल रहा है मैंने एक चाही की धड़ी खोली महीने के 54 रुपे उकमा के देरी उसका सारा इन्वेस्टमेंट किसका था मेरा इसका रिटन किसको जा रहा है इसको पहले लोग दिमाग बहुत लगाते थे लेकिन अब चाहते हैं, के उलाद हमारी है लडकों को, लडकियों को, दोनों को हम क्या करा steep बढ़ाएंगे ताकि के लडकी लगने के बाद लगने के बाद है लोगों की शेवा करने के लिए यही बाद मेरे को इंट्र्यू में पूचाएगा तो आप क्या कहोगे बताए कि लोगों की शेवा करने के लिए यही बात मेरे को इंट्र्यू में पूझे ना मैं सिधा कहूंगा पैसे कमाने के लिए ठीक है सेवा होती किसे बीना पैसे के कोई भी सेवा मैंने कह दिया कि बच्चों को पढ़ाऊंगा इसका मतलब एक सेवा है पैसों के बदले में सेवा होती है सफोगाट में कोई सेवा होती क्योंकि आप जिन्द कीम क्या कमाना चाहरे हो पैसे कमा क销प घुड़ा का फुछ रहना चाहर說 एक ऊस्овर चीच चाहरे और आप खुश रहने के लिए त्यारी कर रहों, तो इंसान ये चाहता कि खुश रहने के लिए आप लड़के को और लड़के को दो लोगो क्या करेंगे अपने, पढ़ाएंगे, तो इसलिए ये कह रहे हैं कि जितने भी मेल केंडिटेट है, उनकी जो लिटरेसी रेत आई थ या फिर इतना याद रख लाना है, एटी टू परसेंट, और महिला कितनी लेकी पड़ी लिखी हैं, 65, लेकिन ये बात याद रखना है, ये कह रहे हैं कि महिला, पुरुष और महिला की साक्षरता में जो डिप्रेंस है ना, वो किना है, 16, कैसे डिप्रेंस, इन दोनों का ड है, ये कह रहा है कि महिला कम पड़री और पुरुष क्या करते हैं? ज़्यादा पड़री ये जो डिप्रेंस है ना, वो कितना है आपका 16% का पर ये धियान रखेंगा हूं, राजस्तान एक ऐसा राजी है, जिसका सबसे ज़्यादा डिप्रेंस है, ज़्यादा का मतलब जा तुल्णाओं में राजिस्तान के अंदर पुरूष 27% परसेंट जादा पड़े लिखे है या फिर पुरूषों से 17% कम कौन पड़े लिखे हैं अधिया यह सबसे ज्यादा रैश्यो कहां पर है राजिस्तान का और सबसे कम जो है मिजोरम का 2% और भारत का यह निकाला जाए तो वो कितना है जोड़ा परसेंट यह डाटा के लिए रहे आपके आई यह नेक्स्ट पर यह यह यहां पर यह के बात लिए है यह कहरा है भारत में 100% लिक्टरेशी रेट कहां पर है तो यह केरल का एक गाउं बता रहा है यह पिर जीला बता रहा लेकिन इसको काटो आप यह करल नहीं है यह बिजवर्व मेंज्वर्व क northern की डाट है याद रख लेना ठीक है और इसफ गाहों का यह समझदार हो गए थे या जगे छोटी थी पदा नहीं क्या था कि अलोग जादा पढ़ लिये थे लेकिन 100% लोग क्या थे मतलब साथ साल के उपर के जिस भी बच्चे को पूछा तो वो बच्चा क्या था पड़ा लिका लोग था आपको क्या रहता है आने वाले टाइम के अंबर 100% लोग यह लेकिछे नहीं तो यहां पर द्यान दो आयं यह गाई रहे के बाहरे सब सबसे ज़्यादा काम पर पड़े लिके लोग है क्यारल के अंदर है और करल के अंदर पड़े लिके लोग कितने है 94 स्पेस्व एकनों नंबर पर कों है बोलो मीजोरम और मीजोरम कितना है बोलो लाइंटाइवन आपको बताऊं जब जन गणना करी थे नहीं आपको पीचनम अवेते यह कह रहे हैं कि जितने भी स्टेट Gardensh उनकी हम अलग से आग जारी करेंगे और जितने भी यूटी हैं उनके हम अलग से क्या गरेंगे आगëंड़ जारी करेंगे इसको हम यूटी के साथ में गुषडेंगे इसलिए क्योंकि यूटी जो होता Union Territory जिसको अपन कहता है केंदर परसाशीर राज यह वह बहुत छोटा ही लागा होता जैसे दिल्ली का कंपेरिजन अपन इनके साथ कर नहीं सकते क्यों नहीं कर सकते क्योंकि आप राजस्तान के करने दिल्ली के जो अंसर ये आंसर क्योंकि जब नोर्मल जर्णकर अंदर यूटी को आपन क्या रखेंगे अलग से रखेंगे खिक बात यह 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 दो 黨 इस लिए सुबहारी कि रहा है गिरती जारी गिर्ती आरेइस दू कि अच्छे आरे ने Красष नहीं समर्थी तो यह एक काल्या यहां आप समय दोख ना ऩो कि अच्वक यूटूबर भी देख रहा है कि आखा तो कवी नमस्खार अमने काई नेyyri तूब बच्चे थेखने हैं हाँ अग्ला क्योशन पूटा है 756 आच्या अग्ला के चाहिए तो चलिए सबसे जादा पड़े लिके लोग के रल के अंदर ये याद रखना उसके बाद सेगें नमर किसका है मेज़ोरम का और इधर कह रहे हैं कि सबसे कम लिटरेसी रेट है वह बियार के अंदर है और कितने परसेंट है 65 परसेंट आपको मैंने अभी अभी बताए था बीयार का जो मक्सद है वो लोगों को जन से बढ़ाना है पढ़ाना उनका टार्गेट है इन्हें ये कह रहा है कि जन से क्या बढ़े पड़े या नहीं पड़े उसे कोई फ़रक है नहीं पड़ता तो यह यहां मिली कि आरे कि साकसरता मेंटे तिर यहां पहले बात बात है कि हमको यह बता तो किसी इसेट की है यूटी की मतलब यह कहारा राजिए यह यह कंदर शासे देख बोलों मैसे लेकिन एक बात बटाओं यहां पर यूटी ऑप्सन है क्या यूटी ऊप्सन है यह वलाएशन नेक्स्व दोजार गयारा की जनकरना के अनुसार भारत में जो मेल की लिटरेसी रेट है वो कितनी है बोलो है अगला कि यह कह रहा है अब कुछ पॉइंट आये हैं यह बात करा डेंसिटी जन से क्या घना तो की ठीक है पट एक किलो मिट के दाइरे के अंदर कितने लोग रहेंगे कितने का में जो दूला माजिश्य समयत्तु आप परति वड़ किलो मिट का दाइरे के अंदर कितने लोग रहते हैं और कितने लोग नहीं रहते हैं कि यह एक किलो मेट को दाइरे का है कि नोर्मली पूरे भारत के निकाला जाए तो एक किलो मेट के नियुक्त नायप रहता है उसको क्या कि एक किलो मिट्ट के दाइरे के अंदर क्या करते हैं रहते हैं यह आपको याद रखना पढ़ेगा ठीक है कुछ चीजें होती जो ऐसे नहीं कि एक्कल एक्जाम हो रहा है आप में से कुछ बच्छे तो ऐसे होंगे जो इस बार एक्जाम के लिए सीरी से नहीं है है कुछ बच्छों को ऐसे लग रहा हो कि आज से तीन महीने पहले त्यारी करें मतलब इतने वह सीरियस नहीं है कुछ बच्छे ऐसे हैं जो पढ़ा है क्यों जिन्दकी में समझदारी आपके डोलप और जिन्दकी पर आपके लिए चीजें क्या है काम यह चीजें जिन्दकी बाते करोंगे तो यह कहारा कि आपकी जन्दकी घनतव वह कितना है बोलो 382 लोग एक किलोमेट के दाएरे के अंदर जो लोग रहने वाले हैं वह कितने लोग रहेंगे 382 अगला कहारा कि भारत में सर्वादीक जन्सांग या घनतव वह वाला राजी है वह कौन सा है बियार वाइसा बाटी नेरा इलाका कैसा है चोटा अब आपको बढ़ा कि छोटे इलाके के अंदर ज्यादा लोग रहेंगे तो डेंसिटी जादा आएगी कम आएगी अब रा इनका तो मेन मंक्स से देना पूरे राज्याी का टावर प्र प्टा करना है और कुछ है यह नहीं नहीं दार कि आरगेट बनालिया टावर प्टा आले लिखположiser जोना इन है यह पहले सोच लगी कि आपने को पूछ नहीं रहा है चुनाव आ रहे हैं योजना और ही है टेक्नोलोजी आ यह अपने काम करो जदा टाबर पेदा करें तो पोपलेशन गया स्टार का द्यान आकर्शक कर घर भोले हमको भी देखो सब्ढर बहुत द्धार नहीं दे रहे हों कि यह डैसर पर यह कं से कम जखें के अंदर जादा से जादा लोग है रहे रहे आप मैं से कोई ब्यार के हो कि कौन है कि सरकार को सम्दों ढपोड़ों बोलो ठाबर जादा पेदा हो रहा कुछ नहीं कुछ करो है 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 तो बागी दो अदिए ने लेकिन तुम थोड़ा ध्यान रहेना जब करना अपने ब्रेंगे जन सिंग्यां करने में इनकी तरह चल़ से बनाने में द्यान गञार यह यह तो पूछा जाता सबसे ज्याधा सबसे जादा गनत हुए कहां पर है कि वारत का पूचे जाए तो 382 सबसे जादा बियार सबसे का अरुणार चल रहे हैं और देश में कितने लोग रहते हैं सद्राइब कुछ क्यूशन करते हैं के अगला यह कहरे हैं सेक्स रेश्यो की बात कर रहा है सेक्स रेश्यो का मतलब यह है जिसको अपनक्राइब बहुत कम नगिया प्लकः और या पर लड़किया जाएगा जूप अब जब आपके तो गया सरा सरण्या ही हो रहा है 80% किसको लिया जा रहा है लड़के लिया जा रहा है तो यहां पर तो आंक ले लगाना मुस्किल है और किसी बर्दी को आप उठा के देखलाना बारा देश का सबसे बड़ा एक्जाम होता है इसका उसके अंदर आप देखला है और सेक्स रेशियो के अंदर सुधार भी ओड़ा है ठीक है तो यह कह रहा है कि पड़ती एक हजार पूरुसों पर पॉसेतन जो सेक्स रेशियो है भारत का वह कितना है 900 किसी भी साइड पर चेक करके ऐसे मत चेक करना कि बताईए दो हजार चौबीस के अनुसार भारत का सेक्स रेशियो दोजार चौबीस में जंगर्णा तुमने कर रही थी क्या नहीं कर रहे थे ना जंगर्णा तो कब होई थी बोलो 11 होई थी जब भी पोपुलेशन की चंसेंक्या की इन चीजों की जब भी जुरूत पूरे तो ऐसे लिखना कि 2011 के जंगर्णा के मुताबिक आगड़े क्या है आप आगड़े का लोगी लेकिन सरकार उसको माने की नहीं तो यह याद रखना आप सेक्स रेशियो का आगड़ा लेकिन यह खेरा है जबकि हमने 2001 के अंदर रहा था वह कितना था वह 2011 में जंगर्णा हुई उससे पहले का भूई थी एक में दिये कह रहा है जब हमने एक में जंगर्णा करा के देखी तो इसका सक्षेश कितना था नौ सो तेटीस लेकिन जब हमें 2011 में कराये तो बढ़ा कौन पढ़ी है लड़कियां पढ़ी है पहले लड़कें किती थी बोलो नौ सो तैठीस अब लाटकें किती होती है इसका मतलब जच कुई रिपरेंस बढ़ागे नेबढ़ा तो लगतार यह बड़ता जारा अब आगे जब जन गल्न भरन अगर तब क्या वारइगा बढ़ जायेगा पिर भी एक्ट्रा प्रोडेक्ट कितने बच रहे हैं चौरा सी तभी रोग खरीद खरीद के ला रहें जो बेरोजगार बैटे है ना वो तुम चाहते है क्या हो रहा है आज अचलो आके देखो यह कहना कि भारत में नियूंतम जो सेक्स रेशियो है वो कहां पर है हर्याना के आपको मोटे दोर पे पूज़य को सबसे कम आगे आंकड़े याद नहीं होगे तो भी आपको होगा काम चल जाएगा तो सबसेहां याद रखना केरण में और सबसेजाद कम अंपर है अब यह कह रहे हैं कि मान लिंगनुपा की बात करें तो परती एक हजार पूरूसौ पर बात करें सेक्स राइश्यों की तो वहां पर चेक करा यह तो इसको याद ही मत रखना नोलाइज के लिए बतारो आप यह याद रखना यह करें एक हजार पुरुसों पर लड़किया कितनी मिली है नौसा और यह कह रहा है कि अधिक्तम अरुना चल परदेश के अंदर है और न एक नंबर पहर है ठीक है चलो अगला यह कह रहा है कि हर दस साल में हमने प्रोथ कैसी करी तो जब 2001 के अंदर जन्गना हुई थी उसके बाद कब हुई थी तो हमारी जो पॉपुलेशन बढ़ी थी वह कितना परसेंट बढ़ी थी 17 जनसेंग्या बढ़ गई थी तो यह बात सबी राज्यों की यह बार्क के होस्त निखा जाए तो सत्रा परसेंट थी लग जब कि इसकी कितनी आरी थी 27-24 के आसपास की कुछ रेट थी वो रेट थी मतलब सबसे ज़्यादा किसकी थी मेगले की और सबसे कम किसकी थी बोलो नागलेंड की आप याद नाम रखे लाना सबसे ज़्यादा मेगले और सबसे कम नागलेंड नेक्स्ट देखो अगला क्यूसन यह कह रहा है क्या भारत किसकी चल दी सबसे पहले S C की बादध चल दी है तो S C का मदल में यह कह रहा है कि सरवादिक अनुसुचित जाती जिसको अपन क्या कहते है S C वो सबसे ज़्याधा कहां पर है UP के अंदर है तो आपको पूछ लेके सबसे जादा सबसे जादा सबसे जादा सबसे जादा क्यों पर है तो वह नहीं पहाँ पर है यह आइक है यह कहा रहा कि परसंटेज का मतलब जानते हो यूपी की पॉपूलेशन जाता है उसके मुताबिक परसंटेज में देखोगे ऐसी वाले लोग है तो वह कमाएंगे लेकिन राज्यों की तुल ना करोगे तो यूपी के अंदर सबसे ज्यादा कोण मिलेंगे ऐसी वाले लोग मिलेगे पंजाब की पॉपूलेशन कम हैं लेकिन परसंटेज की अंदर बात करोगे तो परसंटेज में आपके कोणने बोलो मजाब है जाएए लोग जाता है आगला से को जोधपुर से लोग जाकर मकान ले रहान है बात है लेकिन यह कुल लोगों के मुताबिक और 2011 के जनगर्णा के अनुसार वहां पर कोई नहीं था विसने जनकर नहीं कराई थी अगला के उसंदा को यह कह रहा है एक होथा सबसे ज़्यादा लोग कांपर है यूपी में इतना ही दियान रखना और सबसे ज़्यादा एस्टी वाले लोग कांपर है तो वह क्या एगा अब हम आपकी क्लास के यूदि सक्षे जो आप सेलेक्शन होगा उसका रैशियो निकालेंगे तो यह देगा 30 परसेंट यह 40 हमने एक बीच मैं जिसमें 10 बच्चे रखे थे वह सारे के सारे अच्छे पढ़ने वाले तेरे जिनके उपर मेनत करी 10 मैं से लगबग 10 के 10 लगे तो फिर हम यह कह सकते है कि 100 परसेंट बच्चों को क्या हुआ है सेलेक्षन क्या इनमें बड़ी रास के अंदर पांद सो अच्छोँ मैंसे क्या सब्या सकता है पूरी रहेंगे पूरे तो एक बच्चे पैस धियान थोड़ी दे सकते हैं कि तुम पढ़ रहा है या फिर नहीं पढ़ रहा है तो आपकी यह इंद्रीए कि यह सच वहां पर हैश्टी के लोग नहीं है कि हकौन है है कि अफ प्रेट कशन्षे पासे कि जनरव हो आज प्रेट कानुप काई चण उसमें हो अच्छेह्ड परchas थी तो अभी ही इस और पर अबिल घूट वह वो तो जंगर्ना किसने करई सरकार के आगर बढ़ा रहो मैं तो ठीक है तो सरकार का कहना है कि हरियाना और पंजाब के अंदर जब हमने जंगर्ना 2011 के अंदर करई थी उस टाइम हमको कोई भी एस्टी का आजमी वहां पर निवास करता हुआ नहीं मिला था अब है या नहीं है या लो मतलब जो टोटल पोपुलेशन की बात करोगा ने 121 क्रूर आबादी की उनमें से कह रहे हैं कि 31 परसेंट लोग कांपर रहे हैं आप जेंगरना रहे हैं जेंगरना वापीस करो अब सेरों में ज्यादा मिलेंगी को क्योंगिंगे क्योंकि आप से आपसे यह कह रहा है कि 2021 की जंगरना करनुसर बार्त में सेरी और ग्रामीन का का अनुपा जो रहेशियो था वह कितना था 31 का और 69 का मतलब 31 लोग कांपर थे हैं और ये बचेव लोग कांपर थे हैं गाहों के अंदर थे अगला खेरा 2011-2011 में भारत की जनसेंख्या वर्दीदर कितनी रही थी 17 यह अपने पढ़ चुके हैं अगला खेरा 2011-2011 तक बारत की वार्शिक जनसेंख्या की वर्दीदर इसका मतलब क्या है यह कह रहा है कि हमने 10 साल का आंकड़ा निकाना तो कितना आया 2011-2011 तो हमने डूना के जनसेंख्या वांपर कितनी बढ़ गे थी 17 परसेंट बढ़ गी लेकिन यह कह रहा है कि हमने एक एक साल के आंकड़े निकाल के देखे 10 साल में एक साल की जो वर्दीदर आई थी एक साल का मतलब समझ रहे हो दो हजार एक में जनगर्णा काउंट हुई थी रूस के बाद वापिस हमने दो में देखा गया था तो एक की बजाई कितना बढ़ गया बोलो अब आप क्योंगे सर एक साल बाद जनगर्णा ही नहीं हुथी ए सबसे बढ़ी कोन है तो सबसे बढ़ी कोन होगी कि किसकी है याद के बात करें लगसभी की कितरी वह दो पर सिक्सटी परसेंट अगलाом करें को तो अलग से काउंट करा जाता है क्योंकि छोटे इलाखे होते हैं इसलिए पूरी जनकर नमें राजियों के साथ इसकी काउंटिंग है नहीं होती है अब यह कह रहा है कि इलाखा चोटा तो इसकी डेंसिटी कितनी आ रही है बोलो 11,320 उदर सबसे पहले बियार की जादा थी कितनी थी जारा सो उसको भी अपने जादा मान रहे थे दिल्ली बहुत चोटा यह लेका बहुत जादा भीटबार है परती किलोमेट के दाएरे में किते लोग रह रहे हैं 11,320 लोग है अगला कहा रहा कि नियुंतम जनसें क्या गनेतववाडा अंड़मान निकोपमार लक्सदीप की कितनी है बोलो 46 है अगला कहा रहा कि सरवादिक सेक्स रेश्यो यदि अपन यूटी की बात करें तो वो कांपर है बोलो पदुचरी में कितने पर एक हजार है प रिजानी की आठ्स और सूर गुस्ती लेगे इधर कम किस की आरी है ज्वनदीप की अगला के चार्वास दिक लिट्रेस्य रेट की बात करें किस में यूटी बोलो था किसकी आरी है लास दीव परसेंट है लाक्स दीप कीत़ी है ऑन्य क्या रिए बोलो दादर और नागर व कि इत्यास में मान वीपाचन वरस्रा मान वीपाचन का मतलब क्या हुआ यह कह रहा है कि जब मर्क्युदर में गिरावट आई और जंसें क्या वर्दीदर टेजी से बढ़ी अब आपको पता कि पहले घ्यास कि तो संच चलद लेकिन पोपूलर सब्टरी इसका है घॉन्दर होतें में जाहा है नहीं देंगे फिर भी तीसरा बच्चा होता है और सरकार अपने जब उसका अधार कार्ट पैन कार्ट जब भी कुछ भी बनाते हैं उसमें माबार बाप का नाम चैन्ज कर दिया चाता है इसका मतलब जानते हो आप है जैसे यह बच्चा है यह गवर्मेंट जॉब करता है इसके मान लोग दो लड़का हुई इस नहीं सोचा एक लड़का नहीं भा फिर तीसरी बार फिर लड़की होई तो जो तीसरी लड़की है ना उसके जो डॉकमेंट के अंदर नाम है वो इसक जैसे लगा करके 1921 तक मर्तियुदर में क्या ही थी यह तीके में बहुत पार किसन पूजा जाता है बोले मार्वीबाजन का वर्ष किसको का गये था तो 1901 लगा करके 1921 तक मर्तियुदर कम हुई थी जनसें क्या बड़ी थी अच्छा दोर चल रहा था तब अगला कह रहा है हो सब्सकु तक तो जन सेंग क्या बड़ी रही थी बढ़ी रही थी उनी सब्सक्राइब करता है उसी परकार इनका कहना है कि 1981 में जाके लोगों को यह बात पता चला ही कि बोले जो अपन काम कर रहे थे वह काम खराब था अब उस पर क्या करा है चैसे नहीं लोग आज में दारू पीना इस्टार्ट करता है पहले पहले बहुत पीता आगे जाके उसक सबसे कम जन सिंक्या वाला राजी कौन सा है कि सिक्किम सबसे कम जन सिंक्या वाला राजी है अगला क्यूसन देखो भारत में सरवादी बारत कि अधिक जन सिंक्या वाला सहर कौन सा है तो मैं बता दू सबसे ज्ञादा जो सेर है वह अलग अलग इला के देरके हैं वह डिली ऐसा शेयर है जापर जन सिंक्या सबसे ज्यादा की बात करें यहां पर चीले कि ऐसी कोई बात है सबसे अधिक यह क्या रहा है एसी एसी वाला राजी कहां पर बोलो यूपी नेक्स वाला क्यूसन आपसे यह कह रहा है कि 2011 के जनकर्णा के अनुसार किस के अंदर साशित परदेश की सिक्षा परतिसत है यूटी के अंदर सबसे ज्यादा थी अभी अग्रा बतायता हूं दिल्ली बहुत दिल्ली पुदुचेरी लक्स दीप अंडोमान निकोबार्त दीप समुए अभी बताई दियाद है कौन सा अप किस Но सबसे ज्यादा जीला वह सबसे ज्यादा है कंपर ठाण आता है महाराष्टर के अंदर है कि नाक्स हूं दोस्तकिए हिस वोश दोडुर की जनकर्णा के अनुसार जन संक्या की दस्टिस क्या सबसे दूस में लगशिये राजिया कॉन सा है माराश्टर अगला क्यूसर आपसे यह कह रहा कि भारत की परतम नीमित रूप से जनगरना कब हुई थी 81 में यहां पर क्या हुआ था स्टार्ट हुई थी यहां से नीमित बोल दिया था कि आज के बाद 10 साल बाद क्या होगी जनगरना होगी अगला क्यूसर यह कह रहा कि 2011-9 पर्शंट के आपस से अपने लिटरेंशी रेट थी उसका एवरेज भारत देष का क्या था 16 परशंट के आपस दाना अच्छा सबसे ज्याधा काम पर था मैं पूछ क्या रहा हूँ 2011 की जन्गान के अनुशार भारत में पूरुसों और महिलाओं की साक्षरतातर है सबसे ज्यादा है राजस्तान का कितना है 27% मतलब आदमी ज्यादा पड़े लिके हैं और लोगे क्या है कम लेकिन यह पूछ रहा है कि सबसे कम कापर है कितना हैं और पर्देश के अंदर परदेश मद्यपरदेश के यह निए बात कर रहा है तो बहुत ही है हम है 만दमी और लोगे लग लग साहर है पड़े लिके हैं और यह जो के आरिकी हैलैегिन क्या के अंदर सबसे ज्यादा यहां पूछ लेते तो राज्तान का बता देने कितने परसेंट है अगला किसन देखवा निमली कित मैंसे किसमे महीला साक्षरतादर अधिक है चंडिगड दिल्ली मीजोरम इसकी ज्यादा थी सबसे लास्ट वाक अच्छे था ही नहीं यह यह हुई अपने भारत देश की चंड़ना पूरी और पड़ों कुछ है खागे तो नहीं हों क्या बाग है प्यस्य केर करो ओगे सब्सक्राइब चलो तो अब कुछ और पड़ने है कि ठीक है आप बार भाग मजाना ठीक है है जू सब्सक्राइब हो गया ओक हो गया अब हलो यह तो है मेरे पास में 50 शाट और करंट पेर के सब्सक्राइब हो यह तो यह तो यह तो मैं सोच रहा हूं नहीं पड़े तो इठीक है लास्ट में देख लेंगे यह तो पूचे जाते हैं तो पूचे जाते हैं तो सब्सक्राइब हो यह तो सबसे पहले मैं आपको पढ़ा देता हूं करंट पैर के क्यूशन है पढ़ लेते हैं उसके बाद इस्टेटिक जीके के पढ़ लेते हैं ठीक है तब तक यह जोश क्या ओरा ठंड हो रहा है ऐसी के निचे कि इधर बहुत ठंड ही लागा है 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 जोशन है तो यह तो और खुल करी नहीं है क्या पढ़ रहे थे अपने जीके पढ़ रहे थे उल्टा हो गें तो काम यह लो वह क्या करण सर लगा उठान आगे पहन सोचा सर कौन है हाँ तो करंट अपैर पिछली बार मैंने आपको कापी पढ़ा था और कुछ क्यूशन चुटके थे उसके मैंने आंसर लगा कि आपको गुरूब में बेज़े थे तो गुरूब में थे वो तो बढ़ लिये थे नहीं थे वो कोई बात नहीं हम जोड़ देंगे अगली बार चलता है तो इसकी थोड़े दिनों तक बात चलती बात में थोड़ी बात चलती है ठीक है तो इसी प्रकार सरकार ने काके बोला हम 3 से बात करेंगे न वह हमारा अफ़ेर च्छे महिने पूरा नहों इससे पूरा नहीं होगा लेकिन आज लिए उस्ट्री का बन चाहिए तो इनको बोले यह करेंट का क्यूस्सन नहीं है तो इसलिए आपन रिश्क उठाई हिं नहीं अब मैं बात कर लेता हूं 2023 के अंदर कुछ भी कोई अच्छी गटना हुई है उसके बारे में और आज क्या चल रहा बोलो आपरेल 24 चल रहा है तो यहां तक मैंने जो अच्छे-च्छे 50 एक्यूसन जो आने के लाइक हैं उनक्यूसनों के बारे में बात करेंगे आप मैं फट जो बहुत अच्छी बात हैं इतर धियान दो आप हैं यह कह रहा है के परिवर्तन चिंतन काश के बात चल रही है चिंतन कभी कभात परिवर्तन हीinya यह यई उसा है Q कह से तो हमारे लिए परिवर्दन चिंतन है अगली बार हमारी हिमत टूर जाएक यह बारा गंटे नहीं रहेंगे हम तो हिमत के बरों से खड़े हैं कि आप पढ़ रहे हैं आपका सेलेक्शन हो रहा है इसलिए आद भी बारा गंटे खड़े रहे रहे हैं के वागी आपे काम करना एक्जाम के बाद कुछ भी काम मत करना एक खड़े रहना भारा गंटे असे रहे पाते हैं लिए पॉरा आंटा होता जो आट बजेश्वी इधर वक्म के इधर आती बहुत महनेत होती है जैसा अश्र ने तो कल दूबर ले ले हैं तीन वारा गंटे कि जिनके पास time बहुत कम है और कितनी मेनद करके 2 मेरा तन ली आपर खेलता है एक हाद भागी जाओंगा फिर आप जेलना यह क्योंत घ्रिवर्तन चिन्तन एक अग्रणी त्री सेवा समिलन कि सेर में आई जी दुआ पहले बात यह बता तो परिवर्द चिंदन क्या है अपने भारदेश के अंदर तीन सेना है जानते तीन सेना कौन-कौन आर्मी नेवी और एयर पॉस्ट इन तीनों के अलग-अलग मुख्ये होते हैं हालां कि एक सरकार पॉस्ट ल जिसको आपनु कहते हैं 3 सेवा शम्हलन इस के अंदर तीन सेना के हैट और इनके बारे में चर्था गरी थी किसके बारे में करेंगे कि अब यह पर अगनी भीर के बारे में पदा ने कि मैं एक मूझन करके तो नाइक पूछा तो इसको उन्होंने का परिवर्थ नचीन दर मतलब सैनाओ के बारह में इसके बार में मिटिंग करी तिनों सैनाओ के तो अब इसका मतलब यह नहीं है कि वह तीन ही आदमी इसका मतलब उनके साथ में बहुत शारा वह और भी आदमी जए कभी कबार मोधी जी कई भीडेस जा तो यह तो यह तो यह कौन से सहर के अंदर हुई तो भार्त की कैपिटल क्या बोलो नहीं देले शेवाद है कि वेशाब आपने आप मेरे को सब्सक्राइब करा था सब्सक्राइब करा था वह तीनों सेनाओ के मुझे हैट बैटे थे और वह जो मिटिंग करी ती इतना याद रख लेना बांस लगा कि मैं भटा पटा आपको क्यूशन करूंगा अगला अप्रेल दो हजार चौबीस में किस कंपनी ने भारतिय सेनाओ के देट आपकास-3-a-defense security system मतलब यह जाते हैं स्कराइब तो लिए आप दैना जो मिश्यल उड़ती है जो हवा के दिश्ष्जी ने यूद करने के परपस से बैजी है और इधर से अपने वाठत वारे जो हवा के अंदर उसको उड़ाकर क्या कर देंगे देश्यवा कर देंग त्यासी नियुक्त में के अधियर से चोड़ी तुनकों पहले पता चल हुए उद्र से जोड़ी इसकी शुटी और मेरी मुझे यहां बीच में क्रेस्ट करके और हमारी मैश्य को क्या कर दिया का घाल थे हुए अब क्यों क्यों बार्च के पास पहली थिए अब बात बात प्ल क्या करते हैं आपक्टार है जिसका नाम रखा इनोंने आकास तीर एट्यूर्थ तेपेंस सिस्टम सिक्रूटी उसपी तो अपने साथ चेड़ का निकलेगा तो सिस्टम का बतलब क्या है ऐसी एक चीज बनाई है वो किस कमनी ने बनाई है उस कमनी का नाम है आपका भारत लिमिडेड जिसको बोला जाता है वी सिदे सिदे याद रखना सिदे चेव जना अगला यह कहा रहा है कि नमली कित्में से पूरे विश्वे भड़का एक सब्मिट हुआ है जिसको आपन शॉट में बोले जाता है डबलू एप इस वह कौन सी जगे पर हुआ है युए के अंदर नेक्स्ट वारा क्यूसन यह कह रहा है कि राष्ट्य बागवानी मेला दो हजार चॉबिस किस विश्वी कहता हूं ऑज पहली बात तो मैं यह कहत Сегодня कि राष्ट्य बागवानी मेला का मतलब यह है जैसे अपन किसी चीजों में नहीं नहीं टेक्निनलोजी लेकर आते हैं किसी प्रिवेट में चीज होती उसमें नहीं नहीं है उसको भी मेंटेन रखा जाये ऐसे नहीं सारे फूल तोड़ा के छेड़ का निकर दिया जाए इनके ऑप्शन-पड़ आपको क्या लगता है यह कह रहा है कि इसका जो विशे है वो क्या रहेगा आपका विशे को या कहते थीम जैसे जी ट्वंटी की कुछ ना कुछ थीम थीग नहीं थी यह कह रहे है कि हम राइस्ट ये बागवाने मेला दोज़ार्वीस का यह जन करें उसका थीम क्या है आपको इन में से एक पता चल जाएगा कौन स कि यूटूब और बताना इसका कौन सब्सक्राइट है कि यूटूब आपसे जादा बच्चे पट रहे हैं ना वह आंसर देदेंगे अनुमान लगा सकते हैं यहां पर क्या लिखा है नेक्स दन का मतलब होता नेक्स्ट जनरेशन कि इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है लेड इसका मतलब है कल्चर और इसका मतलब है प्राकर्टिक जो चीजें होती है वह बचके रहे तो इसका जो ऑप्शन से वह कौन सा है इसलिए वह चीजें होगी जो अगला क्योशन यह कह रहा है कि हाली में खबरों में रही है अब इसमें भी आप अनुमान लगा होगे और नाम लिखा इंद्रा गांदी अब यह सोचों इंद्रा गांदी कॉंग्रेस की एक विज्यपी की है आप जोंघ्रेश कोई योजना आए कि नहीं आएगी इस ने इह बोला एक हाल में खबरों में रही इंद्रा गांधी प्यारी बहने सुक शमाने नीदी योजना इसका बतब है लड़की पेदा होने पर हम 10,000 रॉपे कश पास कुछ रूपे यह योजना किस राज्य द्वारा शुरू करें गई एक बात वाहां परदेश की लोकल सरकार अपने राजदान में आरेलपी रहे है ना इसी परकार की वहां पर सरकार रेंगे रहे हैं पीजेपी है और आपके पास क्या बचा केमा चल पड़ेश में अभी कॉंडेश की सरकार है तो यह कांपर लेका हैं कि बोलो कि यूशन को गूर गूर के दो चार बार पड़ लो कि खड़ लिया ओके डैक्स वाला की संद्या को पड़ो किसन क्या कह रहा है कि मोनेटरी पॉलिसी सब्मिट जिसको आपन कहते हैं मोद्रिक नीति समयती रेपो रेट रेपो रेट को कहते हैं कि रेपो रेट और लो क्या गूल भी फेल हैे उत्रकराइड समस्ट सब्मिट जो बेंको की रेटे होती हैना कोडि करती है रेपो रेटेट फोड़ी uta यह बढ़ा के नाम लिखा रेपो रेट होती है जो आर बीजो बेंकों को लोन देती है ना बैंकों के पैसे कहां से आते हैं तब याप जियान देना कभी कबार आपके आप जब एक लगाने दाते हो एक अधियम कार्ट के अंदर सरकार की कुछ भी पॉलिश आती तो आप एसे इसका मतलब पैसों के जो मामले जितने बीजो कि संस्ता काम कर रही है और बट्का कर रहे हैं किसके आ रहे हैं are you ko अब मेरे को एक बात बता हो आरवी जब रेट बढ़ाएगी किसकी रेपोरेट रेपोरेट अभी के कितनी है 6.5 इसको याद मत रखना यह हर तीन महीने में चेंज होती रहती है तो आप तो रेपोरेट का मतलब ध्यान रखना लेकिन अभी आज का यह दी एक्साम में पूछ लिया जाए तो यह तो तो दोजार 24 25 की बात कर रहें अभी की तो रेपोरेट 6.5 यह लेकिन यह तीन में बाद बदलती रहती है ऐसे नहीं आज के चैनल अज़कर आपने क्या पढ़ा है अमाना आशर क्या हो गया गए हो सकते हैं तीन में बाद रेपोरेट क्या हो जाए कम या फिर ज्यादा और रे सब्सक्राइब क्या आपको बैंक 6.5 पर सकती है क्या नहीं देदी आप कार लोन होम लोन यह तो सिक्रोटी लोन होता है जो जिसका यदि मालो रिटन भी वापिस नहीं मिले या आप किस्ट भी नहीं बढ़ो तो आपका घर या कार ले सकते हैं तो उसकी बीजो रेट आती वह कम से कम जो रेट आती वह भी 8% आती है जिनका सिवल अच्छा नहीं है उनको 10-12% या 15% तक लिए जा रहे हैं इसका मतलब हो जो बीज का कमिशन है वह किसका है और आपको मेने दे दी 8% मेरा और आपके दे भीज मृट नहीं जो कि दो जिए फूरिक फूरिक है लेकिन ये कहा है परिवर्तित रखने का फैसला लिया है मतलब इसको हम चेंज नहीं करेंगे मतलब आपको पता मेंगई बढ़ती है घड़ती कभी आज पैंट्रोल की रेट बढ़ी होई है आपको अनुमान है क्या सोक अंदर पैंट्रोल आएगा कभी नहीं आएगा और कभी बाइचांस चुनाओं से पहले सरकार ने यह कह दिया कि हम 110 रूपे से 109 पर करता है तो जब अगली बार बढ़ाएंगे तो तीन रूपे बढ़ा कि यह कह रहा है कि आप इसका मतलब होता है महंगाई ठीक है यह कह रहा है कि महंगाई बढ़ रही है भारादेश के अंदर बहुत जादा तो यह कह रहे हैं सरकार ने यह कहा है भारादेश के जो महंगाई चल दी है वो पांच पोईट चार परशेंट की दर्थ-बर चल दी लेकिन रही ने कहांए ने यह कए आपस्त पांचर्ण बादा है यह है जाहिए के व्याजरी धनी कि छाहिए यह पांच डिया और रही है ज्यादा में अब हो कुम ऩौन कर सकता है तो विजेपी की सरकार में इतना दम नहीं है कि वह महां किया करते है आपने सोक पठके अपन क्या करना है महां कि चीजह करीद रहें अब जैसे आप एक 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 लाग रुपे को Claus और मत अब यह नहीं है ग्यारा है अब आव नहीं है क्या जैसे पैंट रोल है टीचल खाने पी आख जाए इसकी के लिए इनकम है जो आपने पिस्ट दी वह आपके लिए क्या है एकस्पेंटिचर जैसे के लिए इनकम है तो कुछ भी चीज में बढ़ा हुआ तो दोनों पार्टियों के साइड़ अलग होता है पर यह इनका अनुमान है बोला 2024-25 के अंदर हमारी जो अनुमानित महेंगई को कंट्रोल करने का है वो है च्यार पॉइंट है पांथ अगला क्यूशन यह देखो जनवरी 2024 में ICC को जानते हुआ ठीक है यह कह रहा है कि ICC बोर्ड ने किस किर्केट बोर्ड को निलंबी तत्काल परपाउस से हटा दिया आपको पता जब वर्ल्ड कप चल रहा था ना एक टीम को ICC ने मार कर दिया था अगला कि वह गेम तो खेलने दिया था फूरा मनलो वर्ल्ड कप तो खेला था लेकिन एक टीम को बाहर करा था किसने ICC ने करा था एक तो रिजन यहाँ पर था कि जो राजनितिक पार्टिया थे ना वह गुष्टी जारी थी एक आपको पता जब किर्केट खेलते हैं ना ज लेकिन पहली बात और उख गो तो इसको जो दो रिजन थे पना फार करने कर डाट जो दरी चेप गरे अमना झाप पर रखा कि अबन जीयरकी कि अन्या था खराब कर रहा है Setala sol सबस्केट चुब। लेकिन यह कहा रहा है कि किसको सिरिलंका को रिया भी किसको सिरिलंका को कमच विश्वए अ Свी यह रहा है कि उसय सक्टे इंग्लेंड न्युजयों wheel लॉस्ट वृस्टेल्य मईक अब इसका नहीं है इंग्लेंड 2027 के अंदर जब विश्वे टेस्ट चैंपियंशिप जिसको अपन क्या कहते हैं धगलू टीसी ठीक है वर्ल्ट चैंपियंशिप जो किर्केट का होता 2027 का जो फाइनल मेज की जो मेजमान नहीं करेगा वो कौन करेगा इंग्लेंड करेगा अगले किसन आप से यह पूचा गया है एक ऑप्शन दिया जिसमें खाली जगे चोड़ी है कि भारत की जोड़ी ने काईरा में आई एसस एप शूटिंग विश्वेकप दो हजार जोबिस यह किसका विश्वेकप पर बोलो शूटिंग का विश्वेकप 2024 में भारत को गॉल्ड मेडल मिला था वो किसको मिला था यह तो आपको नाम याद रखने पड़ेंगे जिसका नाम है आपका रिदम सागवान और उज्वल मलिक जिसको क्या हुआ है यह दो केंडिडेट थे कि भारत की जोड़ी ने काईरा में हुआ का पर था काईरा में व पड़ा के गए ता आया शीटी वड़ा आया शीटी का जो चेर्में मने था वो किसको मणे था आपके पास में लाइस्ट वड़े संजे कुमार जैन इस क्रेक्ट आंसर तो इसका मतलब आपको याद है ठेक हाई यार शीटी का अभी हाली के अंजरें नए नए चेर्में उने उने उस चेर्में का नाम क्या है संजे कुमार जैन अगला आपको पूचा जा रहा है केंडरिये यूआ मामले और खेल मंत्री अ स्कुलbest आप वारत के बाल ओऄ और खेल के बाजको आए कर रहा है तो भारत वर सीघूअध को स्टूर्ट refresh日कोर्स अब कस अबाद को बाल KPس ने चूब आपको आ रहा है मद दिन ऩोदो होते है इंस पहरत कर और ब्राजिल इंडाले इंड़ोनेशिया इंड़ोनेशिया इन हदिए ब्राजिल को इस शाल कों से नमबर का G-20 सब्मिट ब्राजिल के अंदर है 102 के अंदर तो इसी परकार यह कह रहा है कि आपने किसको देदिया जो अगली बार गोंड कराएं का बोलो यह चीन लों каких हैं थे सि जये कराएंगे सिंगापूर हो में वैसे ध्यान नहीं देता यह चीन देश करा है नहीं उमान करा नहीं रह Пड़ार देहरें में नहीं को अ कर दे दो हाई हाई fell on Jesus कर दोंटिव के लिए मंदिर आप कर से वालें पर्दान नरह नहीं तों यह कह रहा है के पढ्दान मंत्रि नरह नहीं तो नशाक्थि यह कर सकी हिंदूसरा नाम किया प्रदान मंत्र नाम मंत्र क्या स previousworld High proband on theичноynn a few उसी परकार शलए राओं Toutर्ड ह'. सारों के पीछे हिंदू मंदीर हिंदू मंदीर हिंदू मंदीर लगा दिया लेकिन इसका जो मंदीर का नाम है वो कौन सा है क्या नाम लिखा बोलो वच्वानी अक्सर यह क्या है परशुतम स्वामी नाराइन संस्ता हिंदू मंदीर यह याद रखलाना रह जाएगा ठीक है त करना आई ओ एस जान्ट हो जो आई फॉन के अंदर आप डाउलोड करते है ना उसका नाम है ठीक है एक होता एंट्राई और एक होता आई ओ ऐसा है अब इसने बोला है कि इन्हों ने एक एप लॉंच करा है जैसे यह सरकार निकालती है ना लग लग आरे चेशर के लिए ठीक ह आरे यह करा है और को मंत्रा लिए ने करा पहली बात तो यह बात बतओ कौन से गंदर आता है और ऊप्रणुर को यह करें इसको यह करा आए मिनिस्ट्री ऑप आवर यह करें कि यह टारा करा मिनिस्ट्री आफ हेल्थ एंड फैमिली को यही देखता है न तो इन्होंने लॉंच गरा था कि वह पहले वड़ा एंड्रोड के अंदर चलता था इपॉन में चलता नहीं चलता नहीं चलो जी टेक जानते हुआ है कुछ चीज जहां कि जादा फैमस होती है उसको टेक दिया जाता कि आज के पहनो नहीं पहनो लेका जाना जोथवर आप जाता तो कुछ तो अच्छा काम करके पूछ नहीं को पहने को फैनका तो आप दिया हो तो आप एक्जाम के बाद लेलाना और मैं क्योंकि जैंसी का कलर कैसा है पिंक कलर की यहां से वह जए टेग वाली साड़ी आ पहन के जाना लोग पूछे नहीं है क्यों पहन कहें तो बोले इसको जोट पूट की जी टेक मिला वाए यह कह रहा है यह कह रहा है यह कह रहा है यह गउं की एक कुसल का नाम है अलो हलो गाइस हां ऐसे चुपचा बैठ रही है करो ऑनलाइन और बच्चे पूरे बाहरत तवर से देख रहे बाहरत के बाहर के भी बच्चे देख रहे हैं यह दिन में रात को ले रहा था एक पाकिस्तान से पढ़ रहा और आप जैसे टीजर मैं यहां नहीं तो यहां पर कुछ वीदेशों से बच्चे देख रहे हैं आप ऐसी अरकते मत करो कोई अमरीका मेरे जान पजान के गई है तो भी क्लास देख रहा है ठेक है वहाँ पर ऐसे बता है बोले हैं है मेरे दौस्त यूटूब पर बढ़ा रहा है ठीक है और असोख सर भी निचे का लेकर रहे है पता नहीं भारत वर्स में कौन कौन देख रहा है तो ऐसी अरकत है मत करो यह कैमरा इसने बाइचा सीधर गुमा दियत आपकी क्या इज़त रहेगी पहले से कुछ इज़त है नहीं और जो है वो की भी आज़त चली जाएगी माहिने समें क्यों ऐसा खुद के साथ किलियाड कर रहा है वह बात है कि जैब में पांच रूपे हैं पांच के पांच खर्च कर दिये पहले से तो इतिक इज़त है कोई गमा के बैटो के पूरे भारतें तुम्हेरी सखलन देख लिए ना है है तो क्यों में क्यों तो क्यों क्या बात नहीं कर रहे हैं यह कंड़ की बात कर रहे हैं कोई यह में मैं दाल दिये यह कह रहा है किस राजिया से समन्द रखता है ये रखता है UP से UP के अंदर योगी जी अब कोई यूपी के बच्चे हैं वो कह रहे हैं कि हमने तो नहीं देखा तो जौदपुर के लोग यहां पर बैटे हैं उनको पूछो जौदपुर की बंदेज्वारी साड़ी को जिए ही टेग मिला तुमने कौन सी साड़ी पहन के तो जौदपुर के है न वहीं नहीं है किया हाँ यह जीतरे भी जौदपुर के बैटे ही है कोई सी बंदेज्वारी साड़ी एने टेम तेले में लेके गुम्र है यह तो मैं जीके से थोड़ा तालूग रखा हूं तब मेरे को बता है यही बात आप रमेसर को पूछो के तो कि साड़ी के मेरे को यह पता है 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 हां तो यह कह रहा है कि यह जादा जो जीए टेग मिले है वो यूपी को मिले है वह सबसे जादा किसको दिये गए है सिक्स्टी कभी कभार कि अब इसे हवाँ में चलते रहते हैं आपने कह रहें कि यह सरकार अच्छा नहीं कड़ी इसे काम करती है कुछ आप जैसे आप जैसे योगी ची यह कुछ पर यह बहुत ही अच्छे का मुझी पर यह कुछ प्लीडिन सिलका मिनें रहें मोधी थे आज से च्छे महीने पहले में आपको पढ़ाना है था आज भी ऐसा ही हूँ आप यह थे मैं भी ऐसा ही हो अपने सरकार से को पढ़ा है किया अपने तो वह कुछ शणी खुशी थी एक वार अंग्रेस की सरकार गई और वीजेपी आई वह किसी का थोड़ा लगा वीजेपी से लेकिन आप भंपमें अपन ऽे बर्दोटेर कुछ पढ़ाने और या कुछिज पढ़ा है सरकार कुछ चीजें लेकär ही है भौस आरी चीजे लिए उनको पढ़ों के तब आपको पता चले का वरणा तो आपको पता ही नें चलेगा तो सभ सेलें जालेगा जूए इसको मिले प्रहुटी कुर्म यह एकाशा के बहुत कली है कंसर के लिए पहली घरेलोrek जीन premi का सुभ अरेलों कि घरेलों जानगे बारत में जीन अन्हीं मतलब के जिसको यदि माहिए ही है उसके अंदर कि आपने लिए न लोग्त कि सब्सक्र disguise ? यंफ कि बाइरत की पहली गहुनारेची लगाएं और उसको रटी लेना जो मेडिकल प्रेट से जुड़े वे जो जो करेंट आपके साथ हो सकते हैं ठीक बात है किया एक मिन फौन देख रहा तो लोगों को पता नहीं कि शुब आज में कोई काम होता है चलो अब यह जो जीन तरफी वो इसने पूचा के क्या पूचा है बार्त के राष्ट पती ने किस इस्तान पर कैंसर के लिए बार्त की पहली जीन तरफी क्या सुबहरम करा यह अभी रिशर्च करा किसने आई टी अगला देखो अगला यह कह रहा है कि सिंगाई सयोग संग्टन के सजेशिये देशों की शुरुक्सा प्रिशत की सचीव की 19 वी वार्शिक बैटक हुई थी यह किसली होती है बताए कि आपको सिक्रोटी काउंसिल होती है जो पूरे वर्ल्ड के कुछ कुछ मेंबर जाते है तो यह पूछ रहा है यह कांपर है अब मेरे का बात बताओ यह आपसे पूछ रहा संगई संगई एक जगे कानाम दिया है यह कह रहा है कि सजोग संक्तन के सजैशिये देशों की सुरुक्सा प्रिशत की जानचीव की 19 वी वार्शिक होई थी तो क्यूशन पढ़ो और इसका आंसर बताओ यह जो बैठक हुई थी वो कांप पर हुई थी यह सुरिक्षा के लिए बैठक होती है को और से देश के अंदर कैसे कैसे पूरे वर्ल्ड के साथ कैसे कैसे अपन सुरिक्षा पढ़ाएंगे आपने नाम सुना अजीत डोबाल एक अजीत डोबाल अजीत डोबाल एक आपने कभी आज पढ़ना वह यहां से पहले आईपेस अधिकारी का मतलब जाना तो आप आईएस के एक्जाम देते हैं कुछ लोग क्लेक्टर बन जाते हैं क्लेक्टर के नीचे की पोस्ट को क्या कहते हैं आईपेस का मतलब है इंडियन क्या थे आईपेस अधिकारी थे वह भारत के पहले तो आईपेस थे और उसके बाद आईपी के अंदर आईपी का मतलब जानते हूं इंडेलजेंस प्योरो जासुषी वाले के अंदर ठीक है फिर भारत से वह पाकिस्तान गएते साथ साल तक यह कहीं आप आगरा देखो के वारत के सरकार को देते थे, साथ साल बाद पहले वारत तिर कब आए थे, बारत के अंदर आये थे, उसके बाद यह शिक्रूटी के जितने भी सलाकार है, उनमें से एक मोधी जी का जो अच्छा सलाकार है उनका नाम क्या है? अजीड दोबाल, अब जितने भी, सीक्रूटिकी इतने भी मिटिक होती हैं किसको बेजा जा रहा है आजी दोबाल टो क्योंकि उनको इतनी जासुशी करनी आ रही 7 साल पाकिस्तान के अंदर जाकर अखर रहे han और सारी की वहां को की अपडेट दे रहे हैं नहीं हो सकता है किया कुछ और इसलोग होते हैं कावी एढ़ी और चाहिक आधर के आप ँच्छेश जोबहें देखते हो वहां पर और एक पाण वाला राभा खुला वह कुछ दिनों तक आपको दिखती है तिर आपने देखते हैं पहले हैं यह था दिती है प्रसक्राइज करता है उसको जासूस करते हैं है जिस देष का होता है उस देष गो लगातार चैसिता रहता है अबुटेट देता रहता है विद्था इलेकिन लेकिन यह वोल रहा है यह कांपर थी वहां आपको जैकेस्तान पूर्कित्व को इसका जो आंसर किया था कजयकिस्तान प्रिक इसका नाब ऐनगे मियार अपन और्ला करें और अब मिलस राष्टपती को अपनम नहीं नहीं है है और दीज्द कर दो क्या इस क्यान चेनाना तक्र्षिय। आपको कभी पूछ ले के भाद देश के राष्ट पती के चुनाव के पढ़ा लिए मतलब उनको अपन कैसे चुन रहे हैं कौन-कौन बोड़ दे रहे हैं आप दे रहे हैं क्या उनको बहुत नहीं दे रहे हैं कौन दे रहे हैं लोग सभा के मेंबर मतलब MP जो भी चुनाव हो एक उमीद्वार को खड़ा करती कॉंग्रेस की सरकार एक को खड़ा करता है वीजेपी जिसकी सरकार रादा उसके मेंबर क्या रहेंगे अब ये अपने राश्पती दे रामनाथ कोविन जी यह भी वीजेपी कि थे इस बार ये जो मुर्मुर बढ़ी है ये भी किस्की है अर्यें क हरा है क्योंकि यहां पर जो मेंबर बट है वह सारे क्लेंस के मेंबर किगा मेंबर किसको देगा कौंगरेस का आज में कम करें सको राश्टती का मतलब यह होता है कि एक हैसी पोष्ट होगी बारत में जो सबस्सें tobacco निंग रिक्ता नहीं और बई उसके सं मैं और सब कुछ रहता किसका है उसका ही रहता रही है कि एस जो पिजधे जो भी बाथ जब कुछ आदमी किसके रहेंगे और का की मे talents की सरकार है कि सु ultimate come तो इसने बहुत है कि अब पना बना बढ़ा कि इसको बना बॉलो बें सरकार मांगलादीश की प्रदान मंत्री को ने तोड़े दिन पहले मैंने आपको बताया था है शेक है आपको याद तो रहता है मैं सोच्राव ऐसे में पड़ा के जाता हूं आप दो चार दिर बाद बूल जाता है तो ऐसा तो नहीं है ना ओ कहा रहा है बहुत बढ़ा को आदमी वि अब फुरा उन्हों करा उनों ने काया अब टो मेरे चार घान को हória करते हैं जादा मानोगे लेकिन सब की मैं सलमान गहां को आप लेक्र यहां ने इस दिन नाम तो विने सर्मा यह वो एक मुई आई तीन सिंगम शिंगम मुई यहां पीछी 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 वीची लगिए देंगना वाँ पर तहरें यहां पंड़े लोग आता है हम कभी कभारा ऐसा होता है कि बड़े लोगों को साथ हम एटते ह इसा है कोई भी ऐसे आता है अब इस्टने भी किरा किसी का एड कर रहा है किसी करीम कर रहा है कि करीम का पाुटर कर रहा है को को स्कार करोगा बैसाई भी अगो रहा हो जाओ कि तुम्हार पीचे लाइन लग जाएगी तो तुम थोटी लगाओगे यही बात ही दिसल्वान गान के देखा तो तुम इस बात को या करोगे मान लोगे पर जूटे हो सल्मान गान पहले से गोरा है मेरी मान ने मैं पहले काला था और कि अद्यूं मेरे इसका मतलब यह बात सचा है तो क्या बड़ा कोई एट्टराइड्मेंट करता तौ इसको अपन क्या करते है आजमी मह veil आध मेंगा है व्चिज भी काशी है तो is adoption Nós ये लोगों को जादा करोड़ेगला मत दांत दिलाने कले किया करोगे घृत00 करोगे हम आ क्षावर्ट को चुने और आकी सब्सक्राय को चुन आप जिस भी पार्टी को चुना जाना चाहते हैं ज्यादा ज्यादा है आपको ही क्या करना चाहिए बोर देना चाहिए तो यह Election Commission ने ये कहा है कि हम क्या करने हैं, एक चैरां लेकर आ रहे हैं, जो क्या करेंगा, जादा से जादा योगों को बोर देने के लिए रिजित करेगा, उसका नाम क्या है ? है इसके साथ ऐखाप नाम है इसको क्या इसको आइकन मना रखा है इसको तो मिधिया नियूजप्र जगय पर कativelyट उसको थो तो जाधा से सब्सक्रेशन घर व्यूजप्राक्र और इसको चैनल कमिशना रखा है इसको तो एलेक्शन कमीशन न्युक्त कब करा के बोला आपके जितने इस त्यष्सन थे तरह को पूछना के लाइक, अगला वह सो आप कोगनी रेल्वे इस्टेशन लिमिटर जो भी है अधिक्स के तौर पे इसको बोला के पर्बंद निदर्शक के रोप में किसे नूप्त करा गया है तो इसका आपको नाम बता ना बूलो किस राजिये में चुनाओ समन्दी जानकारी के लिए बूत राप्ता राप्ता राइता जो भी है यह कह रहा है किस सरकार ने यह करी है चुनाओ से समंदीट जो भी है लोग्षबर के समंदीथ है यह सब क्योंकि अब जो ट्रेंडिंग मुता है वो क्या है लोकसभा इलेक्शन कभी-कभार ऐसा होता मैं इस बार आपको जीके मार बार इसलिए पढ़ा हूं पिछले साल मैंने इतना जीके पढ़ा ही नहीं था क्योंकि पिछले साल फिक्स डादा थे जीटुएंटी था मेरे को बता था वहां से दो चार क्योशन पूचेंगे और एकाद मार से आजाएक तो भी कोई परागे नहीं बढ़ागा लेकिन कभ में उतले तो वह लोकषबा एलेक्शन यह और कुछ भी नहीं है ठीक है तो आपको मैंने लोकषबा एलेक्शन के पारे बता दिया आच्छे बेरोजकारी के आँखण आये थी वह आपको मेंने बता दिया वह ट्रेंडिंग हुदे थे एक लुशन पूंट नहीं था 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 पूछ लेकिसे जुडवा है तो राजनितिक पाट्यों को चंदा देना कहें कि तरीका है तो यह वैस्ट किसले लॉंच करी थी बोलो पंजाब की सकार है कि अजिन रहा है कि सीतार और तानपुरा को परतर्ष्टित भोगळलिक संखेट जिसको किया खहते है जी करें टैग है कि सीतार जांदेग से तेक से समय नित करा वो किस ने करा UP की सरकार ने गुजरात में राज़तान मारेस्ट्र ने नहीं के यह स furnace मारस्ट स्ञर्ण है यह को मिला हutar है मारास्ट के सामने मतलब यूट्य से मतलब होता है 100 लोगों के घरओं के अंपने सालिये एक ऐसा गाव या ऐसा कुछ भी राजिय है जहां पर 100% लोगों के पास में सरकार की योजना आई थी पिछली बार है सबस्क्राइब लेकिन गावन के अंदर नहीं होता है तो सरकार निकाँ थाके फिर्जड़ों के निसली असके तो शरकार ने खा हम 12 buatाह देंगे और इस बारह जार रूपे में थीगर सर्पन्स यह चा था और और फ्रन सवखा लेता था होगा मैं उ только 10000 और उओक थी अजया रूपे का गया करें आप 799 रूपे हां इस देज्ट level कि अगन duod कि अधिक और यह वधिके कान अनुटल और चार्पनेम्स का लें यह था च्छार मैं कि अधियर दे अधिके जो हुआ इस दुनिया में पावर किसमें हैं आप आप रहो गोंगे तो खाते में इसके आ रहा है इसे तो मैंने पहले ही ले लिए वहां तो वैसे इसको कुछ नहीं मिलना था लेकिन इसे 12000 में से 4500-500 नहीं ग्राम से खा लिए तो जो इसको मिल रहा वह भी ठीक है ना इसमें बुरा क अट्रूम और इसके अंदर आपको बात्रूम भी होना चाहिए स्वच भी ओना चाहिए सब चीज़ें होना चीए वह क्या है जम्मू कसमीर यह इनोंने त्यार कराए यह कि इतना कोई खास नहीं यह कह रहा कि भारत की अध्यक्स्ता में पर्थम G20 की ससकर्थी के ऊपर कल्चरल के ऊपर एक मीटिंग बुलाई गई थी वह जो कल्चरल के ऊपर मीटिंग बुलाई गई थी अमारा यह आपके मद्धी परदेश के अंदर बुलाई गी लेकिन इस मीटिंग को याद मत रखना क्यों जब भारत देश के अंदर G20 की मीटिंग हुई थे ना 200 अलग अलग मीटिंग हुई थी लेकिन कितने सेरों में हुई थी 60 वह उस टाइम के लिए तो इंपोर्टेंट थी लेकिन आज के टाइम के लिए इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन आप इतना याद रखला ना कि जब G20 की सब्मिट हुई थी 200 अलग अलग तरह के एक मीटिं साइट सेरों का बतला है कि पूरे भारत को उन्होंने दीरे-दीरे क्या करा था गवर करा था जगे-जगे बैठके मीटिंग करी थी और तो पर मिटिंग करी थी इन्होंने मध्यभर्देस के अंदर करी थी याद रेज़े तो ठीक है लेकिन अभी के लिए इतना इंपोटेंट नहीं है यह कह रहा है वन सन वन वर्ल्ड और वन ग्रीड समयलन भारत की अध्यक्स्ता में किस शेर में आवेजित होने वाली है बैंगलोर है नईतिली है हेद्राबाद है और वुडगाव है तो भारत के अंदर जो भी सब्मिट होड़े वह ज्यादे तरकांप जैसे भारत में पूचा जा रहा है तो सबसे जादा सब्मीट होता ही कहां पर है वारत में तो इस सब्मीट का नाम क्या था याद रखना वन सन वन वर्ल्ड और वन ग्रेड अगले क्यूंट के बारे पूच रहे है कि दिल्ली में जी टुट्वंटी के वह रहा है मैंने का आपको पूच ले के दुनिया की सबसे उंची यह जो लगे थी मूर्ती लगे थी वह कहां की है जी उसमें लगी हुए किसमें भारत मन्पब के अंदर उससे वड़ी मूर्ती कहीं पर भी अभी तक लगी हुई नहीं है और उससे मेंन अभी तो नहीं बनावा कोई बैसा 5,000 सबसे उन्ची जो मूर्ती लगई उसका नाम क्या है नट राजन की स्थापना हुई वह मूर्ती किसके द्वारा बढ़े गई राममंद्य दूमॉर्ती ये पूछ आलको जो किसने मूर्ती त्यार करें थी उस आद्म किया एृष्जडri राद्य करश्ण से ईसे मूर्ती को क्या को क्या करता त्यार रधा करता हो घ्र करता कि piace प्रदान मंत्री नरंदर मोधी जी ने शिपिंग और रेलवे लिंक सही थे आर्थी के गलियारों गलियार को लॉंच करने के लिए दुनिया की सिस अर्थोस्ता के सम्वे में सम्वे की 20 की वार्षिक शिकर समयलन के दोरान प्रियोजना की गोशना करी है इसका मतलब एक बात भारत के अंदर जितना भी गूट साथा जितना भी महल आता वह कहसे आता पाइप राइट या भाई जितना भी गूट साथा वह कहां से इसका मतलब यह है कि जुड़ा बहुत होना चैन सिप से किसी देश से आ रहा तो तो इन्होंने यह का है कि परदान मंत्री नरंदर जिसके अंदर किसी एक दूसरे देश के साथ में कुछ भी वेपार नहीं हो रहा है तो उस वेपार को जोड़ने के लिए क्लिए करा जाते सरकारे प्रियास करती है बोले यह देश अपनों को कुछ देश को कुछ भी देखे जैसे भारत के अंदर चाही को उत्वादन बहु है एक्सपॉट तो इन्हों नहीं कि एक सब्मेट होई इसका नाम है सब्मेट में यह बोला था क्यों वार्सिकर स्मयलन झाथी इसका नाम क्या था बहू हाँ अर्थ योस्ता के समवेट 20 के वार्षिक शिकर समयलन के दोरान पर योजना एक कोई योजना लेका है ते मोदी जी उस योजना का नाम है यह पड़ो ऑप्शन क्या-क्या देरका है इसके अंदर एक शीओ अप्शन देरका है इसने बोला है कि इंडिया मीडल इस्ट मीडल इस्ट का मतलब कापी सारे इसमें देश है जोड़ गे और आगे बोला है अपरी का कोडिनेटर इसमें बोला है कि इस इलागे को हमने नए से मतलब है वह जहां से हम सिप भी क्या कर सकत हैं चला सकते एक दूसरे देश के साथ क्या कर सकते हैं लेंड या किसी परकार का वेपार कर सकते हैं तो उस सम्मेट के अंदर इन्हों नहीं यह बोला था कि इस रस्ते को नहीं जोड़ा है इंडिया मीडल इस्ट और अफ्रीका को रिडि़ोर को अर्ष नेक्ट्ट्ला कि उसने आपके पास में चंदरियान 3 मैं को यह बताओ चंदरी अभी आपके कोई एक्जाम वाता यूपी वह जिसमें यह पूचा था ज़ांट यूज़ नार्ट अचे लेंड को शाओ आप il जो लहें के बाद है अगस्त की तारीक है थी 23 है यह कह रहे है कि 23 अगस्त 2000 है 23 को इस तिन चंद्रियान को उड़ाए गए था और इस तिन क्या हुआ था यह डेट देख लगाने एक पार सही है क्या सही है हाँ तो यह बुला था कि चंद्रियान 3K मिशन के इस पूरे प्रोज फिरिट्र के जो अगस्त थी आफ यह पास में है जंड़ को यह बताओ जिस मिसल चंद्रियान थी की रोक्रेट को लॉंच करा दाना मतलब उसका मतलब यह हैं कर जो बेजने की जो जो बेजने का तरीका हो तारीका है जैसे मालूं आप कोूई शीटीबस लेका है को कोई तो इसने यही बोला था कि इसको यहान को नाम किया था जिसको बेजने वाला जो रोकेट था उसका जिसका उप्योग चंदरियान 3 को लांच करने के लिए क्या था उसका नाम यह था जिसको यह पन किया कहता है जी एसल्वी और एमके 3 यह जिस रोकेट से बेज़ा कहता है उस रोकेट का यह नाम है तो यह काफी बार क्यूशन पूज़ा गया अभी यह पूज़ेंगे नहीं पूज़ेंगे करीब 6-7 महीने पूराना क्यूशन हो चुका है लेकिन आप इसको याद रख सकते हों नेक्स्ट वाला क्यूश क्या टार्ट वाल कर लूशन होग तो इतना याद रख लूशन ने अदर रहता कि आईशन गैम उसका एडिसन कौन सा था और जी ट्वंटी का भी एडिसन कौन सा है इस बार नाइंट कि आपके पास में है एक खेल जानते हो अब ठीक है यह कह रहा है कि एशन गैम में भारत ने किस टीम को वो एक से हराकर पुरुसों की इसके टीम इस परदा में सवर्ण पदा गए यह पाकिस्तान को रहा है था यह प्रदायता बेन आपको इस पार एशन गैम अभी क्या चलना बोलो दो हजार वाश किते साल बात होता है बाइवारे को शकू राश्टुनियस कर देए एक की पार्टी को बोल को और शूट कर देंगे उसको कहता ना तो आपको बैठा दिया जाएक जबर दस्ती तो आपसे पूछा है कि अगला जो एशियन गेम है दो हजार वीस वाड़ा वो कहां पर होने वाला है जापान में तो इससे पहले दो हजार बईस वाड़ा गेम कहां पर हो रहा है यह जो गेम जो साल बात में होते है जैसे धर्ति के सबसे बड़ा गेम कौन सा है है तोलम्पी कितने साल बात होता है चार साल बात होता है किर्केट का व्ल्ड़क प् проблем होता है कि इंडिया आंदर इंडिया से पहले का बुर इंडिया अगनतर नहीं बता गया और स्थना अटार है तो अफ्सक्त पर और इस से पहले उल्हें पीज्न आपड गुवा है और वर्ल्ट कोणा होड़ा उल्पी टापन के अदर रुहां कर दोगी चैन के अन तो जिद्द गेम दो हजार तो आपका ओलंकि ये 2020 के अंदर नहीं वाद है यह काम पर होगा। सब्सक्राइब चाहरा है लेकिन यह अपना आख़ना खराब नहीं करना चाहरें कोई गैम चाहरा साल बाद भाद ही करेंगे स्थाइब वजह से लेट हो गया। जैसे सरकार को भी अपने यही करना चाहिए, अब ही अपन जन اखना के बारे में पड़ रहे थे, तो सरकार को यही करना चाहिए, चलो şवीड के अंदर लेट हो गई कोई बात नहीं, लेकिन अभी उसको जन घंगदा को करा के फिर से थी जन घंगदा ठाबकरा चाहिए, था बार को चैना का निंटी नंबर और जापान का 20 नंबर अगला कि यह क्यों से लाके पूरूश होगी टीम में गोल्ड मिडल जीतकर जापान पर उलेके निया जीत आसिल करी है और भार्तिय पूरूश होगी टीम के एशिय खेलों में आसिल जीत करने पर कितने गोल्ड मिडल जी लिया आस तक आंसर क्या बोलो याद रह जाएगा सिद्ध याद करना चार गोल्ड मिडल आपको देके तो मैं बता नहीं सकता किसन क्या है बार्तिय पूरूश होगी टीम ने जो गोल्ड मिडल जीत कर जापान पर उलेके निया जीत हासिल करी है किस के सामने जापान के सामने भार्तिय फुरूश होगी टीम ने एशी खेल कोन से खेल थे बोलो एशी खेल में हासल जीत करके गोल्ड मेडल जिते वो कितने जीते है चार मिडल एक एशीन गेम है तो जीते को क्लास में किसन करा के कहता है बोलो यह कह रहा है कि एशीन खेलों में भार्क का सोवा मेडल किसने जीता रहा है बैंट विंटर ने एथलीट्स मदलबी जोडने वड़ा बच्चे इन्होंने किरकेट ने और कबड़ी ने महिलाओं की कबड़ी टीम थी जिसको सोवा मेडल मि यह था तो इसका अंसर क्या बोलो वन अर्थ पर आप इसको यह सियाद रखना देखो वन अर्थ का मतलब होता कि पूरी प्यूचर कैसा हो एक हो आपको यह क्यों सुन पूच ले कि आप यह बता हो कि जब G20 की जो मिटिंग स्टाट होने इस्टाट हुई और भारत में जो पहली सब्मिट या पहली मिटिंग वह इंदिन भारत में G20 को उसका नाम क्या था वन अर्थ है ठीक है अगले किसन कहा रहा है कि G20 का पहला सिकर समयलन कांपर आयो जित हुआ और किस सन में हुआ था यह भी बताना है अलो जिसको मैं पूछू हाँ आप बताओ जी ट्वंटि की जो पहली मिटिंग हुई थी वह कांपर हुई थी अवाज नहीं करोगे वेति होंगे वको आपटना नहीं चाहर दिन पहले नहीं अब आपने है ता अब देट वंटि की पहले समीट कांपर हुई थी अवाज नेकरों को मूर के बना के डोकमा आओने इन सामने यूटूब पढ़िको को गरोनों को हाँ जी ट्वंटी की फर्स्ट सब्मीट काँ पर विदी यूसम विदी कब हुई थी कोई नहीं थी अध्या की नहीं होगी यह बच्ची के रिद्या की नहीं थी हाँ हो सकता है हाँ आप बताना जी ट्वंटी की फर्स्ट सब्मीट काँ पर विदी इस कब हुई थी कि आपको पड़ने को अध्या मुर्खों बूलता तो चार दिन बाद में हाँ आप बताना जी ट्वंटी की फर्स्ट सब्मीट काँ पर हुई थी है ब्राजील मुई थी ओ कब हुई थी यह पता नहीं आपन थे ही नहीं उस टाइम और जब अपनी नीच अपन को याद क्या आपको आपको नहीं पूछ रहा है थी नहीं है वह था नहीं पूछ नहीं पूछ वह पार नहीं जाएगा कि और अब बुखम तुकां कुछ यह यह बटन आपको हाँ हाँ है जी ट्वंटी कि स्थाफ नगव हुई थी 2008 में हुए थी रॉंग आंसर तुमको कुछ भी फूचल आंसर जोगोगे रहे हाँ हाँ जी ट्वंटी की स्थाफ नगव हुई थी लेट यह थी लेट यह थी क्रेक्ट आंसर बहुत बहुत तन्यवाद हाँ आप यह बताई जी ट्वंटी की फर्स सब्मिट का भुई थी 2008 में का पर हुई थी अमेरिका मुई थी यह भारत के अंदर जी ट्वंटी का जो सब्मिट हुआ था यह कौन से नंबर का था एडिसन को सा था अठारा नंबर था यहां पर एक नए सदेशी जोड़ा था वो किसको जोड़ा था आवाने जूद का होगे डंके जूद काया अधिक नहीं रहोगा है यह यह बता नहीं है आप देने से देशी किसको जोड़ा है रशीय तो पहले जोड़ चुके आरे तुमको नहीं बोलने है क्याल था नहीं बताए आच्या ओलंपिक गयम का च्छला होता ना लोगों उसके अंदर कितने कलर होता है जिंगो का कितने में आप पूझे जाएंगे ने जाएंगे लेकिन आन्यवाली एक साल तक जितने बी बढ़ते आएगे यह पूरे भर्ड का सबसे बड़ा सब्मीट को नहीं है उनको भी आमन्तृत करा जाता चीठेए भी बड़ा जाता है उनको भारत जेश का चीप घोड़ा बिल खाल हिर तो सबसे बड़ा जो सब्मीट है goods कुछ से सब्मिट है जी टवंटी का सब्मिट है कि कि अहां तो मैं ने आपको यह एक दिन भोला था कि जो पहली सब्मिट हुई थी ना वो अमेरिका के अंदर उई थी और कभी ती बोलो 2008 में अब मेरे को बताओं आप जी ट्वंटी की जो इस्ताफ नहीं थी ट्वंटी सब्मिट बने था उसका कब हुई थी बोलो चब्वीस है जी ट्वंटी का जो छोटा रूप था पहले वो क्या था एक जी सेवन था और उसके बाद चेंज गर के आपने क्या बना जी एड़े जी एड़े जाला एड़ उसका नाम क्या दिया झुट आप यह लोगे तो उसका नाम क्या घ्टिए अधर आप यह बात समझ नहीं आई है क तो आपको पहले कि दूए नाम चेंज नहीं करेंगे क्योंकि अब सारे लोग इसको किस नाम से जान रहे हैं ब्रिक्स सब्मिट हो रहा है अच्छा पित्ली बार में आपको ब्रिक्स पड़ा था आप मेरे को बता है ब्रिक्स के अंदर कितने देश सदिश्य हैं नहीं अभी नामचेंज करने रहा थे जासे इस कमुएंड नोघी सकते हैं कहते हैं किसका नम है दुआ मिए अब में सब्सक्राइब में प्रिर तो इस सब्मेट का कोई मतलब भी नी है क्योंकि ओल्रेटी को किसके सदिश बनके बैटे है यूए के सदिश बनके बैटे है ठीक बात नहीं तो इसका आपका अंसर कि आए का बोलो यूसे नेक्स अगो तो सब्सक्राइब कि आपको पूछ लेंग्वेज थी तीन तीन में से एक इंग्ली से एक प्रेंच हो रहे हैं कि इस पहने है अगला किसन देखो कि यूओ को ओट देने के लिए प्रेरित करने के लिए भारत के चुनावायों किलेक्शन कमिशन ने किसे न्यूक करा गया है किसको नाम आयुसमान खुरान को बोलो जादा से जादा लोगों से क्या करें बोड़ दिला जाए अगला देखो अंत्रिक्स में सरोदिक समय बित अंत्रिक्स के अंदर इस से ज्यादा अभी तक वॉल्ड का कोई भी ऐसा आदमी आपको द्रेश पूछ ले तो देश का नाम क्या बता होगे आपको इतने पूछ दा सकता है सिंपल क्यूशन है यह तो पूछ रहा कि अंत्रिक्स में सरवादिक समय बिताने वाले किस देश क आदमी था तो आपता देना चाहिना और यह थी आदमी के नाम पूछ ले तो यह भी ट्रेंडिंग में क्यूशन चलता तो इसका नाम याद रख लेना ओले बागी देशों की क्या है अपने देश के जो नाम होते हैं आदमी होगे वह अपने को नॉर्मल याद रह जाता है जो देशों के नाम कुछ मत ही होते हैं उसको एक बार पढ़के फिर तीन मेंने नहीं पढ़ने तब ते क्या हो जाते हैं बूल जाते हैं ठीक है चलो यह कह रहा है कि एश एक परिस्द के अधिक्स के तो तौर पर एश एक कि जो किरिकेट के मोताना उसकी बात कर रहे हैं एटियसिक तीसरे कार्यकाल के लिए सर्वेस से मतलब चुनाओं नहीं कर रहे थे इसे नियूट कर दिये उसका नाम क्या है जेसा ठीक है और यह अपने हमालत यह यह जो जेसा है ना कुछाहीं जाटे मालते माली फुरोंर यह आदि जेसा कोहें पर इसकी हैशी क्रिकेट परिश्यत के दिख्ष के रूप में इत्यासिक तीसरी कारी कर ले पर इसको जोने बोलो जाया सापकों आध्या questions आपसे यह कहedar कि नितिश कुमार जी ने रिकोड टोोड दिया हो वह भारत के अंदर पिर से तीसरी बार क्या कहर crochet नितिश कुमार ने रिकोर्ट बनाते हुए कितनी बार भ यार के मुट्यमंत्री डूप सपत ले ली मुणो सी और और स्काइब कुछ बाटी से पुद की बाटी से बढ़ें कि पिट्ती बार है लगा तार नौ बार ऐसा लगणा कि अगली बार जुकाओ कंग्रीश की तरफ है बाइसान नितिश कुमार जी तर चल जाते हैं कॉगरेस में ऐसा लग रहा एक सर्कार किसकी आनेवली है लिटेफी नितिश कुमार घी कहां कोष्यी मंत्री कौन मताई ऐसे नितिश कुमार नों बार ये भारत में एक मात्र पहले इंसने गाताण नो पर मुक्य मंथ्रेंट्रेंट्र राज गौंड्न कर रहे हैं नेतीस कुमार जी नमबर यह नहीं जाल जोटी मुट्की मंत्री जेंज है को ओंगे इसके सरकार में मुट्की मंत्री निदिश कुमार वीजेपी में गट बन हो जाए तो जो जो अगला कह रहा है हलो हलो गाइस अगला किसन कह रहा है कि जनरल विक्के तेर्सेंग द्वारा जारी पुष्थक है एक जिसको अपन कहत 하는데 श्रकरती के आयाम जो भारत की संस्कर्थी के बारे में बन अपन है उसका लेखा को shamu में और के नाराइम कब अप्का पड़ा गें आहीं नहीं पड़ा तो यह अपने सनुक क्या चौन लगा एक और सेथरी कोमर्श जानते हो यह फ्लिपकार्ड है आमेजोन है यह कंपनियां हो किसके अंदर आती है इक हुआ है यारा बजने वाड़ी एक पेराम चलो तो नाम स्ट्सिंट इन्होंने अपनी कंपनी को परगार की कंपनी आप नहीं बनाओगे जैसे में कोचिंग चलाता हूं अशोक्सर ने मेरे को का कि 100 क्रोट के अंदर आप कंपनी दे रहो मैंने खासर अभी ले लो पसरती है थी कि आप है आने वाले पांच साल तक इस परकार की कोई कंपनी खड़ी नहीं करोगे पढ़ाना है तो आप इसी में पढ़ाना हम आपको सेलरी देदेंगे लेकिन पांच आप मेरे पढ़ोच से सुनते रहना हाली में अंतराश्टी टेबल टैणिस पड़े रचांपने पांडेशन के गवर्नीं मोर्डन के नियुतम भारत के पहले रूप में किसने इतियास रच दिया है क्या कहरा बोलो यह कहरा हाल में अंतराश्टी टेबल नाम शूर रख तर्फष्टपू सबस्क्राइब सब्सक्राइबhelp दिसा को मेरत ब्रॉन कदम किसको हमने महीला चिकिक्स अधिकारी बना दी जिसका नाम मैं पहला गीता है शीवा है जिसका नाम जुह है वह आपियाद रखना क्या लाम है गेता अगलय किशन आपके पास में है जटने उडी सामेर राश्टी फ्रेसन हाँ ये कहरा है स्वामी नातन जान की रमन द्वारा चोड़ी करें को भरने के लिए यह जो आदमी था ना स्वामीना थने आपको पता जैसे अभी एक बात बताएं आर्भीक का गवर्णर कौन है और पार्पेते के गवर्नेर्ट नहीं पता है यह बगवान भारती रिच्रों पेंगोप इंडिया के गवर्नेर रहे है सची कांटास लिग रोगे याजे के एक्जाम में चार दिन बाद है है एक अपर लिखावाता है लेकिन नोट इतना है नोट हो रहे हैं पैटे किसली है और यह नहीं होता है तो यह बहुता है ना उसके साथ में गवर्नर रखावा तो नहीं होता नहीं है जैसे मैंने इक दिन उसी परकार इनके साथ में भी क्या होते हैं यह कह रहा है कि स्वामी नातन जानके नात द्वारा थोड़ी की रिक्त को बरने के लिए 30 नौंबर है दो हजार पत्सीस तक भारत्य स्टेट में एक एश्वी ने परबन निर्देशक मतलब एश्वी का चेर्मेन किसको न्यूक्त करा गया है और यह जब आर्वी के अंदर चले गए था ना इसकी जगह पर एश्वी का जो हेड बनाए गया है ना वह कब तक के बनाया कब तक के लिए उसका नाम क्या है विन है टॉंस इसको इसकी जगह पर हेड बनाया है कौन चौती बार दो हजार चौबीस में 69 वे आपको पता है कि पुरुषकर किसको कहते है कि किसको कहते है यह बोलो एकेडमिक अवार्ड है किस फिल्ड में दिया दाता है कि सब में किसमें ऑसकर सुना यह ओसकर आवार्ड यह जिसको फिरुषकर रीविक कहा चाता है और या दिया जाता है किसमें दिया कर्का दाथे। तो पहले बात तो यह दियान रखना के यह खहरा के कौन चौति बार 2014 में पहले बाद तो यह दियान रखना के ऑसकर आउस्के रवाट तो भी दिया नहीं यह जैसे हुआ जो था वह कौन सा था 95 इंडिया कि मुवी ती जिसके गणा था नाटू नाटू उसको ऑसकर वाट मिला था वह कौनसा अवाड था नाइंटि आइजिक्सक्स्क्ड तो ध्यान रखना अकादमिक पुरुषकार का मतलब होता ही ऑसकर ओठीक्सक्ड यह कह रहा है कि 96 में ऑसकर अवाड की वह ने काम भषाजर। जाणते हो वह यहांकर जैसे आपना भारतीसर बोलते हैं ना कि अवाद इसको मिलने वाला है यह वाद इसको मिलना है। जुनलब के चांड गाने ao Лए चॉफ है यह चुनल पेमर्रट कोपेंज्नों पर इंडियाझ ए टेक्वान परोपरान क्या कह सकते हैं यूप्य कह सकते हैं दौलर यूपयाई फिरिक्रण राजभूत के तौर प्रेक किसे न्यूक गया है पंकस्टृपाटी को औक सर्फ कि राजकुमार राव को थोड़े दिन पहले पड़े condition पाइड टिक है मैं आसे पहले याद रखना यह भारत के पORA हु बचासेन याइदी है कि से क्वेशन पुज़ादा सकता है भारत का सुप्रीम कोट का जो मुख्य नीयाईदी दीज जिसको बला जाता सी जए जसका आधा रखना नाम चिसका नाम किया है चंदर चूड लेकिन ये कह रहा है कि भारत के भारत के मुख्य करम इंदर नहीं पार करते हैं तो इस पहली बात आपको पूछ लेके कहां पर कोला तो यह काहँ पर बताओं के बोलो सुप्रीम गौट के अंदर यह कौंशे नंबर का जज्ज है बोलो 50 नंबर का और सुप्रीम कोड के मुख्य नियाज़ जानते हो आपके नियाज़ और भी है सुप्रेम कोड की बेंच होती है इसमें च्छेंज होते हैं जो भी बड़े डिस देना होगा वो देंगे एक अले हाद में क्या कर सकता है अगला की सबस्क्राइब है डबलू एचो ठीक है तो यह पास है आपके पास में दक्षिन पूरु एश्या के लिए दक्षिन पूरु को मतलब समझगे कि अपना हाते है किसमें पोलो डिड़ एशे के अंदर भी अपन किसमें आते हैं साउथ इस्ट अश्या के अंदर ठीक बात हैं तो यह कहा रहा किसाओ इस्ट एश्या के दर रूपलु का जो डाइरेक्टर निंट कत करा गया है न वह किसको करा पढ़ना एक बार कुस्कंथ को हाँ बोलो कि यह यहां है साउथ इस मतलब एयष्या के पार्ट कर दिया है जैसे कि अध tidy कि मैं श्क और बोलते हैं नॉर्फ इस को और यह लिए ऑपनल जो ऑश तरफ से कुछा नाम उसका नाम क्या है बोलओ क्या नाम है । यह है क्यों पता है तो Creative प्राइमिस्ट को थी है है तो इसकी लड़की का नाम है यह ठीक है यह राजा किया थे लिए करेंट पईर का फिर इस्टिक के बढ़ेंगे कि बारत का चुनाओ आयो कि इसको अपन क्या क्या खात है कि इसको बना रहा है आप प्रांड में से समझ सकते हो इसको इसको बना दिया बोलो राजगुमार दोनों का नाम पूचा जा सकते दोनों मैंसे एक आप जो आपको करेंट पर नहीं हो नौट्षेट के लिए तो इनहीं के मैं आंसर लगा कि पहज़़ूंगा इनको एक बार प पर पढ़ने के लाइक है नहीं होता है महीना होता करीब 30 दिनों का 30 दिन के अंदर जैसे अभी अपरेल की बात करें तो अपरेल के अंदर सबसे बड़े से जो बड़े मुझे रहेंगे वह चुनाव के रहेंगे या चुनाव से पहले कोई और मुझा आजए तो वह अलग हार चुनाओं हार हार कोई दो और मुझे आखि या किसी महीने के अंदर बढ़ा उता है तुश्कू पर चाहिए ग्याम के बारे माको पूछा जा सकता ठीक है चलो तो अब सटेक करो शर्टी कि अमक्रणि के पूरा नेची के ठीक है तो अब मैं क्लास बागी एकरी 15 मिंट मैं सीधे पढ़ते जाओंगा आप सूनते जाना ठीक है और क्यूसन काली कितने हैं सो क्यूसन आपके पास तो अपन्दर में किते क्यूसन करेंगे आपना सो क्यूसन करेंगे तो इसके बाद कोई क्लास नहीं है क्या ठीक है तो इसका मनब आप दो दिन सुटी भी हो बिल्कुल भी और इंज लेना और जिस तिर आपको एग्जाम है उससे पहले दिन आप करीब नौ रात को नौब जाए देश बज़े बढ़िये सो जाना और सुबर उटकी क्या करना ए त्शाब जले एक कड़को पी पहना जां कहां रहा हो मैंने का मैं इस्टाइग जीकट बढ़ा रहा किसको पढ़ा हुआ तुमारी तेरह सारे भागे तो अलो है जाना गई लिए तुम जहां तो ऐसे रहे जैसे तुम को इस्टेटिक जिक्या है देश की इस्ट्री है देश का गल्चर है भारत देश के तानुन आपको सारे आरे पहले सारे हैं तो आपको तो चुप चाहिए ना जीए है मैं आप चुप तो होंगे लेकिन 11 बजे बाद होंगे अब इता किता पॉने पीतों एक बोतर भर के लाथो ना आते हो पॉने पीते हो परस्ते हैं यह लो आप इधर के आंदो आप जादे अपनी स्ट्री में जाएंगे तो अबरपड नहीं भाएंगे आपको शटी कांसर बता रहो हूं पहला किसे यह कह रहा है कि भात की राष्टिक आप जिसको अपन क्या कहते है वंदे मात्रम उसको लिखने वाले गाम क्या बोलो और इसको अपने क्या कहते है वकें चंदर चटर जियर अवाज ने गड़ाउगे अगला किसन यह कि अधर जयान दो भारत का सरवत्यम्नागरिक समाण क्या है भारत रतन मैंने आपको गाता आ धर्ती का सबसे बड़ा अवार्ड है धर्ती का नोबल प्राइज भारत का सबसे बारत लिया जा सकता है आपको यह कह रहा है किpendra अपने थोड़े दिन पहले मैं आपको रुपे पढ़ाया था याद है आचा उसका आपको हेड़कौर्टर पूचा गई है याद है यह यही पूच रहा है कि यह ने का है यह ने के जो टॉटल मेंबर है वह नाइन्टी त्रीट देसे ठीक है और उसका जो हेड़कौर्टर वह कांपर है नियुवार्क यूएसे के अंदर है नेक्स्ट वड़क्योशन आपसे यह कारा कह रहा है कि पर्शी देख पुच्ट के नाम याद रख लाना बागी देखो पहले तो क्या थी बुकें कम थी कम लिख रहे लोग लेकिन आप लगाता रहे अच्छे अच्छे आजमियों के बारे में बुकें लिकी जारी है अच् की पुल्देश्ट के बारे में भारत देशन के बारे में आपको समया तो आप बारत बारत क्या है यह पूरा सभीतन पड़ोगे लेकिन चोटी एक बूग है जिसका नामें डिसकोरी आप इंडिया यह लिकी किस नती बोलो 15 जवालाल नेरूनन अगला किसे नुद्दोगो यह कह रहा है कि भार्त की पहली महीला प्रदान मंत्री कौन थी तो कौन बने थी गोला इंडरा गांदी सोन्य गांदी यह मस्तों सरोजिन जनाइटं को अचे अपर्धिबर सीन पाति कौन थी लिए ड़ी की अचेव टोगी से भार्त देश की राष्ट्पती पहली मश्राश्तान कि राजबन गयर एप sprtering ती यह ते और देश की पहली मायिला राष्टपती को थी गारे देश के पहले परदान मंथरी कों थी और वाहा अला लहा हमारत के पहले मैं भूक्त पढ़ल ओर तो ले वाच्ष में पहुंचने वाली पहली मायिला पोन अम्ता कहां जा करता है वह बात की राष्टपती को बनाता को सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगला धों परलमेंट किया मैं या लूपन किया है अगला बनाते हैं कि वहां राय सब्सक्राइब ऐसे अवारत के राष्ट पती को जो बोर्ट रेते हैं वेक तो पार्लेमेंट के मेंबर देते हैं और विदान-साहब के मैंबर ये तीनों बोर्ट देते हैं ठीक है और उसके बणाते बढ़ राष्ट फर इसका अंसर कि अधा होगा है कि इसका यह अप्शन गलत है यह आंसर सभी है यह अप्शन घ्रक हो सारे ऑप्शन लेकिन देहां कि दारा किसने लोग पर भ्राज का उन्य जान तो इसका मतलब यह था कि भारत देश आधाद होगा अंगरेजों का सवसरी थे यह अधाया इस्टाइगा। लेकिन इसकी जो सुपार अंदोलन करें लेकिन ये जो ये जो लेयर लेके आहे थे शुरुवात करी थैं आपको बूचा के शुरुवात किस ने करी थी पंडी जवाल लौन नरूने और इसको फैमस किस ने करा था है तो जो अंदोलन करेगा तरणों पर पेठेगा वही करेगा तो इसको फैमस तो गड़ा था मातमादन्दी ने लेके को नहीं है पंडी जवाला लरू नेक्स्ट रोला कि उसने जापान की मुद्रह क्या बोलो यह नहीं है चलो अगला साल की उमर में उपनियास लिखा था जिस उमर में अपनेकर बैंके घूमता है तो इस उमर में उन्होंने एक जिसको लिए उनको क्या मिला था नोबल प्राइज मनद धर्तिका सबसे बड़ा और अवाड और अपनों को यह चोटी सी को टोपी देदे किर्केट के खेल में त अपर बहुत हो जाता है तो इनसे कुछ शीक और 16-16 साल की के उमर में मिल रहे हैं नोबल प्राइज बात में लिखा मिला दालेकिन सोरा साल की उमर है इन्होंने बहुत अची किताब यह अपनियास कह सकते हैं वह लेकिती लेकिंजन कर थे अच्छा अधा प्राइज कुशन लेकिन पहली बार किसको मिला यह कह रहा है कि युनिस्को नहीं इसको काम क्या आगर ना पोलो कि यूणिस्कों को कई पर भी शॉशन हो रहा है एक दिन में आपको की इंटरनेशन अर्गनेशन पढ़े थे वड़ है तो यह कहना है कि यूणिस्कों का मुख्याले कहां पर है जैनेव शुच्टर लेंड के इंदर है नाइक इसका जो मुख्याले वह का पर है फ्रांस के अ जिसको बोला जाता फ्रेस वाटर लेग याद रजाएगा भारत का सबसे बड़ा फ्रेस वाटर लेग कहां पर है तो बताना जम्बू कस्मेर और उस जील का लेग का नाम क्या है वुलर जील कर ये मंदर का पर है इसको याद रखना क्योंकि है जो मोईको सब्सक्राइब जीट ौटी के पीच में चक्कर लगे अ तो आपको बोला कि सूर्य मंदिर काम पर है तो आप बताओ कि को नार यह काम पर बोलो पुछा गया कि भारत राजी की पहली महिला मुक्य मंत्री इंड्रा गांधी रॉंग अंसर श्रोजनि नाइडू रॉंग अंसर ममता बनर जी रॉंग इसका नाम है सुचिता करप्लानी इसका और मुक्य मंत्री मट्री ने नाम नलम तो पहली जी पर उनलम हो तसमी के बूंधे इसके पहली अंहलत राज्लों पार को यह थो किसे हैं ऐस्थिंगे को AMY रञे नीग है। जिसको एक नमबर मिल रखा वो किसको है जिसका नम है वी अनाव ठीक है तो ध्यान रखना है और ऑस्ट्रेलिया की राज़तानी के वियना और ऑस्ट्रेलिया की राज़तानी के अनवेरा अगला किसन यह कर रहें अंतरा इसकी मुद्रकॉस एक दिन पढ़े है ता इंट्रनेस्टल मॉनेटरी फंड जब वर्डबेक स कि च्वोटी बेहन है इसको क्या बोला दाता है आएम एप इसका एड़कॉर्टर मैंने यह बतायता है जितनी भी पैसे वड़ी ओर्गनेजिशन है इन सभी का कहां पड़ा बोलों यूसे वशिंग्टन डिसी यूसे अगला एक प्लासी का यूद यह एक यूद था बंगा लुए बाजन के अंदर बंगाल के कुछ और कुछ अंग्रेजों के बीच में हुआता हो फंद्रा सो साथान के अंदर हुआता है अगला कि आप से यह पूचा के भारत का लोगय का आत्मी किसे आ गया है सर्दार वने भाही पटेल को अगला कि परशित पूष्टक है मेरा स कितने भी कितब है लिख्यों है अगली सपेद करांथी बूद से बारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा को यह बारत और पाकिस्तान की जो बोडर है ना उसका जो नाम है रेड क्लिप है रहां अच्छा एक में रूखना यह भारत और पाकिस्तान की जो बोडर है उसका नाम क्या है रेड क्लिप है अच्छा में एक मौन रहा किसकी है एक कुछ पूछ रही हुग है हुए तो बारत पाकिस्तान की जो बोड़र है उसको क्या आंजाता है अब मैं बात कर रहा हूँ बारत ओशाइना इसका नाम मैं मैं उसका नाम ये जो 안जा कि ये जो नाम लिखा ना लाइड पाकिस्तान की कुछ जगे है जहां पर भारत के नागरिक नहीं जा सकते हैं वहां पर एक लाइन खींची हुई है रेड कलर से उसको क्या कहते है लाइन ओप है कंट्रोल जिसको बोला जाता है एक नाइए यहां पर बोला है डूरंड रेका यह कौन से देश के बीच है वारत और भारत और अपगनिस्तान की जो रेका है जो पर उसको क्या कहते है पहली बात तुमें आपको बता देना तो आगे पास की बताई रेट बारत और पाकिस्तान की और वह बारत और पाकिस्तान कि आरत और ताहेन का रहते हैं कि आम 2022 माुछे के मारे में लहां ल्हेस्ट हिस बारत में हरित करांधी किसे समझते एंसे अगले किसट ये कह veilig मेरी पूरी जिंदकी में बात दोड़ी लिकी हुई है यह बुस्त किस के बारे में लिकी गई थी मिलका सिंग के बारे में मैनिस कार्लस निमल कितमें से कि सब्सक्राइब तरह कि अधिये कि यह थी पारहत प्हाना निगगें एक चाहिए बारत के अधर वाता यही पूचे और किया हुआ है वार्त इस्टपी में कांसा हुई थी 1982 से अगला कहार गम लोक नर्थिये निमली कितमें से किससा समझतीत है यह जो नर्थिये जिस्य प्रकार कावल बेलिया है राजस्तान का है उसी विbolतार यह कहा रहा है वो किसे जुडवा है। कम इलदू उसे उसे होगला आगरा है कि वोजार गारा की जंगर्ना कॉंछारं न अपकी बख्शी ऑचा है। ब्रस बखंखिंडोक निल्ली एंप YouTube ऐसों आप्षण cricket सबसे अधिक था किया अगला क्यारा कि परशीद भार्त ये वेग्यानिक डेक्टर अब्दूल कलाम की आत्म कता के नाम से जाना जाता है इन्हों ने कि भिवसर पर याद रकलो के राइट अग्यानिक केस है किसमंदी थैं तो यह होता है सब्सक्राइब भारत नाटिया किस राजिय से समधित है जो भारत नाटिया वो तमिल्नाडु से नेक्स टोड़ा यह गरा कि टेबल टेरिस के टेबल की उपरी सते टेबल टेरिस की जो ऐसे नहुंब एप एसे होती है पांच फीट लेकिन इए कहरा है सेंटिमीटर के अंदर तो इह एक्दी टेबल टेर हिसके टेबल की ऊपरी सदेंगे चुलम्मोरी होती होती दो सोग्य descent अग्ले कि यह करें कि भारतिय राष्टी मतन्ता ती इसको याद रखके चला जाना यह करा आप आरप्तियर शॉंद तो फचींस के जन्वरी को अब आब बड़ो नहीं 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 गुट मॉर्निंग अल अल फ्यू पहले आप करन सर को थैंक्यू बोल लेते हैं सर के एफ़र्ट के लिए उनके लिए जोरदार तालिया हो जाए आप एक पूरी 12 गंडे की क्लास लेने बाद सर को लग रहा था कि कुछ रहना जाए इसलिए फिर से प्रियास किया और विशेश तोर से ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए यूट्यूब के बच्चों के लिए सर ने करन्ट के साथ साथ स्टैक्स जीके को मेरे ख्याल से बहु तो थेंक्यों सो मच कांश है मैटले सिंथ माइट कि अबिए ठीक्षिया एक माइक काता हुआ थिम लोग होई कर देख कुछ दागे करन्टर के लिए एके प्सेसे प्सेस कर दो अपर है कि भी प्सेस कर दो, कर सक दूझे, कि दिव हूब एला है कि पूलग क। बीट वाला मॉट एला हुड़ अपर प्सेस्ट कर दो, इसले हो। कैसर राव सुबह का सेशन शांदार ना तो उसी को हम कंटिन्यू करेंगे और आपको रिसर्ट्स नसिंग एजुकेशन और मैनेजमेंट के कुछ कंसेप्ट से इंट्रिद्यूस करेंगे थोड़ा नया लग सकता आप लोगों को पाटिसिपेट करने की कोशिश करते रहना और इनकेस आपको लग रहा है कि थोड़ी स्पीड ज्यादा है तो आप घर जाके थोड़ा रिवीजन भी कर सकते हो हमें कॉंप्रियंसिवली कंसेप्ट को कावर करना है तो दिन की है नवरात्र भी नौ दिन कही है लेकिन आपने शारांस लगवा 11 दिन से चल रहा है और रिजल्ट लाइफ चेंजिंग होंगे इसका हमें पूरा विश्वास है आपने देख रहा होगा यह क्वेशन बन सकता है हमने कली इसको डिस्प्ले कर दिया है आप लोगों के लिए आज के दिन की इंपॉर्टेंस वैसे आज जानते हो आज एद है तो आप सभी को एद मुबारक थैंक्यू थैंक्यू सो मच और चत्र नवरात्र जो चल रहे हैं वह तो कंटीनियू है बहुत ज्यादा हो गया ना आवाज बराबर आ रहे है आप लोगों को तो क्यों बढ़ा रहा भाई आप ठीक है आप ठीक है ओके-ओके मुझे लगा ओल्रेडी ठीक थी और ज्यादा करने में लगा हुआ है सो यह नैशनल सेफ मदरूट डे हम एमसीएज सर्विसेज को प्रमोट कर रहे हैं बहुत लंबी इस्ट्री रही है एमसीएज प्रोग्राम की आपने पढ़ रखा होगा रिवाइज जरूर करना क्रेशन बन सकता है जो एमसीएज डे अबरी मन्त नाइंत को था अब नाइन टैन्ट इलेवन तक है नाइन टैन्ट इलेवन मिन्स तीन दिन का एक दिन की बजाए और 11 एप्रिल एक सिंगल देखा जाए तो नैशनल सेफ मदरूट डे अब आम नसिंग रिसेर्च के बेसिक कंसेप्ट शुरू करेंगे जैसे आप यहां एक क्वेशन देख रहे हम कुछ सवाल उनना पड़ता है और टु आलुसल शौद अपर्बलम्स यहां कि अभी हमारे पास कुछ सवाल है यह प्रभलम है जो क्वेशन पास का इंशन उंडना पड़ता है प्रबलम हम रिसेर्च करते हैं सब्सु आपर निंवेर्च करते हैं अगली चंपर पर्पर्ब एक्टिव और येंटेशनल ऐसे कुछ ऑप्शन्स दिये हुए तो क्या लग रहा है यह तो मैंने कई बार पूछा है क्वेशन बेसिक रिसर्च नहीं बेसिक का मतलब तो क्या होता है जैसे आज आप लोग पढ़ रहे हो क्योंकि एक्जाम सर पे आया हुआ है तो यह तो प्य क्योंकि हमें अक्शन लेना पड़ा क्योंकि problem और question सामने था तो ऐसे रिसर्च को हम क्या कहेंगे एक्शन रिसर्च यह immediate problem को solve करता है इसलिए आप इसको applied research भी कह सकते हो आपने apply किया क्योंकि problem सामने थी yes लेकिन जो लोग साल बार से पढ़ रहे हैं एक्जाम का शेडियूल नहीं आया हुआ था तब से ही पढ़ रहे हैं जो ongoing research है आज उसका utilization immediate नहीं है तो वो हमारा basic concept इंप्रूब कर रहा basic knowledge इंप्रूब कर रहा basic life को इंप्रूब करने के लिए research कर रहे हैं तो ऐसे researches जो सिरफ knowledge base को बढ़ाते हैं ना knowledge base को increase करने के लिए हम लोग कर रहे हैं आज कोई problem को solve नहीं कर रहे हैं तो वो क्या कहलेगा basic research क्या so according to purpose research can be of two types लेकिन हम mainly research methodology के हिसाफ से research का classification देखेंगे research methodology दो प्रकार की होगी एक होगी quantitative दूसरा होगा qualitative अपना syllabus जो है वो mostly quantitative research को cover करेगा quantity as the word means it is related to numbers which can be measured यानि कि जिसको ना पा जा सकता विच है unit of measurement जैसे आपका weight कितना है तो आप kg में बता सकते हो height कितनी है तो आप fit में बता सकते हो लेकिन आप सुन्दर कितने हो तो कैसे बता होगे आपको तो बहुत ज्यादा ही लगता होगा खुद के बारे में तो या किसी को आपके बारे में लगता होगा लेकिन सबको ना लगे सो इट कैन भी सब्जेक्टिव जिसको सिरफ बयान कर सकते हैं और एक unit में नापना काफी मुश्किल है या फिर आप दुखी कितने हो दुखी हो दुखी होने की क्या ज़रूरत है यदि प्राब्लम है कोई कोई solution है तो आप ट्राइब करिए प्राब्लम है और कोई solution ही नहीं है तो फिर दुखी होने से भी क्या होगा कुछ होने वाला है क्या सो जस्ट अपना बेस्ट देने का प्रयास करते रहिए सो quantitative is measurable and qualitative is subjective which can be narrated जिसको बयान कर सकते हम सिरफ यानि कि मेजर नहीं किया सकता describe किया जा सकता है जिसे आपको अभी कैसा लग रहा है तो हर कोई अपने अपने words में उसको describe करने की कोशिश करेगा इस डिस्क्रिप्टिव और narrative in nature and it can vary from person to person तो यह वह सब्जेक्टिव बट क्वांटिटी हम मेजर कर सकते हैं आपके हाइट कितनी है उस सब को ही दिख रही है क्योंकि एक्जाम इंदर तो सब पूछ रहा है अब 100 क्वेशन के अंदर कितने टॉपिक्स कवर करेंगे वह लोग और अभी नहीं तो में आएगा बट आएगा ज़रूर सो नसिंग रिसर्च की डेफिनेशन आपको आसानी से पता चल गई होगी यदि कोई क्वेशन है हमारे सामने उसका आंसर सर्च करना है या कोई प्राब्लम है उसको सॉल करने के लिए साइन्टिफिकली सिस्टमेटिक तरीके से जो इंक्वाईरी की जाती है वो रिसर्च कह साल्विंग, जरेल प्रॉब्लम सॉल्विंग के होथा आपके सामने प्रॉब्लम now for example headache सरदा दर्गों का मुझे मुझे होता रहता है काफी तुमारे घुटने में दर्द होता होगा कि हो के तो कमर मैं है डश्य कंव हनी विडियु हो रहा है आईसा बोलना पके अच्छी बात है ना यह तो यदि मालो हैडेक किसी पर्टिकुलर पसंद को रहा तो उसने अपनी प्राप्लम सॉल्विंग के लिए तरीके बना रखे हैं नीद लेने से चाही पीने से म्यूजिक सुनने से वॉक करने से अलग-अलग तरीकों से ठीक होगा कुछ लोगों के प अब यहां जब हम रिसर्च मैतडलोजी पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा क्या-क्या स्टप्स होते हैं रिसर्च प्रोसेस के अंदर और साइन्टिफिक मीन्स यूनिवर्सल अप्लिकेशन होना चाहिए इसको प्रूव किया जा सकता है कोई चैलेंज करें तो फिर से से किम रिजल्ट मिल सकते हैं तो आप यह नहीं कहा सकते हैं कि यह सरदर्द का प्रभावी मैनेजमेंट है यह एक वर्ड है दा कट-off पॉइंट बियांड विच दा रिसर्चर दस नॉट इंटन तो प्रॉब विच इंक्लूद दोस रेस्टिक्शन दा रिसर्चर प्लेस्ट दा प्रभावी नतर नेखिशन करें अपनी स्टडि के अंदर क्यों कि जैसे मैं आज क्लास लेने आया हूं तो मैंने इतना ही पड़ाओंगा क्यों कि सब कुछ आज नहीं पढ़ाया जा सकता ऐसे सब कुछ एक रिसर्च के अंदर आंसर नहीं ढूंडे जा सकते यहेस सो उसको क्या कहते हैं तो यहां पर दो वर यह lagi यह तो मैं jitナ cover कर पाऊंगा मेरी कि लोगी आज कि टेट और एक डी लिमीटेशिट मतलब क्या किनलबividad कैसे क्कीन का आंजर क्या होगा जहां रिसर्चर ने खुद अपना दॉरा सेट किया है यस में नहीं होगा इसका आंज़र होगा डी-लिilsमिट करना मतलब मैंने इटाय कियाता कि मैं यह-इंत ही पढ़ाउंगा अब मैं वह भी नहीं पढ़ा पया ऐग में टाइम लिमेट की वज़े से तो वो मेरी लिमिटेशन होगी लेकिन जो मैंने परपस भूली तैय कर लिया था कि इससे आगे तो मैं पढ़ाऊंगा ही नहीं क्लास शुरू करने से पहले ही तो वो क्या थी लिमेट करना जैसे अभी आप लोगों तैय कर लिया कि इतना ही करूंगा यह कहला था डी लिमिटेशन अब रिसर्चर यहां तक जाना चाहता था पर यहां तक भी नहीं पहुंच पाया संभवत है यहां तक पहुंचा होगा उसकी कुछ कम्यां रह गई होगी स्टडी के अंदर जो प्रॉप्लम वो सॉल करना चाह था उसको पूरी तरीक कुछ रह जाता है वह लिमिटेशन होती है क्या होती है हम स्टडी की लिमिटेशन लोगों को इसलिए बताते हैं कि मेरे पास सीमित साधन सीमित समय तो वह इससे आगे भी कर सकता है पॉसिबल है कि ने ओके अब यहां रिसर्च प्रॉब्लम सॉल्विंग से भी थोड़ा आगे है और हम क्रिटिकल थिंकिंग यूज करते हैं और इसके लिए जैसा करन्स आपको पढ़ा रहे हैं एम्स भी हमसे जनरल अप्टिट्यूट एं लॉजिकल रीजनिंग एक्सपेक्ट करता है कि हम सिरफ नॉलिज से भरे हुए पॉट नहीं हो जिन में से सिरफ एम्स यू के आंसर निकले हम लॉजिकली सिचुएशन में उसको अप्लाई कर सकें तो रीजनिंग पे अक्सर एक्वेशन आता है कि आपको इंड़क्टिव कि यह डिदुक्टिव रीजनिंग पड़ासा अइडैंटिफाई करना पड़ था तो मैंने के एक्जामपल दी है प्रसयस और इसका उल्टा भी है इस पैसिफिक टू लेकिन यह मैं जो पुछ रहा हूँ वो कौन सा है क्या किया जा रहा है यहां पर जब आप कंक्लूड कर रहे हो मेंज या जनरलाइजिंग कर नोकिन सबी की पुण कनक्लूड कर रहा हूं कि आप लोगों की प्रिपरिशन. के आदार पर मैं इसको conclude कर रहा हूं, generalize कर रहा हूं for everybody that you have excellent preparation. So I am using inductive reasoning to generalize the result. So what will be the answer here? I had some specific response, 5-10 लोगों के answers. On the basis of that, I have conclude. So I am generalize our statement. So I am proceeding from specific to general. I am generalizing it. सब पर लागू करना, generalization कहलाता है. क्या कहलाता है? Generalization. और इस reasoning को हम क्या कहते है? inductive. यानि कि आप क्या कर रहा हूं? इंडक्ट करना मतलब इसमें थोड़े add कर रहे हो. कुछ लोगों के आधार पर सब लोगों के लिए हम ये conclude कर रहे हैं. तो रिसर्च में करते क्या कुछ सैंपल्स लेते हैं. जो फिफ्टी, हंड्रेट, तू हंड्रेट, फाइवंडेट, फाइवंडेट. उन लोगों की जो फाइंडिंग थी, उस फाइंडिंग को हम दूसरे लोगों पर भी इंप्लिमेंट कर रहे हैं. उनके जैसे हैं, पॉसिबल है? तो इस इस वाल जनलाजेशन आप रिसर्च फाइंडिंग. तो दाट इस आओ रिसर्च कैन कंक्लूट बेस्ट आन स्पेसिफिक उप्जोविशन. तो यहां पर हम क्या यूज कर रहे हैं? इंड़क्टिव रिसर्च इसका आपोजिट क्या होगा? डिड़क्टिव रिसर्च जब आप रिड्यूज करते हुए, जनलाज इंफोर्मेशन में से स्पेसिफिक पॉइंट तक पहुंचोगे. तो दाट विल बिकाम डिड़क्टिव रिसर्च जैसा कि आपने जनलाज तक पहुंचोगे. जनलाज इंफोर्मेशन को फिल्टर करते वे स्पेसिफिक पॉइंट तक आते हो. एक्जामपल, कोई बात को गुमा गुमा के कहता है. यहां पर एक एक एक्जामपल है. जैसे लिखा हुआ है, आल यूमन बिइंग एक्सपिरियंस लॉस. तो यह हैंस के बाद आपने जो कंक्लूड करा है, मोरल अफ्टे स्टोरी बताया है, कि सभी इंसानों को लॉस होने पर दुख होता है, होता की नहीं? और इंफेंट भी इंसान ही है, जब उसकी मदर नहीं होगी, तो उसको लॉस एक्सपिरियंस होगा, और एंग्जाइटी, सेपरेशनल एक्जाइटी महसूस करेगा. तो आप स्पेसिफिक पॉइंट तक पहुंचे, जनरल अब्जर्वेशन में से, तो यह क्या हो गया? डेड़क्टिव रिज्दिंग, समझ पा रहे हो? और इसका आपोजिट जो हम है, अल्रेडी एक्जाम्पल से देख रहे है, स्पेसिफिक टू जनरल, यानि कि जैसे भी मैंने हैडेक का बताया, कि हैडेक is altered level of health, that is stressful, yes? जैसे आपने बताया, गुटना दर्द, पीट दर्द, कमर दर्द, कहीं का दर्द भी stressful हो सकता है, हो सकता है कि नहीं? तो यहनि और जनरलाइज कर सकते हैं, कि any pain can be stressful, समझ पा रहे हैं आप लो? Yes, so here you are creating a story on basis of certain observation, by adding certain things, तो यह कहलाता है, inductive reasoning, अपने को यह मुश्किल लग रहा, लेकिन आजकल छोटे बच्चों को, जो कुछ भी हम यहां देखने वाले mean, mode, median, statistics, correlation, यह 8, 9, 10th के chapters है, पर अपने को याद नहीं, अपने 8, 9, 10th कब करी थी, उसके बाद nursing कब करी थी, और, अब हम कुछ बता रहे हैं, यह एक्जाम में याद रहेगा, उमीद तो ऐसी है, रहेगा किने, ओके गुड, गुड, रख लोगे याद आप लोग, मुझे पूरा बरोसा है, और attempt कर लेना, in case ऐसे कुछ questions दिखे तो, अब research में हम collect करते हैं data, data consume हो जाता 12 गंडे की class में, समझ पारे हो आप लोग, तो वट इस data, एक वड़ इन्फोमेशन, और दूसरा, data, क्या दोनों सेम है, जैसे मैं बताऊं, कि आप लोगों की height, 5 feet and 3 inch है, यह मैंने क्या बताया अभी, information या data, तो information क्या होगी, इस information है, इसको आप meaningful बनाओगे, तब वो data होगा, क्या 5.1 feet का अभी कोई meaning समझ पारे हो, आप लंबे हो, छोटे हो, या फिर ठीक हो, या मतलब कुछ में पता चल पारा रहा है, क्लास में आपकी height का rank क्या है, कुछ बता चल रहा है मेरे को, नहीं बता चल रहा है, जैसे आप गर जाके बताते हो, कि मम्मी मम्मी, मैं प्लस में 5th आई, यास ये एक information दी, आपने आपकी मम्मी ने का, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड ये ले मेठाई, अभी आपके पापा, जिनको आप पर पूरा डाउट रहता, आयो और पूछे कि, हमारा बच्चा और क्लास में 5th, बच्चे कि इतने थे क्लास में, तो तुमने बताया 5, आप क्लास में लास्ट आयो, बढ़ आपने इस इन्फोमेशन को बहुत ही अच्छे डेटा की तौर पर प्रेजेंट करा, और उसके नतिजे पर आपको मेठाई मिल गई, पॉसिबल है, तो टू डिराई मीनिंग आपने इन्फोमेशन, यो नीट डेटा एंड डेटा अनलेसिस, एंड डेटा प्रेजेंटेशन के कुछ तरीके होते हैं, जो आप सीखेंगे आगे, हाला, तो हम मेजर करते हैं, जो वेरिक करता रहता है डेटा एक इनसान से दूसरे इनसान में, तो उसको आप शॉट में वेरियेबल्स कह सकते हो, क्या कह सकते हो? So, we in the research are measuring variables, किसी डेटा है तो यहां हाइट एक वेरियेबल बन गया, किसी में एज है तो एज एक वेरियेबल बन गया, नौलेज है तो नौलेज एक वेरियेबल बन गया, समझ भा रहे हो? और आप लोगों ने नर्सिंग में पेशेंट की जो परसनल हिस्टी कलेक्ट करते हो, तो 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 बिकम्स डेमोग्राफिक वेरियेबल्स डेमोग्राफिक वेरियेबल्स तो होता ही है, तो हम मेनली दो वेरियेबल पर फोकस करेंगे, डिपेंडेंट एन इंडिपेंडेंडेंट वेरियेबल्स पर, और एक होता है कौज और एक हो सकता है एफैक्ट, कौज और एक एफैक्ट, जैसे एफैक्ट में है आप लोगों का सिलेक्षन, क्यां? आप लोगों का सलेक्शन हो गया खुश हो जाओ कुन की लोगों का योगदान संधकी वज़े से फक्यक्ट हुआ ? पहले को आप क्या पता हुए ? पक्का यह तो नहीं मैं तो पैदा ही इंटिलिजेंट हुई थी ऐसा नहीं कहोगे पक्का फिर ठीक है आज तो तुमको ऐसा बोलना ही पड़ेगा जब मैं सामने हूं जब हम सामने नहीं हैं और तब आप ऐसा बोल रहे होते हैं तो तो हम मानी लेंगे और हमारे most of the बच्चे मैं काफी गरों के साथ कह सकता हूं कि बहुत ज्यादा डेडिकेटेड एज एंसी फैमिली के लिए वो देखे हमें बड़ा अच्छा लगता है था वहले स्वोफ सो कांज खर्च अपेड़ स्ट्रॉङ होगा फेल उदर सबस्क्ति हूं को गया फिर एक और विपंह भाम लगाया तब सर्दरस और ना सरदर सही होना एक effect है लेकिन हुआ किसकी वज़े से हाँ तो बाम क्या है cause तो dependent कौन हो गया सरदर dependent है कम हुआ ज्यादा हुआ कि नहीं हुआ ठीक किस पे कि बाम की quality क्या थी है न समझ पारे हो आप so effect is dependent effect is dependent on what cause जैसे मैं कहता हूँ कि तौबे को use causes cancer समझ पारे है आप तो cancer होगा कि नहीं होगा ये किस बात पे निर्वर करेगा तौबे को use पे अब तौबे को use को कम जाता हुआ या बंद करवा कि हम cancer से बच सकते हैं कि नहीं यानि हम cause को manipulate कर सकते हैं cause को manipulate कर सकते हैं और experiment कर सकते हैं कर सकते हैं कि नहीं, so cause is independent variable and effect is dependent variable, बहुत ही आसान है, confused होने का नहीं, so a variable that is a presumed cause, कई बार तो proved cause हो जाता है, research से prove हो गया, तो इसको हम proved cause कह देते हैं, जब तक prove नहीं है, risk है, तो हम इसको risk factor कह देते हैं, कह सकते हैं कि नहीं, तो संभावित cause भी जदी है, तो भी वो क्या होगा, independent, effect उस पर क्या होगा, dependent, समझ रहे हैं, cause is independent variable and effect is dependent variable, okay, very good, और यह कहीं न कहीं आपके exam में आ सकता है, अब इसके साथ साथ variables कई प्रकार के होंगे, but mainly हम दो variables को ही highlight करेंगे, so what is variable, any characteristics that will vary from person to person, independent as I told you, cause, बहुत सारे examples, अबने हमने तोबे को या smoking या high fat diet, कुछ भी ऐसा example लिया, अब इसका effect क्या हो सकता है, वो dependent होगा, जैसे, good pre-off nursing care will have rapid post-off recovery, yes, या फिर smoking may cause lung cancer, या फिर high fat diet may cause risk of heart diseases, समझ पार है आप इनका relationship, so independent and dependent variable, next नेख लेते हैं यहा, fact generally accepted as true or correct, are known as, limitation और delimitation तो हमने देख लिया, assumption और statistics मैंसे बताना है, एक होता hypothesis, जो हम आगे देखेंगे, जो independent और dependent variable की relationship बताएगा, घरा hypothesis, एक होता है, assumption, आप लोग JINC platform तक पहुँचे, तो हमारा hypothesis क्या है, आप लोगों का, कि हम NORSET पार करना चाहते हैं, yes, यानि hypothesis is the relationship between dependent and independent variable, जो आप predict कर रहे हो, predict कर रहे हो, या expect कर रहे हो, कि यह समभावत relationship होगी, dependent या independent variable में, कई बार variable dependent है या independent है, बोल नहीं पाते तो, it is just variable, so variables के बीच में क्या relationship होगी, एक variable है, आपका JINC आना, है कि नहीं, और दूसरा है, वापस जाना, नहीं, क्या लेके जा रहे हो वापस, दूसरा है, आपका result, आपके JINC आने से, आपके result में कुछ फरक पढ़ा, क्या, पढ़ा, result ही नहीं मैं बता रहा हूँ, आपकी पस लड़ी के अंदर, आपके thought process के अंदर, आपके ransom के अंदर, आपके overall aura के अंदर फरक आएगा, और अलग से दिखने चाहिएगी, यह बच्चे JINC बढ़ते हैं, अब यहां, यह तो होगए hypothesis, जो संभावित result है study का, वो तो हमें लिखना ही पढ़ता है, कि मेरा selection होने वाला है, अब दो probability है, इस exam में होता है या नहीं होता है, यानि accept या reject हो सकता है hypothesis, लेकिन एक होता है assumption, यानि कि fact generally accepted as true, हम उसको prove नहीं करना चाहते हैं, उसको सही मान के ही आते हैं, कैसे, जैसे आज आप इस class में आयो, तो knowledge बढ़ाने आयो ना, यह मान यह देखने तो नहीं आये, कि सर ने जो कहा था, वो सवाल आया या नहीं, इसलिए एक्साम दे रहे हैं, कि सर ने कहा था, इसमें से सवाल आएंगे, आप देखता हूं कितने आते हैं, इसलिए एक्साम देने वाले हो क्या, ठीदि देने वाले हो तो बहुत बड़ी किस्टी कर रहे हैं, ठीक है, यानि कुछ लोग यह है कि वो देख रहे हैं कि सर पढ़ा पाते हैं कि नहीं जेएंसी से जो हम भरे भरे क्लास्रूम की फोटो देखते हैं उतने बच्चे वहां है कि नहीं एक बार जाके चेक कर लें आप लोग ने इस फैक्ट को जनरली ट्रू मान के आ गये थे कि सर ने कहा सुखसर रोज कहते रहते हैं मतलब JINC है तो quality है बरोसा है selection है यह आपने मान लिया so that is assumption that is assumption as a researcher हम उनको प्रूव करने की research नहीं कर रहे बट हां assumption की जरूरत क्यों है क्यों है क्योंकि हमें रस्ते में planning में मदद करेगा just you can assume certain things कि आज मौसम ठंडा रहेगा तो मैं यह कपड लेता हूं बर हम बाहर इसलिए नहीं निकलेते हैं कि साबित कर दें कि मौसम सही रहा या हम तो दूसरे काम से निकले हैं समझ पारें आप लोग okay very good so these are just facts which are believed to be true और इसका काम है हमें रिसर्च में सिरफ direction दिखाना रिसर्च में सिरफ direction दिखाना अज्यूम कर रहे हैं है हम सुधिया कॉल्ड है अजंप्शन स्टैस्टिक्स इस साइन्स ऑफ डेटा जो हम आगे पड़ेंगे आप रिसर्च के अंदर एक प्रोसेस होता जैसे आप नसिंग प्रोसेस पड़ते हो नसिंग प्रोसेस किस ने दिया था नसिंग प्रोसेस लिडिया हॉल ने वर्जिनिया एंडरसन ने अच्छा अब पोल खुल रही बच्चो पका लिडिया हॉल ही आंसर है एक बार चेक कर ले ना मैं रिसर्च पड़ा रहा हूं फंडमेंटल नहीं फिलाल बट रिसर्च पाटिसिपेंट्स आर डिस्क्राइवड इन डीटेल इन विड्च सेक्शन ओफ रिसर्च प्लाइब देखें मैं आपको दो सीन चीजे बताता हूं यहां पर होता क्या है एक टॉपिक लेकर अपना रिसर्च का प्लान सब्बिट करते हो आपका ब्रीफ वर्क तो उसको हम नाम देते हैं रिसर्च प्रोपोजल क्या रिसर्च यह प अब हमें लग रहा है कि इसको रिष्टेदारी में है एकसेप्ट होगा रिजयक्ट होगा पता नहीं पट उन्होंने एक बढ़ी असा प्रोपोजल तो बनाया है बनाया है एक शुप बोरत देखें तो उस प्रोपोजल में आप क्या बताते हो ब्रीफ कि मैं क्या रिसर्च वर्क in short yes so this is plan of your research work in short so that can be called as synopsis brief plan इसको कहते हैं synopsis so research proposal and synopsis हम present करते है योदि वो आपका अप्रू हो गया तब आप उस research project को undertake करोगे करोगे कि नहीं फिर जो आपका Research Project complete हो जाएगा तो इसको आप Research Report के तौर पे दोगे क्या दोगे आपके यूजिश्ट का दूसरा साइंटिविक नेम उनिवर्सिटी यूज़ करती है वह डिशर्टेशन क्या जो आपके की रिजल्ट है यू नीड टू पब्लिश इट सो लोगों को पता चले ना कि इस रिजल्ट से किसी का बला हो सकता है क्या तो हम छोटी रिपोर्ट को छोटे फॉर्मेट में लिखते हैं उसको हम कहता है रिजल्ट पेपल और पीपल के उसे पर जहां पर भी रिजल्ट की रिपोर्ड लिखते हैं चाहिंघ जर्नल आर्टिकल के लिए और थिसिस के लिए और या एवंश करते हैं जो हैडिंग कॉमन रखते तो आपको पूझा जाता है कि जो मेन रिसर्च के पार्टिसिपेंट है ते मादाब के ion कोन को कौन थे वो वाला कौन से section में describe किया जाएगा introduction में methods में data analysis में ya discussion में काँ पर होगा सब कुछ methoस में आएगा किसमें आएगा GREG कैसे होगा कौन होगा कहां आप research कर रहे हो कितने सेंपल लोगे सेंपल सिलेक्ट कैसे करोगे उनसे डेटा कलेक्ट कैसे करोगे वो सब जो प्लान होगा देट विल बी अंडर दा चैप्टर कॉल्ड एस रिसर्च मेथडो लॉजी रिसर्च मेथडो लॉजी जनरल चैप्टर पहला किसी भी बुक में जैसे होता है इसा एक introduction होता ही होता है फिर research में review of literature करना पढ़ता है background कि background of the problem कि problem कितिनी बढ़ी है आप research क्यों करना चाहते हो so background से there is need of study justify होती है need of study जब need of study justify हो गई और आपको पता चल गया कि this is the problem statement how big is the problem फिर आपने review of literature के basis पे सब किया लेकिन आप देखते हैं कि already कोई answer है या नहीं इस question का problem solved already किसी दूसरे ने करतो नहीं रखी research और जो gap है वो आप फिल करते हो और detailed review of literature करते हो आप review of literature जैसे आप market में कोई सामाल लाने जाते हो तो review देखते हो ना Amazon पे product के नीचे जैएंसी का भी Google review जैएंसी के प्ले स्टोर पे एप का review और तुम लोग बीज बीज में देते भी रहते भी ये review देते होगी नहीं क्यों क्योंकि जो लोग review of literature कर रहे हैं उनको सही पता तो चले वरना कुछ competitors कुछ बढ़के वे नौजवान आगे क्या लिखते हैं ना जाने क्या-क्या पॉसिबल है कि नहीं सो यह यहां पर review of literature अब उसके पाद आता है methodology क्या आता है methodology इस methods में हम अपने research को describe कर देंगे हम ऐसा research करने वाले और फिर फिर आता है result जब हम research complete कर लेंगे तो क्या आएगा result यानि इसके अंदर क्या आएगा data analysis data analysis कैसे करेंगे आपन और analysis के बाद उस data को interpret कैसे करेंगे interpretation और interpretation के बाद हम करते है discussion discussion का मतलब क्या कि मालों पहले कोई study का रखी थी उसमें यह finding थी हमारी study का finding यह कितना उससे similar है और कितना दूसरों से different and what is new जो हमने discover किया जो बाकियों से अलग है that is what is discussion yes आप लोग भी discuss करते हो तो ऐसे ही करते हो ना कि यह similarities है यह differences है यह इसके मेरिट से यह इसके weaknesses है ऐसे ही करोगे so that is how we write a research report आगे मैं बताओंगा आपको यहां पहले बात निकली तो बता दू शॉट में format होता है जिसको हम कहते है I am red I am red I for introduction M for methods R for results A is just for end and D is for discussion समझ पा रहे हो आप जो मैं बताने कुशिश कर रहा हूं चलो मैं आपको research process थोड़ा सा summarize कर देता हूं ज्यादा तर चीज उसी में हो जाएगी अब process तो बढ़ा है उसमें कई steps होंगे तो आपको एक पुछाओ कि final step of research process for the research is for the researcher is मालो मैं इसको ऐसे कर देता हूं for the researcher is तो क्या answer होगा आपका आपने research किया अब आपका आखरी काम क्या है जब आपका research बुड़ा हो गया सब्सक्राइब अभी बताया analyze the data interpret the finding communicate the finding or collect the data अभी अभी तो अपन ने देखा हमारा आखरी काम है कि communicate it चाहे रिपोर्ट के तुरू जर्नल आर्टिकल के तुरू न्यूस पेपर के तुरू आपका काम है communicating it यस इसके लिए आप scientific paper present करते हो लिखते हो जो researchers होते हैं लेकिन आपके हाथ में communicate करने तकी है लेकिन लोग जो आपका research पढ़ रहे हैं आपकी expectation क्या होगी कि कि they should utilize your research they should utilize तभी तो यह जो research है उसका implementation होगा और implementation होगा तो ही practice जो चल रही है वो change होगी होगी कि नहीं सपोज हमने कहा कि thermometer का disinfection सेवलोन के अंदर रखने से नहीं just running water से ही कर लो that is enough यह मैंने अपने research से बताया मैंने research कर दिया मैंने चाफ दिया लेकिन किसी hospital ने उसको implement ही नहीं किया तो मेरे research का कोई use हुआ क्या तो मेरे research का कोई यूज हुआ क्या तो रहता है कि people should utilize it and it should change the existing practice it should improve the existing practice समझ पा रहे हो so ultimate aim of the research is utilization of research finding वो यह option में नहीं है और researcher का हाथ में भी नहीं है वो यह लोगों के हाथ में okay very good so अब आपको हम कुछ phases और steps list कर देते हैं जैसे पहली conceptual phase जब भी आपको research करना होता तो आप दिमाग में plan करते हो आपने यह यूजी research किया होगा तो आपने कुछ तो plan कर रखा होगा कि copy कौन सी मार लें आसानी से कौन सा research हो जाएगा तिया जैसे भी किया होगा हो गया होगा में सब्सक्राइब करना पड़ता है तो यहां पर क्या होता है कि आप concept माइं में रखते हो और सोचते हो जैसे मैंने की कौन सा research करूँ कितना करूं कितना कर पाएंगे यस सो यह देखो आप delimiting आया यहां पर कितना ही कर पाएंगे और फिर problem जो भी अपने पिक करी उसको आपने formulate करा यह एक problem statement का एक तरीका होता है problem statement का एक तरीका जैसे आप nursing care plan लिखते हो तो patient का diagnosis nursing diagnosis medical diagnosis तो अलग होता है जो ICD के according physician लिख देत diagnosis यह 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 फिर breast cancer और breads की grading लिख देता है कि according to breads grade 3 यह वो तो उसका ICD classification है हमें तो nursing problems लिखने होती है न तो आपने nursing diagnosis लिखने का एक system पढ़ रखा होगा कौंसा नंदा अरे अपना personal नंदा North American nursing diagnostic association ने nursing diagnosis लिखने के तरीके बताएं जिससे वो universal रहे और आम भी काई भी nursing world में यदि वो diagnosis लिखे तो उसका meaning समझ पाए तो वो problem को formulate करने का एक तरीका है ऐसे research problem को भी करने के लिए क्योंकि पर तो इंटरनेशनल पढ़े जाएंगे research वाले तो एक problem statement का भी तरीका हो जो आगे पढ़ेंगे अब आपने क्या करा उससे related review कर लिया कि यह project किसके पास मिलेगा पहले कौन सी दीदी ने ऐसा research किया था अब उससे मैं कैसे देवलब यह conceptual framework and definitions यह बहुत इमोर्टन चीज़ है conceptual definitions or operational definition कोई बता सकता है कि इसकी meaning operational definition according to yes according to researcher जैसे मैं कहूं कि I am studying the problem faced by the nurses in India अब बहुत सारी problem face करने पड़ रही है उनकी duty जल्दी शुरू होती है उनकी स्कूटी दीरे चलती है उनके पड़ोसी अलमा चा रहे है है ना उनकी सास्ताने मार रही है तो यह सारी problem को define कर दिया मेरी स्टडी में की problem faced by nurses means only problem faced in work duty time तो मैं उससे related question पूछूंगा उनको कि मेरी स्टडी के अंदर problem faced by nurses का मतलब क्या मेरी स्टडी में operational definitions या conceptual definition समझ पा रहे हो how you are operationalizing that word in your study आपके study के अंदर उस word का meaning क्या है अब आप जब research करोगे तो आपके पास कुछ models होंगे theories होंगे उसकी basis पे आप अपना research design करोगे models का मतलब क्या कि बहुत सारे scientists ने कुछ तरीके बताई होगे हैं कि ऐसा चलने से ऐसे रस्ते तक पहुंच सकते और एक वो famous model अकसर लोग चर्चा करते हैं इसको कहते system model क्या वह देखें आप लोग J.I.N.C. आये कि नहीं जो नहीं आए वो online आएवे हैं तो आप लोगों ने क्या देखा हमारा system और हम करते क्या है हम input लेते हैं मतलब आप लोग आए हमारे system से गुजरे और हम output देते हैं क्या देते हैं यानि कि इदर से future nursing officer आया इस system में से गुजरा और nursing officer यह model है हमारे वर्क करने का है कि नहीं आप ताली कौन बजाएगा और यह त्योरी है इसको कहते है system model theory यह और आपने इसका famous example देखा होगा इधर से आलू डालो इधर से chips निकले सोना नहीं निकलता है सोना इतना महेंगा होता जा रहा है आज कल तुम लोग देख पा रहे हैं क्या भाव सोना तो अभी भी आई रहा है एक तौला चिंता करने की कोई बात बारा एक महीने में तुम लोग सोने की चिडिया बन सकते हो जितना चाहते हो उत्रा पहन लेना तो मैरे operational definition और conceptual models बताएं बहुत सारे थियोरी से nursing में हम उसकी अभी यहां चर्चा नहीं करेंगे बट आपने सुन रहे होगी fundamentals में कुछ थियोरी जैसे 90s theory of environment या Henderson theory या फिर Betty Newman's theory या पैप्लोज थियोरी सुनेंगे सब question आ सकता है revise कर लेना तो हम अपना just formulate कर है सब माइंड में इसलिए क्या है conceptual phase और लास्ट में यह ज़रूरी होगा ता हम क्या formulate कर लेंगे hypothesis कि हमारे variables के बीच में possible relationship या पॉसिबल outcome अपने research का क्या हो सकता है तो पहली phase mental phase mental phase इसको कहते है सपने देखना में जैसे अभी देख रहे हो जूलरी बनाऊंगी मैं ऐसे ऐसे डिजाइन वाली दस महीने की तनका जमा करके तो यह conceptual phase है है कि नहीं फिर अब आप design phase में आगे design phase में आप जा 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 बनाते ना तो पहले वह बिल्डर अपने को दिखाता है यह जमीन यहां पर होगा आपका वह जो भी महल है फिर अब तो होगा भी बना तोड़ी है फिर वह एक चोटी प्नास्टिक का 3D मौड़ल वने मता देको यह हमारा है पूरे टाउंशिफ का डिजाइन यह गेट यह गाडन यह स्विमिंग पूल और यह आपका घर यह बैट्रूम यह किचन यह अपका अच्छा अच्छा लग रहा निक्या और अपन तुरूंद एड़ांस ते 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 सब्सक्राइब का बटेंगे हैं कि सब्फून का यहां पर शोर्च थे ते जाइन का आंश काओ करेंगें कंटिटिप्रिमेंट यह कान प्लानिग कंटिटेव और नॉन फिर मालबो, आपको एक्सपरिमेंट कररे हो, तो अपना कोई इंतर्वेंशन कर रहे हो को आपको पुलेशन कर न स्थेड़ी, घृतर थेIlमेंसाज यूशान अडिस अगरो दिसाइद करोगे को सबसेंपल शीय पॉंपट कैसे सेνεич बॉर जाओ तको आप सैंपल्स सwe देख लेंगे कि कितने size या sample लेने हमें फिर sample ले लिए फिर हम उससे data कैसे collect करें यानि कि जो variable है उसको measure करने के टेक्निक क्या है बही exam लें इंटर्व्यू लें physical test करें lab test करें कैसे जानकारी जुटाएंगे तो इसके बाद जब आपके पास data आ जाएगा या फिर जब आप research करते हो तो यह ethical point भी important है आपको human rights और animal rights का भी respect करना है और उसके लिए आप ethics committee होती है institutional research and ethics committee जो यह चेक कर रहेगी ethical legally तो आप सही हो लेकि ethically यानि कि moral values के तोर पे ऐसा research करना सामने वाले को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा जो आप बता नहीं रहे हो उसको yes so उसके rights को safeguard करने के लिए ऐसा होता है एक बार अपने प्लान को review कर लो और फिर final कर लो पहले हमने दिमाग में रखा conceptual phase फिर design phase अब next क्या बचेगा actual करना है research दिमाग में थोड़ी रखना है तो आपको पूचा जाएगी actual research किस phase में होगा तो that is empirical phase और आपको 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 आठना empirical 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 का मतलब होता है scientific और science क्या है आप लोग science के student होंगे 11 12 में science थी आपके कि तो आपने science क्यों लिया science biology है न क्योंकि maths नहीं आता था और arts क्यों नहीं लिया लिया हुए भी तो कोई नहीं लिया है वो जी नेम करके आपके आगे और आगे बढ़ रहे हैं नसींग में कोई बात नहीं बट science means क्या कि science में आपको बिलीव करने के लिए प्रूफ चीए क्या चीए प्रूफ ऐसा नहीं कि भगवान है और मान लिया कि science वाले कि कहेंगे का है बगवान दिखाओ तो अपने एक्जाम का रिजल्ट दिखते अपना यह देख लो भगवान थे तभी था हम पास हुए वरना हमारे बस की बात थी क्या नहीं या फिर वाटेवर प्रूफ अपने पास है यह अपन प्रूफ का है कर पाए तो वो ल किया जा सकते हैं कि आपके sense organs उसको मैसूस कर सकते हैं कि science believe in evidence तो evidence-based practice क्या करते हैं science-based practice यानि कि research में प्रूफ हो गया इसके evidence है कोई दुबारा इसको test करना चाहे तो same result आएगा तभी वो science है otherwise science नहीं है otherwise science नहीं है okay so actual data collection phase यह क्या है आप इसको implementation phase क्या सकते हो basically क्या कर रहे हैं हम implementation phase क्या सकते हो तो यह विल भी collecting data जो भी हमने प्लान करा है उसके according जिन samples को select करा है उसके according और जब data collect हो जाएगा तो हम क्या करेंगे analysis analysis वाली phase अलग है लेकर हम यहां पर सिरफ preparing for the data analysis just prepare कर रहे हैं सब कुछ जबा करके रख रहे हैं और next phase क्या होगी fourth phase analytic phase जिसमें data analysis हो गया अब data analysis के लिए आपको याद रखना है कि आपने अब आपके त्वेशनेर में 20 questions थे अब आप देखोगे कि first second third question का हर सेंपल ने कैसे आंसर दिया तो यहां पर सपोज आपके यह सेंपल नंबर है और यह question number है यह सपोज सेंपल नंबर 123 question number 123 सपोज सेंपल नंबर वन ने question number one को correct answer दिया question number two को गलत दिया question number three को correct दिया तो आपके इसके response को mark करोगे आप सपोज आपने तय करा कि every right response will bear one mark and negative वाला जीरो क्योंकि अपने negative marking रखी नहीं जैसे कर रखा है कि you will be awarded three marks for every right response and one third negative marking तो यह क्या हो गया यह coding हो गया क्या हो गया coding right wrong को हमने code कर दिया right मतलब three wrong मतलब 0.33 minus समझा गया और ऐसी एक पूरी टेबल बन जाएगी आपका result sheet कैसे होगा आपके 100 questions और आपके response right wrong कितने उसके basis पे आपका final score होगा की नहीं yes so that is table हम data को present करते हैं तो table अब आपका ही scorecard तो एक single table है suppose पचास हजार से ज्यादा लोगों ने नौर सेट लिखा और वह पचास हजार का एक final result एक साथ आता है तो वह क्या कहला था master table क्या master data sheet which has everything related to research possible है जैसे school में आपकी एक mark sheet होती है आपके class के तीस लोगों की पूरी mark sheet का चार्ट यदी notice board पे लगा दिया तो वह master table हो गई हो गई कि नहीं तो हम master table prepare करते master मतलब जो expert और final table होता ना master जी अपन जो अच्छा टेलर होता उसको master जी बोलते है अच्छा teacher होता उसको master जी बोलते है अच्छा कुक होता उसको master जी बोल सकते हैं बोल सकते हैं कि नहीं अच्छा student होगा उसको भी क्या बोले उसको बोल तो master जी मेरा किया जा रहा है so this is preparation of master table क्या master table और आजका data analysis के लिए statistical software आगे क्या आगे statistical software और इन software के नाम भी आपको मैं आगे कुछ बताओंगा यहां बात निकल निकल गई तो बता देता हूं सबसे फेमस जिसका नाम शाहिद आपने सुन रखा होगा SPSS सुना है क्या वालो बच्चों SPSS सुना था आप लोगों नहीं जैसे हम जब nursing में online पढ़ाने आये थे तब वो चौक और बोर्ड वाले लोग थे चौक और बोर्ड वाले रीड है का और लोग पढ़ाते थे PPTP तो वह तो लोग हमको कहते हैं स्लाइडव वाले मास्टर है क्या है स्लाइड वाले मास्टर का कोई बात नहीं को क्या लेने देना है इन से अब स्लाइट उनको नहीं पता है बनती है पावर पॉइंट के अंदर है अच्छलिए आप प फिर माइक्रोफ्ट पावर्पाइंट आपको यह अपको आपको आपको हाइप पूछेगा बस आप डालो आपको निकाल लेगा क्योंकि उसमें फॉर्मूला फीट है अलड़ी समझ पा रहे हैं आप सो इस अपना डेटा शीट जो आपने आप लोगोने पाई डाइग्राम और आजगल ही आप मैस देखते होंगे तो वह जो अनलेटिक्स दिखाता है क्रिकेट वाले यह पहली टीम का ग्राफ यह दूसरी टीम का यहीं सोवर में यहीं सोवर में यह डॉट वाल मतला विकेट गया अलग अलग तरीकों से एक ही चार् कर रहे हैं data analysis का और जब आपने data analyze कर लिया था आपको result को interpret करना है क्योंकि जैसे मैंने बता है raw data that is information raw data is information and analyze data is statistics analyze data is statistics यानि कि कितने पास हुए कितने फेल हुए आप ने बता है sir मेरे नमर आए 33 आप गई सर ऐसा क्यों बोल ले हो अन्ड़ में से नहीं बता रहा हुए पचास में से बता रहा हूं यानिकि जब तक मैं ऐसा नहीं बताया तब तक आपको इसका कोई कि अब लास्ट फेस्ट क्या होगी फिर कि डिसेमिनेटिंग फेस्ट डिसेमिनेशन का मतलब क्या पहला दो जंगल में आग की तरह जैसे तुम लोग हमारा प्रचार करते रहते हो हमेशाद सुबह शाम नहीं करते हैं इसे तुमारी विज्जत बढ़ेगी कि कितना अच्छा सोचने वाला इंसान है सामने वाला हां और दिन भर में एकाद को प्रचार भी हो जाए अभी जैसे अपन ने अर्चना पटेल का वो देखा न तो हमें बता रही थी कि सर मेरे पूरे वाड में सब मेरे से बहुत जलते हैं शायद अर्चना भी क्लास भी देख रही होगी मैं ऐसा क्या हो गया मैं बहुत फेमस हूं इंस्टाग्राम पे मेरे से और पूरे हुस्पिटल में हमारी टीम में किसी के फांच हजार फॉलोवर्स नहीं तो आज हमने भी चेक करा यार ऐसा क्या कर रही है अर्चना आप लोग भी दिखना मैं 100 फॉलोवर्स बढ़ा रहा हूं अर्चना के तो आप देखोगे उसने सारे जैंस्जी की वीडिय जो भी अच्छे बच्चों के सेलेक्शन के या अपनी कुछ एक्टिविटीज के नैसे वीडियो डाल दी तो मिन्स आप अपनी पस्तनल्टी को एक्सप्रेस कर सकते हो यदि आप चाओ तो पागी नहीं करोगे तो भी दुनिया तो चलेगी ठीक है किसी के करने से कुछ फरक पड़ता है नहीं करने वाले तो बहुत है और जब तक आप डुवर्स में नहीं आओगे ना तब तक आपको कोई काउंट नहीं करेगा और जब आप काउंटेबल नहीं होंगे तो लाइफ का कोई परपरज तो आइक्सपेक्ट देट अलोब यू शुट बी अटलिस काउं अग्सटेंस लजन्ट वर्थ एनिधिंग चलो डिस्टैमिनेशन यह बीच-बीच मैं ऐसा क्यों बता रहा हूं क्योंकि आज गल मेरे को लग थोड़ा सा हमारी पॉपुलरीटी में गिरावाट आ रही है पहले तो मैं बहुत पेमस था इस बार मुझे टिकट तक नहीं मिल से लगा रहे थी लेकिन मैं कभी चने के जाड में चड़ाई नहीं मुझे पता है यह बार बादी है एक बार नेता बने मतलब फिर लोग सिरफ गालिया ही गालिया देंगे और कुछ देने वाले इस देश के अंदर नेता जितना ग्लेबरस है उससे कहीं ज्यादा गालिया आता रहता और मेरे को नौकरी भी करनी वरना में बेरोजगार हो जाता चुना हार के तो मैं तुम्हारा प्लान समझ गया था इसलिए मैंने अपलाई ही बर कुछ हमारे नए नवेले बोले बादे टीचर को तुम चड़ा रहे हो और वह लग बग अल्मोस नेता बनने के कग तुम ही बोल रहे हैं मैं तोड़ी बोल रहा हूँ जनता बली परबनेंट होना हो स्टूडेंट हो और और लास्ट लास्ट हमारी विच क्या है यूटिलाइजेशन आफ दा पाइंडिंग तो हमने फेजेज के अंदर कंसेप्चुल फेज, प्लानिंग डिजाइन फेज, ए आपको कुछ ग्वेशन जो भी होंगे इस प्रोसे से रिलेटेड ही होंगे होंगे की नहीं समझ आ रहा है क्या ओके वेरी गुड तो इस फॉर्मेट के बारे में जानते हो जो यहां लिखा हुआ है क्या है यह वो जो नंदा डाइगनोसिस वाला फॉर्मेट हाना नसिंग प्रोब्लम लिखनेगा पें रिलेटेड टू सर्जिकल वोंड सेकेंडरी टू वाटेवर इस दा हेल्थ कंडिशन या मेभी इन्वेजिव लाइन या और भी दूसरे पें के सोर्सेज मोजूद है त तो यस अपने लिखते थे हैं कि नहीं पें एक रिलेटेड फैक्टर और कोई सेकेंडरी फैक्टर होगा तो और फिर मेजर भी करते थे सिवियर पें अक्यूट पें क्रोनिक पें तब जाके आपका डाइगनोसिस कंप्लीट बनता था बनता था कि नहीं और तुम लोग ने बड़ी कॉपी मार मार के ऐसे कैर प्लान लिख दी होंगे लिखा था या सिरफ कॉपी जो भी था बट आपकी नसिंग तो हो गई ऐसा ही रिसेर्च की प्रॉब्लम को स्टेट करने के लिए प्रॉब्लम स्टेट्मेंट में क्या-क्या चीजी होनी चीए इसका एक पिकॉट फॉर्मेट दिया पी मींस पी मींस प्लानिक नहीं आयेगी आप जो रिसेर्च स्टेटमेंट दे रहे हो ना जज़ा एक स्टेट में वाला था आपकी प्रॉब्लम से यानि कि सबोज मैं एक स्टेटी कर रहा हूं और डिस्क्रिप्टिव स्टडी टुच अश्च दा बबन क मैं इस तो फुल्फिल कर दिया उसके बाद क्या होगा आई इंटरवेंशन क्या मैं कोई इंटरे में इंटरीट पिस्क्रिप्टिव तो फी श्मपर्टीफ तो यानि कि मैं non-experimental research कर रहा हूं treatment that will be provided to subject तो मैं कोई treatment दे रहा हूं क्या problem solve करने के लिए कुछ कर रहा हूं क्या नहीं मैं ये पहले step के तौर पर study कर रहा हूं जिसमें I am just studying the problem faced by the nurses so here I is not applicable so if applicable I must be there कोई therapy, intervention, treatment, whatever you are implementing फिर आएगा C C is for comparison comparison means reference group और जब आप intervention करते हो experimental study आप देखोगे तो एक experimental group होगा और एक control group होगा जैसे आपको मैं कह दूँ कि आप लोग बहुत होशियार हो you are intelligent खुश हो जाओ लेकिन किससे किससे करो compare करो किससे intelligent हो इससे intelligent हो इससे intelligent हो मुझसे intelligent हो इससे हो या सब से हो दर गे अच्छा intelligence अब दिख नहीं रहा ना शेरी आपको पूछेंगी आप कह सकते हो I am taller than somebody else at least लंबे तो हो आप अभी तो आप बथा भी सकते हो आपस्वाले से भी तो compare करके yes लेकिन आप कहते कि मैं लंबा हूं और कोई comparison group नहीं होता तो मैं माल लेता क्या और आप लंबे हो only compare to that person इसका मतलब यह नहीं कि आप सबसे लंबे हो तो हम कहते हैं कि we are best नहीं आपके गुड नहीं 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 कौन कौन हैं बगवान हैं कई बार बगवान भी सोच रहा हूं पर मेंटे मेटें कि इसको बेजा था यह सब खरने के लिए हैं और मुझे उपीर हैं कि मेरे बागी टीचर भी ऐसे नहीं कहते होंगे कहते हैं क्या के दर आप मिरे को बता देना तुम लोग कह सकते हो ना सब्सक्राइब क्योंकि हमारी काड़ी आपके भरोसाई चल रही है वो आप लोग कह सकते हो क्योंकि कि आप किसी को कोई दर्जा दे सकते हो ना बट खुद नहीं देना चाहिए सुसी इस फ़र कांपेरिशन और कंट्रोल ग्रूप ओ एक्सपरिमेंटल रिसर्च में मस्ट है यदि आपकी थेरपी इफेक्टिव है तो आपको किसी से कंपेर करना पड़ेगा बिना कंपेर करें आप यह नहीं कहा जटे कि आपने बेटर रिसल्ट्स ती है ओ इस फ़र यानि कि आप क्या संभावित आउटकम जैसे मैं यह आउटकम देख रहा हूं प्रॉब्लम फेस्ट बाइन नर्सेज यस प्रॉब्लम फेस्ट बाइदा मैं में मेजर क्या कर रहा हूं तो देट इस यू कैन प्लान और मेजरिंग और एक्जामिनिंग अफेक्टिवनेस आफ यूर रिसेच सपोज एक इंटरवेंशन है तो तो एक्सपरिमेंटल रिसेर्च में तो हाउ इफेक्टिव इस यूर इंटरवेंशन जैसे अक्सर मैं एक्जाम्पल देता हूं कि जो प्रोटीन करते हैं तो एक हो था चिंटू एक हो था गोलू चिंटू पीता नॉर्मल दूद गोलू पीता हमारा वाला प्रोटीन पाउडर एक साल बाद चिंटू भी बढ़ा यह तो दोड़ी की चिंटू बढ़ेगा है नहीं क्योंकि नैचुरली आइट भी तो बढ़ती है और गोल कि यह रिसर्च कब क्या कई बार सीजनल वेरियेशन भी होती है और आपके स्टेडी का टाइम डियूरेशन क्या था वो भी आपको दिखाना पड़ता है सो टाइम डिस्क्राइब दूरेशन आफ यह डेटा क्लेक्शन सो पीस पर पॉबुलेशन आइस पर इंटर्वेंशन पर इंटर्वेंट के लिए रिवीव अफ लिटरेचर किया तो रिवीव लिटरेचर को हम कहते हैं और बिब्लियोग्राफी में बज्टे आपने के स्टेडी केर प्लान जो लिखे थे ना उसमें ये बिब्लियोग्राफी ज़रूर लिखी होगी और कई बच्चों को तो प तो यहां एक वर्ड होता है जिसको कहते हैं साइटेशन रिसर्च में कॉपी नहीं करना है साइट करना है क्या करना है Fest A citation का मदलब क्रेड़िट यहसे आप ने एक पीडी एएफ मेरे नोट निए उसको एडिड करके लिग दिया सवनु लीएफ और दूसरे गुरूप में डाल धिया वागी लोग सवनुजी की जै के आवद ग्रेट लेकिन एक्षुली आपने पीडिएफ तो लिया मेरा मेरे को क्रेडिट दिया ही नहीं और अपना नाम लेके आगे चिपका दिया तो यह पाइरेसी इसको दोका धड़ी और एक वर्ड होता रिसेर्च में प्लेजियरिजम सुनें आपने प्लेजियरिजम एंड दिस गरेजियरिजम यह हम लोग अपने कॉंटेंट ए ले लेते हैं क्या एंग लेते हैं और हमारा सीमबल जैए फिस हमने जोटपूर इंसिट्टिट तो इसलिए किसन लिख दिया मिडल ज्याएंजी पॉसलिवाल है इंडिया कुछ भी कॉपी हो जकता है कि नहीं तो कॉपी होना रोका नहीं जा सकता बट कॉपी करने वाले को कुछ अतक सजा दे जा सकती चिसका मैं परचार कर देता हूँ तो कुछ लोग उसके नियू अरोड़ा अच सर्णियम को पेंट तो नहीं कर सकते और अरोड़ा भी तो पैदा होंगे दर्ति पे होंगे कि नहीं सो कॉपिराइट एक्ट कमजोर जरूर है अपने यह बट अब यह बन गया है पहले पता नहीं चलता था क्योंकि आपने कॉपी करी आपके टीचर देखी और आपकी फाइल में रख दिया उस फाइल को चला दिया गया अब यह डिजिटल हो गया है तो लोगों को पता जल जाता है कि किसने किसने पाइरेसी की और हो सकता है इसकी सजा हो जाए तो हम पहले से क्रेडिट दे दें क्योंकि सब कुछ हम नया नहीं कर सकते जहां से जानकारी लिए उस सोर्स को मेंशन करें सोर्स को मेंशन कर दें तो इसको कहते हैं साइटेशन और साइटेशन लिखने के जो तरीके देखेंगे आपन बिब्लियोग्राफी या इफ्रेंस लिस्ट यह इसलिए बनाई जाते हैं कि आप उसको क्रेडिट दे दो सोर्स को एकनॉलेज कर दो तो यहां पर आपने कई जगे बिब्लियोग्राफी में आपने लास्ट में यह इटी एल एट ल लिखा वाद दिखा होगा नाम बाद आप यह पूरी जैएंसी टीम को तो कितने नाम बाद आप यह पूरी जैएंसी टीम लिखोगे तो गाइड लाइन्स ने कहा है कि आप छे नाम तक तो अथर्स के नाम लिख दो वेन ओथर्स आप मोधन सेक्स आप कह दो कि वैज़ा आप पूरी नहीं है ना एटी और लिख दो तो यहां पर आंसर क्या थेगा शिक्स अब यह रेफरेंस लिस्ट लिखने के कई स्टाइल है आपके टीचर ने कहा होगा वेंक्यूर लिस्ट में वेंक्यूर टाइप में लिखो एपी इस्टाइल में लिखो ऐसा कुछ कहा था कि कभी नहीं कहा है और लिट्रेचर सर्च कहां करते हैं आज कल तो ऑनलाइन डेटाबेस हो गया है आज आप लोग कुछ भी सार्च करते हो सीधा गूगल में जाके डाल देते हो गूगल उसका रिजल्ट बता देता है और कुछ लोग लिखते हैं कि गूगल इस दा मोस्ट इंटेलिजेंट फिंग ऑन दार्थ और उनको लगता है कि दूसरा कोई जो ज्यादा इंटेलिजे होगा कि गूगल इस जस्ट अ सर्च इंजिन क्या है सर्च इंजिन और वो लोग की वर्ड को यूज करता है कुछ बचे अकसर हमें बोलते हैं कि सर गूगल पीस कांसर ही आ रहा है तो आपने तो यह बताया तो मैंने का गूगल में मैं किसी परसन को टैक करके लिख दूँ डॉग तो जब भी वो नाम डालोगे ना तो उसमें डॉग का फोटो आएगा कुछ लोगों देलो डॉट ट्रॉम के फोटो के साथ डॉट की जोड दिया तो डॉट टॉट पर प्रच करते ही फोटो के अंदर एक डॉट की भी आता पता है कि तुम लोग ने तो गूगल इ को दिमानोंगे पका और आजगल याया आठिफीशियल इंटेलिजेंस चैट जीपीटी और भारत ने अपना खुद का चैट पूड ओपन ययाय के रिप्लेस्मेंट के तौर पे अनॉन्स किया है जो IIT Bombay और IIT Ministry मिलके डवलप करने वाले हैं क्या नाम रखा है उसका हाँ अरे सच्छी करंचर वाले जीके से बाहर का है यह यह चैट बोर्ड हनुमान क्योंकि संजीवनी कौन डून के लायते हैं हाँ मैं नहीं हनुमान से लाय दे कि नहीं तो उससे बड़ा सर्च क्या होगा कोई GPS था क्या कोई Google लेंस था क्या तो फिर मेरे ख्याल से यह नाम जस्टिफाई होगा कुछ लोग अब्जेक्ट ले तो ले सकते हो तो किसी पे भी ले सकते हैं अब यह लिट्रेचर हम डूने कहां पर तो इलेक्ट्रोनिक डेटाबेस है क्या है राइक गूगल बट हम लोगों ने हम लोगों ने साइंस में कुछ अलग से साइंटिफिक बना रखें यह पेड होगे या ओपन सोर्स पेड ओपन सोर्स में आप समझते हो स्क्रिप्शन लेना पड़ता है और नसिंग के अंदर एक बहुत पुराना डेटाबेस है पहले टेलिफॉन डारेक्टरी होती थी ना टेलिफॉन डारेक्टरी तो फोन वाला साथ में दे देता था फैमस फैमस फिर कुछ लोग और डारेक्टरी बेशते थे यह डेटा वा से आगया दूसरे नाम से तो वह उसके पास डेटाबेस है इतने फॉन नंबर्स का वह नाम बता देता है कुछ लोगों ने अलग अलग नाम ले रखे है कौशे-कौशे तुमारे गुप्त नाम वह बता देता है क्या हो एंजल प्रिया पुराना हो गया अब यह सिनहल एक डीटाबेस है इसकी फुल फार्म क्या है क्यूमिलेटिव इंडेक्स टू नर्सिंग एंड अलाइड हेल्थ लेटरचर क्यूमिलेटिव मतलब एक साथ इंडेक्स है जिसमें आप सच कर सकते हो नर्सिंग या हेल्थ रिलेटेड टॉपिक्स अभी डिजिटल हो गया और यह लोग अपने लाइपरी के मेंबर को इसका एकसस दे देते हैं पेड फीचर हर किसी में होता है आप सफ्ट्वेर भी लेते हो फोटो एडिटिंग वाला फ्री में कुछ फीचर देता है पेड में और फीचर दे सकता है दे सकता है कि नहीं यस अब मेडिकल इंडेक्स के आप समझ लोगों तक उसकी रीच है उसी हिसाब से उसके एड़ाइजमेंट की रेट भी होगी होगी कि नहीं अब कोई भी जर्नल कितनी अच्छी है वो कैसे पता चलेगी कि उसमें कौन से लोग अपना चाप रहे हैं उसका यूटिलाइजेशन कितना है उसके कितने है तो अब जर्नल की खुदगी वेब साइट होती है फिर वो जर्नल एक डेटा बेस पे लिस्ट करते हैं क्योंकि यह पॉबमेट क्वालिटी चेक करता है इसको किता हैं इंडेक्सिंग तो यदि आपको पता चला की पॉबमेट इंडेक्स जर्नल मतलब जर्नल अच्छी है तो समझ पारें आप लोग तो वहां कोई आप जानकारी टूंड़ोंके तो जानकारी सही होने कि एक रिसर्च अच्छा होने की संभावना काफी अच्छी आपको देखने को मिल सकते अब जैसे आप कुछ सर्च करते हो जैसे आपने अपना नाम सर्च करा खुद का नाम आपने सब्सक्राइब लगाया सब्सक्राइब तो अब ज्यादा की वर्ड डालोगे तो सर्च और स्पेसिफिक होती जाएगी और आपको पास सब्सक्राइब फोटो यह आप Google सब्सक्राइब तो इसलिए यहां पर जो हम की वर्ड यूज करते हैं उनको मैश कहते हैं क्या कहते हैं और एक्जाम में आपको पूछा जा सकता है मैश तो यह मैश क्या है यह मैडिकल सब्जेक्ट हेडिंग क्योंकि जो जनरल टम में आप यूज कर रहे हो पेन रिलीविंग ड्रग्स वह हम नहीं यूज करेंगे हम तो उनको एनलजैसिक्स कहेंगे क्या कहेंगे अब आप रिसर्च उस पर ढूंड रहे हो लेकिन वहां कहां मिलेंगे तो मैश हम जो सच के अंदर वर्ड डालेंगे उनको आप मैश कह सकते हो और हमारे पास एक और फ्री सोर्स है जिसको हम कहते हैं एनलम नैशनल लाइब्रेरी आफ मेडिसिन नैशनल लाइब्रेरी आफ मेडिसिन वह भी इस बेसिस पर सर्च रिजल्ट दिखाता है और एक वर्ड होता है बुलियन ऑपरेटर उपने को सणु और सणु तिवारी सणु और सणु तिवारी यस और सणु और सणु तिवारी के बीच में यह यह सारे ही चीए जाने कि मुझे cancer in children, cancer and children, cancer and children all, मैं क्या सर्च कर रहा हूँ, यह मेरे पर depend कर रहा हूँ, या cancer general, तो उसमें children के अलावा adult वाले reports भी आएंगे, तो आपको सर्च को और specific बनाने के लिए कुछ words होते हैं, जिनको हम boolean operators कहते हैं, और boolean operators में क्या आता है, तीन चीज़ें आती है, and or not, and or not, यानि कि sonu and tivari, sonu or tivari, sonu not sonu tivari, yes, तो Google को कि मुझे इसको छोड़के यह सब दिखा, समझ पा रहे हो, यह आप सर्च के अंदर जब डालते हो, तो medical heading तो आपके topics related होगी, यदि cancer in children, Hodgkin's lymphoma in children, या renal diseases in children, जो भी आपका topic होगा, कुछ समझ रहे हो, या तोते उड़ गए, यह गूगल बाबा थे, उन्होंने कभी बताया थे गया यह, ओ, अच्छा, अच्छा, जो जैसा मैंने का, pain and children, pain or children, यह pain and children, जो भी आप डालने वाले होंगे वहां पे, आर्टिकल सर्च करते टाइम, और common style जो reference लिखने की हो सकती है, Vancouver, Harvard, APA style, अब, APA क्या है, APA क्या है, APA, हाँ, यह American psychological society थी ना, association थी, उन्होंने एक टेक्निक बनाई थी, इसलिए APA हो गया, यह Vancouver तो Canada में एक city है, तो Vancouver referencing system बना था, उनकी एक library को बैतर तरीके से चलाने के लिए, Harvard को तो आप जानते ही हो, famous university, तो कई styles है, but health related researches, जो हम health sciences में research कर रहे हैं, उनमें हमें, जो ज्यादा तर health universities है, जैसे AIMS हो गया, या राजस्तान में RUHS हो गया, या किसी और state की university महरास्टा में M.UHS हो गया, यह लोग अब standard follow करते हैं, कि हमारे जो thesis होंगे, या research articles होंगे, उनमें Vancouver style में referencing लिखना है आपको, are you all getting this, और जो books है, स्यादा तर text books, text books, या जो social researches, other than health वाले हैं, वो सब अभी भी क्या follow कर रहे हैं, APA style, APA style, और कुछ लोगों ने अपने कुछ protocols ही बना रखे हैं, अब होता क्या है, work cited, citation तो मैंने बताया, create देना, तो work cited should be listed in reference list, कुछ लोग reference और bibliography में मतलब फरक नहीं समझ पाते, वो लिखते थे reference and bibliography है, सिरफ bibliography, उनकों यह नहीं पता था कि bibliography और reference same नहीं है, और difference है तो difference क्या है, आप लोग बताओ मुझे क्या difference है, देखे, work cited, work cited का मतलब क्या, कि उस work को आपने लिखा है, quote किया है, तो मैं कहूँ ना, कि strength is life and weakness is death, तुम कहां वाव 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 वाव, मैं कोट कर रहा हूँ, स्वामी बिवे का नंजी को, तब आपको इसका reference बता चल गया, वर्ना आपको, सर, आज कल आप English शाहिरियां कर रहे हो, नहीं ना, so, यहाँ आपको एक याद रखना है, work cited is reference list of all the sources you actually used while writing, उनके sentences, paragraphs, findings आपने पिक करे हैं, जैसे मैंने भी कहा, strength is life and weakness is death, मैं तो हुबहु ले लिया, और नीचे लिख दूँ आपना ता नाम, स्वामी जी उपर से देख रहे होंगे, कि भई हो क्या रहा है भारत में, तो मैंने क्रडिट दे दिया कि मैंने ये स्वामी वियक अनंजी की, तोट से लिया है और ये पढ़ा इस website से होगा या जहां से भी लिया होगा, यस, समझ पारे हो, जो आपने actual paragraphs, words लिखे हैं, हर paragraph के बाद, आपको उसका source बताना है, कि आप किसको site कर रहे हो, मैं की, में भी सर्मा, तिवारी, वर्मा, बिश्णोई, जिसको भी site कर रहे हो, जो भी author है, समझ पारे हो आप, और उसको लिखने का जो तरीका होगा, वो हम bibliography लिखने का तरीके में सिखेंगे, लेकिन आपने research की books भी पढ़ी, उसमें से तो कुछ आपने adjectives लिया ही नहीं, इस थिस में, रिसर्च की book तो आपने इसने पढ़ी थी, कि आप research process समझ जाओ, बट उसको आपने use नहीं करा, यहां पर actually वो line नहीं यूज नहीं करी, जो वहां लिखी हुई है, इसका मतलब क्या, इसमें बोक्स, जार्नल, पैंप्लेट, इंटरनेट, कैसे टेप, फिल्म, published, unpublished, जो भी material आपको मिला होगा, वो सब लिखना है, सबोज यह मेरा paragraph था, और इसके उपर मैंने one लिखा, यह super script करके one, उपर के तरफ one, यानि कि मेरी reference list के अंदर, यह मैंने कहां से लिया है, उसका source लिखा हुआ होगा, number one पे, जिस paragraph के पीछे तीन लिखा हुआ है, ऐसे super script करके, इसका मतलब है, मैंने मेरे paragraph में यह जो लिखा है, यह मेरी reference list में, तीन number जो source है, वहां से लिए है, जयानि कि reference कैसे लिखा जाएगा, alphabetically, कैसे लिखा जाएगा, किसी paragraph के end में, आप इस तरीके से numbers लिख रहे हो, one, two, three, super script करके, super script मतलब यह paragraph के उपर, जैसे यह water में हम h2o लिखते हैं, तो यह तो subscript हो गया, लेकिन h plus लिखते हो, यह superscript हो गया, हो गया गया नहीं, तो paragraph के end में लिखा हुआ number क्या दिखाता है, तो reference list में, इस citation का serial number क्या है, आप चेक कर दो यह कहां से लिए सर ने, तो आप references देखो, एक number पे कौन सा author book क्या है, उसमें देखो, यह मिलना चाहिए, तब ही तो research scientific होगा, होगा की नहीं, ओके गुड, अब बिबिलियोग्राफिय इस से different है, बिबिलियोग्राफिय में आप अपनी friend को भी, धन्यवाद कहना चाहोगे, select होने के बाद, उसने पढ़ाया नहीं है, लेकिन पढ़ने में बहुत help की है, की हैंगी नहीं, आप वाटन को, God को, यह environment को, जिसको भी thank you कहना चाहोगे, उन्होंने help करी है न आप लोगों की, इस thesis में, आपको और दूसरे sources से knowledge मिला, planning में मदद मिली, वो आप यहां लिख सकते हो, so bibliography is a separate list, यह alphabetically होगी, क्यों, क्योंकि पहले यूज करा, उसको एक number, बाद में यूज करा, उसको दो number देने की तो जरुत नहीं, सब ने help करी, तो हम role number कैसे कर ले, ABCD से serial number, easy है, author के surname, वहना लोग दाराज हो जाएंगे, इसका नाम पहले लिखा है, मैंने तो ज़्यादा help करी थी, नहीं क्या, तो role number कैसे देते हैंबर, ABCD से, देखे, वहीं, तुमारा नाम जो है, ABCD चाहा रहा है, मैंने सब को लिखा है, एक system बना दिया, so author के surname से, alphabetically, जो list होगी, वो होगी, bibliography, ये, आपको, आपने site नहीं किया है, बट इनको credit दे रहे हो, क्योंकि इन्होंने आपकी help की, और रख समझ भा रहे हो गया, येस, तो एक, आप सोजो कि सार, हमसे तो ये लिखा ही नहीं जाता था, शर्मा.1996, कॉमा, टेक्स्ट बुक अफ देस, कॉमा, जेपी पॉब्लिकेशन, कॉमा, डेली, पेस नमर, 96 से 97, पेस नमर पहले लिखते थे, बुक का नम पहले लिखते थे, कभी शर्मा को बुझ जाते थे, होता था कि नहीं, तो ये एक सिस्टम में बना हुआ है, अब सोफ्ट्वेर आगे है, तुम कुछ मत करो, वो पुचेगा, आथर का नाम लिख दिया, एडिशन, वोल्यूम, पॉब्लिकेशन, पॉब्लिकेशन का प्लेस, पेस नमर सब लिख दिया, उसने वो बना दिया, तो ये रेफरेंस मैनेजर सफ्ट्वेर आगे, क्या आगया, रेफरेंस मैनेजर सफ्ट्वेर, मेरे लगता है ये बहुत हाई लेवल का, बढ़ एक्जाम अभी आसान लेवल के नहीं आने वाले, इसलिए मैं सब बता रहा, वरना तुम लोग कहोगे, सर, ये तो हमें आता था, आ रहा है कि तुम लोगों को, मेरी याद है थे, हम स्टुडेंट रिसेर्च को करेक्ट करते हैं, इसलिए थोड़ा बहुत फैमिलियर है, और बागी लोग हमें कॉपी करके, बताते रहेंगे, सो मेंडले, मेंडले एक सॉफ्ट्वेर है, एंड नोट है, जोटेरो, जोटेरो फ्री है, यह सॉफ्ट्वेर के नाम है, जैसे तुमने जोटेरो सुन रखा न, ऐसे जोटेरो है, जोटेरो तुमको तोड़ी पता था कि यह फूट डिलिवरी अप है, लेकिन भूग लगी, दूसरा न देखा, तुमने भी ओडर का रहें, पता चल लगा है, फिर पता चल लगा है, फिर पता चल लगा हरोटल वाले की भी अपने अपने अफ है, पॉसिबल है कि नहीं, तो ऐसे अप्लिकेशन्स अपना काम आसान कर रहें, तो यह रफरेंस मैनेजमेंट सॉफ्टवेर से, और रफरेंस मैनेजर नाम से भी है, स्कूपस तो एक साइन्टिपिक डेटा बेस है, जर्नल को लिस्ट करता है, बट उसने भी अपना बना दिया, कि अल इन वन काम ही कर लो, कि जब यहां हाई गया है कोई रिसर्चर, तो उसका रेफरेंस मैनेज कर लो, उसका रिवी अप लिटरेचर भी करवा दो, सब काम करवा दो, और यह सब कर क्यों रहे हम, प्लेजियरिजम चेक करने के लिए, अपने फेमस फेमस सिंगर्स थे ना, मैं तो ऐसे कुछ उदारन के तौर पे नाम बताना चाहूँगा, एक अनुमालिक का दौर था, अनुमालिक, वो लिफ्ट तेरी बंद है, उची हे बिल्डिंग टाइप वाला, था ना, तुम लोग भी हमारे वस्टल में चटते टाइप यही गाते होंगे, अनुमालिक तो है नहीं नहीं ना, बात में पतर चलता, रात में वो कॉरियन ड्रामा देख रहा, वहां से एक आट ट्यून पकड़ता, उसमें मराटी और हिंदी गाने चिपका के, एक वर्ड इंग्लिश का चिपका के, ले आता, होता कि नहीं, पसिबल है ना, फिर कहते हैं, हमने उन से इंस्पिरेशन ली, क्या लिए? इंस्पिरेशन, कि इस सॉंग इस इंस्पारेव ये कॉरियन मुजिक, बट कॉपी नहीं है, कैसे? बोले, उस तो कॉरियन में गया था, मैंने तो हिंदी में गया था, या फिर तमील में था दूर जाने की जए रुत deutschen नहीं था यह पंजपी में था रखने थो किसूप रहा हो जाता है तो सारे तुमने ले लिए क्या कर तो थे कानौन इतनी वालने होरें लिए आपसों किसौब और तूमक्राने मरें लिए थे भREAM Fifth और जब भी ये साबित होगा तब सजा मिल सकती है तो बचने का तरीका आसान तरीका है साइट एंड गिव क्रेडिट की कार्टिसी हानुसर कुछ लोग मेरी पीपीटी की स्क्रीशॉट ले लेके अपना ब्लॉग मना रहे हैं कुछ लोग तो हमारे जैन जी का वीडियो लेके यूट्यूब चैनल चला रहे हैं कुछ लोग अपनी परस्टनल वेबसाइट चला रहे हैं आपने का ततास्तु तो क्योंकि नकल करने वाला तो परचाई की तरह है ना जब हम होंगे तभी परचाई होगी और रात में होगी नहीं और जब हम इत्ती लाइटे लगा देंग तो मैं फॉम में आया हूं नहीं पड़ा हूं तुम्हें मत पड़ो मेरा क्या इसी लिए इसी लिए तुम लोग मेरे पैर पकड़ोंगे तो भी नहीं मानूँगा मैं अभी एंड ठीक हैं मैं उन टीशेस में हो जुचे बरदस्ती पड़ा है सच बता रहा हूं जब मैंने क्लास आज से दस साल पहले लाइव दस नहीं नौ साल पहले लाइव कि तब मैं ऐसे इस्क्रीन पर बढ़ाता था बच्चे कहते थे आवाज नहीं आ रही सर क्योंकि मेरे पास टेक्नलोजी नहीं थी मैंने का भाई साब हम ना दिवार के पार से आती भी आवाज भी सुन ल तो पढ़ लेंगे नहीं नेट होगी है यह मौटिफाइट सिग्नल है ठीक है सव आपको याद रखना कॉपिंग के लिए आपको क्रेडिट देना ही पड़ेगा और कॉपिंग चेक करने के भी सॉफ्ट्वेर है स्टूडेंट लेकर आजाता असाइनमेंट हम तुरं सॉफ यह राजायन से क्या एंट्रेंस से यह रासर की पीपीटी से फिर मेरे को थी सब आता नहीं मैं तो गूगल सर्च करा और उठाके चिपका दे तो युनिवर्सटी आपका थिस रिजेक्ट तो करती करती है प्लेजरिजम का केस भी हो सकता है तो ग्रामरली है बहुत सारे और प्लेजरिजम डिट्रेक्शन के यह हम लोग यूज करते हैं अंधर आइथेंटिकेट आइथेंटिकेट इसे मिलते जुलते कई नाम वाले आगया है इसमें भी और कई पेड़ भी है जैसे टरन इट इन या और भी सब्सक्राइब जैसे मतलब आप चैक करो कि मेरा कुछ नया कैसे करें वही रिशर्ज में भी आप पुरा नहीं लोग है ना तो हम लोग 10-20 परसेंट प्लेजरिजम एक्सेप्ट करते हैं आप उसकी बात को एज इट इस मत कहो दूसरे शब्दों में कह दो ना यस और फैक्ट्स या जो यूनिवर्सल थियोरीज है वो तो आप न्यूटन वाली बताओगे स्वामी विवेकानन जी वाली बताओंगा मैं तो मैंने उनको साइट कर दिया है ना तो इस तरीके से प्लेजरिजरिजम चेक होती है और यह बहुत जरूर है जीवन में भी इसका मैं आपको एक्जांबल दे रहा हूं जब मैं मास्टर्स कर रहा था तब हमारे श्विडन की यूनिवर्सिटी से स्कॉलर्स आये जो पीएजडी टीचर्स थे वह आये प्रजेंटेशन शुरू किया उन्होंने उसका नाम शाहिद अलिजाब्यत था और उन्होंने स् सम एंजलीना मैथ्यू टाइप हमको लगा कि यार यह मैं ने तो इतने दिन से इंटरेक्ट कर रहें इनका नाम तो यह नहीं है और यह क्यों बोल रही है फिर उनको अमने लगा कि जैसे हम कहीं जाते हैं कि भाई अपना पीपीटी दे देना लेते हैं और प्रेजेंट करके आजाते हैं शायद मैं नाम चेंज करना भूल के ही होगी अभी अमने सामने शुरू कर दिया अबंद रहते हैं पीपीटी भाई आर्ची सर तुम लेके नहीं छोटे आर्ची सर अन जाते हो तो उस मैडम ने शुरू किया और मुझे आज भी याद है और इतना साथ समंदर पार वो प्रेजेंट कर रही है फिर भी उस नहीं बताया इसलिए स्वेड़न नौर्वे वहां के लोग इतिकल है और वो हैपिनेस इंडेक्स के अंदर इूमन डेवल्मेंट इंडेक्स के अंदर टॉप याद है अपन अपना नाम भी कोई पैचानने वाला वा अज अधर हो ही बाइसाब तो यह एजूकेशन में कहीन ही शायद मिसिंग हो गया होगा तो मेरे खाल से आज से आप लोग पारेसी और प्लेजरिसम को कम तो करोगे अटलिस सेलेक्ट होने के बाद यह बता हुए कहां के सुडेंट हो और नहीं बताया तो मैं कसम से बता रह पर तो बारे मर्डर के चकार में मेरा क्या होगा है अ Anda और यह इंश्था में आप खीई ढेदी और मोला लिए और या को या हिंदी बोलने वालों को ग्रीक नाम से क्या लेना दिना सभी लोग सीखें कि नहीं तो आप अपन बताएंगे बाकी वाले भी सीखेंगे सीखेंगे कि नहीं जैसे यह एक है उरकुंड यानि कि जब आप रिसर्च कर लोगे तो आप कहीं तो अपलोड करोगे ना तभी तो पता चलेगा यह अलड़ी कहीं वर्क है तो और पारिसी चेक करना आसान हो जाएगा तो गवर्मेंट आप इंडिया ने भी फ्री रिसोर्स क्योंकि बाहर के सफ्ट्रेर अपना डेटा बाहर जाता है तो गवर्मेंट प्रयास कर रहेंगी अपना रिसर्च का आप तो बाद में था पहले यूजी सी मानियता पर आप था कि नहीं रहें इसलिए एजुकेशन और विज्डम बेस्ट एजुकेशन में बहुत फरक होता और एक अक्रिटेशन की बॉड़ी है नैक यह तो सुनाओगा आपने नाक नैक यूनिवर्सिटीज एड़ाइजमे यूनिवर्सिटी और कॉलेजेज को एक्रिड़ेट करती है यूनिवर्सिटीज के लिए है और यह सभी रिसर्स डेजरटीशन की ओरिजिनलिटी चेक करने के लिए यूजी सी और नैक ने मिलके अपना खुद का एक पाइरेसी डिटेक्शन सॉफट्वेर बनाया है उसका नाम क्या रखा है और कुंड इसको ऐसे प्रणाउंस करते हैं शायद कुंड जिसमें काफी सारी चीजें समाहित हो जाती फिर अपन चेक करते हैं और सुद्धियां और सुद्धियां सेटल हो जाए संभा होता ऐसा कुछ मीनिंग रहा होगा यह गवर्मेंट अफ इंडिया सब्मिट होता है उसकी सफ्ट कॉपी अफ्लोड करो काहा पर शोद गंगा और शोद का मतलब होता है रिसर्च और ही है रिसर्च मतलब ज्यान की आपको यहाद अटना है शोद गंगा रिजर्वायर ऑफ इंडियन थेसिस इस इस अ ओनलाइन डेटा बेस ऑफ युनिवर्सिटी थेसिस एंडॉस्ट बाइग गवर्मेंट अफ इंडिया और यह मैं आगया हूँ अपना परचार तो करना ही पनता है यह एक वेबसाइट है यह तो मैंने अभी प्रोफाइल बना है था तुमको दिखाने के लिए ज्यादा नहीं बट बेसिकली एक वेबसाइट है जिसको सारे एम्स रेकमेंड करते रिसर्च गीट और मोस्ली आप इमेल आइडी है तो ही वह लेता है वरना अथेंटिकेट भी नहीं करता है बट यह बेसिकली दो तीन चीजें दिखा रहा है यहां आप जो अपने आर्टिकल पब्लिश करते हों उनको साइटिशन क्या है आपका रिसर्च स्कोर क्या है ऐसा कुछ उसके सॉफ्ट एस कैलकुलेट करता रहता है जैसे अपनी फिटनेस वाच नहीं होती किया डेली अपना स्कोर दिखा दिखा दिए कि आपने यह किया ऐसे और एक होता है इंपक्ट फेक्टर इस पर आपको क्वेशन पूछे जा सकते हैं यह इस पर आपको बता देता हूं यहां पर मेरा फोटो तैसी बताया था एक इंडेक्स बताने के लिए तो एच इंडेक्स क्या चीज़ है जैसे अपन लोन लेने जाते ना तो अपना क्रेडिट स्कोर होता है होता कि ने सिबिल एक अथरेटी बनी हुई है वह अपकी क्रेडिट स्कोर के बेसिस पर देख रहे हैं आपके पहले लोन लिए हैं उनकी इमाई आपने भरी है कि आप अपने को दिफॉल्टर हो जो डिफॉल्टर होता है यह माई नहीं बढ़ता उनको नया कर्ज नहीं मिलता उनको ब्लैक लिस्ट कर देते हैं पैंकार्ड से सुना है कुछ ऐसा कुछ भी नहीं तो भी तुमारे फ्रेंड उदार मांगने वाले होते दो-चार दोस्तों का जो उधारी मांगने वाले होते हैं की नहीं तो उनका計 सोडावन है क्यों क्यों नहीं पहले टाइम से पैसे वापस लोटा यह नहीं तो हुआ इल्श निक्स कि होती है रिसर्चर की धुर्च की तो आपको याद रहना है की यद्रिप्रेजेंट्विडींट इंधिक्तिविट समझ रहे हैं इसको calculate करने के formula है उसमें आपको जाना नहीं साइंटिस्ट का impact score है यह साइंटिस्ट कितना research में आगे बढ़ा हुआ है इसके कितने article लोग use कर रहे हैं उस basis पर यह count होगा यस समझ गया आप ऐसे ऐसे ही एक होता what impact factor और impact फाक्टर्जरनल का होता है किसका होता है ज़्साइनटीस्ट मिलके अपना और्टिकल एक ज़र्नल में जर्नल में च्हाफ थे अंधि उस जर्नलमे ज्यादा हच्छ happiness तो ज्यादा होगा क्योंकि उस ज्यायर्नल के आर्टिकल को ज्यादा लोग साइट करेंगे यूज करेंगे पॉसिबल है कि नहीं यानि कि आप यहां धख लो इंपक्ट तो ज्याएं सी कहा है कि कितने बच्चे से लेक्ट हो रहे हैं और एच स्कोर है कि इंडिवीज्वली एक एक टीचर कितना कॉंट्रिब्यूट कर रहा है बच्चे के सिलेक्शन में फरक पता चल गया आंसर आया और प्वेशन आया तो बता पाओगे ओके वेरी गुड भूग लगी कि तुम लोगों को लगी है तो जाओ है जैसे ही तुम क्लास हतम है कि मेरे को अलके में लेने का नहीं मैं ओडिनरी टीचर नहीं हो इसलिए तो अब कि दोगा यह बच्चे नहीं है ना इनको पता नहीं है कि सच में जाये तुम लों है कि तुम लोग जन्मत संग्रे करवा लो तब तक में एक टॉपिक पढ़ा देता हूं लेकिन रूल तो वही है जैसे तुम गए मैं भी गया अब इंपोर्टन चीज में बता देता हम आप लोगों को जिस पर बहुत क्वेशन आएं और उसके बाद में तुम लोगों ब्रेक दे दूंगा ब्रेक दे दूंगा जैसे यह टॉपिक पूरा हुआ मतला ब्रेक ठीक है तुम्हारे पास एगरी करने के लवाँ और कोई ऑप्शन भी नहीं है ओके अ हाँ हाँ पीजा आ तो यह तो मेरे साटे रहे हो तो कुछ भी आ सकता तुम पीजा ही तुम मांग रहे हो उससे साथ में कुछ और भी मिल जाए लेकिन जब मांगने वाली सोची इतनी छोटी है कि नौर सेट से तीन दिन पहले तुम सिलेक्शन मांग सकते थे लेकिन मांग क्या रहे हो तो क्या चाहिए है है हाँ तो चुप रहो ठीक है फिला फिला हाल सेलेक्शन की पीजा दोनों आप्शन में अब मेरे पास थोड़ा काम ही टाइम बचा हुआ है मुझे इसको स्पीड अप करने दो वारना तुमने मेरे को भी आली सार बना दिया आज So what is the key defining characteristic of experimental research? Non-experimental or experimental research में फ bufferकिया है मैंने अल्रड़ी बताया आपको वो पी कोड़ बताते टाइम Clinical continuous variables never present positive correlation usually exist negative correlation usually exist many question of independent variable experimental research characteristics कि कुछ intervention होगा कुछ प्रीज़ुग होगा यानि कि कुछ कौस को कम ज्याधा करके effect किफेक्ट कितना हुआ यह देखेंगे और कम ज्याधा करना कर रहे हैं मतलब किस वेरियेबल को कर रहे है इनडिपेंडेंट वेरियेबल को समझ पाले हो आप एक्सपरिमेंटल रिसर्च के तीन करेक्रस्ट्रिक्स होती है कितने हैं तीन कौंजी-कौंजी M-C-R मैन्यूपुलेशन यानि कि कुछ इंट्रवेंशन तेरेपी देना कंट्रोल जो एक्स्टा कंपेरिजन के लिए ग्रूप रखना एंड रेंडमाइजिश्ट्र रेंडमाइजिश्ट्र का मतलब क्या रेंडमली लॉट्रि मैइटर से बिना किसी बственवाव के आधि लोगों को रिशर्च वाले ग्रूप में यानि एक्सप्प्रिमेंट ग्रूप में आधि-लोगों को कंट्रोल ग्रूप में डिवाइड करना हूँ यानि कि मैं चाहता हूँ कि मेरी रिसर्च में वही लोग आ जाएं जो मेरे लिए अच्छा अच्छा बोलें तो फाइंडिंग बड़ी अच्छी अच्छी आएगी तो आप कहोगे सर चम्चों को ले लिया हम से पूछ के रेखते फिर पता चलता फाइंडिंग क्या होती है प्रिशले मुझे नहीं पता कि आपके ओपीनियन क्या है मैंने तो रेंडम लिचित या लॉट्री से लिए तो फाइंडिंग सही होने की संभावना बढ़ जाती है कि नहीं तो यह कहला था रेंडमाइजेश ओर दूसरा रिशेर्च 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 थर्ट के शिए तो पूल्ठी से उछेर्च धरिवीर रिशेर्च experimental तो जो तीन characteristic फुल्फिल करेगा intervention होगा वही होगा historical मतलब from the past histories replication का मतलब होता है replica replica पता है replica duplicate duplicates आज में लखा है लेकिन कई शहरों में उसकी replica बनीवी है जैसे कोटा में हो गया औरेंगाबाद में हो गया शायद ऐसा कही मैंने सुना है कई जगे और भी बनीवी होगी yes so उसका architecture is somewhat same but that is not the original यन कि क्या है उसी research को हूँ बहू दूसरी जनसंक्या पर carry out करना replication कहला तब और archives जो पुराना जमा पड़ा रहता है खजाने से एक और question बता दो इस पर तो question I have not set पर यह तो आप बता दोगे when our researchers start with dependent variable and moves backward it is called as predictive retrospective exploratory descriptive predictive कैसे होगा retro yes देखिए dependent variable का मतलब क्या है effect तो हो चुका है ना अब हम जा रहे है पास्ट में to find out the cause यानि we are moving backwards result आ गया select होगे अब speech बनाते time सोच रहे हैं past में कि किसने किसने कितना कितना योगदान दिया what are the causes of my success तुम तो बता होगे ने बजी बता है और वो लोग भी जो अभी नहीं देख रहे हैं वो भी रिजल्ट आने के बाद दूनेंगे कि रिजल्ट आ रहे है what are the causes क्या कम्या रह गई so event होने के बाद past में देखना वो भी जरूरी है आत्म मंतन के लिए пользов असाइन से और finances तो में तूभ अब्रेट 10 में देखेंगे तो फ्रोस्पेक्टिव फ्रोस्पेक्टिवीश लुकिन टूरी तो फ्यूचर रहे हैं चेसरे सब्याज है पर लुंक्र के शग वी बीजै डू जानता कि और मैं सच सच बता दूं तो कुछ लोग तो अभी रोने लग जाएंगे बताने रहा है मैं तो वह बाबा हूं जो आथ देके बताएगा ना कि आपकी जीवन रेका छोटी है फिर भी नहीं बताता है क्योंकि हो सकता है कल लुडग जाएं और अपने पर आजाएं और जो कि तुम को डरा रहा वरना तुम लोग फिर ब्रेक मांगोगे डराना पड़ता ना तो पास्ट में रिट्रोस्पेक्टिव और इसके लिए एक वर्ड क्या है पोस्ट डीफेक्टो पोस्ट या एक्सफेक जो कटना ओलेडी हो गई है हम उसका कॉजेस ढूंड रहे हैं तो बहुत सारी डिजाइन से उस पर से कुछ को हम समराइज कर लेंगे लंच ब्रेक के बाद और तब तक आप लंच ब्रेक लेलो और वापस कितने बज़े आओगे वापस आप लोग आओगे 155 अनसा झाहिए ओगे झाल तक दो झाल झाल अब नॉर्चेट फॉर्मेसे जोद्पूर जो जोद्पूर अब नौर्शेट अब नौर्शेट फॉर में से जो पदा रहे हैं हमारे एम्स जोदपुर में जिन्होंने एक किसा सुनाय था सेलेक्शन वाले दिन किसर बैक पे बैक लगती गई लेकिन फिर भी हिमत नहीं हारी और जब कहते हैं ना कि डूपते को तिनके का सहरा ही काफी होता है तो ये उनके ही सब्द है कि मुझे जब से जिन्सी का सहरा मिला तो बैक तो बहुत ही छोड़ी चीज है एम्स जोदपुर में हमने सीट पाली है यस्वंत हिमत राम जी जो पाली से बिलॉंग करते हैं उनके जिन्सी ओफलाइन बैच के स्टेट रहे हैं इनके पैरेंट साथ में हैं प्लीज आप भी स्टेज पता रहे हैं मदर भी साथ में हैं आप भी पता रहे हैं स्टेज पे जोड़दार तालियां देखें ये आज जो यस्वंत की खुसी है जो सेलेक्शन की खुसी होती है उसमें अंदर ही अंदर जो सबसे खुशी का भाव होता है जो बिना जाहिर किये वो हम समझ सकते हैं कि आद इनके पैरेंट्स के अंदर है जो सबसे ज़्यादा खुशी होती है जिंदगी में एक सपना होता है कि मेरे बच्चे सक्सेस्पूल हो जाएं वो अपने जीवन में ऐसी चीज हासिल करें कि अपने पैरेंट्स को गोरवानित कर सकें तो हमारी तरब से भी यसवन्त को बदाई कि आपने अपने माता पिता को उस गोरव का अनुबव करवाया है और आपने एम्स जोदपुर में सेलेक्शन पाया है यस्वन्त पाली से तो इनका सब्सक्राइब करेंगे साफा और मॉमेंटों के साथ यस्वन्त से अभी पूरा किस्टा सुनेंगे कि नर्सिंग कितनी आसान है कि नर्सिंग करेंगे साथ यस्वन्त के पिदा जी जो हिम्तारम जी साथ में है उनका भी साफा पैनागर स्वागत करेंगे अब जो माता जी साथ में हैं उनका भी सौल से स्वागत करेंगे अब हम एक बार फिर से पूरा डिटेल में किसा सुनते हैं यस्वन से क्योंकि उस दिन साहिद समय कम था तो यस्वन पूरा सुना नहीं पाए आज ममी पापा के सामने पूरा सुन लेते हैं तो बिना यस्वन द्यान रखना है पूरी सही सही एकदम बातें बतानी है ऐसा नहीं कि बैक लगी हो तब गरवालों को बताये हैं नहीं कि मेरे बैक लगी है और आज पता चल जाए गरवालों को कि बेटा तो ऐसे फैल भी कुए हैं तो पूरा किस्वा पूरी कहानी सुना सकते हैं आराम से तो जैसा कि सब ने बताया कि में मारवाड जंक्षन और जिल पाली राजस्तान का निवासी हूं और हमारे मारवाड में कावत हैं कि जिल पाली और जेब खाली क्या कावत हैं कि जिल पाली और जेब खाली तो इतने दिन जब हम स्ट्रगल कर रहे थे जब तैयारिया कर रहे थे तो हमेशा जेब खाली रहती थी क्योंकि जब एक तारीकों पापा पैसे जमा करवाते थे तब हम गरीबी रेखा के उपर होत आते थे और तीस तारीक आते आते गरी भी रेखा के नीचे चले जाते थे तो यह जो कहान ही है यह हर इस्टुडेंट समझ सकता है कि एक फाइनेंसली सपोर्ट होना कितना जरूरी होता इस्टुडेंट लाइफ में और सबसे बड़ा जो सपना था मेरा कि अपने माबाप को वो इज़त परदान करना या पिर माबाप को वो इज़त दिलवाना जो एक सोसाइटी जो होती है वो हमेशा अपने माबाप को परिसान करती रहती है कि आवका बच्चा अभी तक जोदपूर में क्या कर रहा है अभी और सबसे बड़ी बात कि एक माबाप को सपना होता है कि अपने बेटे को सकसेज होते हुए देखना और वो सपना जो है मैंने पूरा कर दिया आज तो जैसा कि अभी सार ने बताया कि मैं अपना किसा सुना हूं तो किसा तो मैंने सुनाया कि B.S.E. झाल नर्सिंग में जब फर्स्ट एर में बिसल ही आ ता यहां पे तब ऑष्ट यह था जब मैं रेगुलर क्लासिज गया उसके बाद मैं गया ही नहीं उसके बाद तो आई और क्या आई बेके आई और कहीं बार तो ऐसा हुआ कि मुझे जेपुर जाके मांकी सीट लानी पड जो नौर्सेट का जो डॉकुमेंट अपलूड की है तो सब के चार चार डॉकुमेंटी थी, मेरे नौ मार्क सीट थी और वहाँ पे एक इस्पेसिफिक पॉइंट लिखावा था कि दो एमभी से कम होने चाहिए साइज अब मेरे तो बन ही नहीं रही थी, बहुत बड़ी साइज हो गई थी मेरी तो उसके बाद जब मैंने बीएस इनर्सिंग कम्प्लीट कर ली जैसे तेसे करके उसके बाद मैं अपने को पता ही नहीं करना क्या और अपन बैक पैक करके गर चले गए गरवालों ने वापस जूते मार के निकाला और हमने जोतफुरा के मेडिकल जॉइन किया क्योंकि अपने को पता ही नहीं था इतना तो एक दोस्त का मेडिकल था वो जॉइन किया उसके बाद मैं, फिर मैंने आप भाद में काम किया, एक साल ऑस्पीटल काम करने के बाद जब एक बार भाहा जोड़ा ढूक्टर थे। मतलब ऐक पैसेंट था तो उनोंने बताया कि अगर पैसेंट को साइनवशी उजया तो हमें प्लीज इनपॉम करना। अब अपने को तो पता ही नहीं कि साइनोसिस होता क्या है। और मैंने गूगल खोला और स्पेलिंग लिखी कि S-Y-N-O और डॉक्टर ने देख लिया। और देख तो ही मुझे पुछा कि बेटा येस्वान, साइनोसिस होता क्या है। मैंने का सर अभी गूगल बता देगा। तो सर ने बोला कि जब तक आज तू पूरा साइनोसिस सुना के नहीं जाएगा। तब तक जो है मैं छोडूँगा नहीं। और वो मेरा लाश्ट डे था वास्पिटल में। उसके बाद मैं कभी नहीं गया। मैं योट्यूब पर दोजार बीस नौर्सेट के तायारी करवा रहे थे। क्रेस कोर्स तल रहा था। मैंने सर्च किया के कार्डियो वस्कुलर सिस्टम। तब असोक सर की वीडियो सामने आई और तब से मैंने रेगूलर नोट्स बनाने सुरू किया। लगबग 1600-1700 से ज्यादा ही वीडियो की कम नहीं होगी। और वो इनफ है आपके सेलेक्शन के लिए। उसके बाद में मैंने दो साल जो हैं सेल्फ इस्टेडी की और नौट्सेट 2020 और 2022 दिया। एक बार मेरी 26,000 रैंक आई पिर भी मैंने हिमत नहीं आरी। और उसके बाद में 2022 में मेरी जो रैंक है वो बारह हजार सम्तिंग आई। फिर मैंने पापा से वैलिडिटी मंगी के पापा एक साल और दे दीजिए। और फिर पिता जी ने बुला के ठीक है एक साल लाश साल है ये। उसके बाद में घर आ जाना। और पास ही में Hero Service Center है वहाँ पे गाडिया दोने के लिए लग जाना। तो फिर दस अक्टुमबर के दिन हम यहां पे आये और Mental Health Day था उस दिन और पागलों की तरह सोच के आये थे कि इस बार जो है नॉर्चेट पार करके ही जाएंगे। और अकिस ने पहले दिन के यह दिया था आते ही कि यसवांत आपको जो है जो है जोदपूर Ems मिलेगा। और सर की बात सच हुई। आज जो है हम जोदपूर Ems के जमाई बन चुके हैं। जोदपूर Ems जो है वह अपने जमाईयों का जेव खाली होने नहीं देता। खाली होती है तब तक टूं टूं बच जाता है। तो मैं असुक सर का धनिवा देना चाहूंगा कि सर ने काफी सपोर्ट किया। और सबसे पहली चीज है कि अगर कोचिंग ही नहीं होती तो आप कहां पड़ते। और कोचिंग जैसी तो मुझे कोई बात लगी नहीं यह तो JNC परिवार है हमारा। और परिवार से। जो जितना भी श्टेस होता था जितनी भी तकलीप होती थी टेंसन होती थी प्रॉब्लम् सब कुछ यह आने के बाद भूल जाते थे और मैं तो दो गंटे पहले आके बाहर बैठता था भागने के लिए कि यहां बैठूंगा और यहां बैठने के पिछे गेरा राज हैं कि यहां से सीधा फोटू में चिपक जाना है और थोड़ा नजदी के फोटू इसलिए और जैसा कि अली सर जो हैं साहिरिया सुनाते रहते हैं तो एक छोटी सी साहिरी मैं सुनाना चाहता हूं कि कि जो भी यहां आएगा वो एक दिन सपलता प्राप्त करकर जाएगा और जो मैंने जो मैंने चत पर लिखवाया हैं वो हंड्रेड परसेंट आएगा और मैं पूरी टीम JNC का दनेवाद देना चाहूंगा कि सबने जो हैं इस्टुडेयन के ओपर इतनी महनत करते हैं ना कि इस्टुडेयन खुद नहीं कर पाता इतनी महनत तो मैं सभी का दनेवाद देना चाहूंगा और मेरे जो साथी लोग थे जो साथ में बैठते थे एक पॉजिटिव इनमार्मेंट बना के रखा उन्हों सभी ने और हमेंसा मोटिवेट किया मुझे कि कि यस वन तू कर सकता है और मैंने करके बताया और जब मैं घर से आया था तब एक जो है सपत लेकि आया था कि मैं जब तक सलेक्षन नहीं हो जाता कि मैं घर नहीं आहंगा और ममन पापा जो हैं रोज बॉते थे कि बेटा तू कब ऐगा कब अब आपका बेटा वापस नहीं आएगा जिस दिन आएगा सेलेक्षना लेखे आएगा अर 18 तारिक को जैसे ही result आया उसके बाद में में आसोक सर को फॉन किया करी मेरा हुआ के नहीं और उसके बाद में मैंने पापा को फॉन किया और फॉन पापा का बस एक ही सवाल था के बेटा रैंक तो आई लेकिन सेलेक्शन हुआ के नहीं क्योंकि हर एक महावाप को ना वो competition इतना पता नहीं होता जितना अपन समझते हैं तो पिछली बार वी दो तिन exam मेरी rank लगी थी मैंने पापा को बता है पापा रैंक लगी तो बो लेक्ट सेलेक्शन का तो पता नहीं लेकिन इस बार मैंना सोखसर से confirm करके पपा को बोल दिया कि अब आप खुश हो सकते हो कि मेरा स्लेक्शन जो हैं वो हो गया है रुप और उसके बाद में भी मैंने हिमत नहीं आ रही तक मेरा रिजल्ट नहीं आ जाता अटा तरिक जैसे रिजल्ट आया रिजल्ट परनेक बाद मैंने कनपॉर्म किया, यह आया दूसरे दिन क्लास में, कि नहीं, सर से वापस कनपॉर्म करेंगे, और फिर मैं गर गया, और दस दिन तक गर पे रुका और फिर मैं वापस आया यहां पे. अब जो है, मेरे मन में बस एक इदू कहें, कि यह जो यहां की जो सीटे हैं, वो छोड़ के, अब एम्स में काम करना पड़ेगा, तो आप सभी की बहुत याद आएगी, और एक बार जोड़दार तालिया हो जाए, मेरे सारे पिछे वाले साथियों के लिए. क्योंकि पीछे वाले जो साती हैं, वही साल भर और हर एक छोटा मोटा जैसा भी फंक्शन होता है, सब में एक अच्छा माहूल बना के रखते हैं, और हम भी जो दुनिया भर की टेंसन लेके आके बैड़ते थे, वो पीछे चे हूँ हूँ की आवाज आती थी, और मज़ा जाता था सच में, इसे के साथ थैंक यू सर, थैंक यू सर, और सभी को देने बाद से, इसके बाद हमारे साथ उपस्ते थे कमला भावणलाल जी बाड मेर से, ये भी ऑफलाइन बैच के स्ट्रेंड रहे हैं, अभी इनको एम्स अलोट हुआ है जोदपूर, एम्स झालोट झालोट है झाल झाल तो कमला अगर हम कहीं जोदपुर एम्स में इलाज करवाने जाएंगे तो वहाँ मिल जाएंगे वैसे हमारे लिए एक बहुत ही हम कह सकते हैं कि अच्छी खबर है कि बुड़ापे में सारे ऑस्पिटल खुद के होंगे जब भी इलाज करवाने जाएंगे तो कोई ना कोई जियायंशन मिल जाएगा जैसे हर नर्सिंग कॉलेज में हो चाए हर एम्स में हो डॉक्टर भी मिलेंगे और नर्सिंग ओपेसर भी मिलेंगे चाहे इमर्जाइनसी में हो चाहे ओटी में हो और अल्रेडी हमारे पास जो टिचिंग फैकल्डी जे वो नर्सिंग कॉलेज में हमारे प्रोपेसर भी है एनस भी है और सनो भी बहुत सारे हैं तो नर्सिंग डिपार्टमेंट में तो पूरा राज है जियाएंसी का तो अब अनुपवू सेर करते हैं कमला की साथ अब गुड़ आप्टरनून आज दी नरोस ने सबी क्या बोलू क्या निकले का पासा ही नि कि अब अब आपिएर निक्त्त पूंचंत्यू कि यंद्वंध क्या करते हैं क्या है कर्वार्टमेंट्ट्वार्टमेंट्ट्च चियाएंसी निक्त्ति वजखे। कि नहीं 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 चलो सुरू करते हैं फिर तो मैं दो जा सोला से पोस्ट भी सिमन कंप्लीट किया था तो उसके बाद यही था कि आहां कोई नहीं स्टाफ नर्स बनना है तो बन जाएंगे पर यह नहीं पता था कि मतलब इतना पड़ाई करना पड़ेगा यह वो फिर मैंने छो का एक्जान दिया था तो मेरा सेलक्शन भी हो गया था डीवी भी हो गया था पर उसमें वो लिस्ट करोंगे तो राइंश् करांगे तो रैंक नहीं पहला थे तो फिर अटो झाल्य खरूळणा थो आपोर ती पीर जैसे की घख के पास जोदबुर एंश् मिलें वो रैंक नहीं मिली कभी तो फिर खर्वालों को बिला मैना मेनकि शव मेने के लिए मैं को जोदबुर जैन शी बेज दो, तो बोला कि ठीक है, उच्छाम गुडिया भी में छोटी थी, फिर भी गरवाल का ठीक है में हम रख लेंगे, आप जो तयारी करो, तो डेड़ साल की थी, तो गुडिया में छोड काई थी हो, और सबसे की घरवालों को सपोर्ट होना तो कुछ भी कर सकते हैं, मिरे बड़ा बेठा जो इसकूल जाता है, वो हमें से अजबें टीफीन बनाके, तयार करके इसकूल बेजते थे, और छोटी गुडिया का भी रख देते हैं, थे थे, थेंक यू, थेंक यू, सौ मज़ए, पहले तुम्हार को बनाके, पहले तुम्हार का दन्यवाद देना चाहूंगा, कि बहुत ही अच्छी टीम है क्योंकि मैंने बहुत जगह देखा है, और मुझे ऐसा कहीं नहीं है जहांपे एक फरसन खुद है जो लीड बाइग्जामबल डील करें मतलब लीड बाइग्जामबल का मतलब डारेक्टर है उनको क्या करना है उनको तो एक एसी चंबर में बेटके सिर्फ एक और पास करना है एक मैंनेज कर सकते हो सारा सिब कुछ लेकिन मैंने जब यह वीडियोज देखती थी पहले मैंने ओनलाइन ले रखा था तो वीडियोज देखती थी मैंने देखा कई वार तो बता थी यह डारेक्टर है अकी सर पहले इनका नाम मुझे पता नहीं था अकी सर अकी सर फिर मुझे बता तेला कि दॉक्टर असोग ज सब्सक्राइब जैसे बिलगाई करता हूं, मैंने 2009 में चल्क कर लिया बैंगलोर से, उसके बाद मैंने कंटीनीन उमएंगी से फॉस्ट प्रेसी नर्सींग राजी का ने उनिसिटी से इसके बाद में क्या है कि मेरी साधी हो गई थी तो मैं घर आ घर आने के एक दोस्त मिला उसने कहा कि चलो मेडिकल लगा देते हैं तो मैंने का तो लगा के देख लेते हैं तोड़ी परिवर्वाज की स्थितिया मेरे फादर जो है वो अदब कंस्रुक्शन का काम करते थे मिस तो उतना वो नहीं था तो मैंने का चलो पहले पैसा अरंड करते देखते तो मैडिकल लगा दिया मैडिकल लगा के प्रक्टिस दू की उपर वाले के दिया से प्रक्टिस अची चली फिर मैंने एक मैडिकल और किया एक मैडिकल और किया तो पैसे की उपर वाले के दिया से कोई कम भी नहीं है लेकिन एक ड्रीम था कहीं कि जिस फिल्ड से आप बिल कि फिर मैंने इसको देख और इसी बीच हमारे बीच में एक और नौर्शेट फॉर सेलेक्टेड ललीद परजेंड हैं ललीद सनौफ राजेंदर जी जो की डैली से बिलॉंग करने हैं डैली से राजस्तान जोदपुर्त का सफर तैय करना और यहां से सब्दर गंज का टिगट लेगर जाना सेलेक्शन हुआ इनका सब्दर गंज दिल्ली में तो स्वागत है आपका ललीद इनकी रैंक रही है 574 ओफ लाइन बैच के स्टेंड है ललीद दिल्ली से कई बार जीवन में जब हम कहीं पढ़ने जाते हैं एक सेर से दूसरे सेर जाते हैं तो भी सोचना पड़ता है कि हमें वहां रहने के लिए क्या सुईदा मिलेगी कैसा माहोल होगा फ्रेंट्स कौन होंगे लेकिन अब दिल्ली जैसे सेर को छोड़ कर जब जोदपूर आते हैं तो हो सकता है कि मन में बहुत सारे सवाल रहे होंगे तो हम जानते हैं ललीद से कि उसकी वज़ा क्या रही होगी जो उनको दिल्ली से खीच कर जोदपूर लेकर आई ही ललीद गुड़ आफ्टरन तो लो फ्यू और गुड़ आफ्टरन रिस्पेक्टेड असोख सर हनू सर अली सर एनर्जी बूस्टर स्री सर आर सी सर और सभी पेरिंट्स नन कि दोहजार इकिस में मैं आईसई उमें में वरकिंग था डिली में जोब करता था तो उस टाइम मैंने दस दिन की चुट्टी ली दोहार इकिस वाला नोर्सेट दिया उस टाइम तो 10 दिन की चुट्टी लेकर त्यारी करी तो म distorted मैं उस टाइम जो मैंने क्लास ली ओनलाइन MCQ आती थी तो उसमें से 40-50 कोशन आये मैंने वह से 40-50 कोशन करें तो मतलब जा आंसी जोइन करा उसके बाद ऑनलाइन बैच लिया ओनलाइन बैच लेने के बाद मैंने मर्च से तारी स्टार्ट करी 2022 से 2022 से त्यारी स्टार्ट करी छे महीने कंटीन्यू पढ़ना और लगाता और मरलब फर्स्ट प्रियोरिटी अपनी स्टडी को देना मरलब आपके आपके ओनलाइन बेच लेने के बाद फिर उसके बाद 2021 का नोडशेट का 22 का रिजल्ट आया 2021 में मेरी रेंग थी 38,000 2022 में मेरी रेंग थी 3,296 क्वालिफाई कर लिया था लेकिन सिलेक्शन नहीं हुआ तो एक महीना ओनलाइन ऐसे यूट्यूब पढ़ाया तो उसके बाद मैंने सोचा कि ओनलाइन यूट्यूब पर जब तक सिलेक्शन नहीं होगा तो क्या करेंगे फिर मैं जे आएनसी ओफलाइन आगया दो महीने मैंने यहाँ पढ़ा जो आपके MCQ टेस्ट होते वीकली टेस्ट होते उससे सीखा यहाँ पर फर्स सेगिंड थर्ड आना और यह भी जरूरी नहीं है जो फर्स सेगिंड थर्ड आ रहा है उसी का ही नोर सेट में सिलेक्शन हो सिलेक्शन उसका भी होचा जो पीछे बैठता है और उसके बाद मैं यहाँ से दो महीने बाद ही चला गया था अक्चली फैमिली की इसू की वज़े से उसके बाद मैंने आरेमल का एक्जाम दिया एसडी पीजिया का दिया दोनों में सिलेक्शन हो गया भी मैं करेंटली आरेमल वर्किंग हू लखना हूँ में और उसके बाद तीन महीने तक कोई पढ़ाई नहीं करी मतलब आरेमल की वज़े से तो एमस का जो दोजार तेइस का रिजल्ट था तो उसमें 574 रैंक आई थी ओल इंडिया तो कोल करके बम्मी पापा को बताया तो बहुत अच्छा लगा और स्पेशली थैंक्स टू अली सर एनर्जी वूस्टर और अललित के जर्णी में बताता हूं लली थोड़ा सा इमोशनल हो गया लली जो है बिसिकली डैली सब्दर जंग होस्पिटल के जस्ट सामने घर है और ललित ने ऑनलाइन क्लास देखने के बाद मैं 2022 का 21 का नॉर्शेट दिया तो उनको लगा कि कुछ पोटेंशल है फिर उन्होंने ओनलाइन कोर्स लेके 22 का दिया और 22 का देने के बाद रैंक अच्छी थी बट क्वालिफाई होने के बावजूद भी एम्स नहीं मिला तो ही डिसाइड़े टू कम फिर जहन सी जोदपूर आ ग गए घर पे चार से शेगंडे स्टडी को कंटिन्यू रखा तो इनका सेलेक्शन एज़ी पीज़ी लखनव में हुआ एज़ी पीज़ी के साथ साथ आरेमेल लखनव में हुआ आरेमेल लखनव को जोइन करने के बाद एम्स का सपना नहीं छोड़ा और कंसिस्टेंड हाड़ वर्क करते करते आज इनको सबदर जंग डेली मिला है घर के सामने फाइनली जिस डेस्टिनेशन के लिए मैनत कर रहे थे वो ललित को मिल चुका है और ललित डेली से सुबह फ्लाइट पकड़के जैन सी पहुंचे वो कहते हैं कि साइकल से फ्लाइट तक का रास्ता तै करना है डाट इस रियल एक्जाम्पल स्टगल महनत और फाइनल याज डेली से फ्लाइट लेके जोदपूर एरपोर्ट पे उतरे और सीधा जैन सी जोदपूर पहुंचे तो अगेन बहुत-बहुत बधाई ललित को खुश रहें आगे बड़े महनत करते रहें और ड्रीम जो था आपको मिल चुका है बेस्ट अब लक बेस्विसेज और अपने साथ नौर्सेट फोर के सलेक्टेट केंड़ेट्स मौजूद है जैसे कि आपको कहता कि सारे यहां परजेंट नहीं हो पाएं हैं कुछ वीडियो मैसेज के थुरू भी हैं और इनमें जो अभी अपने साथ मौजूद हैं फारुक मोहमद हासम खान जी जोदपूर से और इनको एम्स अलोट हुआ है गौहावटी तो उसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा फिर से असुक्सर और मांसर से फारुक मोहमद जिनको एम्स गौहावटी मिला है इनकी रैंक रही है 1228 फारुक मोहमद अपने जोदपूर से बिलॉंग करते हैं आफलाइन बैच के स्ट्रेंड रहे हैं और एम्स गौहावटी मिला है तो फारुक से अब हमी अनुबव सेर करेंगे इनके एम्स का जो सपना पूरा हुआ है वो इन सभी के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे नमस्ते मेरा काम मोहमद फारुक है जोदपूर से बिलॉंग करता हूँ मेरी जरनी नर्सिंग करने के बाद मेरा नर्सिंग का बैस था दो जार दस का नर्सिंग कंप्लीट करने के बाद हमें मालूम नहीं था गौर्वर्मेंट वेकेंसी आती है नहीं आती है कहां जाना है कहां नहीं जाना है नर्सिंग कंप्लीट करने के बाद 2015 में हम जोब के लिए बार चले गई महरास्टा में हम हमारा गुरूप है साथ आट लोगों का जो साथ में 2014 पंदरों जिन्नों ने कंप्लीट किया था नर्सिंग और बाहर चले गई थी जोब की तिलास में तो वहां जोब करते-करते चार-पांस साल हो गए और लग रहा था कि अब उमर होने वाली हैं हमारे पास चांज कम बचे हैं तो हमें बैटके पढ़ना चाहिए और तैयरी करनी से कम यह मन में आ रहा है कि अमने तैयरी नहीं की तो 2019 में सब ने तया किया कि बिचलो तैयरी करते हैं बैठके दो-तीन साल है हमारे पास तो अच्छी तैयरी करेंगे और गोवर्मेंट जॉब लेने की कोशिश करेंगे यहां जब आए तो JNC जो कि पिछले 3-4 सालों से बहुत सारे सेलेक्शन दे रहा था और हमने सुना तो फिर JNC जोइन किया सबने साथ ही आते ही हमारे दो दोस्त 2019 में ही सेलेक्ट हो गए एक एमस रिसी केस, अलानूर और मकबूल खान जो की सबदर्गन होस्पिटल दिली में सेलेक्ट हो गया तो उससे हमें भी थोड़ा जोज मिला और उरजा मिली कि हां करेंगे यह इनों ने किया है तो हम भी कर लेंगे आते ही हमने रेलवे का एक एक उसमें नहीं हो पाया उसके बाद एमस मंगलागरी, एमस राइपूर और एमस दिली के एकजाम भी दिये हमने पर नहीं हो पाया उनमें उसके बाद में तेहरी कर रहे थे हम और कोरोना काल आ गया उसमें फिर छोड़ना पड़ा हमें कोचिंग फिर घर बैट के ही तेहरी की और करते रहें कंटिन्यू दोजार बीस, इक्किस, बाइस, कंटिन्यू दिये हैं एक्जाम मैंने जब हम सोच के आये थे 2019 में जब एक्जाम था जोद्पूर, राइपूर और पटना हमसके 2000 पोस्ट थी उनके लिए मैंने 2018 में फोरूम बर रखा था और जब अड्मिट काट आये तो मेरा था ही नहीं उसमें सर्थ मैंने 2018 में फोरूम बरे गए थे कोई मिस्ट्रे के कारण मेरा नाम नहीं आया उसमें बहुत सारी रिक्वेस्ट की मैंने मैल की पर नहीं दे पाया मैं जो मैंन परपस से आये थे ये एक्जाम में फाइट करना है पोस्ट भी अच्छी है फोरूम भी कम बरे गए गए है तो इधर आके मैंने फिर वापस जोईन की मैंने कर दो इधर राम है चाम मैंने और 2020 का एक्जाम दिया मैंने 20 और 21 का उसके बाद भी जब मेरी 2021 में रेंग थी 3000 नहीं हो रहा था गर बेटे बेटे क्योंकि मैं भी साधी सुधा हूँ मेरे बच्चे हैं बड़े-बड़े तो बजबुरन मुझे वापस जोइन करना पड़ा तो वापस गया मैं पूने 2022 में वापस चला गया वाइसवड़ा एक्जाम दिया उसमें भी मेरी रेंग दो जार तीन दई रही तो दोस्त बोल रही नदीक है तो कर कर शकता है और मेरे पास भी अभी लास चांस था इस बार तो कोई चारा भी नहीं था मैं सोचा अब लास चांस बैठके देखता हूँ हो जाई तो अभी नॉट्ट्ट से सिर्फ एक महीने पहले मैंने रिजाइन कर दिया और बैठके पड़ा में और उपरवाले की दया से आज सेलेक्ट हो गया हूँ मैं तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इतना मान सम्मान देने के लिए और यू मोटिवेशन बनाई रखने के लिए सुक्रिया सर्थ थैंक्यू थैंक्यू सू मच थोड़ा सा मैं स्टोरी बताना चाहूंगा अल्लानूर का और इन सबका एक 8-9 फ्रेंड का ग्रूप है और शुरुवात की थी इन्होंने 2020 से जैन्सी को जोइन किया और उर ग्रूप में से सबसे पहले दो जनों का नर्सिंग ओपिसर एम्स में सेलेक्शन हो गया फिर इनके बागी जो दोस्ते पूने में प्राइवेट जॉब कर रहे थे फिर अगले तीन दोस्त आये वो भी लग गये फिर दोस्त आये वो भी लग गये तो दीरे दीरे ये कारवा चलता आया और आप लास्ट इस ग्रूप में बचे थे तो पूरे ग्रूप के सभी करने के लिए बीच में कोचिंग छोड़ा फिर जॉब किया फिर कोचिंग को रिजोइन किया बट हिम्मत नहीं आरी और हिम्मत नहीं हारने वाले आखरी बार भी सेलेक्ट हो सकते हैं तो यह लास्ट चांस था वो सकता है कि अगले इस एम्स में एज की वज़े से फॉर्म नहीं बर पाते हैं बट इन्होंने लास्ट में पूरी ताकत लगा दी और उस एक महीने में बहुत अच्छा कर लिया और नसिंग ऑफिसर बने गए बहुत-बहुत बढ़ा है यह बट आपको शुक्रिया अपने बीच मौझूद है जो नौर्सेट से इम्रान इसमाल खान जी जोदपूर से ही इम्रान ये भी ऑफलाइन बैच केस्प्रेंड रहे हैं और इनको मिला है एम्स जोदपूर और सबसे बड़ी बात इनकी रैंक जो है वो 44 टॉप 100 में तो जोरदार तालिय इनके लिए टॉप 100 में नौर्सेट क्वालिफाई करना भी बहुत बड़ी बात है और टॉप 100 में आना ये और भी बहुत बड़ी बात है तो इम्रान हाँ टॉप 50 टॉप 100 वे ने टॉप 50 गाएंगे अब यहां पर इम्रान जो टॉप 50 में हैं इनका साफा और मॉमेट्टों के साथ बख्च करेंगी असुक सार्थ टॉप 50 में रैंक लाना टॉप 100 में रैंक लाना ये वाकई बहुत बड़ी बात है और वो रैंक इनकी 44 रैंक जो अपने आप में बहुत बड़ी मिसाल है इनकी मेहनत पूरे जयाएंसी परिवार की तरफ से बहुत बहुत बड़ाई इनको तो हम इनसे जानेंगे कि 44 रैंक लाने का क्या राज है क्योंकि सेलेक्शन पाना और उसमें भी टॉप रैंक के साथ पाना ये बहुत बड़ी बात है तो इम्रान प्लीज हेलो सब से बहुत बड़ी इनको मैं पूरी जैनसी टेम का तेयर दिल से सुक्रिया कहना चाहता हूं अकी सर हनु सर अली सर कुमाउज सर सिरी सर सब ने मुझे हर पॉइंट पे सपोर्ट किया है जब ही मुझे लगता था मेरी कमजोरी कमजोर हो रही है तो सर के पास आता था सर को पूछता सर कैसे क्या करना है हमेशा सर तेयार रहते थे कि बेटा ऐसे करना है ऐसे करना है कभी भी में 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 सेज कर देता था तो सर तेयार रहते थे हातों हाथ अधे गंटे के अंदर रिपले आ जालाता कैसे करना ऐसे करना है उसके बाद मेरी जरनी स्टार्ट में दिया था तो मेरी 5000 रेंग आगई ती जब मैंने सोचा 5000 कम हुई है अग की बार देंगवाद 5000 कम होईगी तो फस्ट रेंग आजाएगी इसका करड़िटेर पूरा जयाता है जयाएगी पूरी टीम हो जाता है रही बात पढ़ने की तो जयाएगी तो सेलेक्शन फिक्स है जयाएगी आपको तीक के पढ़ना है थे सर के पास में विटेस्ट है उससे मुझे काभी हैव्जे क्लीज एल्व मिली जो टूजडे उसे कुछ कुसन डाइरेक्ट बढ़ते हैं, कुछ कुसन उसमें से घुमा फिराग आते हैं, मगर आएंगे उसी में से ही, बाहर से घुछ नहीं आएगा, कुमो सर, अली सर, सांधार पेपर बनाते हैं, लग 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 कुसन उसी के अंदर आते हैं, सब से लाश्ट म मिलेगा यहीं से ठीके रहना है तो सेलेक्शन फिक्स है मैं अभी एवरेज इस्टूडेंट था आया था उस टाइम सबसे पहले चंडे को था और हनुमान सर्गी कलास दी दोने कलास हनुमान सर्गी थी तो सर सब उपर से जा रहा था कुछ समझ में नहीं आ रहा था मैंने सोचा यह ऐसे तो नहीं होगा फिर सर के पास गया आज सर ने बताया यह बेटा दिरे दिरे हो जाएगा आप continue ठीके रहो एक दिन जरूर होगा सर के motivate से आज जो प्रेम्स मिला है थेंक्यू थेंक्यू सो मच्छ जो आप साइद सोचते होंगे कि अपने आज पास कहीं किसी जिल्ले से या किसी राज्य से होंगे लेकिन हम कह सकता है कि भारत के बिलकुल आखिरी छोर से ही आएं है यह बिलोंग करते हैं जम्मू से पिंकी सर्मा प्रम जम्मू और इनको एम्स अलोट हुआ है विजयपूर यह एसेवन आफ्लाइन बैच के स्ट्वेंड है एम्स भी इनको जम्मू मिला है बिलकुल अपने गर में ही इनको एम्स मिला है यह एक सबसे बड़ी खुशी होती है कि आप जिस स्टेट से जिस जिल्ले से बिलोंग करते हैं अगर आपके आजपास के नजदी के किसी सहर में हैंस मिल जाए तब और वो सोने पे सुहागा बन जाता है तो अब हम रिक्वेस्ट करेंगे पिंकी सर्मा से कि वो अपना एक्स्प्रियंस सहर करें सभी फ्यूचर नर्सिंग आफिसर्स के साथ यह सबकी अपने अपनी जर्णी है अपना अपना सबका स्ट्रगल है और जब आप यहां बैटें हैं सामने अभी सफल नहीं हो पाए तो इंतजार करें एक दिन का कि एक दिन हम भी यहां इस स्टेज पर आकर सबके साथ सेर कर सकें तो पिंकी सर्मा से सुनेंगे आज की कहानी खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है गुड आफ्टून तो ओल टीचर रिस्पेक्टेड अक्की सर हनुमान सर अली सर सभी एस्पिरेंट्स को गुड आफ्टून ये जो सफर था बहुत अंगर्श बरा था वहां से यहां अने तक जो महनत लगी है वो मेरी अकेली की नहीं है पूरी जो जी आइन सी टीम है एज बोक बैगबोन हेल्प कर रहा है और जो मेरे पेरंट्स है और जो मेरे सिब्लिंग्स है और मेरे एक जो परवेश सर थे स्कूल टाइम पे उनको भी मैं थैंक्यू बोलना चाती हूँ और मेरी एक spiritual गुरू है, उनका नाम सुनीता जी है, उनको भी मैं थैंक यू बोलना चाहती हूँ और मेरे मामा जी है, जो यहां मुझे वो ही अकेले आये थे यहां पे शोडने 20 वर्बरी को पहली क्लास थी, मैंने वहां से ली थी वहां से मेरा सफर शुरू हुआ था, में अशोक सर की एक लाइन है, जो मुझे बहुत ही दिल पे जाके लगी थी सर बोलते थे कि मैं आपको बंदूआ मजदूर नहीं बनने दूँगा तो बीच में मुझे चार पेपर में असफलता मिली, फिर मुझे डन लगता था कि अगर इंचान्थ मुझे वो प्राइवेट जॉब मींस बंदूआ मजदूर मैं यह सोच के ऐसे काम जाती थी कि अरे ऐसा नहीं होना चाहिए मैं क्या करूँ बट मैं JNC फैमिली से बिलॉंग करती हूँ और मुझे इतना स्ट्रॉंग JNC ने बना दिया था ओफलाइन बैच में कि मैं किसी भी हाल में give up नहीं कर सकती थी और जो मेरे फादर है मैं उनका मेरे जो पापा है उन्होंने वो आज यहां नहीं आ पाई वो थोड़े हेल्फ इशू था उन्होंने मुझे यहां तक लाने के लिए ओवर्शिप्ट काम किया है वो एक हॉकर है तेल्समैन पानी पूरी बेसे हैं मेरी माँ है जीनों ने अपना गर बहुत ही समेठ के रखा है ताकि उनके बच्चे यहां तक आ सके यह बहुत बड़ी बात है जो मेरा सफर 20 सर्वरी को शुरू हुआ था और आज मतलब हर एक एस्पिरेंट जो यहां पर कैंडिडेट बैठे हैं हर कोई चाहता है कि वहां से यहां तक आ सके मुझे 20 महीने लगिया मैं एक दिन काउंट कर रही थी कि बट जो 20 महीने मैंने वहां पर यूटिलाइज किये है अब उम्र बर मैं भी सुखी रहूंगी और मेरे परिवार वाले भी सुखी रहेंगे मेरा आपसे यहीं निवेज है न सभी आस्पिरेंट ते जो हमारी जी एंसी फैमली के जितने भी टीचर्स हैं वो जैसी भी आपको गाइड़न्स देते हैं उन्होंने वो एक्स्पिरेंस किया तब ही वो आपके साथ हर एक स्टेप वाई स्टेप वाई शेयर कर रहे हैं तो कोई भी कोचिंग उससे कंपीट नहीं कर सकती है आप उसको आप उसको जितनी वारवीजन कर सकते हो करो फिर नेक्स टेप है आपका MCQ सॉल्व करना आप पी यार यादव से कंसर्न करिए नेक्स लेवल है एंकलेक्स नेक्स लेवल है मौज भी अगर आप पूरी शिदत से पूरी महनत से आप अगर उसको टाइम दे रहे हो फुद को टाइम दे रहे हो आप भी वो दिन दूर नहीं है जब आप वहां से यहां तक आ सकेंगे तो थैंक्यू सो मज पूरी टीम जी एंसी को विलियम सर जो ऑनलाइन काफी सपोर्ट करते हैं मैं अगर में जाके मैं जब मैं नाइन अगर्ष को यहां सी आफ्टर शिक्समन चले गई थी तब भी मैंने जी अन्सी से यूट्यूब के थू जुडी रही हूँ तो तब भी मैंने देखा इस अरका संगर थैंक्यू सो मज सर और पूरे जी शर्मा बिसीकली जम्मू से बिलॉंण करते हैं और जम्मू में ही एमस विजाइपुर है जो इनको अलाट हुआ है जम्मू कश्मीर अभी इस बैच में अभी अपने कश्मीर से बच्चे पढ़ रहे हैं के प्यर्ला से इतिरपुरा से इंडिया के हर कौने से बच्चे जयाएंसी जोदपूर पहुंच के अपना सपना पूरा कर रहे हैं तो मैं पिंकी के मम्मी का शुक्री आदा करूँगा कि उन्होंने उतनी दूर से जयाएंसी भेज के जयाएंसी में भरुसा किया थैंक्यू माताजे थैंक्यू सो मच हमारे लिए कोई पैमिली या कोई परिवार बरोसा करके अपने बच्चों के तना दूर भीचते हैं और उसके बाद वो स्टूडेंट जो है नौसेट में सेलेक्ट हो करके घर आपसी करता है इससे सुखद पल अज़े पैरेंट्स हैसे टीचर जैंसी के लिए नहीं हो सकता है थैंक्यू सो मच अगें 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 कॉंग्रेचुलेशन समझ में नहीं आ रहा था कि मुलक्साथ में क्या हो रहा है बिल्कुल सब्सक्राइब चैंज हो गया सारे लोगों के फोन आने लगए कि आप जसी जाएगी नौकरी होती है कि लुग्छाव yakॉनीज के लिए आने चारे जाओ जाएगी लगएार थाया से जाएगा गद्सक्राइब चैंगेड़ा क्या में आने लिएएशन अजय नषिए सबसे हम जदर करदिट जो एक्ट परएंश को झाथ है आपंक embarrassing हम परिये जम बंद ने करेंखे जोने करें होें नहीं परपी है जोड़ी दोड़ बाद करके हैं आपकी हैं ये आई एंसी अवित्की कोठी महुत के इच्छा कॉलेज है आपको रहा है जोगा आपने बत्वों पढ़ाना से ये सर बहुत महदत करते हैं कर दोड़ा है एंसा आपक्ड़ को दोड़ा है ये लुट लिए teaching समय उपक्णे बाद के लिए माला है थार बखुड़ बार्डी लार्ड़ प्रेज़ टार्ड लार्ड़ लार्डिया। सबसे पहले तो लोकेंदर को इंस में सलेक्ट होने पर हारदिक बदाई और कैसा मैसूस कर रहे हो लोकेंदर जैसी सलेक्शन का बता चला सब बदाई दे रहे हैं और मतलब जिस दीज के लिए हम सुनते थे वहां जिंक के अंदर समय के नोगरी होती है तो सर तो सर्व और मन में आता था हम कब आई कराएं इस यह आपका जो भूशिधा है है जब हम करते हैं मेनत जब करते हैं उसá कम लोगों को दिखती हैं और जो आप सफ़ल होते हैं तो लोग आपको सच में ढून ते कि किया लोग एंदर का Нम有 तो यह क्षप्सक्षन में माँबाप का शुरवात और सबसे जादा आपकी मेनत आपकी लगन और नसिंग करने के बाद सपेश्ली मैं बताना चाहँगा कि जीनम करके जीनम करके, जीनम लोकेंदर ने जे आइन्सी नर्सिंग कॉलेज ने कम्प्लीट किया, जीनम करने के बाद मैं टू यर का एक्स्पिरियेंस पूरा किया अस्पिटल में, साथ में पढ़ाई को कंटीनु रखा और कोचिंग कंटीनु रखा, जैसी कोचिंग कंप्लीट हुआ, वीकली टेस्ट देना शूकिया, मॉडल पेपर देना शूकिया, और नौकरी करना, साथ में पढ़ाई करना, और स्टडी को कंटीनु रखना, और जीनम करके, एमस में नर्सिंग आपिसर बनना, ये एक चमतकार से कम नहीं है, और मैं कहुंगा कि, इसमें डिडिकेशन जरूरी उतर, वो मैं कहुंगा, लोकेंदर ने जो निभाया है, सच में बहुत बहुत उसका शुक्री अदा करूँगा, कि आपने बहुरुसा किया, पहले ही जैसे ही आपको पता चला, तो पहला रिक्शन क्या था अपको? मैं मम्मी की पास ही बैटा था, मैं मम्मी की पास ही बैटा था, मैं का रिजल्ट देखना है, मैं मम्मी की पास ही बैटा था, मैं का रिजल्ट देखना है, मैं मम्मी की पास ही बैटा था, मैं का रिजल्ट देखना है, मैं मम्मी रोने लग गया, फिर आपको मैंने पॉल भी मानता हूं और बाकी मेनकी मेनद और गरवालों ने भी सपोर्ट किया अगर आपको सही जो मार्ग मिल जाता है ना के सही गाइडेंस मिल जाती है उससे बेश्ट कुछ नहीं होता वो मुझे वाँ जैन सिंगंदर सब को जूला जा जैन सी पर वरुसा किया उसके लिए आपको अब शुक्रिया ममी जी से पूछना चाहूंगा क्योंकि लोकेंदर का जीनमे जो एडमीशन है वो ममी लेके आए थे मेरे पास लोकेंदर में ट्वल्थ जो है बाइलो जीस्था और मैंने बड़ी जिद की थी कि आप लोकेंदर को अभी सी नसिंग कर आओ बट बच्चे का तो उसमें क्या सूच के आए थो जब आप जैनसी आखर एडमीशन करवा दिया पिर कैसा लगा तो क्या पढ़ने का आप सुरू से मुझे बताएं जब आपने जीनम एडमीशन लिया तब से अभी तक का जर्नी कैसा राप जैसे जैसे सबसे पहले तो मैंने जहां से नर्सिंग की वह इस इसे इस्टिटूर से पहस्ता मेरे लिए क्योंकि महां पर मुझे पूलेज के साथ-साथ कोचिंग के आप बेनेफिट भी मिलता था तो मेरे साथ-साथ में जो कोचिंग ती वो बीक्लियर हो रही थी उनकी बैच्चे जो अफलाइन के ल सेलेक्शन नीरबाई हुआ था तो उसको मतलब देखा और मेरा नहीं हुआ तो अंदर से हुआ के दोस्त का हो रहा है अपना वह नीरा है अपने कमी है सर कमी यही थी कि मैं प्राइवेट जोब कर रहा था जो की बाद मैर वाब जैसे आपक पास आया तो आपने मुझे बता से मैनत करवाऊंगा और आपको नौकरी तक लेके जाओंगा बगवान का अशिवाद है आपका प्यार है और हर एक्जामपल कहीं कहीं जो है नौकरी छोडने वाला तो लोकेंदर भी मेरे पास आये थे कि सर मेरा प्रप्रेशन जो है इंटुली पीक पे नहीं जा पारा तो पंदरा दिन ने स्टेडी की तब पता चला कि जो हम से वह पास ना गया है जून में होगा तो मेरे पास सर टाइम कम ता फिर भी मैंने अपने पूरा एफट दिये मैं आठ से आठ लाइबरेरी उसके अबल लावरा उगरपाने बाद रात रात वह एक बिस तर भी स्टेडी पर लेख एक्जाम और जो मैंने ओनलाइन क्लासेज ली जिनकी वह सारी मैंने अच्छे से ली उसके बाद मैंने अमसी की बैच में लिया उसका मुझे का पी बैच में का पी पूसंस तो जिंकर मलोरोल तो इस सक्सेस के साथ में जिंकर बहुत बड़ा जोग जाने साथ आप का तो सबसे उपर है सब्सक्राइब आप आप बिजरू करते हूं मैं हमेशा बच्चों पर बुरुसा करता हूं और आप सच में बच्चों के अंदर रियल पोटिंशल होता है तू हाटेड होते हैं आप थोड़ी महनतों खरवा उनसे चीज़े बदल जाती है और वही लोक यसे बंदर आप काशयोबाद हमेशा बना रहें हम और महनत करेंगी और आप एक शब्द में जसोक्त कर दिया कुछ कहना चाहें जोरूर कि है जैंजी बहुत बढ़िया है प्रेमी कहना हुछ में जाना है . शक्रिया शक्रिया बहुत बहुत शेया के लगूशल तो सबसे पहले आपने JNC को जिसे चूज किया, उसमें क्या लगा आपके? सर मेरे को तो क्या बता हूँ, मेरे को बोल नहीं आ रहे हैं कि मेरे को भगवान मिल गए था JNC में मैं बता देता हूँ, बेसिकली रहुल जोदपुर से बिलोंग कर रहे हैं, रहुल ने JNC से ही नर्सिंग किया है JNC से BAC नर्सिंग कंप्लीट किया, BAC नर्सिंग कंप्लीट करने के बाद में कोचिंग को अपना कंटिन्यू रखा और कोचिंग के साथ जो है हॉस्पिटल भी करते थे, हम लोग अपना काम करते हैं, बच्चा जिस दिन डिसाइड कर लेता कि नहीं मुझे अब कुछ करना है, तो तकदीर बदलती है और आप सब के सामने एक जीता जागता एक्जाम्पल है और के याओ कड़ी एक्ड़ेया वा गवा दुरोगा जीता के जागते हैं कुछ वस्ट श्टलम के जीता जागता एक्ड़ादे पीज से अचेड़ेयों जीतायों और आप सब्सक्तेडऱेगान जोपास अपना समयन आपको देगल अभी थाया है कि अपने गृंग गले को टुछिग को नहीं है हम लाप साथ अजब को है अजब हो पना नहीं? अजब जो एले ओर ऴाराइब कि अलुब रटा बनाग। कि पूने वरे जो घागेने के खो जायों। समय और जो किसे डाउनित करना फåर्थ जागति, कि हम आपप हेशी को रहगा की कि अबर्छांगर जागे कुटी है आजरव चुटा ला एर चाना, हम रहेंक कोषटी है कि दोब जो काड़ों कि अजे है और कि अ आबßen 곡 कि एुछ कि अज आबस देश जाबस है जार नहीं है पर दो दो कि नियुक्ति आपको शब्सक्तित आपको तो सबसे पहले आप मुझे बता है कि राहूल जो है जे एंसी जोइन किया नर्सिंग कॉलिज में और नर्सिंग करने के बाद मैं अपनी पढ़ाई को कंटीनु रखा, कोचिंग कंटीनु रखी, हॉस्पिटल के साथ संगस किया, फिर कोचिंग कंटीनु रखी और आखिरी ज तो क्या बता हूं, मेरे को बोल नहीं आ रहे हैं कि मेरे को भगवान मिल गए था जी एंसी में, जो आपका बरुसाय है कि आप ज्यानिसी के रहे हैं और फर्ष्ट टाइम जब मैं आपसे मिला, आपने जो वादा किया, बचागर मेरे साथ चार साल रह लगा, तो मैं इसको जो पर लगा कि रहुआ, और वह वादा आपने पूरा किया, और मैं ते दिल से आपका सुक्र को जा रहूं, चिंद की पर मैं आपको यहाशु आपका जो संगर्स है, मैं सच में उसमें सलाम करता हूं, जैसी परिस्तिती थी आपने अपना बेस्ट किया, क्योंकि उम्मीद बच्चे से, और हमने हमारी तरब से बेस्ट करने की कोसिस की, और इस रिजल्ट में ज्यादा कोंट्रिगूशन जो है, और राहूल का, क्योंकि इसने जैसी चार साल कंप्लीट हूआ, और अपने कोचिंग पर फोकस करना शूर करते, बोला अब बेस्ट करना, और उसका नत मेलिये तेरी 600已经 strips, फोस तैम तो मारक दो मिनट कोच नहीं जाता व और वह भुरी नहीं भलोत है, तो मैनने का मैं जो किस्षम नहीं हो दा, तो मैं को बहुतै की सिंगbon मै भी था जयए तो बहुत से सिंगर को भी पिस्षम बीजये, फिस मिन को सुछ अच हो जाएगा, तो ब झाल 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 आपका चैलेंज बढ़ गया है ज्यादा कंसेंट करनी पड़ेगी शायद और आप अच्छे से कर लोगे ऐसा मुझे लग रहा है तो हम देखेंगे रिसेर्च के कंसेट उसमें हैं रिसेर्च दिजाइन जाज आपने बीगनिंग में देखा कि दिजाइन में एक ब्लूप्रिंट या ओवर अल प्लान रिसेर्च कब कहां कैसे कंडक्ट करेंगे आपको इसी में विलेगा कि रिसर्च कब होगा कहां होगा सेंपल कोई होगा कितने सेंपल संगे उनसे डेटा कैसे कलेक्ट करेंगे डेटा करने का तरीका क्या होगा वो सब चीज़े सो इसको आप मास्टर प्लान कह सकते हो डिजाइन को ओवर आल प्लान मास्टर प्लान ब्लूप्रिंट ऑफ दे रिसर्च इन नामों से जाना जा सकता है है सो रिसेर्ष डिजाइड इस ओवर अल प्लान आफ दे रिसेर्च और डिजाइन को जैसे मैंने का हुआ ह्क्नृटिटी वेंड क्वालिटिटीव डिजाइन में डिवाइड करेंगे। इंद वे क्माम से पता चल रहा है कि हम एक्सपरिमेंट नहीं कर रहें किया होता कोई ट्रीटमेंट ठरेपी कुछ कर फिर उसका आशर देखते हैं क्या एफेक्ट हो रहा है जैसे आपके घर पे कोई सर्वे करने वाला आया आते ही रहते हैं अकसर तभी आते दोपेर में जब अपना आराम से खाना खाके सोने वाले होते हैं तब दर्वाजा बजाते हैं वो लोग और फिर पूछते excuse me मैं आप detergent कौन सा यूज करते हैं सबसे सस्ता जो मिले वो सरफ एक्सल हो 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 है जो आपके उस टाइम चॉइस में होगा तो उसने question पूछा आपने response बताया वो चला गया क्या उसने आपने कोई एक्सपरिमेंट करके देखा क्या उसने जानकारी मांगी आपने बताया वो गया अब उसको अनलाइज करेगा कि कितने लोग यह यूज कर रहें कितने वाले यह यूज कर रहें देविल जस्क्राइब कि 10% लोग यूज कर रहें 10% अरियल यूज कर रहें 10% निर्मा 10% बाबाजी का पतंजली और बागी 10% नकली सर्फ लिखा हुआ सिरफ हाना जो लोकल ब्रांड हो सकता है तो ओवर जब आप सिरफ डेटा में डिसक्राइब कर रहे होते हो बिना कोई इंटरवेंशन सो देट इस नॉन एक्स्परिमेंटल रिसर्च डिजाइन तो यह जब लर्नर्स होते हैं वह इसी के तुरू ग्रो करेंगे फिर उन एक्सपरिमेंटल रिसर्च तक पहुचेंग तो नॉन एक्सपरिमेंटल रिसर्च डिजाइन में आप उसको डिस्क्रिप्टिव डिजाइन कह सकते हों और हो यह गांग तो दिस्क्राइब अकॉर्डिंग तो देट उसके और लेवल्स भी होंगे तो एक दिन जब वह आया और आप से सिरफ पूछा क्या कि कौन सा वश पाउडर यह सो दिस युनि वेरियेट डिस्क्रिप्टिव डिजाइन वी आप को युटिए एक फिनोमेना को युटि करने वाले हो यह वी पूछेंगे आप यु वाशिंग पूडर एक किजी कितने दिन चलता है बएभी यह इतना ही पूछा तो युनि मीन्स वन Nivariate Non Experimental Study, यानि कि Non Experimental में डिस्क्रिप्शन का अलग-अलग लेवल हो सकता है, समझ और धी आप क्या कर सकते हो, इसको और Explore कर सकते हो, एक्सप्लॉर कैसे एक्स्ट टाइम वो फिर से आया कि मैं उस दिन आपने बता तो दिया था कि आप यह वाशिंग पावडर उस करते हो क्या बता सकते हो यहीं क्यों तो तुम क्या बताऊगे जिन से मंगाते we यह लाते हैं यह फिर कि इंप्रेस हो गए होंगे ऐसा कुछ तो रहता हो ना चोईस की कोई बज़े तो या बजट या क्वालिटी कोई जो भी आपका आंसर होगा अब उसने प्रोब किया आपको हाना एंड वो ट्राई कर रहा है एक्स्प्लोर करनेगी कि हाव पीपल मेक देर चोईस कि उनको सस्ता चाहिए ज्यादा चलने वाला चाहिए या वो आथ की चमडी ना उतार दे है ना मुलायम हातों को ज्यादा नुकसान नहीं वरना कुछ- सब्सक्राइब करने का पतलब आप समझ यह इंवेस्टिगेटिगें इंट फिनोमेना एंड रिलेटेल फैक्टर्स रिलेटेल फैक्टर्स क्या हुआ कि साथ साथ क्यों हुआ कब हुआ यह क्यों ऐसे कुछ और क्वेश्टन अकसर आप लोगों को एजुकेशनल विजिट पे ले जाते थे खॉलेज वाले यह दिरिआ आप धंगे कॉलेज में पड़े होगे तो कोई ऑजुकेशनल विजिट नर्सिंग में सबसे कौमन होता ल तो और अच्छी जगे भी विजिट होगी फिर तुम लोगों को वाबस आने के बाद विजिट रिपोर्ट लिखना पड़ता है विजिट रिपोर्ट वाँ वह सब लिखते जो आपने देखा ही नहीं था बड़ कॉपी कर रहे क्योंकि किसी ने लिख रखा था पहले पॉसिबल है यह है जैसे अपन घूमने चलेगे आप जोदपूर में जोदपूर फोर्ट चलेगे महरांगड फोर्ट या ताज महल देखने आगरा चलेगे गए वह तो वहां जाते ही क्या करोगे फोटो लेंगे वह बहुत सारे फोटो लेंगे और वाफस अब आपको कोई क अब बाहर वाली मिनार जो है न वह ऐसे चुकी है तो मेरी यह विख यह तो मिनार ना चारो कौनों पर एक एक तुम्हारा उस पर ध्यानी नहीं गया क्योंकि तुम मिनार पर काई फोकस कर रहे तो उन्सेरा बैकराउंड में तान्या ला रहा है कि नहीं आरा और फोटो ले थाखी नहीं रखा बस इदना ही देख रहे है तुम लोगों ने तुम लोगों से क्या उमीद कर सकते हैं अच्छा कौपी देखो तुम लोग और इसनल तक पहुंचो यह जाओगे ना और तुम तो और और तक आगे हो ना यहां पर चलो कोई नहीं मैं जब गया था तब श तुम को नुक्सान पूचता है आप डिरेक्टली यूपी आई कर दो साजा के खाते में जाएगा चलो जो भी है मैं यह बताने चाहरा था कि जब मैं गया ना तो वहां ऐसे अंग्रेस्टे कुछ बड़े-बड़े DSLR लिए एक्स जूम वाले उनको कोई सेल्पी वाल पी ल इतना केरफुली वह एक्स्प्लोर कर रहा तो आपन तो क्या कर रहे है डिस्क्राइब वह क्या कर रहे हैं एक्स्प्लोर मींस आठ को परसीव करने की कोशिश कर रहे हैं बहुत डीटेल में समझने की कोशिश कर रहे हैं डेफ्ट में प्रोब करने कोशिश कर रहे हैं उसको वह वाशिंग पाउडर वाला ही ठीक है, आप लोगों के ताज मेल नहीं, अब यह वाशिंग पाउडर फिर से आया, इस बार ही अपना सेंपल लेकर आया, कि मैम, वह जो आप यूज कर रहे हैं, वह तो मेरको बता चल गया, यह हमारा है, तो मुने कहा नहीं नहीं, आम नहीं क्वालिटी कहां तक ठीक है फिरी का मिला था अपने यूज कर लिया और अगली बार वो फिर से आया तब अबने बताया क्या कि वह इफेक्ट तो लगबग ठीक है प्राइज भी तुमारे ठीक है प्रबैबली स्किन को भी उतना इरिटेटिंग नहीं है तो हम लोग यह करें किन चीजों में अच्छा है कैसे अच्छा है तब ज्यादा बैटर अंडरस्टेंडिंग हो सकती हो सकती है कि नहीं मैं कहूं हमारे स्टूडेंट अच्छे हैं कैसे कंपेर करें किन से करें फिर तो तुम पक्का जीत ही जाओगे हां हमें कॉन्फिडेंट है तुमारी ममी की तरह जैसे तुमारी ममी को भूच ले गली में सबसे सुन्दर बच्चा कौन तो बहुत तुमारी नाक और जब गली में लड़ाई हो जाए और वो पड़ोसे शिकायत लेकर आये और पूछे कि तुमारे बच्चे ने यह किया तो ममी कहीं कि नहीं मेरा बच्चा ऐसा कर सकता ही नहीं तो ममी तो बाइस होती है होती है नहीं तो कुछ तक उतना तो नहीं बट हम भी तुमारी कुछ बाते मान लेते हैं और आप लोग अच्छे तो हो सो डिस्क्रिप्टिव समझ पाए आप विदाउट एनी इंपरेंशन दाट इस वाइट इस नान एक्स्परिमेंटल और आप यह मैं च्परिवगा आपने अपने और लिप्रेंट और को रिलेशन डिफरेंट होता है जैसे एज और हैट है ना इनगे डिवड़ी करते को रिलेट करते सपोस्पोस यह इस एक्स जह बढ़ा होगा और हाइट इस वाई तो यह बढ़ रही है तो हैट क्या हो रहा है और रिप्ट एक्स एंड वेरिएबल वाई को आफ टाइम के साथ कमपेर कर रहे हो इनकी कोहलेशनशिप है पॉजिटिव है प्रपोर्चनेट है इस्प्रपोर्चनेट है नेगेटिव है या नो को समझ पारे माप तो हम कैसे देखें एक तो पास्ट में देख लें और एक फ बड़ा नाम करेंगे हम भी कहते हमारे स्टूडेंट बड़ा नाम आपकी बाहर नौर सेट और बाद क्या पता चला अब इसको हम दो तरीके से देखते हैं कया से की जैसे असे 10 साल बाद आप सक्सशेसफूल ऐंडिविज्यों फ्यूचर में होगे कि नहीं अपर एक्रीन निलंग सकते हो कि छृप है आप जरूर बने सब्सक्राइब लेकिन वाले भाषन में याद रखना जो भी बनो थैंक यू तो वैसे भोलना है अपने को बस गुड गुड वी यह देटा कलेक्ट करते हैं जैसे आप लोग यहां कलास में बैट यह पढ़ रहे इस वक्त दिए आपके ममी पापा आजाए तो बहुत खुश होंगे तो आपके ममी पापा को सदमा लगा उनके ममी पापा को सदमा लगा उन्होंने उनको ट्रेक करके रूम से पकड़ के लाए और पीट रहें और क्या करते ममी पापा फिर वो कह रहें नहीं नहीं मैं तो आज अभी लंज के बाद ही तो गया था नोट्बुक लाने तो गया था सर से पूछ लो कल मैं यहीं था तो उसके बाबा ने एक बार छोड़ दिया वो कल फिर आए और वो बच्चा फिर नहीं मिला यानि कि आपको कई बार प्रुथ तक पहुंचने के लिए मुल्टिपल ऑब्जरवेशन की जरूरत पढ़ती है एक ऑब्जरवेशन में आप बायस हो सकते हो पॉसिबल है तो कुछ स्टटीज में वी कलेक्ट डेटा और अब्जरव अब् पॉसिपल ऑब्जरवेशन सबसेफ फीओ कलेक्ट डेटा अनली वन्स तो यह क्रॉस सेक्ष्टल अप्रोच देसा प्रॉस सेक्ष्ट अप्रॉच अपन करा ब्रेंगो यह दो हमिस्पेर अंदर क्या निकला ब्रेन किसका ता जिसक्का भी अंदर क्या निकलेगा खाली अवार आँः व्रेंद में होगा न है और कोई il valogn退 कि है निकलती तुमने सेंपल धेकर क्यों क्यों ब्रेंट के ऐसे और सेज्बड में थे अपन एक्टार ख्रण ligand अ मेंगेग प्रण तुम लोग बड़े अक्तर हो अभी असलिया तो ही ऐसा बता रहे हो चलो मैं माल लेता हूँ तो क्रॉस सेक्ष्टनल और लॉंजिट्यूडनल कैन भी एप्रोच इन डेटा कलेक्शन और आपको एपिटेमियोलोजी स्टडीज में हम यह पढ़ाते हैं कोर्ट स्टडीज केस क कर सकते हो जब आपने एक बार अब्जर्वेशन करना है तो आपकी स्टडी क्रॉस सेक्ष्टनल मतलब मोर दैन वन्स यू अब्जर्व इट तो यह अप्रोच वाइस और यह अपिटेमियोलोजी में और देखे हैं तो केस कंट्रोल केस कौन होते हैं जो जहां डिजीज प् टीबी लेकिन उसके रलेटिवस दे एक्सपोस्ट टो यह अप्रसन लेकिन अभी उनकी रिपोर्ट में यह उनको कोई सिंप्टम्स नहीं है तीबी के जो यह अर नॉत टार्व टीबी बट यह अग्र्विश्क अव्र्वार्में प्र्वा टीबर ग्लोशिस ए तो हम देख नॉट हविंग एक्टिव डिजीज अब आपको ओवर ए पिरिएड ऑफ ताइम आप उनको फूट फ्यूचर में देख लें या पास्ट में जाके देख लें वाटेवर अप्रोच यू यूज तो यह हो गया केस कंट्रोल स्टडी केस कंट्रोल स्टडीज नॉर्मली रिट पिर अपने स्टडी करके अनलाइज करा कि इनौने तो वह वाली बात मानली कि वह सजेशन आया इननों ने ढला नॉट रेकमेंड़ नॉट रेकमेंड़ अच्छा आया तो एक बार पढ़लू एक बार पढ़लू उच चकर में उलज गए मकड़ी के जाले के अंदर एक इस ग्रूप आप पीपल, ग्रूप आप पीपल विच सेम करेक्टरस्टिक्स, यह सेम करेक्टरस्टिक्स, आप स्टडी परपस से देखोगे, वो सिरफ सेम होगी, आदरवाइस, नो इंडिविजोल कैन बी एक्जाक्ली सेम, इसे मैं आपको कहूं, कि 11 अपरिल को किसका बड ही करें, 11 अपरिल चुट्टी, तो, 14 अपरिल को किंद का बड़्टे है, उसको पता है कि क्लास होगी नहीं, इसलिए रिस्क लेली हाथ कड़ा करने की, ओ बाबा साहे भीमरा वंबेट करके बड़्टे के साथ आपको भी बड़्टे, आपको एडवांस में हैपी और जो ओन लाइन हाथ कड़े कर रहे हैं, उनको भी बड़्टे बोल दो, यानि कि अब हमें एक कोर्ट बनाना है कि पीपल बाउन 14 अपरिल, सब्सक्राइब को पैदा हो है, वो एक सिमिलरीटी तो उनमें है ना, यह बले ही अलग हो सकते हैं, बट उनका बड़्डे 14 अप जौँ में सब्सक्राइब कर जकते हैं, तो अब नर्स नर्स अप नर्स नर्स अब नर्स अपकर रहा है, भी उसको में में आपके लिए टोगया, क्या होगा प्रश window, शथ बेड़्यास्ट्र बिलर्ट अटाष दूग्पल से अपीज की उसको बिए प्ड़ कर रहा हूँ, में भी एक और इने स्टडी जिसमें स्लम ड्वेलर्स की कोई प्रॉब्लम स्टडी कर रहे हो जैस नर्शिंग स्टूडेंट्स पर्टिकुलर क्लास्रूम ऐसे एक कोहर्ट हो सकता तो कोहर्ट स्टडी हम गाओं के कुछ युवाओं का एक्जामपल ले ले लेते हैं सब्सक्र अब वो फ्यूचर में क्या बनेंगे यह देखना है फ्यूचर में फॉलो देम और आफ्टर ट्वेंटी यह क्या देखेंगे यह सपोस हमने देखा कि दरा फिफ्टीन एल्कोहलिक्स पॉसिबली उन में से कुछ लोगों को आगे जाखे लिवर सिरोसिस लिवर फैलियर और हो जाएगी लेकिन सारे एलकोलिक्स को एक साथ लिवर सिरोसिस नहीं होगा तो वालों किसी को पांसाल बाद हुआ किसी को पांसाल बाद तक नहीं हुआ अब हम कंपेर करके देखेंगे और यह अब जो एक्सपरिमेंटल रिसर्च है उसमें तीन में क्राइटेरिया है तीन में मैं क्राइटिरिया और उसी के अकोर्डिंग हम उसको डिवाइट करेंगे तो एक होगा मैंटिप्लेशन कौन से वेरीबल का मैंटिप्लेशन का काम यहां control लेंगे control मतलब जो comparison की बात करी थी हमने protein powder पीने वाले और नहीं पीने वाले यासे बच्चे और randomization का मतलब होता है by chance किसी ग्रूप में assign करना तो इस research को करते कैसे देखिए suppose मैं दस बच्चों पे study 100 बच्चों पे तो यह दिड कर रहा हूं कि यह मेरे सेंपल से क्या है सेंपल्स अब मैंने इसको experimental groups और control group में बाँटना है क्योंकि मैं तो protein powder जो protein powder है वो एक group को दूंगा जो मेरा experimental group होनको उनको अंको मैं protein powder वाला milk दे रहा ako regular जो बचचे उनको bhooghaj thwdhi रखेंगा नार्मल मिल्क कि तेरेपी है उसको नहीं मिला उसको स्टेंडर्ड तेरेपी मिलेगी क्या मिलेगी स्टेंडर्ड यानि कि नॉर्मल मिल्क टाइप का ऐसा और फिर फिर हम इन दोनों को पहले इंटर्वेंशन से पहले प्री टेस्ट लेते हैं इसको कहते हैं प्री टेस्ट अब्जरवेशन फिर एक साल तक प्रोटीन पाउडर पिला या दोनों की बड़ी यह तो ठीक है यह ज्यादा बड़ा है तो प्रोबेबली उस थेरेपी का इफेक्ट होगा समझ पारे हैं और इंट्रेंशन के बाद जो टेस्ट होता है उसको कहता है पोस्ट टेस्ट क्या कहते हैं पोस्ट टेस्ट सेम इसका भी होगा और फिर हम कंपेर कर लेंगे यहां तो दोनों ठीक थे अब इन दोनों में अब डिफ्परेंस है तो इसके वज़े है यह ट्रीटमेंट और यह असाइन करते टाइम अधे 50 कंट्रोल गृप में और 50 एक्सपरिमेंटल गृप में मैं कैसे डालूं तो मुझे पता है इनके ममी पापा लंबे हैं इन यह खाते पीते घर गये हैं पहले संर अपने एक्सपरीमेंटल गृप में ले लूं इनके रिट ज्यादा ही बढ़ेगी अपने टीम मजब ले लोट्री कर लो एक यह एक से कर देते ते यह इधर एक इधर एक इधर एक इधर ऐसा कुस्कु स्टम बनाएं होगा सबको बरबरी का मौर्टा देना इस प्रॅब अश्रो करने के लिए हम रेंडम सेलेक्शन कर रहें रेंडम तो मैंने रेंडम ली चेट लोटरीज किसी भी मेथड़ से 50 यहां ले लिए और 50 यहां ले लिए तो यह रेंडमाइजेशन अब यह तीनों करक्ट्रस्ट्री के लिए फुल्फिल कर ली तो वह क्या होगा यहां। की तो ऑङे होगा है मैंनूपलेशन के भीन तो एक्सपरिमेंट हो regulating वह यहां की उन् 듯 करेंड़ लेो...... या manipulation मेंसे कोई एक छोड़ सकते हो समझ रहे हो तीन मेंसे तो तीन मेंसे दो manipulation या control मेंसे कोई एक skip कर दिया तो जब आपका score तीन मेंसे दो है तो ये true experimental हुआ क्या नहीं तो ये truth जैसा है इसलिए इसको कहेंगे cause is experimental क्या cause is experimental studies अब आप कहेंगे हो या control भी नहीं हो रहा मेरे से randomization भी नहीं हो रहा हूं तो ये non experimental तो नहीं है experiment तो कर रहे हो इंटरवेंशन तो दे रहे हो यानि manipulation तो है पर आगी दूसरे दोनों criterion नहीं है only manipulation is there और आपका score है one out of three तो ये true experimental भी नहीं cause भी नहीं non experimental भी नहीं इसको हम कहते pre-experimental क्या pre-experimental research design समझेंगे आप overall तो हम experimental group को treatment देते हैं control group को standard treatment देते हैं थेरेट वाला treatment जो आपका investigation है वो नहीं दोगे और दोनों ही control और experimental group का pre-test लेते हो और दोनों का ही post test लेते हो अब इसी हिसाब से design के कुछ नाम भी होंगे जैसे true experimental में कुछ types आएगी कौजी में कुछ types आएगी और pre-experimental में कुछ types आएगी फिलाल हम इसको skip कर रहे हैं next पहुंचेंगे qualitative research design में मेरे क्याल से मिलता जुलता question आए तो आप answer दे पाओगे आपने कोई question देखा और आपको समझ में नहीं आया हो यहां पूछना चाहते हो तो मैं उसका मोटे तौर पे control और experimental गुरुप का concept समझना है control और experimental गुरुप का qualitative research design qualitative data is experience feelings which cannot be measured it can be only described जैसे माल लो tsunami earthquake fire जैसा कोई disaster हो गया लोगों को बड़ा loss हो गया उसमें मेभी man money material emotional trauma बहुत सारा loss हो गया और हम descriptive study करने वहां पहुंचे हैं जैसे अपने मीडिया वाले पहुंचते हैं कि आपका घर जल गया आपको कैसा लग रहा है तो लेड़ी ऐसे इदर देख रही कि इतना camera आया है लग रहा ही कि सरकार वाले होंगे वह पहले ओवर एक्टिंग करके रोईगी कि हम दो वर्बाद हो गए हैं लूट गए पिट गए पूसिबल है क्योंकि कितना नुक्सान हुआ बोले दो करोड का तो उनको लगा कि सरकार जाएं दो करोड कहें तब तो दो एक लाग तो देहीं देंगे तो हम हर जगे अलग अलग तरीके से रियक्ट करते हैं जब हमें पता चलता है कि पूछने वाला कौन जैसे आप लोग हमारे अ dön attribution करने आते तो सभी लोग middle class family to Festymlau से होते हैं वागी पंपर यह से प्रेजसर ना पसंद करते हो अपने अपने को संढ़ घी, रहेगा ज्यादातर व क्लिछाएं लोग आप Might इंकम गुरूफ अकाउंट नमबर दो और कितना डालना है बलो ऐसे कहते क्या कि जो है वो कभी कम करवानी की कोशिश नहीं कर रहे है कि कौन-कौन ऐसे बच्चे जो जूट बोले इमानचों फोकस करना जरा कौन-कौन आथ खड़े करो मैं अभी कुंडली निकालता हूं किता डिस्काउंट लेके बैटे वे हो एक बच्चे आप टी-शेट भी नहीं पहनने वाले अपने आपको पहले से आई-क्लास मान के बैटे वे हैं इसके अंदर अलग से पावर है शायद आप लोग मिस्स कर रहे हो उसको अभी कर लो अपनी रिस्क पे हाँ आप लोग ने बार्गेनिंग नहीं करी बहुत अच्छे बच्चे हम चाहते हैं से बच्ची आएं हमारे यां तीन बच्चे निकले तीन सो में से और बागी वाले बागी वाले तो रोज मन करता कि आज और कम कर वाले कुछ और कुछ कम कर वाले ऐसे बच्चे आते चलो कोई नहीं यह अपनी माइंड सेट रहता न ऐसा तो यहां जब हम देखें कि क्वालिटेटिव डेटा इस लाइक फीलिंग इमोशन्स और उसको डिस्क्राइब करने वाली बात तो यही अपन शादी के रिष्टे में इंकम बताते ना शादी के रिष्टे में जब आये होते हैं दूसरी फैमिली वाले उस टाइम दो ऐसा हम अपने आपको लगबग अपर इंकम गुरूप में ही रखते हैं रखते हैं कि नहीं और यह अपने नेता चुनावी घोष्णापत्र में या सरकारी टेक्स वाला जब चेक करने आते तब क्या पास तो गरी नहीं है गाड़ी भी नहीं है कपड़ी भी और रहें वो किसकी है यह तो सब समर्थकोगी है किसकी है सबर्थकोगी हाँ यह हालत है जोदपूर के एंपी जो कैबिनेट मिनिस्टर है उन्होंने अपने डिकलेरेशन में बताया कि उनके पास कोई गाड़ी नहीं है उनकी एन्यूल इंकम नौ लाख पचास अजार रू और वो कभी फॉर्चुनर और BMW से नीचे घूमते ही नहीं है किन के विरोगा रिया है यही काला धन नहीं तो हम अलग अलग जानकार्या देते हैं कि नहीं कौन पूछ रहा है उसके हिसाब से तो इसको मेजर करना पॉसिबल नहीं मैसूस किया जा सकता अब इस स्टडी देखेंगे आपको एक्जाम में आया हूँ है क्वेशन इस पर इन तीनों पर ही सबसे पहले आता फेनमेन लॉजिकल स्टडी फिनोमेना एक वाता कंसेप्ट आक्सर आपको क्लास में बताते रहते हैं बच्चों कंसेप्ट वाली स्टडी करो कंसेप्ट क्लियर कर रटो मत हाना सो वट इस कंसेप्ट कुछ फैक्ट के भीच में क्या इंटर रिलेशन्शिप पर जवाब यह लॉजिक समझते हो तो एक कंसेप्ट बन जाता है कि सोडियाम पोटेशियम वह वाटर नहीं क्या एक ओवराल आपके दिमाग में थियोरी बन जाती है बन जाती है लेकिन समझा नहीं जा सकता तो उसको कहते है फिनोमेना तो फिनोमेना इस दिंग्स विच लेस अंडरस्टूड आपन कहते ना तुम आपने दोस्त को जानते हो क्या तो तुम गयते है ठीक है जानता तो हुआ पर मैं इसको समझ नहीं पाया अचानक जे कभी ऐसे और कभी वैसे यस क्योंकि human being is a complex machine उसको समझ बाना कई बार तो अपने आपको ही नहीं समझ बाते है कि हो क्या रहा है जैसे तुम्हारे साथ अभी हो रहा है कि यह सब कहां था हमारी nursing कैसे होगी सो एक फिनोमेना की स्टडी और फिनोमेना क्या है तो आपको एक यह वर्ड याद रखना जो मैंने यहां लिखा हुआ है एक्सपिरियंस कि एक्सपिरियंसिय। है किया जब्ध सबमकि एक्सपिरियंसिज। है जयो इफेक्ट भी होता है, फिजिकल इंजूरी तो अलग बात, तो यह आप अभी आराम से महसुस कर पा रहे हो, जिन लोगों के साथ यह गटना हो गई है, कि वही उस टाइम कैसा लगता है, तो इसलिए हम इसको क्वालिटेटिव डिटा कहते है, वही दे सकता है, जो उसके साथ उस सिच्वेशन में रहता है, तो इसलिए हम इसको क्वालिटेटिव डिटा कहते है, वह यू कैन फील एंड राइट, फील एंड राइट, जैसे जो लोग क्वालिटेटिव रिसर्चर होते हैं, वो पैन एंड पेपर रिसर्च नहीं करते हैं, वो फील्ड रिसर्च करते हैं, यह मीडिया और न्यूज दिन कैसे बीत रहा है पानी खाना इन सुविधाओं की क्ली में कैसे ही अपना दिन निकाल रहे हैं So you just feel by being there और फिर आप अपने अनुभाव या उन लोगों के साथ एक participant की तोर पे रहे के वो बतानी पा रहे हैं आप उनको शब्द दे रहे होगी ऐसे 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 शायद मैसूस कर रहे होंगे समझ पा रहे हो वह है लिवड एक्सपिरियंस क्या लिवड एक्सपिरियंस सब्सक्राइब लिवड एक्सपिरियंस की जो भी सटीजे से किसी को कैंसर डिटेक्ट हो गया अब अपन ऐसे नर्स कभी नहीं समझ पाएंगे क्योंकि अपने तो सामने रोज पेशेंट आ रहा है आपने जाओ पीड़ी में जाओ इन्वेस्टिकेशन में लेकिन सपोज य सब्सक्राइब और मालो फुद को चिन को हो जाए फिर जब दूसरे पेशेंट से मिलेंगे तो उनका नजरिया आटोमेटिकली बदल जाएगा और वो समझ सकते हैं कि वैसा इस पे क्या बीत रही होगी यस सो अधिस लिवड एक्सपिरियंस तो फिरमेन लोजिकल स्टी करन करना आसान नहीं है यू नीड एक्सपर्टीज सो बिगनर नहीं कर सकता इसलिए क्वालिटेटी को हम एडवांस लेवल आफ रिसेर्चर में देखते हैं क्लिक पाओगे लिवड एक्सपिरियंस आप ही लिख सकते हो आपने एक्सपिरियंस जब ना सिंग ऑपिसर बढ्या ह कि हाउ आई क्रेक्ट नॉसेट स्टोरी ऑफ गल इन ग्यांस लम हो सकते हैं यह पर यह वाली बाते हैं लिवड एक्सपिरियंस आप तमाम हाडशिप्स जो आपने मैसुस के दूसरे उतना नहीं समझ पाएं अब नेक्स होता है इतनो ग्राफिक रिसच इतोस मींस कल्चर इतोस में कल्चर और आप देखोगे आजकल हम सब कल्चर का सब कुछ भूली चुके अपने घर में कोई पूजा होती है तो पंडी जी आते हैं अब जादी ब्याद के संसकार भी फिल्मों को देख देखके अब अन वैसे कर रहे हैं फिल्मों में हल्दी ऐसे हुई थी तो आपने भी पीछे हल्दी लिख दिया और हल्दी की रास्म हो गए फिल्मों में स्टेज लगा वा था अब सारे रिलिजियन सब कास्ट के अंदर लग बग वो स्टेज वाली शादी आगी इंडिया में पहले से स्टेज वाली नहीं हुआ करते थे सब कुछ है कुछ तो यूनीक था ड्रेस में भी आपकी कम्यूटी आडेंटिटी भी थी अब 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 आलिया बटन पहना है वही हम पहनेंगे और द करती जा रही है और कुछ दिनों बाद शादी के भी कंसल्टेंट आजकल भी है वैसे भी वह टाइम टेबल बना के देते हैं तुमको कल ऐसा करना है परसो ऐसा करना है और ज्यादातार काम यह फोटोग्राफ वाले कर देते हैं कि आज हम इस शूट में हो लेंगे आपका य तो इस्टोरियंस दे लिखी होगी तो अब आपने कल्चर पे रिसर्च कर रहें तो वह अपने को फोन पर नहीं पूछ रहे कि भाई तुमारी कल्चर क्या है तो उम शादियां कैसे करते हो वह आते हैं यहां गाहों में रहते हैं जो क्रिष्ण भक्ति में तबहें रह रह connect हो पाएंगे, हो पाएंगे कि नहीं? So, इतनो ग्राफी is basically a study that involves various study related to cultural groups, जो आपके जनम, रत्यू, विवा, संस्कार, पूजा, पद्धती, धर में जो आपकी एक जीवन प्रणाली है, उसकी study करना. समझ बार हो? इसको क्या कहते है? इतनो graphic studies. इतनो आप याद रख लो. एक होता है grounded theory. यह आपने ना discovery या animal planet देखें क्या? वो animal behavior observe करने वाले लोग जो है ना, वो वहाँ जंगलों में टेंट लगा कि कई महीनों तक उनको observe करते हैं. करते हैं कि नहीं? कि कैसे animals territory decide करते हैं? दूसरा animal आने पर कैसे वो signals भेज़ते हैं? क्या इनके rules है कि कौन dominating है? कौन भागेगा वहाँ से? कौन challenger बनके आया तो वो attack करेगा? लड़ाई में हार जीत के फैसले कैसे होंगे? हो देगी नहीं आज़े? बड़ा interesting सा लगता है यहाँ देखने पर. तो यहाँ grounded theory में social process आएगा. क्या आएगा? social process. जैसे हम सब समाज में रहते हैं, घर परिवार में रहते हैं, पापा आए, तो हम आप sofa पे फैल के नहीं बैठ सकते. ख़़ा होना पड़ेगा, probably, और हो सकता है तो टीवी के वहाँ से भागना भी पड़े. डिपेंड की आपकी status क्या है उसे हिसाब से, और यदि अभी तक नौकरी नहीं लगी है, पापा आने की आहाट हो गई, तो भी तुम लोग disappear हो जाओगे, कि at least within reach तो नहीं हो, और अभी अपना selection नहीं हुआ है, result ताजा-ताजा हुआ है, तो अब अब अंडर्ग्राउंड ही रहे हैं. तो यह सब प्रोसेस अब अब अनने कैसे सिखे, किसे ने सिखाये थे क्या, कोचिंग करी थी इसका, नहीं, बड़े बुजूर्गों से घर में फैसले कैसे होते हैं, यदि मम्मी को आज कुछ special बनाने का बोलना है, तो request करने का process क्या है, तुमारी मम्मी तुमारे कहने से ब बनाती है, मूँ तुमने का मम्मी आज पीज़ा बनाती है, तुमारी इतनी चलती, तो यहां क्या करते है, हां, डिपेंड कि मम्मी का मूड कैसा है, कुछ-कुछ ममी शोती होती, बहुत पॉलिटिकल होती है, मतलब डेमोक्राटिक होने का, उनको बहुत अच्छा करना आता वो पुछती बटा आज क्या बना हूँ तुम सोच रहे हैं और तुम दोड़ी देर बाद सोच गए तो मम्मी आज तो आप पूरी बाजी बना दो बनती क्या उस दिर पूरी बाजी मम्मी सिरफ ओपीनियल ले रही थी बनाना वही होता जो उसने पहले से सोच रखा है आप सकता तुम तीन चार दिन रो लगा था रैप्लिकेशन दो तो एक आप दिन पूरी सब्दी बन सकता है तो इस परकार की कम्यूनिटी रियेक्ट्स इन केस ओव यॉर हैपिनेस और सैड्नेस तो हम किसी के कुछ गढ़ना होती तो उनसे मिलने जाते हैं या पहले घरों में खाना नहीं बनता था इंफैक्ट था ना चूला नहीं चलने की ऐसी प्रता भी थी कुछ ऐसा हो जाने पर अब आजकर तो काना नहीं बनता पर जौमेटों से आया था फिर करें हम चूला तो नहीं चलाया पर खाया खूब है पर हम आपके दुख में सामिल है खापी के तो मैं क्या बताना चाहरा हूं कि यदि सोशियल प्रोसेसे रिलेटेड़ स्टड़ी हम करें तो वह कौन सी स्टड़ी कह लाएगी ग्राउंडेड थेओरी वाट इस एक्शुली गॉइंग ओन अट था ग्राउंड हाव पीपल लिव हाव पीपल लिव उनका जो डे टुडे लिविंग स्ट्रगल है उसको आप दिखा रहे हो तो वह हो गई ग्राउंडेड थेओरी बागी case studies quantitative भी होती है और qualitative भी होती है case study तो यह बेसिक तीनी टाइप याद रखना आपको qualitative के अंदर रह जाएगा फिनमेलो लोजिकल बहुत important है लिव्ट experience वर्ट जरूर डूनना human experience वर्ट जरूर डूनना अब hypothesis पे बहुत question आते हैं मेरे ख्याल जे previous classes में hypothesis पे discussion हो रहा का इसले मैं just a question लेता हूँ फिर देखता हूँ आप लोग कितना पड़े हो देके बताओ जरूर आए cardiac patient who receives support from former patients have less anxiety and higher self-efficacy than other patient this statement is example of एक होता है research hypothesis एक होता है statistical hypothesis जिसको हम दूसरे शब्दों में कहते है नल hypothesis नल hypothesis नल यानिकी जीरो इसको लिखते है एच जीरो से research hypothesis को लिखते है एच से multiple hypothesis हो सकते है एच वन एच टू एच त्री यस अब मैं इतना बता दूं आपको कि यह नल नहीं होगा research hypothesis लिखने का एक तरीका है और research hypothesis दो प्रकार का हो सकता है depending upon the word used in the statement directional and non-directional अब यदि आप कुछ समझ पा रहे हो तो आप्शन बताओ देखिए hypothesis कैसे लिखते हैं जैसे मैं बता रहा हूं कि मेरी क्लास पढ़ने के बाद आपके रिसर्च का नॉलेज इंप्रूव होगा है मेरा hypothesis है मैं इसको लिखूंगा कि आफ्टर नेकिंग इस क्लास यू फफर्म बेटर इंद रिसर्च एग्जाम पॉसिबिलिटी है कि यू में नॉट पफर्म बेटर यह भी हो सकता है तो आइधर आइ एक्सेप्ट और रिजेक्ट आइपोथिस करेक्ट और लिना कोई एक ही होता है जैसे आप लोग लिखो क अब नॉर्सेट पार कर लूँगी यह आपका आइपोथिस से अब पॉसिबिलिटी जैकि नॉर्सेट पार ना हो लेकिन हम क्यों लिखें यह तो हमारे विरोधी लिखेंगे कि तुमसे ना हो पाएगा अब क्या होता है कि यहां रिसर्च पे दो आइपोथिस की नीड क्यो अब कौन ऐसा लिखेंगा कि नॉर्सेट मेरे से नहीं हो पाएगा फिर देखो मैं अपने आपको जूटा सावित कर रहा हूं अच्छा लगता कि यहां कि कौन रिसर्च अब सिरफ नल आइपोथिस लिखेंगा फिर उसको रिजेक्ट करने के लिए रिसर्च करेगा कि अल्टरनेट हाइपोथिस और अल्टरनेट तोर पर हम क्या लिख रहे हैं कि आपने रिजल्ट की बताएगे नहीं एक आप कहते कि मैं नॉर्सेट में बैतर प्रदर्शन करूंगा इस क्लास के बाद बैतर प्रदर्शन करना पॉजिटी वर्ड जरूर है बट डारेक्श है यहां आपको याद रखना है कि इसमें डारेक्शन लेसं मौर पॉजटीव नेगेटीव बैटर हाइर ऐसे वर्ड से तो वो दिखाता है क्या दिखाता है तो इसा हैपोथिस उसको क्या कहेंगे डारेक्शनल हैपोथिस तो यहां बता गया है कि जिन पेशन्ट को ऑपरे वाड में एडमिट है उसी डॉक्टर ने उसका इलाज किया और वो जिन्दा बचा हुआ है और वो कह रहा है कि वैसे आप चिंता करने की बात मैं बैटा हो तो यकीन मानिये बहुत बहुत फरक पड़ता है पड़ता कि नहीं डॉक्टर तो कह देगा कि कोई दिकत नहीं होगी कि सब ठीक होगा लेकिन डॉक्टर से ज्यादा इफेक्ट आपका किसकी बात का होगा पेशिंट की इसलिए हम लोग सेलेक्टेट बच्चों को लाके यहां कहलवाते हैं यह तो यहां आपको एंग्जाइटी सेल्फ इफिकेसी पे पॉजिटीव असर दिखेगा लेस एंग इसके अंदर H1 तो मैंने आपको बताया, H0 भी बताया, तो H1 कैसे लिखते हैं, जैसे आपने देखा, breast cancer patient with social support will have less depression than those without social support, और इसका H0 क्या होगा, there will be no difference, support system वालों को भी depression होगा क्योंकि breast cancer detect होगा है, और without support system वालों को भी depression होना ही है क्योंकि breast cancer detect होगया, वी इनल आइपोथिस होगया, so there will be no difference in the depression score between breast cancer patient with support और without support, अब आइपोथिस हम टेस्ट करते हैं और टेस्ट करने के लिए statistical test यूज करते हैं और जो test हम यूज करते हैं, उस status को कहते हैं, inferential statistics, क्या, inferential statistics, सुनाएगा ये नाम, अब मैं पूछना ही बंद कर देता हूँ, सुना तो कुछ है नहीं तुम लगोंने, स्टैस्टिक दो प्रकार की होती है, एक होती है, descriptive statistics, इसमें सरफ डिस्क्राइब करते हैं, mean, mode, median, standard deviation, range, quartile deviation, ऐसे कुछ नाम आते होंगे, स्टैस्टिकल टेस्ट के अंदर आपने T-Test, Z-Test, ANOVA, Chi-Square, ऐसे कुछ नाम सुने थे गया, हाँ, वैसे कुछ नाम आएंगे, वह है, inferential statistics, inference का मतलब बता, meaning draw करना, अब आम उसके ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बाट अट लिस्ट यह आपको हम, as it is, Norset में कहीं बार आया है, देखो question क्या है, if you fail to reject null hypothesis, when null hypothesis is actually false, हम null hypothesis को ही accept यह reject करते है, null hypothesis is true हुआ हमें accept कर लेना है, null hypothesis false हुआ हमें reject करना है, accept तोड़ी करें उसको, रिजेक्ट करना है, लेकिन आपने गल्ति से नल आईपोचिस गलत था, फिर भी रिजेक्ट नहीं करा और एकसेप्ट कर लिया, समझ भारो मैं क्या कर रहूं तो क्या होगा फ्रक्राइब Two Error क्या होगा कैसे मैं दुबारा बताता हूं अमें क्या करना होता है to start nem कि statistical test research में नंगा आईपोधिस को accept रिजर्ट करने कें लिए bliver Aha तब हमारा रिचर्च वाला एक्सेप्ट होगा होगा कि नहीं हो जाए तभी तब हम आपन से लेक्ट होंगे हमारा तो यही परपस है है कि नहीं पड़ दुर्बागे से कई बार ऐसा नहीं हो पाता इतना ज्यादा नहीं करते हां हम क्या करते हैं वह रहर करते हैं मनल यह पड़ोसी सही हो गए कि तुम्हारा से लेक्षिन नहीं हुआ अब ना इपसुे मान लो से लेक्षन नहीं हो तो हमें उसको एक्सेट ना चाहिए लेकिन हम क्या कर रहे हैं लेकिन जूटा बता रहे हैं कि हो गया इसा कई बार बताना पड़ता जोट बोल रहे हैं कि नहीं और हम क्या कर रहे हैं पाल्स पॉजटिव इस तो टाइप वन एरर लेकिन कई बार कुछ बच्ची क्या करते हैं आपने देखा होगा एक बच्चे ने सुसाइट करी दस्वें के रिजल्ट के बाद क्योंकि उसने सोचा वो फेल होगी हो सकता उसने सही रोल नमबर नहीं देखा एक्चुली वो फेल भी नहीं हुई थी ये बात बाद में बता चलता है यानि कि उसने वो फेल हो गई हूं एक्सेट कर लिया रिजेक्ट करने की बज़ा है जबकि वो फॉल्स नेगेटिव और यह टाइप टू एरर क्या है कुछ हद तक पता चल पा रहा है क्या यानि कि इंटेंशनली तो हम विदिक करेंगे तो आपने रिसर्च हाइपोटेश को सही साबित करने के लिए टाइप वन एरर करेंगे क्या करेंगे टाइप टू एरर तो एक्सिटेंटली होगा जैसा उस बच्ची ने सुसाइड भूत अच्छी है क्या है था वर बहुत ही अच्छी है तो यह यह टाइप वन औरीजला और पावर आपर सट्टी इसंट पर आपके वह बीटा की तो आपकी पावर डिक्रीज होती जा रही है हो रही है कि नहीं सो कुछ द तक यहाद रखने की कोशिश करना यह अब सेंपलिंग पर आसान वेशन आते हैं आपको आता सेंपल सिलेक्ट कैसे करते हैं देखते हैं इसमें इस पॉपूलेशन में से कोई क्राइटिरिया के यह भी कई बार आपको इस तरह से पूझे जाती है कि पॉपुलेशन विच और विच दा रिसर्च फाइंडिंग्स आर टू बी जनरलाइस एक्सेबल और टार्गेट ऐसे दो वर्ट में बांटते हैं तो होता कैसे सपोज मुझे नर्सेज पर स्टडी करनी थी जैसा मैंने आ मैं उनके वहां विजिट कर सकता हूं उनकी जानकारी मेरे पास है तो यह इन में से मैं क्या लूँगा सैंपल लूँगा सैंपल विल भी ड्रॉण फ्राम एक्सेबल पॉपुलेशन लेकिन दूसरे नर्से जो उनकी जैसी करेक्टरस्टिक्स वाले हैं जो फाइंडिंग हो कि जो प्रॉब्लम्स आएगी वह प्रवेबली उन पर पर जनरलाइज की जा सकती है जा सकती है कि नहीं तो जो रिजल्ट से जिसको मैं जनरलाइज करूंगा इंडक्टिव रीजदिंग यूज करके कि आप ऐसे तो आगे जैसे भागयों को भी यह प्रॉब्लम होगी तो दो वह पॉपल्लेशन क्या ग्राइगी तारगेट टे जी पर रिजल्ट लागव कर रहे हूं वह टारगेट पॉपलेशन हो एक को ऐसेंपलिंग टाइप होती है बताहो जारा स्क्रेशन का आंसर सिरा किоль 2 जयसे अमने रेन्डमाइजेशन देखाना रइनाम इजेशन प्रोबयाबिलियिटी प्रोब वर्ण याद अठना लहने है प्रोबिलेटी इस चांस चांस जांस ओकावार बडाभाजना पुरिश्य है कर रहा है सब को फर्म भरने के लिए करा सब को एक्जाम के लिए इन लाइट करा सब्सक्राट पर्र माक्स की बैशिस प सेलेकशं है सु काफी अध्-तक talented भें भया है यह इस लेगिन यह लेज यह उंलाइन फर्म निए होता पता ही लिडिया निकला कुछ अप्लब लोगों hab outta तो ए फैर हुआ किया एसा सो स्दृब爆 Turks 10 ग्रोक्तो सम्प fehlt breakfast Central क्या केते हैं तरेनम मतलब किसी को भी ऐसे टिक कर लिया च हृए लिच्प- praying टेक्निक है अपनी मर्जी से ले लिए आपने तो जैसे डिसर्च डिजाइन भी इतनी स्ट्रॉंग बीगिनर्स नहीं यूज कर सकते उनके पास इतने साधन और नौलिज नहीं होता तो बीगिनर रिसर्चर भी जो है वो रेंडम सेंप्लिंग टेक्निक यूज नहीं कर पाता सब्सक्राइब बश्रांश टेक्ट devo कि अब क्या घ्यारों मेरे करता जान। 3 अब तो उनठेफ किया क्या नहीं कियाです हुआ आप शाहस की साण्स मिलत вамटने इसव करता हैं कि अच्छा रिजल्ट जैन्यून रिजल्ट के लिए आपको प्रोबैबिलेटी सेंप्लिंग यूज करनी चाहिए तो यह एक्जाम्पल है यहां पर नौन विच अफ फॉलोविग इस डॉट एक्जाम्पल आफ नौन रेंडम सेंप्लिंग के एक्जाम्पल है और एक नहीं ह बेंडम सेंप्लिंग के और एक वह र cheating रंडम सेंप्लिंग काया से पतान भी परपजी रंडम में आता क्या क्टा कान्विनियंस रेंडम में यह सब नॉन रेंडम में हैं तो फिर रेंडम में क्या आया क्लस्टर सेंप्लिंग टेक्निक कैसे अभी बताता हूं मैं आगे यहां देखे जरा एक और क्वेस्ट्ट और रिसेर्चर विशेज तू परफॉर्म स्टडी ओन टिपिकल काडियक पेशेंट और सेलेक काडियक पेशेंट एज सेंपल यह किस प्रकार की सेंप्लिंग डेक्टिक है चाहिए तो पिले आसान परपस्जीव कैसे यह भी हम समझ लेंगे जैसे मैंने बताया मेरे लिए पानी बटल बरवागे लानी है तो मुझे पूछ ऐसा लगेगा कौन सा बच्चा चिमेदार है और वापस भी आएगा तो हम उनको दे देंगे कतम अगली बार किसी और को भी बोल दिया तो भी चलेगा न यह देखो जड़ा इस पर क्रेशन आ सकता है determining sample interval represented by k randomly selecting a number between 1 and k and including each kth इसके जएके n भी लिकावा सकता है nth element of your sample यह कित sampling technique के steps है systematic कैसे बता रहें तुम लोग सब यह सब आंसर तुम्हारे फटा पट से आ रहे हैं अभी मैं एक एकर को explain कर देता हूं confusion दूर हो जाएगा sample लेने की इसको चावल बनाना तो आता ही है पाने डाला चावल डाला बस कुकर में किती सीठियां आएगी एक साइन से को कर मोबाल ना चरूबी तोड़ी है अर बार और और अच्छे कुक कॉन-कॉन है तुम कॉन कॉक है अब यहां sampling क्यों जरूरी है कि जब हम खाना बनाते हैं तो हम टेस्ट करते न कि चावल प्रॉपरली कुक हो गया कि नहीं तो टेस्ट कैसे करते हैं एक दो एक दो कम होगा यार थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा था था कियो कि चावल चिपक देना भी और हमने से पर क्या आपने सारे चावल चखे कुछ चावल के बेसिस पे आपने कंक्लूड कर लिया कि सब चावल बॉइल्ड हो गए हैं सब चावल कह सकते हो इसे क्या-क्या फाइदा हुआ तो इसलिए कोई भी रिसर्च की फाइंडिंग सब पर लागू नहीं हो पाएगी जो उस सैंपल के जैसे थे उन कंडिशन में यह शायद लागू हो जये तो इसे टाइम बचा आपना कम लोगों से हम ज्यादा लोगों के बारे में जानकारी स्प्रेड कर सकते हैं कर सकते हैं कि ने that is why sampling is important और sampling के methods क्या-क्या है जैसे मैंने बता है probability is giving chance everybody randomly और non probability is taking according to your wish तो non random में हम sample कैसे लेते आपने जो research किया था उसमें आपने sample कैसे लिया था कि suppose मैं जो nursing में study कर रहा हूं माल लो nursing में study मुझे नर्सिच चीए sample के तौर पे तुम लोग तो हुई अब मैं माल लो hospital के गेट पे बैटावा हूं चाय पी रहा हूं और कोई hospital से स्टाप भी आगे नसे चाय पी ने सब्सक्राइब और मैं सोची रहा था या कोई ही participate कर लेते हैं तो मैंने कुछ questions उनसे पूछ लिए और उन्होंने बता दी है मेरे एक sample हो गया हो गया कि नहीं सो मुझे कैसे मिले कान्विनियंट्ली मैंने कोई जोड लगा चाय के दुकान पर आपने आप चलके आगे इन फैक्ट इसको तो हम accidental sampling कहेंगे क्या कहेंगे इसे research में मुझे 20-30 लोग और चीए कोई नहीं यहां बैठ रहे हो हर आदा गंटे में दो-दो लोग तो आते ही रहते हैं अच्छा मैंने का ठीक है भाई उसने एक तरीका बताया पर मैंने का आप मेरे को रैफर कर दो ना आप बता दो कि यह सा तोड़ा ऐसा कर रहे हैं आ नहीं आपके कोई फ्रेंड है तो रहां ठीक हमारे गुरूप है मैं उसमें बोल दूगा ओ लोग आपसे मिल जाएंगे यानि कि अब मैंने क्या बना दी चैन क्या चैन उनके जैसे लोग वो खुदी अपने को रैपर कर रहे हैं तो इसको क्या सकते हैं नेट वर्क या चैन तीन जोड़ो फिर BMW लो Singapur जाओ ऐसे marketing दोज देखते रहते आप लोग देखते हो कि नहीं? महीं देखते हैं? जब तुमारी नौकडी लगेगी ना तो यह लोग भॉत आएंगे तुमारे पास कि Singapur भेज़ देंगे, Malaysia भेज़ देंगे, BMW ले आएंगे तुम लोग क्या काओगे? Thank you आम खुद ही ले लेंगे तो वो क्या करते हैं? तुम तीनों को डूब है या फिर तुम तीन और डूब जो तुम और डूबेंगे ऐसा करते करते, BMW आई जाएगी ना? जब 10-20 डूबेंगे तब एक आदगी तो नहीं आएगी क्या? अब इसको इन्होंने नाम दिया Snowball क्या दिया? नेटवर्क वाले को और क्या नाम दे सकता है? Snowball Snowball आपन तो क्या? गरीबी में रुमाल पास करना, तक्या पास करना, बोटल पास करना ऐसे गेम केलते थे यह यूरोप वाले क्या? Snowball बना या? ऐसा फैंकते थे तू आगे तू आगे एक से आगे एक सैंपल पकड़ते रहो इसको क्या नाम दे दिया? Snowball इजी लेकिन अभी इससे जो भी नर्सिंग ओपिसर मिले मुझे क्योंकि चाहेगी केंटीन पर ड्यूटी के टाइम पर आने वाले लेस सीरियस नर्सिंग ओपिसर हो सकते हैं, हो सकते हैं कि नहीं अब मुझे जो एक्शुल प्रॉब्लम जाननी थी ना वो प्रॉब्लम तो बताने वाले बहुत कम या आए ही नहीं ऐसे नर्सिस मैं मुझे ढूंकि एक होओ तो अच्छे सेंपल्स चीए क्या च्या सेंपल्स भी ले पाऊंति、 मुझी पता रिवर्ब्लम सेंपल्स प्लॉट का मिलते कहाfik हैं को तो इस लो बॉट कि उस続 पसेंपलू इसाए का थैऽerd तो इसका नेक्स लेवल हो सकता है तो परपजिव और जज्जमेंटल, जो मैंने उबलीक में लिखा ये सब अलग-अलग भी है, कुछ बुक्स में आपको अलग-अलग लिखावा मिल सकता है, मैं अपना जज्जमेंट तभी यूज़ कर पाऊंगा, जब मुझे आपके बारे में पता है, यानि रिसर्चर लड़किया मिली, यह उल्टा 80-20 हो गया, तो मैंने का यार फीमेल का रिप्रेजेंटेशन बराबर, तो हर लिमिटेशन को ओवर कम करने के लिए, कुछ ने कुछ क्राइटीरिया बना दिया, एक और सेंपलिंग टेक्निक आगे, जिसको कहते है, कोटा सेंपलिंग टेक्नि पॉसिबल, तो आप इलिजिबिलिटी क्राइटीरिया को किसी एक करेक्टरिक के आदार पर बांट दो, चाहिए को मेल फीमेल हो, जेंडर का, या मैं कह दूँ कि मुझे तो सारे GNM नर्सेजी मिले, BAC कोई मिला ही नहीं, मैं चाहता हूं, BAC बालों को क्या प्रप्लम है, त 50 MSE मुझे कैसे लेना है, मैं तैय कर लूँगा, या तो convenience है, या परपजीव से, जो भी कोई technique हो, तो यह क्या हो गया, कोटा sampling technique, और non probability weak method है, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, probability, अब probability तभी ले पाओगे, पहले आपके पास सभी लोगों की list हो, तो पहले सभी नर्सेज की list उसके पास होने चीए, list कहां से आएगी, आप लोग form भरोगे, form भरते ही list आगई, अब form भरने के बाद best हो, कैसे पता चलेगा, exam दोगे, number आते ही पता चल गया, चल गया कि नहीं, तो उन्होंने सबको मौका देके, एक better candidate ढूणने की कोशिश की, so इसमें हम कैसे करते है, एक होता है, simple random sampling, simple random, जैसे हम कहते हैं, lottery method, यह lottery जीत गया, आपका ही allotment, lottery से flat का allotment हो गया, car का allotment हो गया, जो भी होता है, या फिर एक flipping the coin, toss, जैसे cricket team में पहले कॉन बैटिंग करेगा, टेनिस में पहले कॉन सर्विस करेगा, कैसे देखते हैं आपन, toss, और आज गल, वो KBC में कौन बनेगा, करोड़ पती, घर बैटे, जीतो, jackpot, सवाल का उतर दो, 12 रुपे में SMS बेजो, तो करोड़ पती कौन बना, KBC वाला, यो कि 12 रुपे में, 2-3 करोड़ लोगों ने तो बेजी दिया, 25-30 करोड हो गया, और देख या, एक लाग रुपे भापस किसी को, अब वो क्या करेंगे, मालो 2 करोड़ लोगों के random mobile number है, जिन्होंने message किये, उसमें से computer एक lucky number पिक करेगा, यस, तो वो table of random numbers या, randomly यह से चिट से निकाला जाता है, फिर उसको computer jig phone लगा देंगे, और अमिताब कहेगा, वो थोड़ी आगे exam में, वो कहेगा, simple random method समझ में आया वो चिट फाडने वाला, तो उसमें random number ही रहते हैं, और फिर वो block भरते हैं, जिनके वो number आगे, वो चीट जाता है, अब इसमें क्या हुआ, simple random sampling में भी पता चला अपने को, जैसे मालो क्लास में 300 लोग है, मैंने 10 लोगों में gift बांटनी थी, ऐसे ऐसे 10 लोग सेलेक्ट कर यह आगे, पीछे वाले बच्चे करें सर माला तो हम लाते हैं, गेप इनको दे रहे हो, यह क्या तरीका हमें मौका मिलना, तो मैंने को मैंने तो simple random से लिया था, तुमारे तक मेरी नजर पहुंची ही, तो बोले सर है दाने कुछ system बनाओ, क्या बनाओ, system जिसमें दो चार आ अगई systemic random sample, अब मैंने क्या करा, मैंने देखा कि मेरे पास तो 10 ही gift है, student है 300, यानि कि total number of samples available n, by desired number of samples small n, तो मेरे पास class interval 30, यानि मैं हर 30 में बच्चे पे एक चलूँ, तब जाके सभी बच्चों को cover हो, समझ पा रहे हो, ऐसे 30 में एक दे दिया, 30 में एक दे दिया, फिर 30 मे पहुंची जाओंगा, जाओंगा कि नहीं, समझ पा रहे हो, तो ये मैंने class interval निकाला, कैसे, available sample, desired sample, तो हर 300 बच्चा लूँगा, अब हर 300 कौन सा लूँगा, तो मैंने एक चिट निकाल ली, 30 numbers की बीच में कोई एक number ले लिया, suppose 5, एक चिट से ले लिया 5, तो पहला पांच अगला कौन सा प्लस 30, यानि की 55 को ऐसा करते करते, लास्ट वाला किसको मिलेगा, लग बग 300 के आसपास, जो होगा 265, मिलेगा कि नहीं, समझ पा रहे हो, सो सिस्टेमिक सेंपल इस, having a class interval, and taking every nth number, nth को मैं काता हूँ, फाला नंबर, होगे देना पन फाला, फाला कैसे आया हर 30, और 30 कैसे, क्योंकि हमने class interval निकाल लिया, available by desired, और 30 तक कोई एक number ले लिया मैंने, सपोज मैं एक लेता, तो अगला 31 होता, सपोज मैं 29 लेता, तो अगला 69 होता, होता कि नहीं, उसमें वो 30 add करते जाते, जाते कि नहीं, तो ये मैंने और fair होने की कोशिश की, लेकिन किस मत साथ दी नीरी, इसमें भी ज्यादा लड़के select होगे, योगी ऐसी बैटे वे ते रोल नमर वाइस, अब और इन फीमेल महां का गी हमारा representation ज्यादा है, क्लास में, हमें ज्यादा मोका, हमारे लिए वोई कोटा बना हो जो पहल बनाया था आपने वहाँ, नॉन रेंडम मे बनाया था कि नहीं, तो यहाँ पे कोटा की जगए क्या बनता है, strata, क्या बनता है, बागी सब सेम, gender, education, place of residence के आदार पे मैंने population को दो भागों में बाठ दिया, सपोज मैंने का आप वो 50 males and 50 females लेंगे, और लेंगे कैसे उनको कोई भी एक तरीके से चाहिए, systematic से ले लो या simple, random से ले लो, समझ पा रहे हो, और next जो आता हो आता है, cluster, अब cluster भी क्या होता है, cluster बतला एक sum, sum, अब किसी ने का, कि best nurses चाहिए हमें 300, तो मैंने का, कहे को 300 nurses, ले लो, और उसने सबको ले लिया, तो किसी को objection हुआ क्या, हुआ कि नहीं, randomization, हो गया, randomization, when you take the entire group, then it becomes cluster sampling, क्या, जैसे हमने कहा, कि माल नरिष्ट बच्चों पे हम study कर रहे है, उस लम में गए वां तस माल नरिष्ट है, हमने सबको ले लिया, इसका मतलब क्या लिया, यानि उस cluster को cover कर दिया, कि suppose this area भगत कोटी cluster is covered, yes, suppose एक बहुत बढ़ा program है, malnutrition को assess करने वाला, पूरे दुनिया में, या पूरे भारत में, या पूरे जोदपुर में, कितने माल नरिष्ट बच्चे, तो मुझे ये randomization बार-बार करना पड़ेगा, कैसे, suppose भारत के अंदर 600 district है, तो मैं sequ systkl 67 करूँगा, फिर 100 district के अंदर 500,nosták solid, तो मैं sequin hayaja, यानि माल निंदम तषे, क्लूप है तो मैं contempor acal, यानि कि Flu, crois के अंदर 5000 गाहँ में, सिलएक करमा तो मैं pharmamal, फिर 100 गाहँद करूँगा, समझ पा रह और हूं, यहों हम सबको मौका तो दे रहे हैं पर हम उतना जान नहीं पा रहे हैं यान कि multi stage cluster क्या करें हम इसको बार-बार randomization किया आपने more than one time more than one time तो यह हमने sampling के बारे में देखा अब data कैसे collect करते हैं तो उसके तीन तरीके होते हैं डिटा कैसे collect करते हैं एक तो आप ने examination का तरीका देख रखा है जब आप exam देने जाते हो तो pen and paper test होता है आप लिख के बताते हो आपके सामने list of questions होती है आप खुद लिखते हो तो उस technique को कहते हैं self report क्या कहते हैं self report तो यहाँ पर एक पूछा हुआ है कि इन में से कौन सा method नहीं है लेकिन एक्सपरिमेंट नहीं है तो जब आप self report करते हो ना self report तो खुद लिख के बताते हो क्योंकि आपको एक list of questions दी questionnaire आप बोल के बताते हो तो आपका क्या लिया गया है interview क्या लिया गया है इंटर्व्यू और कुछ आप एक्जाम में वाइवा देते ना वाइवा वह से तो वह इंटर्व्यू है आपका कुछ आप बोल के भी नहीं बता सकते लिख के भी नहीं बता सकते तो observe करता है examiner observe और observe क्या करता है procedures क्या करता है तो अपना क्या होता है practical exam होता है और कुछ चीज वह भी observe नहीं कर सकता ना पता सकते हो तो वह मेजर करने के लिए कुछ टेस्ट करने पड़ते हैं क्या करने पड़ते हैं तो इसको हम कहते हैं बायो फिजिकल जो वेरियेबल है अपना जैसे मैं आपको पूछो आपका आपको याद रखना है वेलविटी मीन्स क्या और रिलाइबिल इन क्या तो एक वर्ट का मतलब आपको याद रखना है a Q 15 q i q especially c'th a qu' Mississippi City सिम काटें वेलिटें वेलिटें वेलिटिल stanieक्तिंस के बाद वात मानने हो जाएगा वो जाएगा कि नहीं चलेगा नहीं एक्पर ठोट जो भी रूजर से फॉलो imagem कर रहा है गाइडेंस में उसको वैलीडेट करवाया, क्या करवाया, एक्सपर्ट से उसको वैलीडेट करवाया, कि सर यह सही है, क्या लोगों ने सजेशन दिया और वो सही बना फेर, तो वो क्या हुआ, accurate, यानि कि ता इंस्टूमेंट मेजर्स, what is supposed to measure accurately example बताता है एक बीपी एपरेटस का वेइंग मशीन का वो बीपी एपरेटस या वेइंग मशीन बीपी एक्यूरेटली मेजर कर रही है तो वो क्या हो गई वैलिड हो गई उसकी रीडिंग हो गई कि नहीं अब वो मार्केट में आ गई लेकिन लोगों को उस पर वरोसा नहीं है क्यों कि किसी ने बताया कि वो 120 बाइटी ही बता था बीपी चाहिए मुर्दे का ही लेलो बीपी बता रहा है पर या फिर एक आधगा ठीक बताया एक आधगा ठीक नहीं बताया कुछ वेंग मशिन होती ना जो एक एक्स्ट्रा ऐसे अपने ठरक लगा दिया तो सही वजन बताती है फिर वो बिगड़ जाती है और कुछ देर बाद फिर से चाहिद सही बता दे तो ऐसे पर आप धरोसा करो होगे क्या तो एक होता है reliability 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 कैसे आती है reliability आती है consistency से कैसे consistency से Consistency जे मतलब वह इंस्टूमेंट लगातार बार-बार हर बार हर सिचुएशन में वही रिजल्ट देता है यहां रखके आपका वजन चेक कर लिया वही आया गाउन ले जाके कर लिया वही आया अमरीका ले जाके कर लिया वही आया समझ पार है वाफ तो यह consistency होती है तभी भर और कोई आदमी कांसिस्टेंटली गलत चीज बता रहा है तो वह रिलायबल तो है क्योंकि वह बता है लेकिन गलत यानि कि that is not valid that is not consistency नहीं हमें accuracy भी देखने है क्या देखनी है accuracy वो बेड़ी आया बेड़ी आया वाली बात आपने देखी होगी लोगों ने मान तो लिया लेकिन accurate नहीं था तो फिर reject कर दिया तो consistently selection कौन दे रहा है पका ठाप है तो रिलाइबिलिटी और वैलिडिटी में फरक आपको जो question पूचा जाएगा accuracy लिखा जाएगा या consistently measures what it's supposed to measures इसको जो नापना चीए वही यह नापरा है लगातार तो यह क्या है कंसिस्टेंट लिखा हुआ होगा तो भी वैलिडिटी अंजर आएगा consistently measuring what it's supposed to measure yes ठीक है जो उसको नापना चीए वह नाप रहा है तो वह वैलिड है क्या है तो reliability हम देखते है जाए stability क्या stability over a period of time over a period of time similar results are produced then this is reliable okay so statistics के test तो सर ने आपको कापी summarize कर दिये थे मेरे क्याल से mean mode medium standard deviation दोड़े देख लेना देख लोगे क्या ओके वेरिगोड अब यहां मैं आपको थोड़ा सा तो हम नर्सिंग एजूकेशन के दो चार कंसेप्ट देख लेते हैं यह बताना बहुत जरूरी था जो अलबर्ट आइंस्टाइन में कहा था मैंने नहीं कहा है नहीं को तुमारे लिए मैं किसको किसको बुला-बुला के सुना रहा हूं कि अपने आपको इंपलाई करके सही चरी के से सोच पाएं तो नसिंग एक सब्जेक्ट आपका और एजुकेशन के कुछ कंसेप्ट सम लोग क्विकली सम अप करेंगे यह एक डेफिनेशन किसी ने दी है बाई एजुकेशन आई मीन ओल राउंड ड्रॉइंग आउट आफ बेस्ट इन दा चाइल्ड मैन और स्पिरिट इस इस गिवन बाई मात्मा गांधि कि हाम किसी इंसान या बच्चे के बाडी माइंड स्पिरिट का बेस्ट डेफिलप्मेंट कर लें तो वह एजुकेशन का परपस होना ची आजकल आपन सिर्फ डिग्री या कागत जमा कर रहे हैं दुर्भागियस से हाना सो यह मात्मा गांधि के आपने डेफिनेशन देखी बागी कम्यूनिकेशन का प्रोसेस आप लोगों को आता है यहां पर ट्रांसलेटिंग मैसेज इंटू वर्बल और नॉन सबख सिखाए जाते हैं वह थो ए इंफ़ोर्मल यह ऐसा करने से गडवड होती है और जीवन मेह किताव auf और हमें सो इनला सकती है क्या दिला सकती है क्या दिला सकती है नोगरी नोगरी So, formal we undertake in schools or institutes. यहां पर देखिए, मेरी कहल से यह वर्ड आपने सुना होगा कि नहीं मुझे डाउट है. Another term for interpersonal communication is mass face-to-face, didactic, virtual reality. बी नहीं होगा बच्चो हैं. आप यह यह तूनना है ही. Didactic. क्या यह डाइडेक्टिक? दो मेतड्स यूज किये जाते हैं एजूकेशन में, डाइडेक्टिक एंड सॉक्रेटिक. उनका मैं मतलब समझाता हूँ. यह वर्चुल रियलिटी तो आजकल अपन देखते हैं, वी आर, वर्चुल रियलिटी हो अपन ऐसा कुछ वी आर सेट लगाते हैं, दूर बैटे-बैटे वीडियो गेम खेलते हैं ऐसे लग रहा कि आप प्लेन ट्राइव कर रहे हो, पसिबल है ऐसा, वह आता ना, गेम्स के अंदर या ऐसा सेट आता है, आप इमेजिन करो कि वो एक बड़ा सीट पे दिया है, उसमें ऐसे ग्राफिक्स आ रहे हैं, ऐसी साउंड आ रही है, आपको लग रहा है, आप ही वो एरोप्लेन चला रहे हो, और वर्चुल डियलिटी, मोधी जी अब प्रचार कर रहे हैं, रिशी के इसमें बैटे-बैटे, और आपने को सामने मंच पे वो खड़े हैं, ऐसे 3D ग्राफिक्स से क्रियेट हो गए, तो वर्चुल डियलिटी है, क्या है? यह फ्यूचर है अभी, टेक्नोलोजी का, तो डाइडेक्टिक और सॉक्रेक्टिक का मतलब बता देता हूं, हम दुर्बागे से जो कुछ भी पढ़ते हैं, लेक्चर मेथट से, वो क्या है? डाइडेक्टिक्स, यानि कि इस रिजिट वन वे कम्यूनिकेशन, रिजिट वन वे कम्यूनिकेशन, वन वे कम्तलब आज, मैं आप से भीच-भीच में मौका दे रहा हूं, समझे की नहीं, या जो कुछ भी, बट उससे मुझे कुछ खास इन्पुट नहीं मिल रहा है, आपके ब्रेन को सोचने का टाइम नहीं मिल रहा है, आप सिरफ रिसीवर बने वे हो, क्या बने वे हो? रिसीवर, और परम परगत परीके से, इंडिया मिल रहा है, आख से कि इंडिया में परम यंडिया धुट नहीं है, राड़ देलो, बार बार देलो जिस तुम घड़े हो, नहीं मिल नहीं है? ही मैं भी यह वैसल सो ज्यादा तर यह classroom education जो है यह डाइडेक्टिक है क्या है क्या है डाइडेक्टिक सो लेक्ट्स एग्जामपल ऑफ डाइडेक्टिक कम्युनिकेशन इससे बैटर क्या होना चाहिए सुकरेट्स ने बताया था इसलिए सॉकरेटिक या mutatics या ellentics ऐसे कुछ और नाम दिये हैं आप इसमें स्टरफ सॉक्रेटिक तो at least याद रखना यह जो philosophy और एक परिका बना है communication का यह two-way cooperative communication के लिए use होता है यहां student को classroom teaching की तरह नहीं पढ़ाया जाता basically क्या देखा जाता यहां पर challenging the student with questions about their own beliefs and experiences आपको thought-provoking questions दिये जाए कि आप कुछ सोचो और अपने आपको imply करो तो ऐसा curriculum activity based curriculum आएगा देरे देरे इंडिया भी इस तरह शायद जाए आगे और activity based curriculum आए तो education में हम क्या देखते है education में हम देखते है education के philosophies फिर education में एक objective से लगा के lesson plan unit plan course plan और curriculum जिसको आप syllabus नाम देते हैं वो इस तरीके से बंटा हुआ रहता है सुना आपने पहले okay good so education के philosophies जैसे idealism, pragmatism, realism, existentialism ये कुछ philosophies है इस वाज़े क्या पुछा है कौनसी philosophy बिलीव करती है कि ultimate goal of human activities, realization of human mind in his or herself यान कि जहां mind है वो सब कुछ है कौन देखता है ये तो mind बतलब ideas क्या था philosophies का मैं आपको थोड़ा सा example बता देता हूँ एक एक करके सबसे पहले अपने जो last option था वो देखते हैं वो है existentialism क्या existentialism तो exist करना exist करना जैसा हमने आपी सोक्रेटिक कम्यूनिकेशन में देखा कि ये जो फिलोसोपी है ना existentialism ये क्या सिखाती है ये सिखाती है कि every individual is unique and education must cater the individual differences अपने यां गदा गोडा उल्लू उल्लू का पट्टा कुत्ता आदमी आदमी जैसा और सबको एक ही श्टिक से आका जाता है की 10 कर लो 10 कर लो 10 कर लो 10 कर ली और और यहीं टेलेंट ठीक्या कोई मोके नहीं मिले न और कुछ करने का तो शायद एजुकेशन के साथ साथ ऐसा कुछ और बैटर होता तो प्रबेबली येस यदि आप फिश और मेभी प्रबेबली रेबिट मैं कॉंपिटिशन करवा होगे तो कौन जीतेगा फिश या रेबिट मैंसे चलो चलो इसमें टाइगर चीता एड़ कर दो चीता चीच हैगा नई आप गलत क्या रहे हो तो यही सब हो रहा है आपने साथ क्योंकि अपन मेंसे सब लोग अलग है बट रेस एक ही भागे जा रहे है भागे जा रहे है पता नहीं क्या होगा बट फिलाल चवदा तारिक तक तुम भागते रहो ठीक है तो यह एक्जिस्टेंशिलिजम आएगी यह फिलोसोपी कभी इंडिया में तब दुबारा जनम लेंगे अपन तो फिलोसोपी का मतलब क्या यह ग्रीक वर्ड है आपको बता दू मैं फिलोस एंड सोफिया से मिलके बनावा है फिलोस मेंस लवज और सोफिया यह इसको अब सोफोस का होगे न तो यह विजड़ यान की लव और विजड़ नौट फॉद फॉद नौलेज ठीक है विजड़ और नौलेज और विजड़ में डिफरेंस क्या है एक होता है अकल अकल ना ऐसे ज्यान और अकल विजड़ इस एप्लिकेशन ऑफ नौलेज ठीक है जिब आप नौलेज अप्लाई करने लगते हूं यू बिकम वाइस नौलेज जमा है किसी काम का नहीं है या उसका यूज नहीं कर पा रहे तो वह तो जस्ट एक गारबेज है तो फिलोसोफी तो हो गई अभी मैं आपको फिलोसोफी के टाइप बता देता हूं नैचुरिलिजम आइडिलिजम रियलिजम प्रेग्मेटिजम और एकलेक्टिजम यह का दोर है क्या नहीं इसी को समझा देता हूं तो सबसे पहले जैसे आपन देखते थे ना अपने नहीं इसी करें तो उन्होंने बढ़ी ऐसा गॡुकुल बिने वहा तो इसी वची लगा के नहीं जंगल में जाडियां ङहां कर तो ना चूरलिजम अचरेलेजम ना चूरलिजम तो बिग्निंग जो हूई थी नेचर is the ultimate source of knowledge कि इसी छीज है अपने धीर दीर और फिर सारी च यह आएडियास के दम पे राभ को भी हर सकते हैं सब्सक्राइब तो वा लो फुमस्क्राइब को आइडियों ने जो तुम पीते हो आत्मा थाइब वाला ना सुपर नेचुरल पावर वाला गॉल्ड मतलब श्रस्टी भग्वान चलता है और इनसान के माइड में श्रस्टी के अनुसार कुछ भी करने की श्रमता है फिर तिरे तिरे लोग और आगे प्रैक्टिकल लोग अमेरिका डेवलाप होने लग गया उन्हें कि यह बगवान बगवान कुछ नहीं होते हम ही बगवान है धर्ती पर रियलिटी ओरियंटेड लोग आगे कि वाटेवर इस रियल जिसको देखा जा सकता बगवान दिखा नह इंडीड जिसकी रियलिटी पर्सिव की जा सकती है वही एक्सिस्ट करता बाकि नहीं करता फिलोसोफी वाले मानते हैं रियलिजम फिर लोग आगे और ज्यादा प्रैग्मेटिज्म प्रैग्मेटिज्म का मतलब क्या बेस्ट ऑं दर यूस बेस्ट परेंड तबहीं यह जो काम आता है वाई फ्रेंड है. बाकी सब समझेगी नहीं? तो इस फिलोशोपी का ये आज कल की टिपिकल फिलोशोपी है. वाटेवर ही यूस्पूल, इस गूद. तिल इस यूस्पूल, तिल रैं इस गूद. वैनेवर ही नट उस्पूल, इस नॉट गूद. तिल देन इस यूसफुल अदरवाइस गार्बेश जब तक तुम जैन्सी में हो तब तक तो यूसफुल ही है और उसके बाद आहां हां ओके तुम लोग वह पता चलांगी है ऐसे-खैसे हम थोड़ा फ्रेगमेंट भी होना चाथे हैं थोड़ा रियल भी होना चाहते हैं थोड़ा अईडिलियुक्त के कुछ अच्छे तो लोगों ने कहा खिजडी बना लो क्या बना लो और एक और नहीं फिलोसोफी पैदा हो गई जो कहलाती है एकलेक्टिजम एकलेक्टिजम मिक्स्ट क्या मिक्स्ट सहथ बैटर रही बैटर ऑप्शन है एक उसका करिकुलं होगा उसे हिसाब से आगे रोजगार के चांसे होगे तो हम चाहते हैं कि हमारा एकुकेशन जो एक्जिस्टेंशिल फिलोषवी था उस तरफ जाए तो और बेटर होगा होगा की नहीं अब होता क्या है आप लोग प्रैक्टिस टीचिंग करके चोटा तो तुम लोग ने टीचिंग किया गया कुछ छोटा-चोटा टॉपिक देखें फिर क्लास वाले खुश हो गए अच्छा तो हम क्या करते हैं एक टॉपिक कोई भी सिलेक्ट करते ना जो आपको दिया गया होगा प्रबेबली टीचर्स द्वारा फिर तुमको कहा था कि इसके अबजेक्टिव बनाओ क्या बनाओ कि तुम क्यों यह पढ़ाना चाहते होगी at the end of the class what student will achieve ऐसे कुछ लिखते थे आम अबजेक्टिव अब बनाए तो आप फोड़े से चेक करने के बाद अबजेक्टिव बना लिए उस अबजेक्टिव बेसिस पे आपको content लेना है क्या है तो content के लिए आपने क्या बनाना है lesson का प्लान lesson हो तो आपका काम हो गया लेकिन एज़े टीचर हमें तो आपको एक यूनिट एक सब्जेक्ट एक कोर्स पढ़ाना है पढ़ाना है तो फिर क्या करेंगे हम उल्टी अप्रोच लेंगे क्या लेंगे हम प्लान करते हैं आप बनाने तक का रस्ता बताएगा कैसे होगा यह रस्ता हम कहेंगे यह चार साल का होगा first year के अंदर यह कोर्स होगा फिर करिकुलम के अंदर क्या आएगा course प्लान फिर first year के अंदर कोर्स प्लान फिर फिर सब्जेक्ट बताते हैं आपके anatomy होगी फांडेशन होगी यह microbiology होगी यह nutrition होगा यह biochemistry होगा ऐसे subjects बनाते हैं बनाते हैं कि नहीं सो फिर course के अंदर फिर हम क्या बनाएंगे unit क्या बनाएंगे फिर unit से हम topic डालेंगे फिर teacher उसका lesson plan बनाके unit by unit lesson by lesson syllabus cover करेगा करेगा कि नहीं तो इस तरीके से हम teaching implant impart करेंगे लोगों को पढ़ाएंगे अब जब मै teaching पढ़ाऊंगा तो मेरे को कुछ teaching methods आने चाहिए आना जैसे लेक्चर है पैनल डिसकर्शन है सिंपोजियम है सेमिनार है वर्क्शॉप है ऐसे नाम सुने होंगे आपने तो थोड़ा जा मीनिंग देख रहा है वह था सिंपोजियम सिंपोजियम का मतलब होता लेक्षर सीरी एक आया दूसरा वक्ता तिसरा वक्ता एक टॉपिक पर बोल रहा है पर उसके एसपेक्ट अलग अलग है प्रतिक वह पार में सेंपोजियम हो गया उसके बाहतर और ऑडियंस ने कुछ ड़ावट है यह लेक्षर से शोट लेक्षर सिर्श्य को और बताते हैं कि अपने बता हो इसे नागरिकता ले सकते हैं कि दे सकते हैं इस एक मोडरेटर चिलना तरहता है चुप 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 शान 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 आपका टाइम हो गया प्लीज बीच पे ना बुले समझ पा रहे हो और यह गता माइक्रो टीचिंग क्या छोटा टीचिंग इस पर क्वेश्चन आता है जो नया टीचर बनता है न उसको पूरे 40 मिनट की क्लास नहीं देते दस मिनट की क्लास देते और आज हम सिरब देखेंगे कि वह इंट्रोडक्शन देना शीख जाए दूसरे दिन देखेंगे वह बोड यूज करना शीख जाए तीसरे दिन देखेंगे वह सरफ क्वेश्चन पूछना शीख जाए यानि कि हर स्कील को छोटे-छोटे पार्ट में बाढ़ दिया और फि इस पे clinical teaching methods भी आते हैं जो आप लोग hospital जाते हो क्लिनिकल राउंड, case studies, case presentations, एक होता है anecdote, anecdotal report, सुना है आपने, anecdote का क्या मतलब, question आएगा इस पे, आदर समें टो, anecdote, so anecdote का मतलब जैसे अभी class के अंदर, एक बच्चा अच्छे से response दे रहा है, मैंने अबजर्व करा और मैंने उस बच्चे के जो भी मेरे पास evaluation करें, मैंने लिख दिया कि, he is good in this, so probably, आगे जाकर बाकी लोग team के उस पे work कर सकते हैं, क्लिनिकल में काम करते हैं, हमने देखा कि वो चोटे बच्चों पे बहुत अच्छे से बॉंड कर पा रहा है कोई, तो हमने अनेक्टोट में डाल दिया कि this student has good ability to connect to child, कुछ लोग relative को बहुत अच्छे से समझा रहे हैं या communicate बहुत अच्छे से कर रहे हैं, तो हमने डाल दिया कुछ लोग क्या है जिनके ऐसे स्किल्स हाथ वाले स्किल्स होते हैं लाइन डाल हुई या ऐसी कुछ चीज तो उनके वो लग लिग दिया मतलब स्टूडेंट की पस्नलेटिका कोई सिग्निफिकेंट अब्जरवेशन उस घटना को हमने लिखा बड़ याद रखना यह मिसकंड़क्ट नहीं है अदर्वाइस यह इंसिटेंस रिपोर्ट बन जाएगा क्या बन जाएगा नॉर्मल इवेलिवेशन का पार्ट है और उसके कुछ खूबी या हो आज वो बचा डिप्रेशन में है या लो फिल कर रहा है और मैंने देखा कि यह पीछे पीछे बैटा रहता है कभी पाटिसिपेट नहीं करता तो यह मैंने एनकडॉट डाला क्या डाला लेकिन एक बच आप है प्रोसेश रेकॉर्डिंग मिरी कहल जाुद भल होगा प्रोसेस रेकॉर्डिंग और हम में तता रिस्पान्स दिया हो लिखते हैं कО कि अप Dgirl लर्निंग मेथट से तो लेकिन हम एविएट्स यूज करते हैं आज कल ओडियो विज्वल इड्स अब एविएट्स में क्या होता है एविएट्स के अंदर आप आज कल टेक्नलोजी से यह प्रोजेक्टेट टाइप के आगए पहले मॉडेल्स चार्ट और ऐसे कुछ नाम एविएट्स के दोरान और कोर्स के एंड पर जो एविएशन होता है वो सब्मीटिव एविएशन टोटल सम्ट में हुआ है वो समझ पाले हो आप है अब इस तरीके से लेस्न बनाने से लगा के पढ़ा के एवेवेट्स करने तक के आपके टीचिंग लर्निंग स्किल्स आए तो क्या करते हैं बच्चे के डॉमेंच में फोकस करते हैं मैं Bowl आपने डॉमें औफ एजूचेशनल औपज़ेक्टिव यह क्या हैाय क्या है गर्नेटिव डॉमेंन और आपका बेभीशा हो क्या हो चाहिज़ 50 मैं एक और आपिसको डोमेन क्या सकते ऑफैक्टिव सकते हो और स्किल्स में भृषई होए स्किल्स में आता साइको मोटर डोमेन ए साइको मोटर डोमेन सुरह आफैनर impressive 20 होना चाहिए हमारा attitude सही होना चाहिए हमारे स्किल्स सही होने चाहिए तब जाके हम एक successful इंडिविज्यल बन सकते हैं यह होते हैं डॉमेन नॉलेज के साथ deal करने वाला cognitive इमोशन के साथ प्रबेबली जो आप वहां देते वह अफेक्टिव इन साइकेटरी यहां कोनेशन केते हैं क्या कहते हैं कोनेशन एटिट्यूड के साथ जो डिल करता है और साइको मोटर साइको मोटर डोमेन यानि की स्किल के साथ टास्क परफ पढ़ाते टाइम हमें कैसे पढ़ाना चाहिए कि नौन टू अनौन पहले जो चीजे पता है वह बता है फिर अनौन एरिया में जाए पहले सिंपल फिर प्रबेबली कॉंप्लेक्स तरह ऐसे कुछ साथ आठ पॉइंट्स दे रखे हैं तो आप नोट्स में चेक करना यह जन ONC education के नंड़ इंडिया में जो education की हिस्टी रही है है। इंडिया में nursing education की जो हिस्टी रही है वह तो मेरी क्योंब सर रहें आपको fundamental में बता दिया होगा B.AC nursing कब शुरूब है M.A. ad v messy nursing मॉस्रूरू है अब NNMCB बन गया है इंडियन नासिंग काउंसिल की जगह है तो वो सारी चीजें आपको याद रखना है तो हमने ओवर आल तरीके से आपको ऐसा कोई टॉपिक जो मतलब इसके पारे में आप सोचो नहीं और एक्जाम में सीधा आ जाए उसकी संभावनें लगबग मिनिमाइ कर दिए तो मुझे लगता है आप अपको कोई टॉपिक है जिसमें आपको लगता है कि सार हमें थोड़ा और एडिशन होता तो बैटर हो पाता तो आप मुझे पूछ सकते हो अंडेट क्रेशन के अंदर सेंप्लिंग जो है न वो कापी नहरो हो गही है बट मालों दो तीन भी क्रेशन बनेना पर हम चाहते हैं कि आप लोग उनको भी स्पाट कर पाओ एक वर्ड उता नर्सिंग और नर्सिंग और एक वर्ड उता परफॉमेंस अप्रेजल तो अपरेजल नर्सिंग पर्सोनेल का या इंडिवीज्वल का होता है यानि कि साल भर में आपने जो काम किया वह एक्प्लोई के तौर पर इसको कैसे एवेलवेट कर रहें और उसमें वह तो एरर बताए दे मैंने पहले ओवर एवेलवेशन और अंडर एवेलवेशन वाले ज क्या खोगला अबर कहते हैं मैं कुछ नहीं खोगला है और एक होता है अंडर एवेलवेशन ओफ डिजर्विंग पर्सन जो अच्छा काम करता है पर चाहता बहुत को बाव नहीं देता प्रबैबली तो लोग कहते हैं इसका एटिट्यूट सहीं है यह नहीं वह नहीं उनको कम ग्रेट्स दे रहें जितना डिजर्व करते हैं उनसे कम इसको कहते हैं हॉर्न इफेक्ट क्या हो उन मतला वह सींग आते हैं क्या सींग जयानि उसके पीछे ही पड़े हैं और उसको दबाने की कोशिश कर रहें यह दो बड़े बाएसे जै ओवर एवेलवेशन और अडर क्लास में भी बच्चों की अक्सर सिकायद रहती है घिजर हम कीतना रही अच्छा लिख दे हैं नमबर ज्यादा तो उनके ही आते हैं इस्पेशली वह जब लॉंग आंसास लिखने होते हैं तब एमसी क्यू में तो क्या बायस होगा तो यह बायस हो सकते हैं ओडित जो है न पेशेंंग अश्वल्ख में होनेके बाद आप रेकॉड को अडिट करते हो मैं पूप सत गोगर रिट्रीच करते हो यह सपěक्टिव वहूडिट हुआ क्या हूँआ रिट्रीच स्पेक्टीव पेशएंट चला गया अप देख रहें कि आपने टेंघ्री नस्सिंग के अर तो यह concurrent, concurrent audit कहलाता है, concurrent का मतलब साथ-साथ, patient है, हम care दे रहे हैं और साथ-साथ evaluate कर रहे हैं कि बराबर care दी या ने, तो as a nurse मेरे क्याल से यही terminologies आपके काम आएगी, आपके कुछ ने आता है, तो आस-पास देखना वो भी हमने कही ने कहीं बता ही रखा होगा, अब रुमेशार को भुला देना ची है, मेरे क्याल से, अच्छा, तो रुमेशार आपको ओंकोलोजी के कंसेप्ट बताएंगे, वहाँ, शर, क्या वाद, क्या वाद, so thank you so much and i request samisha to continue the class good afternoon yes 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 so last 11 days continue and today we complete it we have a lot of time so we don't have a lot of time so we don't have a lot of discipline and we continue yes yes we are doing all of them everyone good evening hello can you see me something yes yes where are you live yes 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 start very important oncology nursing so oncology terms we have a lot of time and if we talk about disease it is also very big and dangerous but we will talk about oncology and nursing if we talk about exam if we talk about exam we will play a very important role and start with that the first one world cancer day in it is it is the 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 स्टार्ट करते हैं वेट जाएं जिसको जमना जम जाएं next three hours के लिए आप हिलने का कोई मोगा नहीं आपके पास next three hours कोई trafficking नहीं होना चाहिए yes so world cancer day on 4th of February each year पहला हमसी क्यों जो वन लाइनर कभी कभी आ जाता है कि वर्ड केंसर डियम कब सेलिब्रेट करते तो आंसर क्या होगा 4th of February जब भी कोई डेज सेलिब्रेट होता है तो उस दिन कोई न कोई न कोई होगा वैसे ही थीम आपको दी जाती है so every year यहां पर वर्ड केंसर डिपे भी एक थीम जन्रिट होती है और अगर हम थीम की बात करें तूटाउजन ट्वेंटिफूर क्लोज दा केर गेप कर देखते हैं वहां पर आप देखते हैं उनके फादर्स लिखे होते हैं सब में जैसे फारम आमने पढ़ा यह अधर कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ोगे सब में होगा फादर आप तो यहां पे हो जाते हैं कुछ साल बात तो अभी जनरेशन चेंज होगी उनको पराने पसंदी है मोडन वाला चाहिए तो फिर फादर चेंज करें मोडन फादर करते हैं तो यहां भी ऐसा ही है अगर सब्सक्राइब करें मोडन वेडिकल उंकलोजी के फादर पूछे तो आंसर डॉक्टर सिटनी वार्बर नेक्स्ट एमसी क्यू कॉंसेप्ट आप कीमोथेरेपी में फादर आप कीमोथेरेपी अगर आता है आंसर सुट भी पॉल हल्रेच इस दे परसं वीस नॉन इस फादर कशक्राइब को किमोथेरेपी नेक्स्ट सुट थो तो बार एक पूछा गया है कि हुष डवर्ण सेप्ट बार कीमोथेरेपी दिलिया कि दिया था तो अंसर क्या होगा फिरस बारे ब्लीष्टल्फ directement को राइब के ψventions सेप्ट आप किमोथेरेपी यहां पिन पे आपको नेक कुछ MCQ जो एक्जाम में आते हैं मोस्ट कोमन केंसर पर फेला इंडिया के अंदर सबसे कोमन केंसर मेल के अंदर क्या है तो आंसुर क्या होगा अरे बंद कर दो तो आवाज क्यों करना है नीचे जाओ इससे लुट करें इन इंडिया इनमेल लाज सोटी एंसर गवाज करें रजे। betting इंडिया नेश्या की परिया में बात करें या फिर वर्ड वर्ड बात करें दोसर में क्या है से मैं और वह आपका प्रयस्ट कैंसर इस मोस्ट कोमन अंडिया as well as in word in female next lung cancer is most common cancer in mean worldwide like if only India की बात करें male में common cancer oral cancer और अगर हम worldwide male की बात करें तो lung cancer और female में दोनों ही same रहेंगे चाहे आप इंडिया की बात करें या फिर आप worldwide बात करें दोनों ही क्या है breast cancer clear? yes अरे सुबह से पढ़ रहे हो आज तो अलग अलग पढ़ रहे हो सुबह मैच, reasoning, पदानी, GK क्या क्या पढ़ाया सडने, फिर research, education, admin yes और अब oncology, then genetics सो आपका खिचली नहीं होना चाहिए अध्रान conscious concept clear करना है, focus रखना है कि oncology स्टार्ट हो गया अभी मेनेजमेंट के flow में ही चलना है कि फिलो सोपर चल रहा है, फिलो मिन्स लव, सोपर मिन्स चलनी रहा भी था है yes सो अभी स्टार्ट क्या हो गया है oncology, very good, next oncology के अंदर कुछ और mcqs exam में आप से पुछे जा सकते हैं simple simple word के questions like hyperplasia what is hyperplasia now increased number of cell is known as hyperplasia anaplegia anaplegia का means आपके पास दो टैप की सेल है दो सेल है, दोनों को आप compare कर रहे है और दोनों में कोई similarity नहीं है तो उनको हम क्या बोलेंगे anaplegia sale ये एक sale है और ये दूसरी sale दोनों में कोई similarity नहीं है structure में, shape में तो दोनों sale एक दूसरे के लिए क्या है anaplegia तो आप sales of differentiation यहां पर differentiation का मतलब है similarity कि एक sale दूसरी sale से कितनी सिमिलर है that is differentiated sale तो ये दोनों sale एक दूसरे से क्या है un-differentiated है और उसको हम क्या बोलते anaplegia next lipoma lipoma it's the word derived from lipid lipids इसको हम बोलते है fat so fat या lipid का जो tumor होता है उसको हम क्या बोलते है lipoma that is known as the lipoma so lipoma is the benign tumor of fatty tissue fat में tumor बनना उसको हम क्या बोलेंगे lipoma next adeno carcinoma बहुत बार exam में आया है so जब भी adeno carcinoma हम word use करते है उसमें दो word है adeno plus carcinoma so carcinoma का meaning होता है cancer in epithelial tissue carcinoma का means cancer in epithelial tissue and when this cancer is present in the cell which is responsible for the production of secretions कोई भी body के अंदर secretion प्रोडूस करने वाली cell है और वो epithelial cell है और उसमें cancer होता है उसको हम क्या बोलेंगे adeno carcinoma so adeno carcinoma is the cancer of glandular glandular का मतलब gland से word लिया है और gland का मतलब होता है जो body में क्या करती है secretion प्रोडूस करती है उसको हम क्या बोलते है gland so यहाँ पे glandular tissue जो हम बात कर रहे है gland की हम बात कर रहे है adeno carcinoma is the cancer of glandular tissue याद रहेगा next warning sign of cancer so these signs are very important for your exam as well as in your basic life also आपकी basic life में भी आपके लिए help करेंगे और इनको याद रखने का simple चा तरीका है c-a-u-t-i-o-n that is caution so change in bowel और bladder habit यह indicate करता है bowel यानी GIT के cancer को and bladder का मिन साब के urinary cancer को so अगर bowel या bladder habit में कोई भी changes होता है तुरंट doctor से consult करना है a reason that does not heal properly कोई भी ऐसा लीजन हो रहा है specifically in oral cavity या और किसी अधर पार्ट में बोडी पे और वो proper healing उस time duration में नहीं हो रहा है तो तुरंट doctor से consult करना है unusual bleeding or discharge और यार्स यस आप लोग क्लास को सब के पास सो बिल्कुल कॉन्पिटेंस रहना है जितना आप लोगों ने पढ़ा है उतना सब कर दोगों जितना आप लोगों ने खिस लेगा जितना आप लोगों ने रहना है झाल झाल सो हमेशा ध्यान रखना है इसी जजबे को आपको लास तक मेंटेन करके रखना है यस और याद रखना है कि यही जजबा रहा तो हर मुश्किल का हल निकलेगा यही जजबा रहा तो हर मुश्किल का हल निकलेगा और जमी बंजर हुई तो क्या हुआ यही से जल निकलेगा ना गबरा ना उदास हो एं मेरे साथी इन एंदेरी रातों से एं मेरे साथी इनी रातों के दामन से कल सुने रहा कल निकलेगा सो बिलकुल रात के बाद सुबह आईगी और वो सुनेरा कल बिलकुल आने वाला है ये रात खदम होने वाली है सुनेरा कल आपके लिए बहुत जल्दी फिप तॉप मई को आने वाला है तो बस तोड़ा सा बचा है तब तक स्ट्रगल करना है फिर लाइप में मजे ही मजे है फिर आप नर्सिंग और पिसर बन जाओगे और फिर घरवाले बोलेंगे बस साधी कर लो फिर मजे ही मजे है फिर आप बलोगे साधी भी कर ली फिर बाद में बस बच्चे सर बच्चे ब करोगे और बच्चे वह अगही जन्रeशन में भैजते रहेंगे वो मझे चलते रहेंगे बच्छे हिसिल यहाँ चलते रहेंगे चलते रहो कंद कंद कर मैनत कर लिदयां नहीं हो जाहिए नहीं। Indigestion or difficulty in swallowing, that is an indication for JIT cancer Obvious changes in worth or mole And the last one is Naginka for persistent hoarseness, indicate the laryngeal cancer So, नो करते हैं आगे, next Oncology के अंदर, आगे next There are two types of tumors in the oncology One is the benign tumor and second one is the malignant tumor Benign tumor which is very innocent tumor It is a mastome tumor, यह किसी को harm नहीं करती है This is the harmless growth, no metastasis Metastasis means spreading of tumor from one part to another part That is known as metastasis So, benign tumor doesn't show any metastasis Capsulated, यह से capsule में बन रहती है और capsule में बन रहीगी तो बाहर जानी पाएगी So, इसलिए यह metastasis produce रही करती है And cellular differentiation present होता है Means यह same cell जो होती है वो normal cell जैसे ही दिखती है कोई changes इन में ज़्यादा नहीं होता है लेकिन this is the nasty tumor It's a harmful growth, very dangerous tumor Metastasis present, non-capsulated यह एक word आता है एक होता है uncapsulated और एक होता है uncapsulated दोनों अलग अलग है Uncapsulated का मतलब जिसमें capsule नहीं है Uncapsulated मतलब जिसमें capsule present होता है So, उसको समझना EN और UN दोनों अलग अलग है और cellular differentiation not present Means यहाँ पे अनापलेजिया प्रेजेंट रहेगा Clear? Next अगला Asbestos, यह कुछ chemical carcinogen से जो आपकी बोड़ी के अंदर cancer cause करता है कभी-कभी पूछ सकते है Asbestos is the non-chemical carcinogen for pleura Pleura means Lungs की जो आपकी layers है उसमें बात करें pleura The next one is the heterocycline amine Is the non-chemical carcinogen for colon cancer जो आपका chemical है यह जो आपको colon cancer cause करता है Cadmium is the non-chemical carcinogen for prostate iodine-131 Has an affinity for thyroid gland में cancer भी करवा सकता है उसको cancer को ठीक भी कर सकता है दोनों काम कर सकता ही 198 AU AU क्या होता है AU क्या होता है What is AU Aluminium That is AL Aluminium is L It's ORM ORM सुना है सुना है आज जाके देखना है क्या होता है It's a type of metal यह भी एक type का metal होता है जैसे आपका aluminum होता है यह भी होता है यह भी होता है गोल्ड होता है 198 AU इस पूर लिवर वर्कर एक्सपोस्टो बेंजीन वर्कर एक्सपोस्टो बेंजीन एव एन इंक्रीज रिस्क आप डवलपिंग एक्यूट लुकेमिया नेक्स्ट ग्लियो ब्लास्टोमा सुना है नाम ग्लियो मिन्स ग्लियल सेल और मैंने कुछ दिन पहले ही बताई थी ग्लियल सेल ग्लियल सेल का मतलब नियुरो ग्लिया और नियुरो ग्लिया होते है छे टाइप के पताये थे सो उन में कैंसर होता है उसको आम क्या बोलते Glioblastoma and this is the most common tumor in our nervous system in the brain the common target organ for metastasis in whole body the lungs the most favorite place cancer secondary cancer which we call it one place and the other place that will cause the most common place the most favorite place of lungs because there is blood for long time stay से करता है हाई स्टे का लंग्स के अंदर एक्सचेंज के लिए बाद में बाद में जाता है वेसल में रुखता नहीं है चला जाता है अर्ट रूबता नहीं है फोटा इसले वहां पर चंश होने के चांसे बढ़ जाते हैं यह हो गया metastasis spreading of cancer from one part to another part is known as metastasis biopsy is a confirmatory test for cancer क्यों से राता है cancer का confirmatory test क्या है biopsy accepts one cancer that is the naproblastoma or Wilms tumor in case of Wilms tumor the biopsy is contraindicated so Wilms tumor में आपको biopsy नहीं करनी है बाकी सब जगे हम क्या करेंगे biopsy कापोशी सारकोमा कि एट से टाइप आप स्किन केंसर एट से टाइप आप स्किन केंसर एट से टाइप आप स्किन केंसर एट इस वेरी कोमन विद पेसेंट विद एट्स एक वाले पेसेंट में यह कापोशी सारकोमा इस वेरी कोमन केंसर और यह क्यूसन भी दो तीन बार एक्जाम में पूचा गया है अगर आपकेंसर की बात करें केंसर होने का जो में वीजन होता है वह होता है सेल का बार बार डिमेज होना और वापस उसका रिजन रेट अगर यह कॉंस्टेंट होता है सिंगल सेल में रेगुलर्ली तो वहां पर क्या डॉलब हो जाएगा कैंसर और अगर नॉर्मली बात करें तो यंग एडल्ट में हो इम्मुनिटी है इतना पावर है कि यह सा नहीं होता लेकिन जैसे जैसे बढ़ती जाती है फिर आपके अंदर यह प्रॉब्लम्स होने के च सब्सक्राइब करेंगे अगर यह अपनॉर्मली हाई है तो यह क्या इंडिकेट कर रहे है परसन में यह सब्सक्राइब करने के लिए मौथinea चाहिं सब्सक्राइब करने के लिए थ्री स्टेप हम फोलो करते हैं जब हम एक्जामिनेशन गरते तो पहली स्टेप आती है सुफान पोजिशन में और सुपान पोजिशन के इंदर ब्रस्ट को निया है, completely centered to periphery, असेस करना और कोईभी लंप है या पाल्पाबल लंप फील हो रहा हुआ हुशा है उसको इलिदिफाई करना है, वोध प्रस्ट के उंदर, राइट पी अंदर वी राइट और प्रस्ट बेहा है चुट शूट पर पूर्प भाल पाइड सांथर भरेष्ट आपके जो ये head यहां इसके पिछे से लगाना है and then अपने chest की जो muscles से उनको tight करना है और देखना symmetry of the breast so these symmetry should be in the equal brush के अंदर जो आप observe करेंगे वो symmetry क्या होनी चाहिए equal and third step जो आती है वो आती है hip के उपर आत रखे hands को पिछे करके symmetry assist करना है तीनों ही step आप जो इसमें perform करते हैं कौन सा टेस्ट है ये breast self-examination कप करना चाहिए तो after days of 20 and best time क्या होता है तो answer होगा self-examination done every month usually after 7 to 10 days of menstrual cycle so basically female के अंदर ये problem हम देखते है कि female के अंदर menstrual flow की वज़े से hormone का level up and down रहता है कभी high रहता है कभी low रहता है और जितना hormones का level up रहेगा tissue के अंदर tenderness ज्यादा रहेगी hormones का level low रहेगा tissue non tender आपको feel हो सकता है so अगर आप अलग-अलग days पे test करेंगे तो tissue के अंदर अलग-अलग tenderness आपको feel होगा और result false आएगा अगर आप same day पे perform करेंगे तो result क्या आएगा same आएगा इसलिए time duration कहां से count करना है menstrual cycle से ताकि hormone का level same रहे और वो time क्या रखा गया है seven to ten days of menstrual cycle कम से कम दस बार एक क्यूस्टन आगया होगा और I think सबको पदा है यह yes कि ब्रस्ट केंसर सब्सक्राइब कॉमन किसमे होता है तो इसको हम बोलते है डक्टल केंसर कौन सा डक्टल केंसर जो आपकी लैक्टी फिरस डक्ट के अंदर आपको देखने को मिलता है डक्टल केंसर commonly involved in breast cancer the next is TSE टेस्टिकुलार self examination जो मेल के अंदर हम टेस्टिस केंसर को identify करने के लिए यूज़ करते है like in female, male में ऐसा कोई hormone का level up and down नहीं होता है इसलिए इस टेस्ट को किसी भी दिन किया जा सकता है but 4 days अब आपको हर महीने same रखना है यानि आप एक person मन्त की first date ले सकता है 10 ले सकता है 15 ले सकता है जो उसकी इच्छा वो date पर टेस्ट कर सकता है next उसको उसी date पर वापस perform करना है यह आपको same रखना होता है and इसके अंदर एक और point जो टेस्टिस है उसका tenderness वो important होता है like सबसे जो relaxed टेस्टिस फील होते वो होते आप्टर बातिंग स्नान करने बात करने के बात में जब टेस्टिस का examination करेंगे तो वो बिलकुल completely relaxed होते है और अगर कोई भी growth है तो वो easily identify की जा सकती है सो इसका question भी यही आता है कब करना है तो as the age of 15 years usually after the sour बात करने के बात में टेस्ट करना होता है and clinical examination every three years हर तीन साल में यह टेस्ट करना होता है next digital rectal examination या DRE जो हम करते हैं यहां पे rectal cancer के लिए and second हम करते हैं यहां पे prostate cancer के लिए जब भी digital rectal examination करते हैं carefully ध्यान रखना है क्योंकि जब हम rectal examination करते हैं और आप finger insert करते हैं rectum के तुरू तो phanic nerve जो है वो stimulate होने के chances जादा होते है और वेगल stimulation और वेगल और फैनिक लगबग फैनिक नर तो सोरी मैं डाइफ्राम से यहाद आ रहा है मुझे पता नहीं क्यों आ रहा है वेगल नर्व हम बात करें वेगस सो वेगस अगर ब्रेडी काडिया वान पेसेंट काडियक है तो वहां पर इस्यू प्राब्लम हो सकती है और उसके बाद ही टेस्ट करना है और नेक्स्ट तो इंटरकोश जो सेक्शिल इंटरकोश की अक्टिविटी के थ्री यह में जब से ज्यादा रिस्क होती है यह कैंसर अपोने के next बाइपसी वट इस बाइपसी एक्जाम में बहुत बार यह कि ऊसन पूचा है बाइपसी के बारे में एक पीस लेश लेना जो तो वो सो करता है उस whole structure की characteristics को, लाइक गर पे, पहले भी बता है, मैंने ममी राइस उबालती है, बोल करती है, तो ममी ऐसा तो नहीं हर एक राइस को निकाल निकाल के दबा के यह यह पग गया, यह नहीं पगा, तब तक साम हो गई, अब साम वाला, तो वहां पर हम क्या करते हैं? एक सिंगल जो पीस होता है, उसको निगाले के ऐसे करते हैं, पग गया, वोलते है राइस पग गया, तो कैसे पता चला? तो वो क्या था? एक बाइपसी स्पेसिमेन की तरह है, अन्या है, अन्या है, शोला था पता हमानलेताहिताल मेशना हुल्हणों है एक स Finnish उक्रल्टेजुंआ है, शोला पहिन यसए वोलते पैसिमेन, को है स्क रायएक च्रली तुमर, प्रवासिज दिशी आंट की ऑल्य ऐ और ला पता है है उस्ट्टाइपसले स्टैंट, So histology, and second one is the cytology. जब हम histology की बात करते हैं, histo का मतलब होता है, tishew, and logy का मतलब steady, cytos का मतलब होता है, sail, logy का मतलब steady, sail से बनता है tissue, tissue से बनता है organ, organ से बनती body, system more than body, सो फ़िया रहा रहा? क्या डिर्फेरण्स रहा? जब हम रही हिस्टी की बात करते हैं, इस्टी नोजी के साथ, हम एक और वड़ जोडते है Hystopathology इस्टी पैहतोलोजी जब हिस्टी लोजी के लिएए आप 斯ंट करते हैं, लेबरट्री के अंदर तो histology से पता चलता है कि यहाँ पे जो आपने cell भेजाए जो भी आपने tissue भेजाए उस tissue के अंदर जो characteristics है वो normal है या abnormal है like normal cell है या cancerous cell है वो किस से में पता चलेगा histology के अंदर cytology से पता नहीं चलेगा अगर यहाँ पे normal tissue है तब तो problem खतम लेकिन अगर यह abnormal है तो यह बोलेगा abnormal है तो कौन सा है benign है या malignant अगर benign है तो फिर problem खतम क्योंकि benign तो बेचारा मासूम होता है कोई problem नहीं करता है if it is malignant then again it is having a problem फिर यह क्या करेगा problem problem में यह malignant में पुछेगा कि metastasis present है या absent है so यह सारा कौन बताता है histology and इस सारे process क्यों complete करने के लिए आपको minimum time लगता है 7 to 15 days और साथ से 15 दिन तर किसी भी human kit sale को प्रिजरू करना है तो उसको बिना preservative प्रिजरू करना possible नहीं है so you required app preservative and अगर अगर प्रिजरूर्वेटिव की बात करें तो यहां कौनचा यूज़ करते है formalin 10% strength भी याद रखना है 10% तो जो भी specimen histopathology में वेजते हैं उनका strength कितना होता है तो answer होगा formalin 10% जो strength होती है वो हम यहां पे use करते है अब आते हैं cytology पे so cytology की बात करें तो cytology बताता है यहां पे कि आपके person के अंदर जो cancer हुआ है जो हम cancer की बात कर रहे है उस याद सोरी जो आपने sale बेजा है laboratory में वहां पे कितनी number of sale कितनी है number of sales जो भी tissue आपने बेजा उसमें कितनी sale है वो कौन बताएगा cytological examination cytology से पता चलेगा कि इसमें इतनी sale है अगर वो number of sale जितना tissue में होनी चाहिए उतनी है तो okay अगर cancer होगा तो वहाँ पे number क्या मिलेंगे बहुत high sale के number मिलेंगे तो हम identify कर सकते हैं वहां भी तो दोनो clear cytology के specimen जो है वो आपको result immediately मिल जाता है इसलिए इनको प्रिजरू करने के requirement नहीं होती है histology के अंदर एक और condition हम बढ़ते हैं इसको आपने पहले सुना होगा उसको बुलते है frozen section सुना है frozen section frozen का मतलब जो tissue होता है उसको हम freeze करते हैं जो भी आपने specimen बेजा उसको slide पर रखते हैं उसकी slide बना के उसको freeze करते हैं और freeze करके उसका testing करते हैं identify करते हैं और वो आपको immediately result देता है कि tissue normal है या abnormal है वो किससे पता चलता है frozen सो फिर हम 15 दिन क्यों wait करते है जब इससे immediately पता चलना है तो 15 दिन क्यों करना है yes why you required 15 days if result is available in few minutes है growth करवाते है both will provide the same result दोनों से same result मिलेगा कि normal है या abnormal है cancerous है या नहीं है वो बताएगा दोनों ही test फिर हम अगर हम बात करें तो most common is this histopatology यह common नहीं है क्यों नहीं है अगर कोई चीज common होती है तो उसका क्या meaning होता है why it is common क्यों common होता है common किसको मानते है easy होता है okay point और so यहां पर जो easy most common का मतलब हो है जो best होता है जिसका result best होता है जो reliable होता है reliability की बात हम कर रहे हैं यहां पर अगर हम frozen की बात करें और इसकी बात करें तो reliability 100% मिलते है इस्टोपेटलोजी में यह जो बोलेगा वह confirm 100% sure है फिर आप बली denial करो कि मेरे को नहीं हो सकता है cancer तो मेरे दुस्मन को हुआ होगा बले ही आप बोल रहे हैं डाबडा में से आ रहा है लेकिन cancer confirm है अगर यह बोल रहा है लेकिन यहां पर इसने बोल रिया cancer it में भी possible कि वह गलत भी हो सकता है आगे जाके इस्टोपेटलोजी में negative यह सकता है सो यह reliability के basis पर इसका reliability बहुत कम होता है फिर हम करते क्यों है frozen कब करते है frozen section कब frozen section किया जाता है frozen section कब करते है yes like मैं एक surgery assist कर रहा हूं यह एक oncology surgery चल रही है और आपने breast cancer के लिए breast lump था और उसके लिए breast की surgery करी और जो छोटा सा lump था उसको निगा lumpectomy किया lumpectomy जब हम करते हैं जिससे यह lump था यहाप यहाप एक cancer था तो आप क्या करते हैं इसको ऐसे cancer करते हैं लेकिन जब हम इसको निकालते हैं तो यहाँ पे surgeon के mind में रहता है कि यार कई cancer का कोई piece रह तो नहीं गया अगर एक small piece भी आ रह गया तो वह क्या कोज करेगा वापस cancer नहीं करवाएगा सो इसको निकालने के बाद में हम क्या करते हैं इनके एक corner से anterior पार्ट से lateral पार्ट से middle पार्ट से और inferior पार्ट से और इसका deep जो है वहाँ से सबसे छोटे छोटे piece निकालते हैं और उन पांचोई piece को laboratory में भेजते हैं किसके लिए frozen section के लिए और वो उसी time आपको immediately बताते हैं कि यह tissue normal है या cancerous है अगर normal है तो मतलब आपने सारा cancer निकाल दिया और अगर लग रहा कि नहीं इधर वाले में cancer आए तो फिर वो इसको थोड़ा इधर extra काट लेते हैं अगर लग रहा कि इधर cancer है तो इसको ऊपर से थोड़ा extra काट देते हैं नहीं इधर cancer है जिदर काट दो जिदर cancer positive आता है उदर से extra ले लेते हैं तो फ्रोजन सेक्शन हेल्प करता है दूरिंग सर्जरी तो फ्रोजन सेक्शन कब बेज़ा जाता है तो आंचर क्या होगा इट्स सेंडे इंट्रापरटीवली जब सर्जरी चलती है तब प्रोजन सेक्शन अब यूज करते हैं बाकी क्या यूज करेंगे इस्टो पैथोलोजी क्लियर यह है बापसी इंवोल सर्जिकल इंजिजन अप स्माल पीसे आप इस्टीजनल का मतलब है बड़ा सा मास से उसमें चोटा सा इंजिजन दिया अपने और एक पीस निकाला इस इंजिजनल सो जब आप इंजिजनल करते हैं उसका मतलब है कि बड़ी ट्यूमर है और वहाँ से एक स्माल पीस निकालोगे जिसको हम अधरवट में बोलते हैं सब टोटल पायपसी पूरा नहीं निकाला उसका एक पीस निकाला शब टोटल एंड एक होता है एक सीजनल जिसको हम बोलते x2מים तोंटल यहां चोटा सा ट्यूमर होगया आप उस चोटे से ट्यूमर में से चोटा जपीस निकाले कि पहले चेक कराओंगा मैं तो संच्बवाएंध नहीं फिर पता चाहित है फिर इसको पुरा निकला और इसंच्च deshalb मैं पूरा ऐसे कट किया पुरा ही निकल जाएगा पार और सुचर कर तो वो केंचर है नहीं है तो भी पुरा निकाली दी हमने यह सो एक्सीजनल का मतलब टोटल पायपसी और इंसीजनल का मतलब सब टोटल पायपसी क्लियर एक्सीजनल जब करेंगे तो ट्यूमर मास्ट क्या इसके अलावा और कितना आपके सामने रख दिया फिर पूछ रहे मेरा नाम क्या है शामलाल मेरा नाम क्या है शामलाल रहे दिल लिखा हुआ देखो बड़े बड़े अक्सर में इसके अप्सर में बड़ा ट्यूमर होता है उसमें से स्मॉल पिस निकालते है और एक्सीजनल में स्मॉल ट्यूमर होता है उसको पूरा निकाल देते हैं यस इंडिकेशन क्लियर है मुग करें आगे नेक्स्ट बाइपसी में एफ एन हैसी दाट इस रफाइन नीडल एस्पाइशन साइट नोधी जो भी बता है मैंने नंबर आप सेल आपको बताएगा और इट इस मोस्ट कॉमनली यूज दिन केस आप ब्रस्ट कैंसर पार कुछ नहीं आप लोग लिए कुछ नहीं है आप अराम से रिलेक्स से रहो नेक्स्ट एस्पाइरेशन ओप सेल बाइफाइ निडल बेसिकली बोडी के अंदर कुछ और्गंस कुछ बोडी पार्ट्स ऐसे होते हैं जहां पे इंसेजनल मार्क इंपोटेंट हो जाता है लाइक फेस अब फेस पर इतना बड़ा कोई कट लगाना था यहां ट्यूमर हो गया काट दिया ऐसे और इसे बड़े-बड़े कि लोइड वह बन गें सारे और उसको लेकर आप गूब रहें अच्छा लगता है हम चाहते हैं कि यह जो है वो थोड़ा बना गए ऐसाई तो सर्जन भी वहां कोशिस करता है कि मार्क ना दिखे इसलिए हम सब क्यूटिकुलार सुचर लेते जितना फाइन सुचर हो सकता है करते हैं और वो सारा benefit किसके लिए सकार को prevent करने के लिए कसा करते हैं शौटिक लाइक फिमेल के अंधर के अंदर अगर ब्रस्ट केंसर में हैं अगर ब्र विए नेक्स्ट कीमो थेरपी बहुत इंपोर्टन टॉपिक कीमो मेन का टॉपिक है यह कीमो थेरपी यस चाहिए पी तरह बात करें बिल्कुल जितने भी ओनलाइन बोच कर रहे हैं अभी तो कमेंट हम आज देख नहीं पा रहें आप लोग के क्योंकि टाइम नहीं इतना कि मिल्कुल आपके लिए भी चाहिए थोड़े देर में डॉन्ट वारे आएगी नहीं पिलाए आज पिलाए आज पिलादिया कि निकलाए वह आप लोग की मिस्टेक हैं मेरी मिस्टेक नहीं है इस योवर बिस्टेक नोट माई कि आप लोग को पहले बोला सुबह से स्टार्ट हो जाना है साम को स्टार्ट होने से फिर दुकानी बंद हो जाती है यास क와 gini की मोघकी की आप की है अ् summertime का मेंज केमिकल चली कि मेंज करते हैं और की मिकल का मतलब ड्रक्स अप्ञश्यू स करते हैं कैंसर्स ड्रक्टख्ड जो केंसर को करने के लिए और उनकी बात करें पहला यह तो पढ़ले यह ओल्ड़ी फादराप केमो तेरपी सबसे बेस्ट जो वे है जिससे कीमो तेरपी हम दे सकते वह है Central Road is the best one, periphery से दे सकते हैं, बड़ बेस्ट नहीं है, बेस्ट वन क्या है, Central Line, Pic Line, Chemoport, Ekman, यह सारे best है, Pic Line और Chemoport is used for the long term therapy, Pic Line की बात करें, it is for the 6 month, and it is for 3 to 5 years, तीन से 5 साल तक Chemoport चलता है, और 6 मन तक Chemotherapy चाहिए, तो आप Pic Line के साथ आ सकते हैं, Pic Line means peripheral incertate, central catheter, The next is the Alaminar Flow Fault or Cabinet is used for chemo drug preparation, it is very important, All the chemo drugs are cytotoxic drugs, and you should take precautions for your self also, अपने आपको बचाना बहुत जड़री है, क्योंकि बाकी लोग को भी chemo देना है, आप लोग खुद chemo से प्रॉब्लम में हो जाओके, कैंसर हो जाएगा, तो उनको कौन chemo देगा फिर, इसलिए safety करनी है, आप लोग को अपनी, जब भी chemo preparation होती है, तो आप देखेंगे किसी private hospital में जाएंगे, आप जहाँ NAPH है, तो वाँ पर एक अलग से chamber होता है पूरा, और उसके अंदर एक negative flow का laminar flow रगा रहता है, जो सक करता है air को, प्लस आपको पूरा फिपीज वियर करना होता है उसके अंदर जाने के लिए, और उसके बाद वहीं पे drugs को load करके, जैसे हम normal antibiotic mix करते हैं, वैसा ही mixing होती है, बट उसके अंदर करना होता है, ताकि सारी drug कुछ exposure तो बाहर चली जाएं, आपके उपर spill भी हो जाएं, तो पीपी पहना हुआ है, उससे कोई issue आपको नहीं होगा, नॉर्मली ऐसे नहीं करना है, अगर थोड़ा सा भी कहीं लग गया, तो cancer कर सकता है, next, chemotherapy dose is calculated on the basis of BSA, that is body surface area, कैसे निगालते हैं, body surface area is equal to, under the root, height in, meter square, and weight in, kilogram, divided by, आरे क्या करते नहीं पता है, height, weight, divided by, 3600, यह square होना चाहिए, meter square, यह इसा formula होता है, body surface area calculate करनेगा, यहाँ पर formula कुछ नहीं पूछते हैं, उससे मतलब नहीं है, कि exam में जो question आता हो क्या आता है, कि एक patient आपके पास आता है, स्क्राइब किया, आप उसको कीमो लगाने वाले हैं, और पेसेंट को कीमो जो दिया जाएगा, वो पेसेंट के बीसे कल्कुलेट करके दिया जाएगा, तो अब आप आप एजे नर्स सबसे पहली आपकी प्राइटी क्या है, वहाँ पे options होते हैं, ask the patient for their height and weight, check the patient height and weight, check the patient file for their height and weight, or ask the patient height and weight from the doctor, so remember that never ask the height and weight to any doctor, any patient or any file, always believe on yourself, अपने आप पे बिलीब करना और उसकी height and weight उसे time check करना है, and you should check every time, एक बार check कर लिया है, यह नहीं सोसना हर बार वही रहेगा, हो सकता है, कीमो देने से patient का weight loss होगा, परसन दूबला पतला होगा, अगली बार वेट कम हो जाएगा, हो सकता है, जादा हो जाए, पता नहीं कुछ भी, so weight हर बार आपको check करना, और उसके according ही drug calculate होती है, तो कभी भी आपको उसका previous weight height ही लेना है, या पेसेंट से नहीं पूछना है, वो बोलेगा, होगा, 60-60 कुछ दो होगा, अब आप बोलोगे, 60 नहीं हो याँ सित्तर, 65 ले लेता हूं बीच में, फिर पता चला, उसका तो 55 ही रहा है, वीडियो भी निखाया था याद है, इसमें ऐसे प्रिक करते हैं, यह catheter आपका right atrium के opening पे होता है, next, drugs, drugs के अंदर कुछ drugs जो हम पढ़ते हैं, पहली drug है आपके पास, alkalating, anti-tumor, antibiotics, anti-metabolites, mitotic inhibitor, topo-isomerage inhibitor, और कुछ अदर, सिर्फ पास्ट लगेंगे, और इससे जो भी क्यूसर आएगा, एक्जाम के अंदर, यहां से अगर एक्जाम में कोई भी क्यूसर आएगा, तो आपका घलत नहीं होगा, और लास्ट में की मोमें तो ही आपकी एल्प करने के लिए, यास, स्टार्ट करें, पहली ड्रग, एल्किलेटिंग एजेंट, एल्किलेटिंग एजेंट के अंदर, पहला पॉइट इस स्पेसिपिक और नॉन स्पेसिपिक ड्रग, तो पहले मिनिंग समझ लो, स्पेसिपिक और नॉन स्पेसिपिक, स्पेसिपिक का मतलब, जो किसी specific part पर जाके ही work करती है, उसको हम क्या बोलते है, specific, तो जब हम cell cycle पढ़ते हैं, दो phase पढ़ते हैं, एक होता है M phase, एक होता है inter phase, और inter phase में G0, G1, S phase, G2 phase, पढ़ा है, तो drug जाके किसी भी phase को block कर दे, चाहिए G1 को करे, G2 को करे, S को करे, M को करे, उसकी इच्चा है, उसको हम बोलते है, non-specific drug, and if the drug is blocking a particular phase only, like आपने drug दिया और सिर्फ M phase को block कर रही है, तो उसको हम बोलेंगे mitotic inhibitor specific group of drug, drug सिर्फ S phase को block कर रही है, तो that is also a specific drug, तो non-specific मतलब वो किसी भी group को क्या कर सकता है, block कर सकता है, तो ये drug कौन सी है, non-specific, किसी भी cycle को, जो cell cycle की phase है, उसको block कर सकता है, तैली drug, cyclophosphamide, बहुत important drug, बहुत very well known drug, एक्जाम में multiple time इसकी question आते है, cyclophosphamide, alkylating agent drug है, और very widely used drug in alkylating agent, जो alkylating drugs होती है, उनमें सबसे common use होने वाली drug, cyclophosphamide, it is very well known for its side effect, which is hemorrhagic cystitis, और इसका exam में multiple time question exam में पूचा जाता है, so, most widely used alkylating agent, and it can cause hemorrhagic cystitis, hemorrhagic cystitis क्यों होता है, जब आप cyclophosphamide drug की बात करते हैं, तो cyclophosphamide drug की composition जब पढ़ते हैं, उसमें कमपोजिशन होता है, इसको हम बोलते हैं, एक्रोलिन, नोट इनुलिन, इट्स एक्रोलिन, यहां पे एक structure हम पढ़ते हैं, इसका नाम है, एक्रोलिन केमिकल है, यह किसमें होता है, ड्रक्स के अंदर ही होता है, it is not metabolizing in our body, not we can absorb in our body, यह जैसे ही आप लेते हो, वैसा ही बाहर निकल जाता है, यूरिनरी सिस्टम के तुरू, यह ड्रक्स बोड़ी से बाहर आएगा, किस के तुरू, यूरिनरी सिस्टम के तुरू, तो किड्नी इसको सीधा बाहर फैंक देगी, किड्नी से किसमें गया, ब्लेडर में, जैसे ही ब्लेडर में आएगा, स्पिंक्टर बंद है, एक्रोली नहीं यहां पहुँच गिया, अब यह जब यहां है, तो कुछ तो करेगा, तो इससे रुका नहीं जाएगा, यह क्या करेगा, मस्ती करेगा इस वाल के साफ में, और जब छेड़गा नहीं करेगा, इरिटेट करेगा, तो वाल क्या हो अब च्क करेगा, वाल क्या है, उडलेटा जब आ लएगमुःटै, नहीं जब ऒलते हैं, श्युच मने क इसका क्या है, हो जाम करें हो की में आइख उजिक इस मिदा किसका है, प्रापलेमुन का इसको बाह एखा है क्या है, इसको बॉаться, यह ठोरन्ट वहर से तुरंथ बाह और चार्ट एमेल उपर से डालने सकते सीधा कैसे बरे तो भई पेसंट को पानी ज्यादा पिलाओ पहली रेस्पोंसिबिलिटी पेसंट का वाटर इंटेक क्या करो इंग्रीस कर दो वाटर इंटेक के साथ साथ में अगर आप आप आई फ्लूट इंडिकेटेड है तो वह भी ज्यादा देश सकते हैं यूरीन ज्यादा बनेगा तो जल्दी से जल्दी बोड़ी से आउट होगा और आपका अक्रलीन ज्यादा एक प्रॉब्लम यहां पर क्रियेट करेगा सेगंड तिंग आप पेसंट के इंदर क्या कर सकते हैं इसको डेस्टोई करने वाली ड्रग दे कुर की एक्रॉलीन के इफेक्ट को कर देता और जब आकॉलीन काम नहीं करेगा हैं तो हैम्डिक सेट इस्टेटटप करेंगμεने तो यह कृषन आग्जाम में कि पएली रेस्पोंसिबीलिटी तो हमें क्या लिखनी में है increase oral intake हमें नहीं लिखना है कि पेसेंट को ड्रग दे दो पहले अगर option में fluid intake नहीं लिखा हुआ है Yes, clear है Welcome, Roitas या किस्वन पूछ रहे है All of the warning sign of cancer accept unexpected weight loss change in the size of lump or hoarseness of voice So weight loss होना It's not a sign of cancer It's not a warning sign of Cancer, cancer में weight loss हो सकता है बट वो इंडिकेटेड यह नहीं है कि cancer ही हुआ है Weight loss तो खाना नहीं खाने से भी हो सकता है हो सकता है दम दूबले पतले weight loss मना cancer हो गया ऐसा तो possible नहीं है हो सकता है यह किसी अधर वज़े से भी आपको weight loss की वज़े से दूसरा रीजन भी हो सकता है कि अधरेटिक एजेंट में सेगंड ड्रक सिस्प्लाटिन इट्स ड्रक विच इस वेरी वेल नौन फोर वोमिटिंग मतलब सबसे ज्यादा वोमिटिंग करवाने वाले ड्रक जितनी भी ड्रक से उन में सबसे ज्यादा वोमिटिंग कौन करवाती है पर्सन में वोमिटिंग करवाती है पहले से पता है तो प्रसन को क्या दे दो एंटी एमेटिक एंदर जिसको आप परिनोम के नाम से जानते हैं अगर ओंटेंचेटरण उप्शन में नहीं है सो जब भी सिस्प्लाटिन देंगे या कोई भी अदर कीमो ड्रक देंगे हर ड्रक देने से पहले क्या लगाते हम एंटी एमेटिक बिकोज एवरी ड्रक इस हविंग ए रिस्क पॉर डवलपिंग वामिटिंग एंड रिस्क पो सिस्प्लाटिन ड्रक चल रही है आप्सेंट में क्या अप्ल टेस्ट मन्टूइंग करेंगे तो आंसर क्या लिखना है कि एपक्ति और अर्यप्टी दोनों एक है किपनि संट क्या रिणल फंक्शन टेस्ट आपको करना है सेंपल लेना है कौनची वाइल में येलो या फिर दोनों वाइल होती है क्लेन वाइल और भेजना कहा है बायो केमेस्ट्री में आपको रिजन मिल जाएगा आपका किड्नी फंक्सन टेस्ट मिल जाएगा क्लियर नेक्स्ट अल्टेटिंग एजन में अगला ड्रग बुसलफेन अब यह सकता है आपके इलास्टिक टीश्यू यानि उन्हों सप्रेट हो सकते हैं वापस कॉंट्रक्ट हो सकता है लेकिन जब हम बात करते हैं बुसलफेन की तो यह बुसलफेन उनको फाइबर में कनवर्ट कर देता है अब यह स्प्रेड उखी सकता है इसे पर्सन के अंदर क्या प्रोब्लम आएगी बुसलफेन देने से ब्रेटिंग डिफिकल्टी पैसेंट को डिस्निया होगा और अगर पैसेंट में डिस्निया प्रजेंट है तो मतलब ड्रग का साइड एफेक्ट हो रहा है जब भी हम पैसेंट को बुसलफेन देते हैं उससे पहले आपको हमेशा क्या करना है प्लमोनरी फंक्षन टेस्ट परफॉंब करना है सो बूसलफेन, it can cause pulmonary fibrosis and bone marrow suppression जब भी ये ड्रग देते तो कौन सा test करना है, answer क्या लिखना है PFT, pulmonary function test next, anti-tumor, antibiotic के अंदर, ये भी कौन सी ड्रग है non-specific, जो पहले ड्रग थी, वो भी non-specific और ये भी है non-specific, very common drug, dynorubicin and doxorubicin याद रखने का simple चा तरीका, d4, very good so, ये सीधा जाकर attack करती है, इसके उपर और जब इधर attack होता है, तो फिर आदमी तूट जाता है क्यों क्योंकि यही तो जरूरी है जिन्दा रने के लिए, नहीं है so, hurt ये ड्रग आपकी बोड़ी में क्या produce करवाती है cardiac toxicity so, पहला point आजाता है, drug is contra-indicated in cardiac patient अगर patient में cardiac problem है, तो dynorubicin, doxorubicin drug provider नहीं करना है दूसरा, normal patient है तो उसमें बिना cardiac monitoring के drug नहीं देना है यानि ECG करवा के मंगानी पहले से, ग्राप पहले ही लेके आना है साथ में drug के time पे ECG monitoring लगा के रखना है, ग्राप चलता रहेगा monitor के इंदर सो वो आपको test करना है, जब भी आप dynorubicin, doxorubicin दे सो drug can cause heart failure and you require cardiac monitoring during the infusion of this drug clear, next, bleomycin, it is also very well non-drug for same pulmonary fibrosis और ये भी pulmonary fibrosis कर दी, तो क्या test करना है very important pulmonary function test, so pulmonary fibrosis course करता है और क्या करना है, PFT pulmonary function test, next, anti-metabolite cell cycle specific है, अगर cell cycle specific है, मतलब किसी एक specific face को block करेगा, कौन सी specific face, तो याद रखना है, this drug block the S phase of the cell cycle, protein synthesis जो phase उसको block करता है, अगर हम इसके category की बात करें, तो ये कौन से group में आती है, DHFR, DHFR, Dihydrofolate Reductase Inhibitor, जानते हो, क्या होता है, जानते हो ये, नहीं बता है, very good, very good, ये और very good, calendar, अब पेज भी नहीं बता है, तो सारे पेज खागे, अब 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 ये, तो, हम बात करें, DHFA, ये क्या होता है, dihydrofolic acid, this is the dihydrofolic acid, ये होता है, inactive form of folic acid, and it is converted into active form in the presence of DHFR, dihydrofolate reductase enzyme, और ये भाई साब सको convert कर देते हैं, THFA, tetrahydrofolic acid, and this is the active form of folic acid, और folic acid होगा, तभी क्या होगा, protein synthesis होगा, so bacteria क्या करता है, इसको convert कराके, protein synthesis करता है, और हम जो drug देते हैं, वो drug क्या करती है, इसको block कर देती है, जब ये block हो जाएगा, तो active form नहीं बनेगा, folic acid का inactive होगा, और inactive होगा, तो protein synthesis stop हो जाएगा, और bacteria की growth या, cell की growth, bacteria और cell, जो cancerous cell है, उसकी growth वहीं पे stop हो जाएगी, और आपका cancer ठीक हो जाएगा, so this is the mechanism of actions of the methotrexate, रख clear, so it is the dihydrofolate reductase inhibitor, it should be given with n by 2, n by 2 याद है, normal serine 0.45% half NS, half NS के साथ में देना है, it's a hypotonic solution, and it's a type of alkaline solution, आपकी ये drug जो होती है, वो alkaline medium में ही active रहती है, acidic medium में work नहीं करेगी, सो इसको हमेशा किसके साथ देना है, alkaline solution, normal serine 0.45% के साथ देना है, pH आपको monitoring करनी है, MCQ आता है, कि एक patient को methotrexate के साथ में आप discharge कर रहे हैं, घर भेज रहे हैं, tablet के साथ में, अब आप उस patient को discharge advice में क्या बताएंगे, सो भाई जब methotrexate चलती है, तो आपको कौन सा pH maintain करना है, alkaline, और alkaline pH patient को सब कुछ पता है, अभी बोल के बता देगा, अभी मेरा alkaline है, थोड़ दिर बाद अभी acidic होने वाला है, बता देगा, के से पता चलेगा उसको monitoring करना पड़ेगा, और pH monitoring करने के दो क्या है, यह की main तो तरीका तो एक ही होता है, वो होता है, blood sampling करके, और blood में भी arterial blood निकालके, और उसमें भी, ABG का सेंपल निकालके, machine में लगाएगा, तो patient बहुत इसली ऐसे करेगा, निकालेगा, machine में लगाएगा, रेजल निकालेगा, बोलेगा, यह तो acidosis हो रहा है, इसको alkalosis में convert करना पड़ेगा, yes, मुझे soda by cup थोड़ा लेना ही पड़ेगा, तो patient को क्या पता है, नहीं पता है कुछ भी patient को, बट patient को हम बता सकते कि, आप urine निकालेंगे, container में urine correct करेंगे, और उसमें stick dip करेंगे, और उसका color देखेंगे, अगर यह color यहां से यहां तक आ जाता है, तो यह acidic है, इससे आगे जाता है तो alkaline इतना तो समझ सकता है, वो teaching advice आपको discharge में patient को बतानी है, जिसको हम बोलते है dip stick method, क्या बोलते है, dip stick method, क्योंकि हमें urine का pH लगबग 8 maintain करना होता है, ज्यादा highly alkaline भी भी होना चाहिए, highly acidic भी होना चाहिए, so आपको 8 maintain करना होता है, उसके लिए आपको यह ध्यान रखना है, जिसकी हम बात करें clear, next, side effect of methotrexate is the apodotoxic drug, photosensitive drug, and जब हम folic acid का conversion बंद कर देंगे, active form नहीं बनाएंगे, तो cell की growth तो रूख गई, cancer cell की, बड़ उसके साथ साथ normal cell की growth भी क्या हो सकती है, stop हो सकती है, तो हम क्या करेंगे, पेसेंट को synthetic form of folic acid प्रोवाइड करेंगे, जिसका absorption सिर्प normal cell कर सकती है, और आप उसको क्या बोलते है, folic acid या जिसका अधर नेम क्या है, leucovarine, तो इसको हम बोलते हैं antidote of methotrexate, अगर methotrexate की severe toxicity होती है, यह पेसेंटी जैविंग, severe toxicity of methotrexate, वे विल प्रोवाइड, leucovarine और the folic acid as an antidote, clear, next, use of methotrexate में, it is very common used drug in the anti-cancer drug तो ही, उसके लावा ectopic pregnancy, when the fetus जो है, implantation होता है, वो नॉर्मली आपका chopper pole यूटरिस में आपको देखने को मिलता है, but if it is implanted outside the uterus, like tubal pregnancy, or abdominal pregnancy, or cervical pregnancy, अगर outside the uterus हो रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, ectopic pregnancy, और यहाँ पर हमारा मेन मेनेजमेंट का एम क्या होता है, what is the aim of management in ectopic pregnancy, sell को, growth नहीं करवानी है, so in case of ectopic pregnancy, the goal of management is to eliminate और भाहर निकालना, जो आपका product of conception है, उसको out करना, that is the priority हमारा goal हो ही है, because ectopic pregnancy कभी भी survive नहीं कर सकता है, चल नहीं सकती है, like pelopin tube पे implant हो गया, क्या, वहाँ पर बच्चा हो सकता है, और बहुत severe pain होता है, so हमारा main goal क्या है, उसको immediately वहाँ से eliminate करना, भाहर निकालना है, और उसके लिए हम क्या करते है, methotrexate देते हैं, यह methotrexate का mechanism क्या है, यह सिर्फ किसको destroy करेगा, fast growing cell को बोडी में, और अगर हम fitness की बात करें, तो fetal growth जो होती है, वो भी बहुत fast growing होती है, और इसी वज़िस से, यह methotrexate उसको जागे क्या करेगा, destroy, दूसरा patient आता है, पगड़ के गुटले, देखा है, रॉमेटोईड, arthritis, जो नी में बहुत दर्द है, इसलिए, बेंड नहीं करता है, इसलिए चलता है, पेरों से, बेंड नहीं होता है, वैसे सीधा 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 है, पर हाथ जादा किया, तो हाथों में दर्द होता है, वहाँ पे बहुत सारा, एक्सेशिव मांड में, जो सेल ग्रोध होती है, उन टीश्यू अर्थराइटीस हो रहा है, जो इंफ्लामेट्री सेल का डेलोप्मेंट हो रहा है, फास्ट ग्रोविंग सेल बन रही है, स्टेगमस, लड़ कड़ा के चलना, फ्लूरो युरसिल, इज अलसो नोन फोस्ट थे हैं एंड फूट, यह जिसकों बोलते हैं, पेरिफेरल नुरोपेथी, तिंगलिंग सेंसेशन, नंब्नेस, प्रिकिंग सेंसेशन यहाँ पे फील होगा, एंड फूट में उसकों बोलते हैं, पेरिफेरल नुरोपेथी, कौन करवाता है, आंसर होगा, फ्लूरो युरसिल, नेक्स्ट, मर्केप्टो प्यूरीन, यह ड्रग याद रखना क्यों ज़रूरी है, उसका रीजन है, बिकोज वी अर गिविन ड्रग फॉर दे मैनेजमेंट आप, कैंसर, किसके मैनेजमेंट में दे रहें, कैंसर के अंदर, और कैंसर की बात करें, तो सेल की ग्रोथ क्या होती है, बहुत ही, ज्यादा एक्सेस ही होती है, अब आप सेल को डेस्टोई करोगे, तो सेल जब डेस्टोई होगी, तो उसकी सेल डेमेज होने की वज़े से, हाई मांड में क्या जनरेट होगा, यूरिक असिड बनेगा, अगर आप बरकेप्टो प्यूरीन दे रहें, तो इसके अंदर भी क्या है, प्यूरीन और प्यूरीन एक प्रोटीन है, जब प्यूरीन का मेटाबूलिजम होता है, तो ये भी क्या मनाता है, यूरिक असिड, तो यही ड्रग इस सेल को डेमेज करके यूरिक असिड बनाता है, और इस ड्रग की वज़े से भी क्या बन रहा है, ऐुरिक एसीड इससे उरीक एसीड का लेवल कि यॉजाएगा बहुत ही घुई और यॉरिक गोडर्यक अजए गाउक बर अच tourist कड्यारिटिस गाउट को जब भी हम् Senhor तो यहां पर हमारी responsibility है always give the drug which can block this reaction और यहां पर जो एंजाई उता उसका नाम है Xanthine Oxidase So you should provide the Xanthine Oxidase blocker drug to the patient So the purine will not convert it into uric acid and person will not suffer with the gout or goutry arthritis So the drug which block this purine sorry this Xanthine Oxidase The drug is known as Allopurinol Allopurinol So this drug block the Xanthine Oxidase Allopurinol के बारे में क्यूसर आता है It is the group of drug which come under it is the group of drug which is known as Xanthine Oxidase inhibitor or Xanthine Oxidase blocker or Xanthine Oxidase antagonist drug Yes यह drug किसके साथ देनी है Merkeptopurine के साथ में So it can cause Hyperurisemia and Habitopoxicity Clear Hyperurisemia को treat करने के लिए आपको साथ में क्या देना है Xanthine Oxidase blocker drug Next Mitotic inhibitor drug it is the cell cycle specific और drug के अंदर Venkristine and Venplastine दो specific drug हम पढ़ते है Venkristine and Venplastine के अंदर main drug symptom जो आते है वो आता है involuntary dropping off eyelid that is tosis So person will have the tosis peripheral neuropathy and very very important constipation ये दो बार के उस्तन आप से पूचा है कि आपके patient को Venkristine drug चल रहा है तो आप उसके अंदर क्या सबसे important ध्यान रखेंगी और option के अंदर ना constipation होता है ना tosis होता है ना peripheral neuropathy होता है So यहाँ पे ध्यान क्या रखना है जब आप Venkristine दोगे और यह Venkristine आपके patient में क्या produce करेगा A common side effect that is constipation It will produce constipation So stool will deposited inside the lumen JIT में deposit हो जाएगा Now this hard stool जब JIT में deposit होगा और यह forcefully आगे push किया जाएगा Then it will damage to this inner mucosal lining जो अंदर mucosa उसको क्या करेगा यह mucosa को damage करेगा और उसकी वज़े से आपको inflammation और other problems होना start हो जाएगी इसी वज़े से Every patient with receiving their sales cycle specific Venkristine drug और sometime other drugs के साथ में भी हर person को lactolose syrup दी जाती है जितने भी chemotherapy वाले patient आते हैं उनको हमेशा daily basis पे lactolose दी आता है Lactolose क्यों देते हैं To soft the stool Stool को soft बनाने के लिए ताकि आपके patient में constipation ना हो इसका एक options एक बार आया था इसमें लिखाता बाउल रेजिमें यूज करना है क्या यूज करना है बाउल रेजिमें बाउल रेजिमें का मतलब बाउल को protect करने के लिए जो methods हम यूज कर रहें उसमें हम क्या यूज कर सकते हैं नेक्स्ट टोपो आइसोमरेज इनिबिटर यहां पे specific drug the etopocyte which is known for the orthostatic hypertension and it will produce orthostatic hypertension mainly when the drug is given very very fastly जब आप इस drug को बहुत fast infusion करवाते हैं fast देते हैं पेसेंट को तब यह drug क्या करेगी आपको orthostatic hypertension करवाएगी orthostatic hypertension means when patient is changing position suddenly the blood pressure will fall down that is known as orthostatic hypertension or postural hypertension and in this situation you should give the advice to the patient that you should change your position very very slowly and you can also support to the patient if patient is already having non-case for orthostatic hypertension slow the infusion ठीक है टेरीपोसाइट इस बॉन मेरो सप्रेशन अधर्स के अंदर एक ही ड्रग यहाद रखनी है टेमोक्षीफेन citrate कौनसी ड्रग है यह ड्रग अधर्स केंसर किसको ब्लॉक करता है अधर्स केंसर है रिखा तो यह ड्रग एस्ट्रोजन रिसेप्टर ब्लॉक करके उसके एफ्यक्ट को कम करवाती अधर इस्ट्री यह यह ड्रग so it is an estrogen antagonist drug drug of choice in breast cancer decrease the effect of estrogen now estrogen की बात करें तो estrogen के कुछ beneficial effect होते है और उन beneficial effect के अंदर पहला effect होता है कि estrogen जो है आपकी body के अंदर blood से calcium को bone में transfer करने में आपकी help करता है estrogen help the shifting of blood calcium to the bone और जब calcium blood से bone में जाएगा तो bone क्या रहेगी strong क्योंकि calcium is a chillating agent of our body यह भी क्यूसर पूस्टेते कभी कि which of the following chillating agent of human body तो answer क्या है chillating का मतलब चिपकाने वाला कौन चिपका के रखता है तो calcium जो है वो आपकी bones के चिपकाने का काम करता है it's a chillating agent so female जो होती है अगर आप देखेंगे मिनोपोस से पहले कभी भी female में osteoporosis नहीं होता है क्यों क्योंकि यह estrogen क्या करता है calcium के level को हमेशा card deposit कर वाता है बोन में और बोन में calcium रहेगा तो चिपकी हुई रहेगे मजबूत रहेगी और और कभी बॉस्ट परसिस नहीं होगा जब हम यह drug देंगे तो इस estrogen का effect क्या हो रहा है decrease तो calcium जो आपका blood से bond में सिप्ट हो रहा था वो भी क्या हो जाएगा और जब blood से bond में सिप्ट नहीं होगा तो इसका level क्या हो जाएगा increase, blood में increase और blood में increase तो क्या करेगा hypercalcemia, it's a very common side effect of tamoxypane citrate second thing, bond में जब calcium नहीं जाएगा तो bond कैसी हो जाएगी weak and person will have a higher chance for the pathological fracture और osteoporosis तो वो भी हो सकता है so it can cause hypercalcemia और जब calcium का level बहुत severe बढ़ेगा तो calcium आपकी body में यह भी deposit होना start होगा joints जहां भी इसको space मिलेगा and specifically it gets deposited in your eye orbital cavity and due to that deposition it will produce visual disturbances so आपको vision problem आएगा steroid भी दे सकते है पेसेंट को आपके immune system को suppress करने के लिए bond मेरों के rejection को prevent करने के लिए so steroid therapy में dexamethazone प्रेटनसोल जब भी steroid देते तो साथ में क्या देना है anti-acid देना है ताकि पेसेंट के अंधर किसी तरह का कोई भी gastric problem या पैप्टिक culture होने के chances ना रहे next toxic effects of chemotherapy most common is nausea and vomiting and to prevent this problem we always provide पेसेंट undencetron or other anti-emetic drug before giving chemotherapy alopecia is the loss of air it is temporary क्यों सब्सक्राइब एक्जाम में कि पेसेंट is having chemotherapy and पेसेंट को आपने explain किया कि आपकी बाल सारे जाएंगे और आप ऐसे हो जाओगे पेसेंट बहुत ही ज्यादा suppressed depressed हो गया बहुत tension में है और पेसेंट को क्या advise करोगे आप सो पेसेंट को बोलना है कि यह temporary होता है permanent नहीं होता है छे महीने चलेगा तो छे महीने रहेगा जैसे ड्रग बंद वापस आना start अब दूसरा तरीका है कि भई छे महीने तक आपको थोड़ा बुरा लग सकता है और उस बुरे लगने को अटाने के लिए अपने उपर क्या लगा दो एक केप लगा दो केप पैना पिता जी नहीं बन पाएंगे इसके बाद कीमो देने के बाद ना माता जी बन सकते हैं ना पिता जी बन सकते हैं तो यह specific advice patient को देनी है और specifically counseling भी कि जाती है if persons are unmarried अगर साधी नहीं हुई है बच्चे नहीं है तो उनको advice करते हैं कि you can go for the sperm preservation or the ovum preservation so after IVF मेरी इसके बाद IVF से क्या किया जा सकते हैं वे भी delivered करके आप माता जी या पिता जी बन सकते हैं वो उनको बताया जाता है वो उनकी choice है करना नहीं करना है यह आपको उनको बताना है क्योंकि यह क्या होता है permanent fertility जो है वो permanently loss हो जाती है बंवरोड करेगा और बंवरो , इसलिए को यदिइ बंवरोड करेगा इसलिए पेसंट्स को या कर आता है अपने बंवरो को क्या करना इं प्रिजरू कर लो पहले से यह बात में मोन मrated जब करें दो कि नभी हम चाहिए पर बात कर आप SHSA छेब हैं जब भात करें सेल नहीं होता है तो छेल फोस्पेति कि आपका है पर लेक इहाँ है सो ऑफार और आपको यॉरिक थे इसमें ट्यूमर लाइसेस सिंड्रॉम नेक्स्ट एक्स्टावेसिशन और इसमें कोई किनूला ढाल रखा है यहां से अगर कोई किनूला बाहर निकल के फ्लूट लीक हो जाता है तो इसको हम बोलते हैं इसको हम क्या बोलेंगे एक्स्टावेसिशन तो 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 इसको हम क्या बोलेंगे एक प्रिश्य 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 प्रिश तो आपका प्रेसर लगाने से और ज्यादा क्या होगा अप्जोप्शन ज्यादा डीप होगा और अंदर चला जाएगा ज्यादा देमेज होगा लाइक इन केस और निडल स्टिक इंजरी देखा है जैसे इनिडल स्टिक इंजरी होती है एक खून ड्रॉप ब्लडगा आता है उसको भी मेरा खून जैसे आपके खून और किसी का खून है यह नहीं और उसके बाद कुछ होते हैं इसको दबा दबा कि यह से निकालेंगे आप घबराने से ओसाई नहीं होगा तो डू नॉट पैनिक नेवर स्क्वीज दफिंगर नेवर सक्वीज करना है और क्या होगा मेरा मेरा में तो हैचाईवी हो गया रहे कहां से हो गया अभी तो निडल लगा है एचाईवी बहुत दूर आगे तो ध्यान लखना है दियान दूरिंग वाटर वित नॉर्मल सॉप सॉप और वाटर से उसको फाइव तो टेन मिट तक वास करें और उसके बाद अपने सुपरवाइजर को इंफोर्म करें और आपका जो है अर्टी एंटी रिट्रो वाइरल जो थेरेपी है वो स्टार्ट जाएगी और आप ठीको आपका जो प्रश्टार में परकिशन पूचे जाता है का कॉमन साइड एफ़ेक्ट क्या होता है तो ऐंसर क्या होगा सटी किस थे मोस्त कॉमन साइड एफ़ेक्ट ऑप रेडियेसन थेरेपी sore throat अगर आप radiation प्रोवाइड कर रहे हैं नेक एरिया में that will produce sore throat बार बार throat के अंदर sore फिलो ना it is very common in case of radiation given in the neck region the next is external radiation यानि radiation का जो source है वो body से बाहर है उसको हम क्या बोलते external और अगर source का body के अंदर है उसको हम क्या बोलते internal एक्जाम में क्यूसर इनके other name पे आता है so external is also known as tele therapy and internal is also known as brachy therapy याद रहेगा tele and brachy therapy next radiation therapy में अगला the most common radio isotope used in brachy therapy brachy का मतलब internal radiation therapy और वहां पे सब से कोमन टैप का radio isotope जो हम यूस करते है वो क्या होगा iodine 131 i131 that is the most common radio isotope अगर हम बात करें tele therapy की तो वहां पे कोमन होगा that is cobalt 60 external के अंदर और इंटरनल में iodine 131 to prevent the irradiation wash the irradiate area with soap and water जब हम radiation करते हैं तो उस पार पे बहुत इचिंग होती है और skincare बहुत इंपोर्टेंट होता है नेल्स सोट रखने पेसेंट के skin के उपर कोई तरह का कोई भी emollient, cream, तेल, powder कुछ नहीं लगाना है डॉक्टर से पूछ के उस एरिया को normal soap and water से क्या कर सकते हैं wash कर सकते हैं बस इसके लावा और कुछ भी नहीं करना होता है pregnant nurse not allowed to care the patient in radiation therapy or the department यह अपनी सेप्टी के लिए है कि कभी भी pregnancy के टाइम में specifically in the first trimester even कभी भी allowed नहीं है नाइन मन तक लेकिन first trimester तो बहुत important है क्योंकि वहाँ पे organ genesis चल रहा है और अगर उस टेम में radiation exposed हुआ तो बच्चे के अंदर congenital deformities हो जाएगी इसलिए कभी भी radiation department में pregnant female को allowed नहीं करते है next radio इस पे जाने से पहले एक और point sometime question आता है कि अगर radiation जो implant है वो बाहर निकल गया internal radiation therapy में तो हमें अपने आपको होश्यार नहीं समझना है patient के भीटाइड के उपर एक बड़ा सा container रखा होता है लेड केप के साथ में और उसके साथ में एक long handle force app रखा होता है so simply लेड़ अपरेंट पहनना है अपनी safety के लिए हमेशा लेड़ अपरेंट को patient के फ्रेंट पे फेस करवा के रखना है बेग कभी भी फेसे पेसेंट को नहीं दिखाना है patient को बोलना है आगे से पीछे से बिल्कुल no हमेशा रूम को exit करते टाइम backward जाना है कभी भी ऐसे नहीं जाना है पीछे से यह चल रहे है patient हाँ ठीक है अरे भी पीछे सारा radiation expose होगा क्योंकि आगे से ही protection होता है लेड़ प्रिंट कहां protect करता है front से back side से protection नहीं करता है next point जब भी आप कोई भी पहार निकल जाता है internal source तो उसको हमेशा long handle force ship से उठाके container में ढाल के बंज कर देना है और फिर किसको inform करना है doctor को हमें कुछ भी वापस reinsert उसको नहीं करना है next किसी भी person को internal radiation therapy वाले patient के room में 15 minutes maximum normally 10 to 15 minutes हम बोलते हैं लेकिन maximum time के तरह है 15 minutes है उससे ज़्यादा allowed नहीं करते है minimum distance free fit is the minimum वो तो कम जब होनी चाहिए उससे दूर आपकी इच्छा है वहाँ रखो patient को राम राम भोही से कर लो आपकी इच्छा है आपको कुछ करना है नहीं करना है बात करनी है नहीं तो कोई बात नहीं पास में बिलकुल नहीं जाना है नहीं तो उस patient में cancer होने के चांसे बढ़ सकते हैं next radio sensitive tumor जो एक्जाम में कभी-कभी आ सकता है कि कौनसी highly sensitive है कौनसी medium है कौनसी list है तो highly के अंदर आपका आता है lymphoid anaplastic, lymphocytic and pancreatic और इन सब में सबसे highly sensitive tumor है pancreatic cancer जो सबसे highly sensitive radiation के लिए होता है so radiation exposed से pancreatic cancer हो सकता है और अगर pancreatic cancer हुआ तो उस पे radiation देके उसको ठीक कर सकता है क्योंकि यह highly sensitive है moderate के अंदर आपका reticular and squamous cell और list के अंदर आपका आता है the mesenchymal और the osteofibroma और वी केंसे connective tissue और इसमें सबसे common आपका osteocyte bone cancer जो सबसे least sensitive होता है इसलिए आपने देखा होगा कि जो हम लेड़ेपरिन पहनते हैं वो सिर्फ यही पे पहनते हैं पेरों पे तो नहीं पेहनते हैं इधर तो नहीं पेहनते हैं पैना यहां पे भी ऐसा पैना इसा पैना इसा पैन लो सिर्फ अंदर रही जाती है वहां से इसलिए cancer होने के chances नहीं होता है बोन में radiation exposure से कभी cancer नहीं होता है लेकिन आपके पैसें में हर्ट में लंग्स में लीवर में स्टमक में radiation डालने से cancer हो सकता है इसलिए हम यहां पे क्या पहनते हैं प्लेड़ेपरें नेक्स्ट साइड इफेक्ट पढ़ा दिया एओ टीवरिद्पस अरिध्मा डहर्मट इस में इसमें याद किया रखना है तो क्रेंट कुररिस नेक्रेजिन में है तो सौर्थ रॉald is the most common imito-lympoid cancer so bone marrow transplantation is the process of taking cells from the bone marrow for the retransfusion of the patient cell लेके पेसें बही वापस transfuse करना उसको हम क्या बोलते bone marrow transplantation next next stem cells are administered same as the blood transfusion via central catheter बहुत सारों ने सोचा होगा केसे निकालते हैं केसे डालते हैं तो निकालने का प्रोशिजर जोता है वो क्या होता है bone marrow का होता है bone में होता है so हम निकालते हैं multiple needle puncture करके ऐसे बार-बार needle puncture करेंगे bone में फिर एस्पिरेट करेंगे most common site is the most common site is the posterior iliac crust posterior iliac crust is the most common in adult and the TBI is most common in बच्चों में सबसे common is the tbial bone so ये common site है बाकी other flat bone से भी आप निकाल सकते हैं so bone मेरो major amount होता है वो flat bone में होता है और बाकी other bone जो होती है जिसमें बहुत कम होता है तो निकालने ता ही हम flat bone से आपके iliac crust most common और बाकी बच्चों में tbial bone is the very common और ये transplant केसे करते है तो उसका आंसर होगा जैसे हम पेसेंट को blood transfuse करते है सेम उसी तरह से आप पेसेंट को क्या करवाते है आपका bone marrow भी transplant करते है बस इसमें केर थोड़ी ज़्यादा ध्यान रखनी होती है क्योंकि infection होने के chances यहां पे ज़्यादा होते है next common site अभी बताए मैंने the posterior ile crust in adult and the child is having TBR umbilical code blood is also a rich source of stem cell it is also a very important point like umbilical code यह जो हमारा umbilicals होता है और जो placenta होता उसको discard कर देते है after delivery उसको नहीं रखते है लेकिर उसके अंदर जो blood होता है वहाँ पे high amount में क्या होता है stem cells होता है और आप उनको remove करके preserve कर सकते है further future use के लिए जो बहुत important है तो यह भी stem cells का source हो सकता है autologus अपना निकालके अपने लिए prevent preserve करना that is known is autologus autologus is the very common type of autologus is the common type or we can say most common type of donation जो सबसे common होता है engraftment means like आप ने इदर blood में दिया stem cells का है blood में है उनका real place का है bone stem cells का blood से bone में shift होना that process is known as engraftment and engraftment का indication होता है जब आपके blood के अंदर RBC WBC और platelet का level बटना start हो जाएगा मतलब bone marrow में जो bone है वो bone marrow मिल चुका उनको और उनका production उनने start कर दिया इसलिए आप daily basis पे क्या करता है इस patient में CBC complete blood count तो question आता है कि engraftment successful हुआ या unsuccessful इसको check करने के लिए कौन सा blood test करना है तो daily basis पे आपको complete blood count करना है और most common line कौन सा यूज करता है एक बान जो direct chest पे हम लगाता है एक बान catheter next complication, graft failure, graft versus host disease पता है दो type के immune system बन जाता है एक होता है graft का immune system और एक होता है host का immune system host का immune system बोलता है कि भई ठीक है मैं तेरे को accept कर लेता हूँ मेरी body में गया graft उसको मेरी body बोला कि okay आप acceptable हो आपको कुछ लिए करेंगे अब यह graft अपना immune system को activate करता हूँ और बोलता है एक minute रुको आपको भी मैं check कर लेता हूँ आपको मैं accept करूँगा और नहीं करूँगा लाइक अगर वह काली दास वाल एक्जाम्पल याद है आपको तो वह उसी टाली पर बेटके उसको काट रहा जिदर इदर बेट डाली इदर है तो इदर ही बेटा इदर से काट रहा है उसको नहीं पता जब यह कटेगी तो इसके साथ मैं भी नीचे गिरूंगा क्या दे बही काटना तो इदर बेट और आगे से काट ता कि वह इस गिरे तू नहीं गिरे यहां पर ऐसा ही है कि यह इसको मार रहा है जब यह मर जाएगा तो तू का जिन्दा रहेगा फिर ग्राफ्ट भी क्या गया खतम सो इसको हम क्या बोलते ग्राफ्ट वर्सेज यह है वहाँ पे अब्स्रक्शन आजाता है और वेरी कोमन ड्रग जो मिया पे यूस कहते है रगोफ चोईस पोर इस कंडिशन दे फिप्रोनेट प्लेट यादे देफड़ अधिज़ चोईस पोर इस वीन आप्लोजीव इस नेक्स क्या ब्रस्ट कैंसर अभी बताएं थोड सेल में दर सबसे कमन में स्क्राइब। इन पस्क्राइब। अक्टूबर। में जो भी श्केल के लिक केमपेंट करके चलाते हैं। वो पूरे मन्थ तक एक रिबिन करते हैं तो पिंक रिबन साइन is the sign for breast cancer awareness ऐसे एक पिंक रिबन पहना जाएगा सल्ट पर यह जाहां भी वो वेर करते हैं कपड़े लगागे रखते हैं पूरे महिने तक इसा रहेगा तो यह सिंबल किसका है इट्स एन breast cancer awareness symbol पिंक कलर में होगा वो आपका पिंक रिबन सिबन यह लिखा हुआ है दा पिंक रिबन इस एंटरेशनल सिंबल अप प्रस्ट केंसर अवार्णेस वर्ड नेस्नल स्योरी नोट वर्ड नेस्ननल मेपृफिय डे तोर्ड फ्रैड इस अउक्टवर हीर अचने साल ऑप्ट यह लुग क्या होगा वर्ड मेमोग्राफी डे आम चैल्यवरेट करता है gäller नेकस्ट 3rd Friday of every October, every year October month में जो मैं देखते हैं और वहां पे mammography day self-date होता है अगर आपकी बुक में लिखा देट लिखा होगा तो उस येर का होगा जिस येर में प्रिंट होगा देट लिखा है उसमें बुक में देट लिखा है नहीं लिखा है बस ठीक है so early menarche and the late menopause are late and late pregnancy and null Boy is the risk factor of breast cancer so जतना जल्दी menarche starting of menstrual cycle और जब menstrual cycle starting होगी तो gastron का level बढ़ना स्टाट हो जाएगा और अगर menopause so ज्यादा नहीं तक उसके लावा late pregnancy or nulli प्रेटि यहाँ पर भी estrogen का लेबल आई रहता है और इसकी विए से ब्रॉस्ट केंसर होने के चांसी जो यहां पर बढ़ जाते हैं डॉटल केंसर थोड़ देर पहले पता है मैंने लैक्टी फेरस डॉक्त के अंदर कैंसर हो जाता है यह दिस दॉक्तल कैंसर ओर मस्तल कमन प्राट अफength ए से प्रॉक्त वाट कीजिए लाट प्रॉटल कान से वीए सबीपल ब्रॉस्ट क्रॉटल काल пл सक्टल कीजिए यहां पर्कार्ट ईंगीजर्ट इस्पल्फेंट आपर उसका ओद्वनेट चांस में प्रॉस्टिं ए सथ लिपाल आफर उससेन इर्रेगुलर सेप आपको मिलेगा इसको क्या बोलते इर्रेगुलर सेप पाल्पेट करने पे फील हो रहा है उसको बोलेंगे कारेक्टर स्टिक सॉप्रस केंसर निपल डिस्चार्ज एंड रिट्रेक्शन मैनेजमेंट अभी बता है था टैमोक्सिफेन सिट्रेट इस एस्ट्रोजन डिसेप्टर ब्लॉकर ड्रग यस यह साइड इफेक्ट आ ओल्डेडी देख लिए सारे नेक्स्ट सर्जिकल मैनेजमेंट इस इंपोर्टेंट एक्जाम के लिए यहां से क्युस्टन आता है पहला आपका है लउप्पक्टोमी अगरं हम बात करें लॉप्पेक्टोमी एप को आपने आसे काटके निकाल द्यु इसको हम प्या बोलते लॉप्प्प्प्पप्प्प्प्प्त अग्स 555 एउस दिसे हे निक्ना और फिर बचे विए पार्ट को दोनों को ऐसे स्ट्रेच करके शुचर कर देते हैं MRM मोडिफाइड रेडिकल मास्टेक्टोमी दो बार एक्जाम में क्यूशन आया है MRM के अंदर पूरा का पूरा ब्रस्ट उसके साथ में जो आपका एक्जिलरी लिंप लोड होती है एक्जिलरी लिंप लोड डिसेक्शन, ALND यहाँ पे पैक्टोरलिस मेजर और पैक्टोरलिस माइनर मसल्स को रिमूव नहीं करते हैं सिर्फ ब्रस्ट इस्यू उसके उपर की स्किन और एक्जिलरी लिंप लोड है उनको हम आउट करते हैं इसको हम क्या बोलते हैं MRM total simple mastectomy उसको भराकी lymph nodes और नहीं निकालते हैं उसको हम क्या बोलते हैं simple mastectomy only mastectomy जहाँ पे ब्रस्ट को निकाला जाता है and radical mastectomy जहां पे ब्रस्ट उसके साथ में ALND कि अशके साथ में पैक्टुर statistics major and factor leaf operator minor दोनों मसिल्ज को निकाल देते हैं कि उस सर्जरी को हम क्या बोलते है रेडिकल मैस्टेक्ट्वूमि तो किसमें क्या निकालते हैं यह याद रखना उसको हम क्या बोलेंगे? Brust Reconstrics. Clear? Yes. Important after surgery, Nursing Management. In Nursing Management, हम ड्रेन लगाते हैं. This is the negative pressure drain. ये negative suction drain होता और ये negative pressure से suction करता है. So, हमारी responsibility है कि ड्रेन हमेशा क्या रहना चाहिए? Charge रहना चाहिए. इसको हम बोलते हैं, Charge रहना चाहिए. So, क्यों रहता है कि ड्रेन लगा रहना रहता है? रोमोवेक या हमोवेक और फिल हो गया. अब क्या करोगे आप? So, clamp the drain इसको clamp करना है, open करना है, empty करना है, compress करके वापस इसको negative charge कर देना है. Next. JP drain, same. ये भी negative pressure drain है, but pressure का difference होता है. हमोवेक के अंदर high pressure होता है, with hard tube होती है, लेकिन या फ्लैक्सिबल tube होती है, और pressure क्या रहता है, यहाँ पे low pressure रहता है, minimum pressure रहता है. नर्सिक मेनेजमेंट में important position, lymphatic drainage, जो यहाँ पे एकजिला में आपने surgery करिए, उसको improve करने के लिए, आपको heart से नीचे ले जाना है, तो आपको इसको semi-faller position और जो surgical side का hand है, उसके नीचे क्या लगाना है, shoulder के नीचे pillow लगा कि इसको heart level से उपर रखना है, ताकि lymphedema होने के chances ना रहे. Surgical side elevated above the heart, no IV injection, no BP measurement in surgery side. जिदर surgery किया है, उस हाथ में न BP लेना है, नहीं आपको कोई blood sampling करना है, ना को injection लगाना है, अगर ऐसा किया तो क्या होगा? क्या होगा? If you are checking blood pressure or if you are giving injection, क्या होगा? So it will increase the pressure in the hand और pressure पढ़ेगा, तो वहाँ से lymphed लीक होके आपके एक्षिलाम आएगा और लिंपीडिमा ऐसे हो जाएगा आथ अप अंदर इडिमा हो कैसे फिर आद इस से रहेगा, इंदर इडिमा हो जाएगा इस से हाथ ही रहेगा पिसे, So lymphedema को प्रिबेंट करने के लिए करते हैं, के साथ में बॉल्सक्वीज एक्ससाइज दी जाती है थाकि लिंपीडिमा नाओ, Clear? Next, Cervical Cancer, So it is also a very common cancer, After breast cancer, the cervical cancer is also a common cancer, Early age of first intercourse and the frequent intercourse with multiple partner are the risk factor for cervical cancer. What is kasexia? It is a type of muscle wasting syndrome, Muscle wasting syndrome जो हम पढ़ते हैं, जहाँ पे generalized weakness होती बोडी में, उसको हम क्या बोलते हैं? Kasexia, So आपको इसमें बहुत जादा weakness और muscle wasting देखने को मिलेगी, इसको हम बोलते हैं, Kasexia, Hemorrhage, सब से important symptom में आता है Hemorrhage, Cervical Cancer के अंधर, Painless Bleeding, It is a clinical presentation indication for this cancer, Hemorrhage is the most important symptom of cervical cancer, And यह तो बहुत बार आपने सुना होगा, Screening Test for Cervical Cancer, Pap Smear, Is the screening cancer for cervical cancer, Four main symptoms, The Cervix Bleed on the Touch, जैसे आप Cervix को Pulpate करेंगे, क्या स्टार्ड होगा? Bleeding, उसके साथ में, It is Friable, Easily break होने वाला, It is a fixed and has lost its mobility, अगर हम नौर्मल बात करें, नौर्मल अगर हम बात करें, तो जो Cervix होता है, उसमें एक mobility होता है, Cervical Dilation, जो हम बोलते है, नौर्मली जब बेबी डिडिर होता है, तो दैले होता है, और नौर्मली वापस contact हो जाता है, तो इसमें एक Dilation, जो होता है लेकिन यहां पर क्या हो जाएगा, फिक्स, नौर्मलिटी, ना दैलेट होगा, ना चॉंटक्ट होगा, एंग लाट्वन इस, Induration of Cervix, जो हम एंटिपाइटिक लगा के Induration, चेकरते हैं, कितोना बड़ा होगा यहां पर, रेट रेट वो एंडूरेशन, बेसाई सर्विक्स के वाल पर भी क्या मिलेगा, आपको एक क्लियर एंडूरेशन मिलेगा, Management, Connization, What is Connization? With the help of Cryo Surgery, With the help of Cryo Surgery, What is Cryo Surgery? So Cryo Surgery is also known as Cold Surgery, With the help of Liquid Nitrogen, और Nitrous Oxide, आप एरिया को freeze करते हैं, और फिर सर्विक्स को ऐसे, Conn Shep पे कट कर देते हैं, यह सर्विक्स हैं, तो इसको इस तरह से, Conn Shep में काट देंगे यह वाले पार्ट को, इसको हम क्या बोलते हैं, Connization, जहां पर यहां पर cancer था, इदर इदर तो उसको काट के निगाल दिया, Conn Shep में, Next, Laser Therapy, Laser Use करके भी हम कर सकते हैं, TH, Total Abdominal Histectomy, Abdomen कट करके, Histectomy करेंगे, So, दोनों में कभी कभी डिफरेंस पूछ लेते हैं, Total और Radical में क्या डिफरेंस है, So, Total Histectomy में सिर्फ यूटरस, सर्विक्स और और उसके साथ में फिल्पिन ट्यूप, लेकिन जब हम Radical की बात करते हैं, तो वहां पे, Total Histectomy के साथ साथ में, वन थर्ड पार्ट ओव वेजाईना, और पैल्विक लिंपनोड उनको निकालते हैं, उसको अम क्या बोलते हैं, Radical Histectomy. Next, Nursing Management, So, Limit Stair Climbing, Heavy Weight Lifting for 2 Months, Because, जब हम वैट लिफ्ट करते हैं, तो सारा प्रेसर जो है, आपका पैल्विस पे होता है, वैलकुल, Biopsy is the confirmatory test for the cervical cancer. Next, Avoid Tub Bath and Sitting for Long Period. So, जब आप Sitting करते हैं, लंबे टाइम तक, तब बात करते हैं, तो उस कंडिशन में, Sitting बात या तब बात, जब ही हम करते हैं, Sitting की कंडिशन में, तो वहाँ पे आप देखते हैं, कि जो सारा weight होता है, वो आपके pelvis पे होता है, और surgery भी वहीं करी गई है, इसलिए आपको ये avoid करना है, long time के लिए, Avoid intercourse for three to six weeks, Monitor Vaginal Bleeding, and Early Emulation, पहले भी बताया था मैंने, after surgery, सर्जन की पहली choice क्या होती है, पैसेंट जितना जल्दी चल सकता है, उतरा जल्दी उसको क्या करना है, move करना है, ताकि surgical complication को prevent कर से, next, uterine cancer, the next one is uterine cancer, cancer of uterus, slow growing tumor, arising from endometrium, mucosa of uterus, क्यों सनाता है, uterus के अंदर जो तीन में लेर होती है आपकी, perimetrium, myometrium, endometrium, most common cancer किस लेर में होता है, बहुत है, सबने पी लिया, बहुत है अब, कोई बात ने लिए आप बहुत है, उसको पिला एकुजा, यस, अरे ज़्यादा चाई पीना भी, स्वास्ते के लिए क्या होता है, फानी कारक होता है, आप लोग को लगता है कि चाई पीएंगे, तो अच्छा लगेगा, बढ़ अच्छा नहीं लगता है, it is very harmful for your body, so, मेरे को, अच्छा आमें फोलो कर रहे हो, आप ने, कुछ समझ नहीं हा ना क्या कह रहे हो, आप लग, हाँ, वेरी गुड, तो, बढ़ चाही तो है, एक बाहना, बाते करने का, बाकी कुछ होना नहीं है उससे, कुछ नहीं होना है, और सबसे बड़ी, जो इंडिया की सबसे बड़ी प्राब्लम है, कहीं भी जाओगे, लोग जो है कौना डूंडते रहते हैं, मौका देखते ही, उसके उपर डाल देते हैं, तुने किया, नहीं तुने, सो वो जो चाही होता है, वो इंडिया में सबसे कॉबन होता है, और उसका रीजन, एक रीज़न, वो जो सबसे लास्ट में कच्रा बसते हैं, वो टी लिफ हमारे पास आती है, पता है आप लोग को, जब चाही बनती है न, एक सबसे उपर वाला वो अलाग, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, लास्ट में जो बच जाता न, ये पेकरो यहाँ वालोग लिए, वाग बकरी चाही, काटा टी, मिश्रिलाल चाही, सारा कच्रा चाही है, कोई चाही नहीं है, आप, जो, जहां पे चाही का प्रोडेक्शन होता है, लाइक, साउथ साइड में या चिदर भी होता है, वहाँ आप जाएंगे और देखोगे, तो उसका अलग ही फिलिंग होता है, ये चाही नहीं है, ये तो सिर्फ टाइम फास, नेक्स्ट, तो हम बात करते हैं याँपे, यूट्रस के अंदर कैंसर की, येस, यूट्रस में कैंसर की हम बात करते हैं, तो मुस्ट कोमन लेयर्स आफेक्टेड होती हो कौन सी है, ये अंदोमेट्रिल कैंसर इस वेरी कोमन इन उतराइन कैंसर, नेक्स्ट, अर्योगी बाते है, रिस्क फेक्टर अप उतराइन कैंसर, तो यूज अप ए र्ट और एच आर्ट, हर्मोन रिप्लेश्मेंट थेरपी, और एच आर्टी, ए आर्टी एस्ट्रोजल रिप्लेश्मेंट थेरपी, जितना ज़ादा बोड़ी के साथ एक्सपरिमेंट किया जाएगा, उतना ही जभी ज़ômी ज़ादा रिस्क क्या होता है, बढ़ जाता है, like after menopause estrogen जो होता है वो बहुत beneficial होता है लेकिन natural है अगर आप artificially जाओगे synthetic therapy के साथ तो body में वो क्या करेगा problem like after menopause specifically जो higher economic belong करते है जो higher economy से वो females जो होती है वो menopause के बाद भी higher estrogen के level को higher रखने लिए HRT start कर देते टेबलेट लेना और टेबलेट का बोड़ी पर बहुत negative impact होता है बहुत harmful impact करती है इसलिए HRT करने से हो सता है कि beauty maintained रही like estrogen जो होता है वो आपकी face के ऊपर wrinkle नहीं आने देता है it's a very beneficial effect of estrogen रिंकल नहीं आते हैं इसलिए male की बोड़ी के उपर आप देखोगे तो 30-40 के बाद ये permanent mark आना साधी सुधा आदमी की निशानी बन जाती है वो होता है stress वाले रिंकल ऐसे आजाते हैं लेकिन female के अंदर आप देखोगे तो मीनोपोस तो कभी रिंकल नहीं आते है मीनोपोस से पहले आप्टर मीनोपोस रिंकलिंग स्टार्ट होती है और उसका benefit किसकी बिल से हो रहा है सारा इसको मेंटेन करने के लिए फिर ERT स्टार्ट कर जाते हैं और वो फिर क्या करवा सकता है अगर हम बात करें यहां पे एस्ट्रोजन की तो एस्ट्रोजन कभी भी फिमेल में 50 यर से पहले हाइपर देंसे नहीं करवाता है लेकिन मेल के अंदर 30 के बाद ही BP की प्रॉब्लम स्टार हो जाती है विकोज एस्ट्रोजन इस नेचुरल वैजो डालेटर यह वैसल्स को डालेट करके रखता है और जब वैसल्स डालेट रहती है तो आपको ब्लड पेसर हाई होने के चांसे नहीं लेकिन मेल के अंदर नहीं होता है इसलिए मेल के अंदर BP बढ़ जाती है आप्ट इस लेट मिनोपोस फेमिली इस्ट्री ओपेसिटी दी एम डियापेडीज मेलाइटस मैंने क्लिनिकल सिम्टम में अगर हम बात करें तो यूट्रस का कैंसर होगा यूट्रस अनलार्ज होगा तो सारे सिम्टम एंगे रिलेटेड टू पैल्विक एरिया और परा सिम्टम प्रेशन है किसी इंगेंसर लाइक यूट्राइन केंसर सरवाइकल केंसर इंडिकेशन वहापे रहेगा वेजाइनल डिस्टास लो बेक पैल्विक और अब्डमिनल पेंट जब मास होगा बढ़ा सा और वह एप्डमन में यहां रहेगा बेक साड में उसका प्रेसर से पें ह होगा लोवर अब्डमिनल में पें होगा पैल्विक रीजन में आपको पें देखने को मिलेगा एंलाज यूट्रस अल्ट्रसाउंट करेंगे तो यूट्रस का नॉर्मल जो वेट होता है 60 ग्राम होता है नॉन प्रेगनेंट फिमेल में इतना ही होता है लेकिन यहां पे दे इतना है राडिकल इस्टेक्टोमी अब ही बताया था यहां पर याद रखे इस्टेक्टोमी जो है आज के टाइम में करंट ताम में अगर देखे तो एक बिजनेस बन गया है इस वेरी कोमन आप यह ज़िए बिजनेस इन ऑस्पिटल्स नॉव सो वह चीज आप यहां रखे बिजनेस की तरह हो गया है लाइक हिस्ट्री आप जैसे ओस्पिर में जाते हैं इस्ट्री पूस्ट है क्या हो गया पेट दड़ दो रहा है कितने बच्चे हैं दो बच्चे हैं आपकी थेली निकालनी पड़ेगी चलो कोई और प्रावलम कुछ नहीं है क्या करना बच्चे द्रणी की थेली निकालनी पड़े या नहीं युत्रस को निकालना पड़ेगा ठीक है निकालो वह अब क्या करें निकाल दिया बाद में पता चलahi रात को मक्ए केनई काया थी गेस बन गी थी इसलिए तरद हो रहा है वह निकली सब ठीक हो गया ऑप us Tell me you didn't respond. To be a बहुत कोमन है और सर्जरी करके उनको 30-40,000-50,000 रुपे मिल जाएंगे रोज का एक सर्जरी करेंगे पचाएं खुब पेसे कमाएंगे तो यह चीजे बहुत कोमन हो गई और हमें इन चीजों को थोड़ा द्यान डखना है और हमें उन लोगों के साथ इसा है नहीं होने देना है और यह से चलना लग जाता है इतना बड़ा अपनोमन होगा उसके साथ ऐसे उनको लगता हम तब बुड़े होगे मोटे ही रहेंगे अब कहां जाब कहां एक्साइज होगी हमसे बाद में जब सर्जरी क्राते तो अब 10 किलो वेट लॉस कर लिया है एक तम से क्यों कि कंध मेरे मान इस तो इस बहुता है मैंने इस तीक नपाओ टो इंपरेंट इंड़ेंगे आग्या धिक इनको आपी चुछ जब बाद चलता है इतना बड़ा उस्पिटल थो और बादो उस्क्राइगा तो बार बार अब रॉन उड़े एंगे तो बार बार इप अधले ज़ लाई कराएंगे, the most common type occurs in the outer lining of the ovaries, epithelial ovarian cancer, सबसे common cancer, अगर ovaries के अंदर हम बात करें, तो दो टाइप की होती है, एक germ cell production cell होती है, और एक epithelial cell होती है, तो यहाँ पे सबसे common किसमे होता है, epithelial ovarian cancer, risk factor में is, no children, first birth, late birth अगर है, या फिर gene mutation है, तो यह कुछ risk factor में आते हैं, जो आप ovarian cancer करवा सकते हैं, symptoms, enlarge or swelling of the abdomen, urge to pass urine more frequently, क्योंकि uterus किसको compress करेगा, bladder को, और bladder compress करेगा, तो बार-बार urge होगा urine पास करने का, abnormal vaginal bleeding, pain during sexual intercourse, and a lump or nodule in the groins, और umbligas, so, यह clinical symptoms यहां मिलेंगे आपको, diagnosis, ultrasound करो, पता चल जाएगा, कुछ और करने की जरुत नहीं है, biopsy से confirm कर सकते हैं, CA 125 याद रखना है, pedasphor, uterine, ovarian, cancer, biopsy, confratory, and ovary is the most sensitive organ, जो हम organs पढ़ते हैं, पहला नमर पे आता है, pancreas, लेकिन gynecological organs में ovary है, तो यह second number पे आता है, बोडी के अंदर तो, लेकिन gynecological जितने भी uterus, ovary, phalepent tube और जो भी है, तो वाप पे second number, तो पहला तो किसका नमर है, pancreas का ही है, नेक्स्ट, management, same रहेगा, इस्ट्रेक्टोमी कर देंगे यहां पे भी, सजरी इस फर्स्ट्राइन ट्रिट्मेंट, लेप्रोटोमी, और टोटल अब्डोमिडल, इस्ट्रेक्टोमी, ओफरेक्टोमी, ओफरेक्टोमी मेंस, रिमॉल आप ओवरी, इस्ट्रेक्टोमी, ओवरी को निकालना, उसको हम क्या बोलते हैं, ओफरेक्टोमी, बिल्कुल, बिल्कुल, ओनलाइन वालों को बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, यह रिकरे हैं, यह क्या हो रहा है आज, दो बार क्लास से, अपने आप बाहर आ जा रहे हैं, हम, बजब यह क्लास नहीं चाहती, कि आप क्लास के अंदर रहो, बट आप लोग को क्या करना है, क्लास के अंदर ही बना रहना है, कुछ भी हो जाए, कितना भी संगर सो, लेकिन मेदान छोड़ के भागना नहीं है, क्योंकि जब तक हम सक्सेज नहीं होंगे, तब तक हम रुकेंगे नहीं, और बिल्कुल आप लोग बहुत जल्दी सक्सेज होने ही वाले हैं, बहुत ही जल्दी आपकी मंजिल जो है, आपको मिलने वाली है, और हमारा थोड़ा काम भी कम हो जाएगा, हम यहीं चाहिए, इस बार तो सीटी नी थी जो अटपर ने, हमारा तो टेंसर बढ़ा दी इन्होंने, इसलिए हम तो चाहते हैं जल्दी अगला नोट सेट वापस आएं, और आपस सीटे निकाले और हमारा काम, अगला तो आएगा, आप के लिए लिए अगले बेच के लिए नहीं लाना है, अरे आप लोग तो चले जाओगे, अगले बेच वालोगों तो नोट सेट सेवन ही देना है, तो हमें तो पड़ा नहीं है, आप तो जाओगे, आपकी किताबे तो लॉक में ऐसे लगाओ गए बोला था मैने लॉक करके चाभी कहा फेक देनी है इधर फेक देनी है हम देख लेंगे उनको बाद में आगे next oral cancer very common cancer in India in male so next oral cancer is the most common in India in male and in most common cancer में आते है आपका oral cancer most common associated with alcohol and तबबाको तो आज ही क्या करे एलकोहल बीडी सिग्रेट गुटका तंबाकू पान मसाला खेनी जर्दा यह जो भी चीज़े हैं इन सब का क्या करे सेवन बंद करे नहीं तो फिर वो गुटका प्रॉब्लम पीड कर सकता है तो यह गुटके पीडी सिग्रेट से दूर रहना है क्या करवाता यह यह क्या करवाता है अभी मैं बार बार प्यूंगा तो यह बोलेगे अभी तो आपने बोला सिर्वार बार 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 ने खेड़ा आप तो अधिक्या करना है अभी तक तो एक गंटा और गंटा और चलाना है इसलिए इसकी जरूत पढ़ती है बाकी आमें कोई जरूत नहीं है नसे के लिए नहीं नशा तो बस इस किताबों का होना चाहिए चोटे मोटे नसे में क्या रखा है है बाई जब नसा करना ही है तो किसका करना है किताबों का करना है इन बीडी सिग्रेट गुटका तमाखू में क्या रखा है इसा चोटे मोटे नसे हैं इनको फेग दो आप लोग आज इस से यस चलो नेक्स्ट इस ख्राणी किरेटेशन आप दे म्युकोजल लाइनिंग आप माउट औरल किविटी बिल्कुल आवेसा ध्यान अगनेस जो मंजिल रखनी है वो बड़ी रखनी है मोटी रखनी उच्छी रखनी है चोटे मोटे में क्या रखा है क्यों उनके चोटे के बारे बड़ा सोचोगे तो चोटे मोटे ऐसे ही साथ में आजाएंगे आपके नेक्स्ट आरे बस आपी आएगा अगला क्लिनिकल मेनिफरस्टेशन तो स्टार्टिंग में वर्निंग साइन में आपको बोला था एसोर देशन नोट इल प्रॉपर्ली यह ए डिज इन इंडिकेशन फोर और यह एंड केंसर इस डिफिकल्टी इन चेविंग शेलोंग एंड स्वेलोविंग एंड स्वेलोविंग एंड स्पिकिंग राइक बहुत सारे ऐसे पेसे आते हैं हम जो है डेली ओरल सरजरी तो बह का फृष औरम्स कि हाए अगा इसफेट साल डेल से कुछ लोग तो आइसे होते हैं उनका छूई इतना खुलता है गया करते हैं ऊगुटके को एसे पगड़ के पूरा schon За प् statistics with the बूरा मिक्स कने के बाद अब उनका माउत आपनिंग जो वह माउथ ओपिंग इतरह सा है, वह बोल में ले पाता है, वो उसका ऐसा बिल्कुल छोटा सा माउथ बनाएगे पिखेट का, फिर उसको पूरा एदर लगा के, अब खाना नहीं खा सकते हैं वो मुझ से, यो कि जाता नहीं अंदर, मुझ से चेविंग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ओपन नहीं होता है, लेकिन घुट का खाना चरूरी है, चेविंग नहीं कर सकते हैं, उनके पास एक और थरीका है, अंदर बढ़ लिया, फिर वो मुझ को ऐसे इलाएगे, तो वो अंदर हिलता रहेगा, क्योंकि चेविंग करने से भी इलाती ही तो है, अब नहीं हिलता तो फिर वो, सो, नेक्स्ट, आगे, मैंने से इंटोरल के इंसर हो गया, तो मुझ को काटना पड़ेगा, और मुझ किसी और का देखना पड़ेगा, क्योंकि आपका मुझ उसका देखने राएग नहीं रहेगा, नेक्स्ट, रेडियेशन, हाँ, चाई को थोड़ा एसी मेरका टंडा करने के लिए, नेक्स्ट, हाँ, चाई तो अच्छी नहीं है, पर यह थोड़ा गरम है, बस थ्रोट को एक्टिवेट रखने के लिए, और कोई परपज नहीं है, अगर हम और केंसर की बात करें, और केंसर के कुछ क्यूसन जो याद रखने है, पहला क्यूसन, और केंसर में सबसे कोमन अफेक्टेट पार्ट कौन सा है, जो सबसे ज़्यादा किंसर होता है, कहां पे लोवर लिप में, क्यों क्योंकि वो जर्दा ऐसे मिला मिला के सीधा इधर ही रखते हैं, होता है? वान एग्जामपल, हमारे गाह में एक परसन है, उनको बहुत बच्पन से हम देखते हैं, और वो गौर्वेंट सर्वेंट है, उनको एक दिर मैंने पूछा, उनके जो हाथ रहता है, वो ऐसे रहता है, मैंने उनको पूछा, यह आपका फिंगर ऐसे क्यो रहता है, अभी तो मुझे ने पता है, पहले मैं जब छोटा था, ग्लाव में रहता था, तब 10-12 तक चपता, वो ऐसे उनका फिंगर ऐसे, मैंने बोला, इसको ऐसे करो, ऐसे रहाओ पाई से, फिर बाद में, पता चला कि वो उनकी फिंगर ऐसे इसली रहती, क्योंकि वो ऐसे करके, अब फिंगर का से भी ऐसे हो गया, पर्मानेंट फिंगर ऐसे हो चुगा, आज जिन तक ऐसी है, अभी उन्होंने ठाना बंद कर दिया, गुटका नहीं खाते हो, लेकिन फिंगर ऐसे रहेगी हो, जहाँ भी ज थंग कर शकते हैं, इसका जो क्यूस अग्जाम भिआता है, बहुत सारे टैप के कैंसर होता है, बट सबसे कॉमन टैप का जो इसोफेजिल कैंसर होता है, वो होता है, अदेनो कार्चिनो, सो बहुत बार क्युसे ना है कि इसोफेगस में सबसे कॉमन कैंसर नहीं लिखा होगा, हा लिका है, the most common cancer is adenocarcinoma is the most common cancer in esophageal cancer, other is commercial carcinoma, most common site so, जहां पे junction होता है GE gastro-esophageal junction, GE junction पे सबसे common आपका cancer होता है अगर GE junction option में नहीं है तो lower part of the esophagus, जो आपका distal part है वहां पे सबसे common esophageal cancer आपको देखने को मिलता है symptoms के अंदर जब isophagus में problem है तो खाना नहीं खा पाएगा so, difficulty in swallowing is the early symptom odinophagia is the painful sorrowing जब अदिस्ती खाएगा तो दर्द होगा sub-sternal pain or fullness hemorrhage is the bleeding होगा persistent hiccups जब ही throat के अंदर या आपके GIT में कुछ होगा तो बार बार उसको बाहर निकालने के लिए क्या आएगा hiccups तो यहां भी क्या होगा person में persistent hiccups आपको देखने को मिलेगा respiratory difficulty यह GIT आपका respiratory tract और यह पीछे आपका isophagus जब यहां पर tumor होगा तो यह किसको compress करेगा आपकी इस membrane को और इससे आपका respiratory tract क्या हो जाएगा ने दो और आपके person में respiratory difficulty देखने को मिलेगी diagnosis के लिए isophagoscopy and biopsy city ठीक है management early stage है तो आपका treatment है cure करके उसको जल्दी से खतम करना हमारा main goal लेकिन late stage में हो गया तो फिर वहाँ पे palliative surgery ही आपका options होता है and in late stage the relief of symptom is main goal surgery chemotherapy radiation और उसके साथ में isophagic tomie हम यहां पे करेंगे surgical management the isophagic tomie with gastric pull up stomach को उपर pull करेंगे जहां पे cancer है जैसे यह आपका isophagus और यह आपका stomach तो इस पार्ट को काट देंगे इसको थोड़ा उपर करके इसके साथ वापस जोड़ देंगे that is the gastric pull up surgery isophagic tomie and free adrenal graft नीचे लिकावा है free adrenal graft आप इस पार्ट के अंदर यहां पे जैजनम का एक पार्ट लेके anastromasis करके grafting भी कर सकते हैं तो वह भी एक option हमारे पास अवाइलेबल है nursing management person खाना नहीं खाएगा और खाना नहीं खाएगा तो उसको अदर वे से food देना है लाइक अगर ओरल नहीं ले सकता है अगर यह जा सकती है तो एंजी से अगर यह डालना भी पॉसीबल नहीं और अगर उससे भी पॉसीबल नहीं है तो हम TPN स्टार्ट करेंगे total parental nutrition कर दे और तीपी न के साथ में आप को मेन्टेन करें तीपी यपी यपी देते हैं बहुत इंपोटेंट है द्रखना क्या ध्यान रखने it will produce a hyperglycemic solution so hyperglycemia हो सकता है बंद करते time hypoglycemia हो सकता है तो वो ध्यान रखना है और TPN के साथ में infection is a very common problem so always keep tickard and take a new one with new IV seat पराने वाले को use नहीं करना है कोई भी globules, fat globules दिख रहा है तो उसको reject कर देना है use आपको नहीं करना है next, position so anesthetic effect low-fowler ताकि patient aspirate ना करें sideline दे सके और अगर after recovery from anesthesia high-fowler position so आपका pressure जो है वो नारे कोई भी gastric reflexes उपर नहीं आए secretions उसके लिए high-fowler position आप प्रोवाइब करेंगे prevent reflex of gastric secretion aspiration pneumonia is a very common problem in post-operative patient after isophasectomy next laryngeal cancer cancer of larynx larynx के cancer में सबसे common question आता है the voice problem जो आता है that is the hoarseness of sound जो आपको सबसे कॉमली देखने को मिलता है so this is the cancer of larynx जो दिख रहा है यहां यहां पर growth दिख रही है next risk factor सबसे common BD cigarette गुटका BD cigarette वाले secondary smoke भी आता है कि मैं तो नहीं पीता हूँ पर रोम पूरा दुए से बढ़ा रहता है बाकि मैं तो आती नहीं लगाता हूँ बस टारेक्ट ले लेता हूँ ऐसे ही so the secondary smoke भी indicate करता है alcohol chronic laryngitis and voice abuse voice abuse का मतलब जोर जोर से चिलाना singer कभी high tone में कभी low tone में कभी high pitch कभी low pitch तो यह जो mimicry artist actors teachers इन सब में होने के chances ज्यादा होता है इसलिए ज्यादा आवाज आपको नहीं करने है नहीं तो फिर आमें चिलाना पड़ता है next symptoms में hoarseness of the sound more than two week early symptom cup sore throat lump in the neck and dysphagia difficulty swallowing dyspagia difficulty in breathing and hemoptysis blood आना किसके साथ में cup में next management radiation therapy early stage है तो chemo with radiation and laryngectomy हम कर सकते हैं प्रेक्योस्टोमी करके क्या करेंगे लारिंग्स को बाहर निगाल देंगे इस्तो फेजल स्पीच में बना सकते हैं जो हमने स्टार्टिंग में स्टॉरी में दिखा था gastric cancer stomach important है stomach cancer में जो GI cancers हम पढ़ते हैं इसके अंदर में आता है इसकी surgical management पर क्योस्टोम आता है एक्जाम में intestinal cancer सारे cancer कौन से होते है एडिनो कार्चिनमा होते है most common part की बद करें तो 40-45% आपका डवलप होता है किसमें lower part of the stomach जो आपका lower part है यहां पर सबसे common होता है so here this is the most common 40-45% तो इसो फेगस में भी lower part stomach में भी lower part most commonly affected होता है आपका next symptoms stomach में अंदर early stage की बात करें तो दो curvature हम बढ़ते है एक होता है laser curvature and second one is greater curvature so जो laser curvature होता है वहां से cancer सबसे पहले start होता है जब कोई thing small thing को effect कर रही है cancer कर रही है तो वहां से symptom कम आएगे यही अगर laser curvature को effect करता तो symptom जाद आते तो early stage में symptom नहीं आते stress जब आगे आगे जाएगी और जब greater curvature effective होगा cancer थे तब आपको क्या मिलेंगे symptoms आना start होंगी pen relieved by anti-acid in early stage dyspagia and digestion early satiety पेट जल्दी भर जाना क्योंकि अंदर तो tumor बरा हुआ है तो खाना कहां जाएगा तो जल्दी से आदा कुछ खाया बास हो गया मेरा बहुत है early satiety आपको यह देखने को मिलेगा weight loss होगा क्योंकि खाना निखाएगा and palpable mass आपको फिलोगा lead sign के अंदर next is stage of gastric cancer तो टोटल चार स्टेज हम यह पढ़ते हैं पांस स्टेज 0 जहां पे सिर्फ mucosa के अंदर है stage 1 जहां पे mucosa and submucosa stage 3 mucosa, submucosa and 0 आपकी muscularis layer half covered है half नहीं होई है stage 3 जहां पे mucosa, submucosa and muscle complete हो गई है वो 3rd और 4th में बाहर निकल जाता है metastasis start जाता है वो है stage 4 next इसोफे जो इसोफे को गैस्टो ड्यूटनो स्कोपी करके बायपसी लेके आप टेस्क पे बेज देंगे CT, heptoman and chest और यह एक important sign जो याद रखना है sister Mary Joseph nodule सापके ebook में picture बना होगा देखा है सबने GI malignancy को indicate करता है umbilicus के just pass में इसा nodule होना that is very common in case of GI cancer specifically in stomach cancer sister Mary Joseph nodule question आजाई कहा होता है GI malignancy में आपको यह देखने को मिलता है management में आप क्या करेंगे gastrectomy gastrectomy में दो टाइप एक होता है complete एक होता है partial complete का मतलब तो complete stomach को निकाल देना एक होता है partial इसमें build growth first and build growth second so build growth first को हम बोलते है gastro-dudynostomy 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 के अंदर जो stomach का part है उसके गर हम बात करें तो minimum part cut करते हैं approximately nearby 25 to 30 percent और बाकी part को वापस dudynum को stomach से जोड़ देते हैं that is build growth first limited gastro-dustomy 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 gastro-d सिस्कृत्प करें गेंग जेजनम से इसको मझां बोलते और इसको किया बोलते गास्ट्रो जाजन इसको बोलते गास्ट्रो जेजनज्ओंस्ट पूरा यह जे जनम् से चुट्थ और और की स्कू बिट्व push यह बाकई श्मेर से केरेगा इसे तो थो दोनौ is दोनों clear? नेक्स्ट Pancretic Cancer जितने भी Cancer होते हैं सब से ज्यादा highly highly dangerous, highly malignant और सब से जल्सी death करने वाला cancer जिससे सब से पहले death हो जाती है वो है आपका pancretic बात dangerous cancer है यह pancretic cancer और पता नहीं चलता है आदमी की एक मेने में पता चलता है उसके एक मेने में डेट हो जाती है इतना डेंजरस है यह इस बात करें तो केंसर किसी भी पार्ट में हो सकता बड़ सबसे कॉमन पार्ट कि अगर पेंक्रियास के बात करें तो हमारी बोड़ी के लिए सबसे इंप्रटेंट प्रेंट का पार्ट कुंसा है चेल पार्ड is most common because वहां पे होता है आपका लेंगरेंस आइसलेट ओप लेंगरेंस जहां पे बीटा सेल जो इंसुलीन और ग्लुकोगोन का प्रोड़क्शन करवाती इंसुलीन वही पार्ट हमारा सबसे इंपोरेंट है अगर उसमें कैंसर हो गया तो फिर पूरा पैंक्रिया जटा देते हैं लेकिन हेंट पार्ट में कैंसर हुआ तो फिर हम क्या करते हैं वेपल सेजरी करते हैं जो अभी बताता हूं में अप्रोक्सिमेटली सेवंटी परसेंट ओपैंक्रेटिक एंसर अपिर इंदे हेंड ऑप दे पैंक्रियास most common site symptoms में very important tried of the symptoms तीन tried symptoms आपे main मिलता है the pain, jaundice and weight loss, the classical tried of pancreatic cancer, तीनों symptom का tried याद रखना है next, ascitis, insulin deficiency, clay color stool and dark urine, so यह symptom में main tried आप याद रखेंगे management में CT, RT, total pancreaticotomy, कब करेंगे total pancreaticotomy, जब कौन सा part affected है tail part, और whipples कब करेंगे, यह question भी आया था, in which type of cancer the whipples is indicated, वहाँ पे options थे, head of the pancreas, tail of the pancreas, body of the pancreas और any is, ऐसे तो, तो answer क्या होगा, सिर्फ जब head part affected होता है, तभी हम क्या करते है whipple करते है, बाकी part में हो तो फिर क्या करेंगे, total pancreaticotomy करेंगे, यह होता है whipples, आप इसमें क्या करते है, इस part को पूरा काड़ देते हैं, जिसमें आपका common bile duct, आपका stomach का part, pancreas का head, उसके लावा यह आपका goal blader, यह सारा काड़ देते हैं, सब अड़ा देते हैं, और फिर इस duct को वापस जोड़ के, यह इस ते से genostomy, pancreas को आप जेज़नम से जोड़ रहें, इसको वो बोलता है, पीजे, इसको क्या बोलते है, पीजे, और यह होता है, इस बाइल डक्ट, CBT है यह, common bile duct, इसको वो बोलते है, जे़नम से जोड़ते हैं, इसको वो बोलते है, डीजे, So, duct को जेजनम से जोड़ना, that is B, so, 3 anastomuses के जाते है, जेजे, पीजे, इसको याद रहेगा? चलो, अगे, next, colorectal, JIT का last cancer वो है आपका, colorectal cancer, colon में cancer होना, that is the colorectal cancer, colon and rectum are more common, जो सबसे कॉमनली तो इंटेसoler का schreiben में नहीं होता है और उसमें भी सबसे कॉमना आपका Rectum में हाइस cancer होते है तक ताह है हम स्ब्सक्राइब का cancer होगा इड़नो-garcinoma इससे यह वि tripage in on can all cancer को जिस्तरे से होगा हाइस्ट किसमें होते है रेक्टम में 50 जो केंसर होते हैं वह रेक्टम में आपको दीखने को मिलते हैं कि अच्छेंड़न कोलॉंट 15 ट्रांस्टवर कोलॉंट 5 desending कोलॉंट 10 एंद सिंग्मॉट 20 एंड रेक्टम 50 परसेंट जो यहां दिख रहा है यहां पर ascending, transfer, descending, sigmoid and then rectum, highest किसमे है तो आंचो लिक रहे है, rectum, clinical symptom, bowel habits change, anorexia, weight loss, इसमें common याद रखना है, जो warning sign का, change in bowel and bladder habits, management, जो part affected है, उसको काट के आठा दो, सबसे easy अगर management cancer का है, तो वो है colon cancer का, क्योंकि colon बहुत बढ़ी होती है, जहां पर cancer हुआ, यहां cancer हुआ, तो दोनों तरफ से काट दो, इसको fake दो, वापस दोनों को जोड़ दो, कोई problem नहीं होती, जिसको हम बोलते है, hemicollectomy करना, उसके अलावा हम other management like rectum cancer हुआ, तो distal part है, last part है, intestine का, वहां पर थोड़े issues होते है दो टाइप की surgery करते हैं, तो यह तो segmental resection with anastomosis, जिसको हम बोलते है, hemicollectomy, जो मैंने अभी बताया आपको, बीच में से काट के, वापस anastomosis करना, अगर lower part पर है तो हम करते हैं, APR, abdomenal, resection and LAR, low anterior resection, दो, surgery हम करते हैं, APR, with sigmoid colectomy and LAR, APR कब indicated है, जब आपका rectum, पूरी तरह से, completely, anal, canal तक पूरा cover कर लिया है, कुछ भी part, normally बचा है, last part तक, तो फिर हम जहां से cancer है, वहां से लेके, पूरा rectum और NS पूरा काट के अटा देते हैं, और नीचे वाले opening को close करते हैं, और जो sigmoid part होता है, उससे permanent colostomy मना देते हैं, So that is, APR, जहां पे lower part बिल्कुल normal नहीं है, सारा part affected है, और एक होता है, LAR, जहां पे cancer जो होगा है, वह रेक्टम में है, लेकिन नीचे वाला कुछ पार्ट नॉर्मल है, तो हम जो normal part है, उसको रखेंगे, उपर वाले part वो काट के, Sigmoid को वापस आपके, रेक्टम का जो lower part है, उससे जोड़ देंगे, circular steppler यूज करके, that is known as LAR, low anterior resection, Prostate cancer, very common cancer in old age, बुड़े लोगों में होने वाला सबसे common cancer आपका, prostate cancer, old age में, So elderly male, most common cancer in elderly male, 70% of cancer occurs in old age, 65 years के बाद, ये cancer सबसे common होता है, Clinical Manifestation, it's a hard piece size nodule or irregularity palpable on the rectal examination, अभी बता है था, VRE, Digital Rectal examination, जब हम करेंगे, तो एक hard piece size nodule palpate होगा, वो हम याद देख सकते हैं इस cancer में, Urinary Obstruction, decrease the size and force of urinary stream, the early symptom, Qustion यही आता है एक्जाम में, जब ही आप history collection करेंगे, तो पेसेंट से क्या history collect करेंगे, तो पेसेंट से पूछेंगे, कि क्या आप यूरीन पास करते हैं तब आपके पेर गिले होते हैं, नॉर्मली अगर बात करें तो urine पर्सन पास करता है तब stream जो होता है वो पेरों से अवे होता है और पेर वेट ली होता है, लेकिन जब प्रोस्टेट्ट केंसर या प्रोस्टेटिक ाइपरपलेजuldade है ग्रोथ है तो वहां परस्कम होता है और स्ट्रेंग लो होने की वज़े से सीधा यूरिन पेर पे लगरती है और उसकी वजह से पेर क 정부 अब नेक्स्ट वच्तस पूभिफाइब कहां यूज किया जाता है तो आंसर क्या लिखना है It is the scoring system which is used in the cancer of prostate gland Gleason scoring system most common system doctor used to grade to prostate cancer Management क्या करेंगे management Drugs हमारे पास prevention के लिए इसके लिए है और prevention की अगर हम बात करें तो first therapeutic cancer vaccine superlucil अरे उदर नहीं भी इटने आपको focus board में करने है 6 रोपे पहले ध्यान आपका उदर जा रहे So vaccine कौन सी है superlucil superlucil is the pro vaccine आरे सर नहीं आएंगे भी सर जो है जब मैं यहां से message भीजूंगा तब सर आएंगे So इसी लिए आप लोग अभी genetics बाकी है learnt वरे और exam में 100% दो क्यूसर आएंगे और अगर आप चाहते हो कि नहीं करना तो आई बंद कर देंगा So last topic है उंकों का उसके बाद हम स्टार्ट कर रहे हैं Next Abitron, Fasetate या Zytica and Carbazit Axel यह भी आपकी vaccine से जो हम यूज करते है prostate cancer में Other radiation therapy and surgical management Surgical management में Radical prostatectomy हम कर सकते हैं यहाँ पर उसके बाद में TURP जो आपको बताया ता याद है तो वो हम यहाँ पर perform करते हैं अगर Yes genetics की बात करते है आप लोग silent हो जाओ वो भी बताता है silent हो जाओ पहले यह जित्रे भी आगे है सब चुप चाप बेटे रहेंगे क्योंकि अभी class कतम नहीं होगा तो आप लोगो silent रेना है बात बिलकुल प्ले करनी है जल्दी से बेढ़ जाओ genetics के अंदर जो यह पाउच की बात करें एक ओक पाउच जो हम पढ़ते हैं यह यह इलियल कंड्रिट हम बनाते हैं सिंपल सा होता है कुछ भी नहीं है और इंटेस्टाइन के जो साइड में होता है उसको हम बोलते हैं अमेंटम से ब्लड वेजल जाती जो इस पार्ट को ब्लड सप्लाई करती है सो हम क्या करते हैं जब ब्लेडर के इंजर होता है तो ब्लेडर को आउट कर देंगे और उसके जगे एक पाउच बनाएंगे जो यूरिन को टेंपनरी एक पाथवे प्रोवाइड करेंगा सो वहाँ पे हम क्या करते हैं लाइक यह इलियल पाउच है मैं इससे पाउच बना रहा हूँ तो इसको बनेंगे इलियल पाउच या इलियल कंडुइट क्या करेंगे इस पार्ट को यहां से कट करेंगे इस पार्ट को यहां से कट करेंगे यह blood vessels इसके साथ रहेगी और इसको यहां से ऐसे कट करेंगे पूरी layer को साथ में फिर इस पाउच के दो end है एक end इदर एक इदर एक end से हम stroma बना देंगे और दूसरे end के उपर आपके जो unit यूरेटर से उनको लागके इस तरह से इंप्लांट कर देंगे सो यूरेटर से यूरीन इसमें जाएगा और पाउच से सिधा बाहर आएगा इसको हम बोलते है इलियल कॉंड़ेट सिंपल जाए बाकी डिटेल में हम पढ़ेंगे जब आगे सिस्टम अभी हम बात कर लेते हैं इस पढ़ा है यूरी गुड़ अभी पटते हैं इंटो डिक्शन फादर एफ जेनेटिक्स नेट में भी आएगा वी स्दफादर आफ जेनेटिक्स जान सो आन्चर होगा ग्रीगर मेंडल सुन सुन के थक है मड़के दाने वाला एक्स्परिमेंट बार बार करने वाला नेक्स्ट ना बेसिक उनिट ऑफ हेडिटी एज जीन और इसको अगर अगर बात किरें कहां प्रिजेंट होता है तो डीने पढ़ा है डीने डायोक्सी राइबोस न्यूक्लिक असे डबल अलेक्स स्टेंडर्ड जो आपके हुक वाई साब रोवर्ट हुक याद है next the Tom Zee was coined by the Johnson in 1909 in 1953 the Watson and Crick jinnki हम बात करें discovered double helix model of DNA in 1956 Tizoo and Liwan demonstrate the actual number of chromosome in human that is 46 chromosome कितने होते हैं 46 in number और 23 in pairs याद रखें दो type के chromosome हम पढ़ते हैं one is the autosome and second one is the halosome autosome जो आपकी body की जितनी भी heritage जो आप लेके जाते हैं माता जी पिता जी से आगे generation में और जो halosomes होते हैं वो होते हैं sex chromosome जो help करते हैं sex determination के अंदर अरे silently जाने चुपचा आप जल्दी से भेटना है class ख़तम नहीं हुआ है जल्दी से next gene सुनाए धीन gene is the basic unit of genetics so gene is defined as a segment of DNA which carries the genetic information like आपने सुना होगा कि ये तो अपने माताजी पे गया है ये अपने पाप अप गया है ये उस पे गया है तो वो जो गया होता है वो किसकी विल से गया होता है gene की वजब से क्योंकि gene तो माताजी और पिताजी नहीं दिये है तो उनके उपर ही जाएगा so चल्दी चल्दी चलो ब्रुखना नहीं है next gene is the basic physical end the functional unit of hydratory chromosome कितरे होते है 46 pair में 23 the pattern is called gene दो डैप के होते है एक होते है deployed और एक होते है haploid deployed का मतलब जो double होते है एक साथ वो deployed और जब आप मियोसिस पढ़ते है तो आपके बनते है four cell बनती है वहाँ पे होते है haploid single होता है यह क्या होते है haploid single है तो haploid और double है साथ में तो diploid number of chromosome is 46 44 chromosomes are autosome जो भी बताया and rest two are called sex chromosome in male male के अंदर होगा xy female में होगा xx y आता है हमेसा पिदाजी से इसलिए आगी जो हम परते y-linked disease y-linked disease सिर्फ father से boy या male person में shift होती है कभी भी female में नहीं होती है next अरे बीचे क्या हो गया आवाज नहीं करनी है चुपचा पेठना है yes next cell division there are two cell division मियोसिस एंड माइटोसिस माइटोसिस के अंदर टू टिप्लोइट सेल बनती है डॉक्टर सेल यह थोड़ा और कम था जो यह और करो आपको है इसको अटाओ भी मुझे गिराओं के बाद में एंड मियोसिस की बात करें तो कितनी डॉक्टर सेल बनेगी चार यह क्यूसिसन आइटिंक लास्ट यह एक्जाम में पूछा था सो फोर्ड डॉक्टर सेल का बनती है आंसर सुड़ भी मियोसिस मेंडलियोन इनहरिटेंस लास्ट पार्ट है आपका क्या हो गया यह डिस्टरमेंस किसने करवा है कोन है उसको बुला के लाओ अच्छा सो सरका है मैंडलियोन इन टेंडरी टेंस हो है हम बढ़ेंगे यूट्यूब के उपर कल आज के लिए बस यही तर्थ अच्छी चैणताव कोन है इसलियोस जब्र दॉलू अबेंगेंगेंगेंग समय करे है पर दो इसलियोन झाल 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 कि अभी टाइम का भाव ठीक है लास्ट में पुले हैं तो रोज बसती रहती है हम चाहते हैं हमारे गुरु जोन के लिए ताली की बरसात हो जाए मैं मैं जितना जिखांगा उतना आपको एक वर टालिय के साथ एक साथ वेखांगाई एक बंगर से हैं अब दो के साथ तालियों की बरसात होगी बिल्कुल जिए के साथ की हाँ फिर भूर में पूलेुकिं रिख हाफ बाद्स भास को दा लें गोर अच्छह whenever की जो पोड़ाना जैसे कि उसे एहसान कहते हैं जो सब को बदल देया उसे इंसान कहते हैं और किता बढ़ी तो बहुत को ने लिखा लेकिन जिसे बाबा सहाब ने लिखा उसे भारतिये संभिधान कहते हैं और जो एक नहीं दिन में तीन-चार घंटे कंदर रिसार्च और मेरेजमेंट को लपेड़ दे उसे सरहनुमान कहते हैं कि मैंने सोचा यह यह पर्फेक्ट परस्टंआल्टी के लिए कोई रही वट नहीं बंढ़ रहा था तो इनके लिए कोई पर्फेक्ट भू करता संभिधान कया है निस लिए मैं उसको कोर्रेलेट करने की कोशिश की क्योंकर है कि इस था कि न किस्ट सिंबल ऑ परफेक्षन शर्मर परफेक्षें इतना है तुज है और रहे लेकिन इस यह यह सुर्द किर थे कि युच्छ पर एव यह दिखता है पहले जब हम ओनलाइन क्लास आप लोगी तरह देख करके मतलब जब रूम पर रहते थे घर पर रहते थे तो मतलब कोई अगर जैसे सेलेक्ट हुआ तो बोलता था सारे टीचर्स को लास्ट में बोलता था एस्पेसली पर अकी सरें हनुसर हम सच बता रहे हैं हम हनुसर को नहीं जानते थे ह हम सब्सकी हैं हनुसर कोरें लेकिन यहां आने बाद पता चला जिस तरह से अच्छा आप लोग ने ताजमाल देखा होगा कर देखें हैं ना जिस तरह से आप ताज माल दे लेकिन मुझे लगता है जिस नियूपर पर यह जैंसी खड़ा है उस पिलर के नाव है अनुमान सर्व है हमाँ सरी सीज्ट पिलर अफ जैंसी हमारे हर एक टीशर एक से बढ़ के एक है जैसे एक कलास हमारे मननिय आर्सी शर ने लिए किते हैं किंग ऑफ फार्मा और ओटी और आईसीव के सुपर हीरो हमारे आर्शी सर के लिए जोर दरता लिया हो जाए इनका एक खुबसूरा साइर है कि हम किसी के भरोसे नहीं जीते हैं अरे अपने दम पर आख लगाएंगे तुम साले आर जाने की बात करते हो हम मंजिल को भी उठा के लाएंगे को ये अपनी मंजिल को वुला की जिया तो जिया अपनी मंजिल का भुला की जिया तो क्या जिया है तम तुझ में तो उसे पा के डिखा लिख दे खुण से अपनी कामियाभी की कहानी और बोले उसकुंसर कर करता थिकाह थैंक क्यों थैंकड की बैरी मस्टांक्स पॉर लिस्टिंग अबाइद धोस्त करें लास्ट में लोगाएंगे सर के लिए पुछ गिफ्ट देने उससे मेंूच बोलना होगा थैंक यू थैंक यू वेरिबट्स गोड़िएंग एरिवर्बीमान और को या हलो गुड इवनिंग सर गुड इवरिवन और पीछे वाले जो बच्चे हैं उनको स्पेशली गुड इवनिंग आज सारे सर इन्होंने बताया ना कि ताज महल वाला जो एक्जामपल तिया ना भाया ने वैसे सारे सर आज थंगे मर्म लग रहे हैं कहीं सुनाया किया कोई director, managing director काम करता हूवा मिलेगा कि आपको सिर्फ उर्डर देता है ना लेकिन हमारे तेरेक्टर, managing director बारा बारा गंटेश Kerry हैं हम लोगोर डे कुछ ना कुछ तो अच्छे पुन्य के काम कीये ही होंगे जो इतने अच्छ이्खे टीचर्स मिलें ज्यादा नहीं बोलूँगी, बस इतना ही, थेंक्यू सो मच, और हाँ एक लास में, पता है मैं अभी दो दिन बाद फाइनली चली जाओंगी, मेरी थोड़ी जोब इशु है इसलिए, लेकिन मैं चाहती थी कि मैं यहां पर और रुकू, और पड़ू, लेकिन मजबूर यह ज मुझे पढ़ना है, लेकिन पढ़नी पाऊंगी, बस जो, थेंक्यू सो मच, थेंक्यू सो मच, थेंक्यू, एक बार, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, कि खड़े हो जाए, दीदे के लिए जोड़दा तालिया बजाए, प्लीज, क्यूंकि, थेंक्यू, क्यूंकि, थेंक्यू, क्यूंकि, सब कुछ लोग ऐसे हैं, पैसे नहीं दे पाए, कुछ दे पाए, दीदी ले, अकेले तीन जार रुपे दिये, अकेले, अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अपने, आईडी का, क्या हो, स्वाइसर से की उपर स्टेट पर आए, और अपना गिफ्ट लेए, या सर, एक स्टुडेंट आजो कुई भी बोईस, अभी शेक, आओ, इसमे अगेंट नगें, विवने खड़ी मुअन मन रही करकें, बोआए, अब मैं खड़ेंट लेए, अब मैं आपने नगेंट नगेंट लेखें, विलियम सर, दिन देयाल जी, अरे विस्टुरी ना देंगा, राम ओतार, राम ओतार, पार है राम ओतार, आरे मौद, राम को बोला देज़े का वार देंगा, लेको आरे स्टेस एतना क्या फोबिया, इस्टुडेंट आजाओ, या सर अपने ली कितनी मेनद्स करते हैं, कोई बयज आजाओ, दो उपर आगा के खड़े हो जाओ, पर्ताब। दें देया जी, पर्ताब, दो, पस्ट पास्ट ओजाए़, जास्ट पास्ट ओजाए़न्स अजाए़, तो यजाठर, सर्दार, लिला भाई, लिला भाई, कणा रामजी, लिला भाई, लिला भाई, लिला भाई, कणा रामजी, आरिवे से दोलो को जाना निये, बैठ चाओ, शुलो, ग्यान की बाते मिलने वाली उन गुरू से कहीं नहीं मिले की बार, गुलाब जामून मिलेंगे, तरो नहीं आरे बात में देजेंगे अजय को अच्छोड नहीं है अजय कोई नाम क्या स्कुला नहीं है अजय को नहीं है अर्जुन को लेख बाइजी कोई गल्साना आज एक एक गल्स कोई भी आदो नेकर इस्ताब या वेलबल नहीं है विचे खान निचे खाना बना रहे है आपके लिए उनको बाद मेदे दिंग कोई ना, कोई प्रोब्लम ने प्यारे दोस्तों, एक यारा दिन से एक कंटीडियू ग्लास चल दी है, बारा गंटे खड़े रहे के पड़ाना असान नहीं होता, हमारे गुरू अमारे लिए कितना कर रहे है, अभी वो दिदी बोल के गए, अभी शेक बया बोल के गए, आज के जबाने में अगर कोई भी ब काम, चोटा सा काम भी क्यों नहीं हो, वो हमारे हर मुश्किल में हमारे साथ खड़े गहते हैं, अमारे बारे गंटे के सबने के लिए, जयाइनसी ने बहुत कुछ किया, पढ़ाने बहुत कुछ किया, और उन्हों ने अपनी पूरी जिदनी मैनत लगा नी लगा ली, अगर अमें हम करना है अपने पर में बड़े ज्यान से कंट जो फोकस से वाप कियूशन को सौल करना है, इसलिए का है तकदीर भी बदलेगी, तस्वीर भी बदलेगी, साथ में है जैनसी फैमेली, तो हर नर्सिंग ओपिसर की किसमत भी बदलेगी, जमी वो आस्मा को बदल देगी जमी वो आस्मा को बदल देगी चांदनी रात के महताब को बदल देगी आप J.I.N.C. पढ़ के तो देखो वो हर फ्यूचर नर्सिंग ओपिसर से नर्सिंग ओपिसर बदल देगी और हमारे प्यारे अकी सर के लिए ये कितनी मेनद करते हैं हमारे लिए इनके ओपर दो लाइन अपना वजूद बनाकर हर किरदार निबाते हैं हमारे प्यारे अकी सर ही है जो हमारे सबनों को सजाने के के लिए जिन्दरात मेनद करते हैं कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप डायक्टर सर्च से कि वह स्टेज़ पर आए असोग सर और मैं अनुसर से रिक्वेस्ट करूंगा कि इनका माला पहना कर समान करें असोग सर्गा कि अब तराव कोड़ा होएंगे जा हर सर जुग जाए वही मंदिर है जा हर सर जुग जाए वही मंदिर है जा हर नदी समाज जाए वही समंदर है जीवन में इस करम भूमी में युद बहुत है लेकिन जो हर जीद जाए वही हनुसर है अब मैं रिक्वेस्ट रूँगा कि है सोक सर से वह अनुसर को माला बेना है शिक्षक समाज का वो बल्फ है जो खुद जलकर दूसरों के घर को रोशन करता है खुद की आरजू के दामन बरने के लिए खुद की आरजू के दामन को भने के लिए सब पत पर चलते है लेकिन अली सर वो धीपक है जो औरों के सबनों के खातिर जलते है प्लीज वेलकम टू दा इस्टेज मिश्टर मुक्तियार अली सर शिरी सर इस तरह से मुस्कुराते है शीरी सर इस तरह से मुस्कुराते हैं कि परिशान लोग भी उन्हें देखकर खुश हो जाते हैं शीरी सर ऐसे मुस्कुराते हैं कि परिशान लोग कर खुश परिशान लोग देखकर भी खुश हो जाते हैं आपकी बातों का सर क्या कहें आपकी बातों का सर क्या कहें अलफाज तारिफ बनकर कुद होटो पे आ जाते है प्लीज वेलकम डू दा स्टेज आर्ट श्रिशर आश्मा हमसे नराज है तारों का गुस्सा भी बेहसाब है हमसे जलते हैं सब लोग क्योंकि हमारे पास चान से भी प्यारे आर्ट श्रिशर है प्लीज वेलकम डू दा स्टेज आर्ट श्रिशर जो ना पूरा हुआ उसे अर्मान कहते है जो ना पूरा हुआ उसे अर्मान कहते है जो ना बदले उसे इमान कहते है जिन्दकी मुश्किलों में बने ही द्वीत जाए जो हर जुखता नहीं उसे ही करंशर कहते है Please welcome to the stage करंशर और हमारे प्यारे रविशर के लिए मुस्कुराट का कोई मोल नहीं होता कुछ रिस्तो का कोई तोल नहीं होता हर कोई रविशर आपकी तरह अनमोल नहीं होता Please welcome to the stage रविशर ठीशर की रविए-प्येशर का पुछ धानितुट good कर दोल नहीं होता तो रौंविशर क्वपक्टा का जगेः इस HEँ ईँट रगे होता पिसे से ऑ और स्टुट्ट डूटका पिसे अ पा बडेश akan Gभ्या एजगेए अबी तो असली मंजिल पाना बाकी है अबी तो इरादों का इंतिहान बाकी है अभी तोली है मुठी बर जमी अभी तो आसमा बाकी है अभी तो बुरा आसमा बाकी है कि आसे पिझेव्टर नो था ने कार है अभी तो के में कि लुगकान से बयुगका करेंक करेंक खो दासमा रेकर भर कार्णकर को अभी तोली पaudience मत रहन दोट आप सरसे रिक्वेस्ट करेंगे कि एगवार हो चास्वा पेंडे निचे दो आप सरसे दो एक बार नर्शिंगारी में के लिए जोरदार तालिया आप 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 ढया आप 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 हम कि अमची कि अगते ऐट है कि अन्याव में अधिर्ज द्र आए कि अधियो है अधिवर को बैटेंगे हैं बजार एक बार खड़े हो जाए बेर जाओ, थैंक्यू, देखो, अपने माबाप के अलवा, अगर कोई अपने को आगे बढ़ते हो, देखना चाहते हैं, वो एक गुरू, मैं श्कूल पढ़के किया, बीसी नर्सिंग में फॉर्ट, थर्डियर में हूँ, चार साल से मैं ही हूँ, मैंने आज तक ऐसी कोचिंग, ऐसे गुरू कहीं नहीं देखे, क्योंकि मैं इतना डरता हूना, इस्टेज पर आते हैं, बहुत फास्ट फास्ट बोलता हूँ, लेकिन असोक सर्व से कभी भी मिलने जाओना, कोई रुकाउट रुकाउट नहीं आती, कोई किसी परकार का कोई पढ़ने यहां पढ़ाने आजाते हैं, आराम से पढ़ाते हैं, एक सर्पाइस देखे लिए थोड़ा सा और, देखो गुरू जुना नहीं बहुत कुछ, 130 घंटे कितने उसोचो, 130 घंटे में पूरे नर्सिंग को लपेट दिया, नर्सिंग क्या और यह 20 नमर अपने बंढ सारे के वो भी लपेट दिया करन सर ने, अब हमारे वाले आर्मी में सर के लिए कुछ स्पेसर लेकर आए, उसे रिक्वेस्ट करूंगा कि स्टेज पर आए, कर दो दिखते हुआ है कि कि अब कर दो स्टेएिय के कि में सक्ति अ हां स्टेएिया कि कалता यह 20 बंटे इनक फ्रावचाना, इसान्वा क्या बंग ये उता है शुलन दुका प्यार के लिए, ट्रदीकर, आइक टीचर? ट्रेकारण टीचर? 땡्यो्य, प्रचीर वर्व Common Pr!. से बതल को दो zwischen अल्मोस्त लास्ट 11 डिस और एवरी डेट्टो अल्हार क्लासे शुबह आठ बजे श्राम को आठ बजे मिशन नॉर्स्टेट 06 परस्ट अप्रेल को स्टार्ट किया सुबह आठ बजे बच्चों को क्लास में आना और सुबह आठ बजे से शाम को आठ बजे तक एक सिंगल टीचर के दुआरा बारा घंटे पर डे क्लास लेना I really salute you and your teachers है ना और ये ये सिरफ कहना असान नहीं है और आपने और आपके जैन सी परिवार ने करके दिखाया है 14 अप्रेल ठीक दो दिन बात All India Institute of Medical Science एम्स का एक्जाम है और उस एक्जाम में Nursing Officer बनने की ये जिद JINC के Future Nursing Officers की इस बार जरूर रंग लाएगी ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ को सफल बनाने में Dynamic Personality और मेरे बड़े भाई Backbone of JNC डॉक्टर हनुमान विश्णोई प्रिये सरीराम विश्णोई सर जो हमेशा एक उम्मीद लेके क्लास में आते हैं और सरकाएक ही टारगेट है जल्दी से आपको दिवार पे चिपकाना है जल्दी से अपको प्लीज अपनी सीट ना चोड़े एक्सक्यूज मी अपनी सीट ना चोड़े प्लीज जाएंसी परिवार के लिटिल चैम और सब के दिलों पर आज करने वाले अली सर जाएंसी जाएंसी नौलेज के भंडा एक मासू मुस्कराट के साथ एक फ्लो में चलते वे जबर्दस कंटेंट डिलीवर करने वाले आरसी कुमावत सर और स्लिम ड्रिम स्टील बोडी और पेडियाट्रिक और माइक्रोबाइलोजी को नौर्सेट जैसे बड़े एक्जामे आसान करने वाले प्री है सर्माजी और आप सोच सकते हैं नौर्सेट प्री के लिए 20 मार्क्स रीजनिंग मैच्स और सुप्रा साब करने वाले करन चोधरी सर और यह है आपकी टीम जे आएंसे जिनोंने 11 दिन लगभग 110 गंडे 120 गंडे सारे नौर्सेग के 17 सब्जेट को important point, bullets, images, videos के साथ priority नर्सेग MCQ के साथ systematically complete revision करवाने वाली टीम को मैं JINC परिवार का मुख्या होना कि नाते तहे दिल से salute करता हूँ JINC offline और online जितने भी बचे class को watch कर रहे हैं आप सब के dedication को भी मैं सलाम करता हूँ बचो इस mission को सफल बनाने के लिए तीनों hostel के वार्डन मुक्ता मैम सौनू मैम पिंकी मैम मैस के मुक्य सूत्रधार काना राम जी और उनकी पूरी टीम देन टाइम से खाना पहुंचाने का काम करने के लिए दीन दयाल जी JINC गुरुकूल JINC विद्या पीट JINC ग्यान इस्तलम और JINC करम इस्तलम इन चारों हॉस्टल के गार्ड और जितने भी JINC टीम के पियॉन और हमारे आईटी के टेक्निकल एक्सपर्ट विलियम सर और सवाई सिसोधिया सर हमारे JINC रिसर्प्शन टीम से आर्थी में साथ में कम्प्लीट टीम इन सब का JINC परिवार शुक्रियादा करता है जिन्होंने सुबह से लेके शाम तक 24 आर्थ की एक्टिविटी आपके इमोशन आपके मेंटली स्टेबल रखने के लिए एक अच्छा फूट डिलीवर करने में अच्छा एनवारमेंट देने में सब ने इस मिशन में बढ़ चट के इससा लिया और इस पूरे कैम्पेइन में इंडारेक्ली पार्टिसिपेट करने वाले जैनसी नीट के एचोडी हमारे प्री है मेंदर भारती सह और उनकी पूरी टीम का भी शुक्रियादा करता हूँ जो ये रेड आर्मी है इस रेड आर्मी को इस मिशन के लिए त्यार कर रहे है जो आने वाले टाइम है आपको डॉक्टर नसिंग ओपिसर परामेडिकर और अलग-अलग प्रोफेशन में देखने को मिलेंगे और इस रेड आर्मी की जो है फ्यूचर मोटिवेशन आप सभी फ्यूचर नसिंग ओपिसर आप सब का शुक्रिया अब मैं और स्पेशली आपका सुक्रिया इसलिए अदा करना चाहता हूँ आपने जो ये एंड किया हमेशा हर क्लास के एंड बहुत खुबसूरत होता है आज तो आपने ये प्यार भरी बाला एक खुबसूरत वाइट टी-शिर्ट सब के लिए और ब्रैट का वोगल और पूरी non-teaching team के लिए t-shirt और ये जो एक एक सम्मान दिया उसके लिए आपका सुक्रिया और गुटेट के लिए हम आपका सुक्रिया इस चुनावी मौसम के अंदर पीछे देखू अच्छा अबने बाप लाइब में पीछे देखना ही नहीं है चुनावी मौसम के अंदर ये बड़ी सी माला देखके न मुझे मोदीजी जैसे फीलिंग आ रही है और अब्दुलकलाम सर ने कहा था कि बेस्ट टैलेंट आर फाउंद बैक बेंच जब क्लास्रूम और हमारे क्लास्रूम के बच्चों ने इसको प्रूब कर दिया तो थैंक यू सो मच आज आप सब लोगों ने मिलके फूरे जैन्जी परिवार के लिए जिस तरीके से नॉन टीचिंग टीचिंग टीम के लिए छोटी-छोटी क्रियेटिव गिप्ट दी है ना वो सब हमारे दिल के बहुत करीब है जो हुआ होने तो यह सब चुल्पुल पांडे बने वे हैं ना उनको इग्नोर करो सो हम इस बैटरीन एनर्जी के साथ नॉर्ट सेट के लिए जा रहे है और हम सब की दुआएं आप लोगों के लिए हैं कि एक्जाम में जो भी क्वेशन आएगा आपका सुपर कम्प्यूटर वाला चिप उसको रीड करेगा तुरण प्रोसेस करेगा और सही रिस्पोंस दे देगा तो आप लोगों को बहुत बहुत शुप कामना है और हर प्रोग्राम एक गैदरिंग और सेलिबरेशन बन जाता है अपने यहां पर कि अपने संसकार वेल्यू बेस्ट एजुकेशन को दिखाता है और हम सब बहुत अच्छा मैसूस करते हैं कि हमारे जो डायरेक्ट और इंडायरेक्ट एफर्ट से उसको आप लोग साकार कर देते हो वापस हमें स्पेशल फील करवा देते हो तो हम और चार्जड अप हो गए हैं अभी मेंस के लिए अचीवर बैच प्लान करेंगे जल्दी ही और आप लोगों को अभी दो दिन अपने बैतरीन रिविजन के लिए लगाने और 14 को बहुत गुट न्यूज के साथ आप वापस आओगे एक्जाम सेंटर से ऐसी मेरी काम प्रिपरेशन और रिफ्रेश होने के डेज होंगे और फिप्टीन को थ्री ओक्लॉक को फिर से क्लास होगी इनकेस आप सेंटर से दूर हो तो कोई नहीं एड़स करेंगे लोग आपको मिस्स करेंगे नौर्टेट बैच के लिए बता रहा हूं मैं यह सिरफ नौर्टेट ब अब मैं आपको अपनी तरफ से शुब कामना ही देता हूं स्टेज बे काफी डिस्ट्रबेंसे जे तो मैं चाहूंगा कि आप लोगों को अली सर दो शक्त का है अली सर प्लीज कि एक बाख नी सर की क्लास है एक्चुली अपनी परंपरा रही है प्लीज बच्छो लिसन केरफुली अपनी परंपरा रही है जो टीचर इस मिशन में जो कॉंट्रिब्यूट करें उनके जैन सी परिवार एक लव ओफ टोकन देता है हनुमान सर का पेंडिंग था तो फर्स्ट वी केन अप्रिशेट हनुमान सर बच्छो गेस करो बच्छो गेस करो बच्छो प्रॉब्या प्रॉब्या है अपको अश्या करो आप्स्या वह प्रॉब्या क्या तो नावाई रिक्वेस्ट अली सर्ट इवरीवन आज के सांदार समापन समारो जो हमारी बारा गंटे की क्लास बारा दिन चलिए उसके लिए आप सब को हर्दिक बदाई और सुपामना है और मोटिवेशन की आप लोगों को जरूरत नहीं है बस फाइनल अटेम्ट की बारी है आप लोग कैसे कर पाते हो उसके लिए हम तेरा तारीक को आपको और अच्छे से एक बार वीडियो जैन सी इन सिंग के उपर पेपर कैसे कंड़ेक्ट करना उसके बारे में बात करेंगे और बहुत अच्छे से आप पेपर कंड़ेक्ट करोगे ऐसी हमें उम्मीद है क्योंकि हम लोगों ने मिलके बहुत अच्छी मेहनत की है अगर हमने मेहनत अच्छी की है तो ऑन-लाइन वाले तो बहुत ज़्यादा हम मोटिवेटेड है और आफ-लाइन और ऑन-लाइन दोनों का बहुत अच्छा कॉम्बो बेढ़ेगा और बहुत सारे हैं से जैसे आपका जेंटर कहीं किसी का अपने इस जगह पर है किसी का बाहर है तो नए दोस्त भी मिलेंगे आपको जैन सी तो एक अलग तरीके का आपको एक महौल एक अपना पन लगेगा जिससे आपको लगेगा कि हाँ जैसे अब नौरा तरह चल रहा है अब कुछ लोग को फास्ट करते होंगे क्योंकि हाँ यह होता है पैं सुनो जब कोई भी फेस्टिवल होता है न तो फेस्टिवल से हम गौड से मांगते हैं कि गौड हमें यह देना तो गौड हमारी जरूर जो जायज तमन्ना होता वो पूरी करता है वैसे ही आज जैसे मैं Eid celebrate करके आया हूँ तो Eid का जो ये तिवार होता है ये हमारे साल का सबसे important day होता है इसमें क्या होता है कि 30 दिन रोजे चलते हैं और उसके बाद में आप जो भी दूआ मांगते हो वो 100% पूरी होती है ऐसा माना जाता है जिदनी भी आप मांगते हो तो मैं आपके लिए एक बात बोलता हूँ आप सब लोगों के लिए कि तू जो भी दूआ मांगे जब भी दूआ मांगे मेरा रभ तुझे वो अता करे मेरा रभ तुझे वो अता करे कि तेरे हाथ उटे बाद में उससे पहले रब तुझे वो अता करें तैंक यू सब्सक्राइब देन नाओ आई रिक्वेस्टेड रस्पेक्टेड स्री राम सर् मैं क्या गुलाब जामन तरफ नजर थी उदर तो मैं ध्यान नहीं दिया कि मेरा नाम अचनक से आने वाला था तो लगातार 11 दिन के संगर्स और 12-12 गंटे 12-12 गंटे की मेहनत के बाद आज फाइनली इतने अच्छे ये वेलकम प्रोग्रम ये वो धन्यवाद प्रोग्रम जो भी उसके लिए दन्यवाद सबका बहुत अच्छा बच्चों ने भी ऐसा initiative लेते हैं कि टीचर हमारे लिए कुछ कर रहा है तो student भी हमसे वापस हमें return देने के लिए कोशिस कर रहे हैं ये बहुत अच्छी सोच है अच्छी बात है ऐसा करना चाहिए तो इसी सोच को आगे बढ़ाता हुए जॉब लगता ही पहली salary मेरे account में डाल देना नहीं चाहिए वैसे मजाग कर रहा हूँ वैसे तुम दोगे भी नहीं है ना तो तैयारी सबकी बहुत अच्छी हो गई तुमने सब कुछ पढ़ रखा है एक्जाम में जाने से कोई घबराने की जरूरत नहीं है लोग बहुत मिलेंगे तुने अच्छा वो पढ़ लिया क्या कैसे पढ़ लिया कोई मतलब नहीं उनसे कल जैसे तुमको बताया ही था कि इधर उदर लोग जो बताये कि हम भाई बस हमारा हो रखा है तो तुम्हारे सारे ब्रमास्तर तीर धनुषबान सब लोड है एक दम अफ लोड़ेड हो फुली बस टार्गेट पे लगाना है ना वो एक्जाम में चुवा पकड़के उसका क्लिक सई जगे करना है चुवा मतलब समझ रहे माउस कम्पुटर का वे तो वो सई जगे क्लिक करना है और उसको बार-बार नहीं दबाना है ना चुवा कि फूँच अगर बार-बार दबाओगे तो गड़बड होती है इसलिए फर्स्ट क्लिक माइड माया वहीं क्लिक करना है अधरवाइज इदर उदर नहीं और आराम से रिलेक्स होके एक्जाम देना जैसे अली सर ने बताया आपको कि थर्टिन तारीक को और बता दिया जाएगा इनर सिंग पर वीडियो अफ्लोड करके कि कैसे अटेम्ट करने है क्विश्टन तो आराम से रिलेक्स होके दीजिए सब एक्जाम पढ़ाई बहुत अच्छी हो गई है अब ज्यादा कुछ कवर करने की कोशिश मत करना कि मेरा वो रह गया वो पढ़ लेती हूं या लेता हूं ऐसा होगा नहीं है वह ना एंजाइटी बढ़ जाती है टाइम जब पास में आता है तो तो रिलेक्स रखे जो इंपोर्टेंट टोफिक है उसका रिवाइज कर सकते हो उतना कर लो बाकि पढ़ लिए हो अब सब तो फुली लोडेड हो जगे नहीं है और इसका ख्याल रखे माइंड में कोई खराब करने वाली चीज ना डाले कोई खराब कर रहा तो उसको बोल दो कि चवदा तारीक के बाद देखेंगे है ना तो तब तक होल्ड रखो और पढ़ते रहो और पढ़ते रहो अलड़ा बैस थैंक यू सो मच तो नेक्स रखेस्ट रखेस्ट तो आर्शी कुमाव सर्थ थैंक यू थैंक यू थैंक अर्में यह सो बोलना भी गुट इवनिंग वन्स अगें सो बिल्कुल सर्ण ने बताया लास्ट 11 डेस से जो हम प्रिपेशन कर रहे हैं तैयारी कर रहे हैं और बिल्कुल आपका जो होसला है वो आसमान से भी उपर है अभी नौर्ट सिट तो क्या आईए सारेस का एक्जाम भी रखते तो वो भी आप कर लोगे अब तो ऐसा आपका होसला है बिल्कुल हम भी कर रहे थे तो आप करेंगे बिल्कुल बिचे से सो एक्जाम की बात करें बिल्कुल तैयारी आप लोगोंने पर्फेक्ट कर ली अभी सबसे इंपोडेंट जो है स्टेडी आप लोगोंने करी है बस स्ट्रेस को कंट्रोल करना है अभी और अपने आपको ये मान के रखना है कि आप नर्शिंग ओपिसर बन गए है सब अपने अंदर ये सोच के रखो कि आप नर्शिंग ओपिसर बन गए हो क्योंकि जो हम सोच लेते हैं आदा तो वहीं पर खतम हो जाता है फिर आदा बच्चा है जो एक्जाम में जाके हम कंप्लीट करनेंगे और बहुत फेमस दो लाइन भी है कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है अरे जीत तब होती है जब हान लिया जाता है तो बिल्कुल आप मन में ठान लो कि आप नर्शिंग ओपिसर बन गए और एक्जाम में वो आदा एंसाइटी स्ट्रेस सब पहले ही खतम हो जाएगा और जब आपस आओगे तो बिल्कुल चेरे पे वो गुलाब की तरह बिल्कुल खुला हुआ आपका चेरा टमाटर की तरह लालाल होगा और वो वेनकोमाइसिन आपको याद जरूर आएगा वहाँ पे है तो बिल्कुल बेना किसी स्ट्रेस के दो दिन रेलेक्स होके जो इंपोर्डेंट पॉइंट्स आपने लिखे उनको रिवाइस करना है और 14 को अपने एक्जाम में 100% अपना अफ़र्ट्स पूट करना है और बिल्कुल रिजल्ट की परवा नहीं करनी रिजल्ट बिल्कुल अच्छा होगा क्योंकि हम JINC में हैं और रिजल्ट घराब होने वाला बिल्कुल नहीं है तो no worry about the result हम बिल्कुल आपके लिए तयार है अच्छीवर बेस के लिए आप सभी का स्वागत है अच्छीवर बेस टू के अंदर और हम यहीं पर उस क्लास को कंडेक्ट करेंगे आप सभी के लिए तो विस्यू वन्स अगें गुट लग पूर अपकमिंग नोट सेट एक्जाम थाइंक यू थाइंक यू नाओ आप सभी का तहे दिल से सुक्रिया हार्टली ठैंक्स तू आल कि इतना अच्छा प्रावडली फिल यह जो पूरी 11 दिनों की ठिकान है ना यह 5 मिनिट में उतर गई हम सब की और सबसे पहले सेलेक्शन तो अपना हो गई शौर है वो तो हो गया नहीं होगा शौर होगा लेकिन सेलेक्शन से पहले अगर आप JNC आए हो तो आपको कई चीजे उसमें सीखने की जुरूत है मैं सोचता हूँ अगर आप JNC आए हो तो वो चीजे आपके अंदर आए सबसे पहला सरलता क्या नहीं चीए? सरलता, सहजता और एक Humanity मानाउता अगर ये तीनों चीज आपके अंदर है ये तीनों चीज आपके अंदर है तो एक अच्छे गोड डारेक्शन के लिए और जिस चीज के लिए आप यहाँ पर आए हो गोड अला मतलब जो भी आप कामना कर रहे हो बगवान इश्वर उसको 100% आपको देगा लेकिन ये नहीं कि आप किसी के परती नेगटिव पॉइंट लेके बेथे हो ठीक है तू बाहर मिल देखता हूं मैं क्या करता हूं एक नेगटिव थोट उन चीजों को अवईट करो अपने लक्षे के परती तब जाके क्या मिलेगी सफलता जो अंदर का अपना जो क्या होता है एक अंदर का क्या होता है अंदर का जो इंसान होता है उसको छिपाना है बिल्कुल हाइट करना है जब तक अपनी सफलता अपने को ना मिले बिल्कुल सरल रहना है कूल रहना है क 063 के लिए, thanks to all, thank you, बिल्कुल दो सब्द आप सभी के लिए, कि हसकर जीना दस्तूर है जिन्दगी का, और बस एक यही किसा मसूर है जिन्दगी का, और बीते हुए पल कभी लौट के नहीं आते, बस एक यही सबसे बड़ा कसूर है जिन्दगी का, और जिन्दगी के हर पल को खुसी से बिताओ, और रोने का टाइम कहां सदा मुस्कुराओ, चाहे यह दुनिया कहे आपको, चाहे यह दुनिया कहे आपको, आवारा पागल दिवाना, बस एक बात याद रखना, यह जिन्दगी ना मिलेगी आपको दो बारा, तो, थैंकिस तो ओल, बांस अगें, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, शुक्रिया, सर्मसर, बुलंद, आवाज कि धनी, नाव रिकुस्टेट करन्ट चूदरी, सर्व, बुड विनिंग सभी को, तो आप सभी को ओल्टा बेस्ट एक्जाम के लिए और इतना मान समान करा, आज नेतावड़ी फिलिंग आ रही है, वैसे मैं काफी दिना से आपको चुनाओं के बारे में पढ़ा रहा था, लोकसभा के बारे में, फाइनली आज हम जीती गए, तो सबसे पहले सभी टीचरों ने आपके लिए भूत मेहनत करी, बारा-बारा घंटे पढ़ाए, सभी टीचरों ने एक होके आपके लिए भूत मेहनत करी, और आपको भी पता संक्टन में सक्ती होती है, और अर्मान सर ने एक दो दिन पहले एक रील लगा रखी थी, खेर आपके पास तो टाइम ही नहीं था रील देखने का, लेकिन मैंने देखी थी, उसमें एक मैस की इक्वेशन बता रहे थी, एक का स्कॉर प्लस बी का स्कॉर, या तो ये कर लो, या पर ए प्लस बी को जोड के स्कॉर कर लो, तो यही पूरी टीम ने आपके लिए काम करा है एक का स्कॉर प्लस बी का स्कॉर का मतलब जान रहो एक का भी स्कॉर करो फिर बी का स्कॉर करो फिर जोड़ो जैसे एक का स्कॉर मतलब आपने च्यार का स्कॉर करा तो अनमान सर कोई इस्टेटस लगाते हैं, तो मैं उसको बड़ी गहराई से देखता हूँ, मैंने खेर दो बार देखा तब मेरे को बात समझ आई थी, मैंने सोचा अनमान सर ने इतनी मेनत के साथ लगई आया तो कुछ बहुत अच्छी चीज लगई होगी, तो इसलिए अनम मैंसे कुछ बच्चे नहीं आये थे, उनको ऐसे लगा था कि हमारे बहुत बड़ा एक सब्जेक्ट है, रिजिनिंग मैजी के, क्योंकि नर्सिंग के सब्जेक्ट सबसे बड़ा सब्जेक्ट मेरे पास ही था, और क्योंकि मैं परी किलियर कराऊंगा, तभी तो आप मेंस मे मिलेंगे कभी, तो परी तक पहुचाने में थोड़ा मेरा सयोग होता है, और सबसे बड़ा सब्जेक्ट था, उसको मैंने आपके लिए आसान बढ़ने के पूरे प्रियास करे, और पूरे भारत के विदेश के मैंने बर्मन कराए, बाकि जाने के आपके पास में टाइम नह जानते नहीं हो, अब आप जानने लगें, तो अब आपको दो दिन तक सांती से जिन्दी की जीनी है, लड़ाई दंगे कुछ भी नहीं करने, कोई लड़ाई हो भी करेए, मना ना करना, ये दो दिन बाद करना आप, जो भी है, एक अच्छी सांत दिमाग सापको एक्जाम देना, अब आपको कोई करन्ट के अपयर या किसी अपयर की तरब आपको दियान नहीं देना है, कुछ भी आपको पढ़ के नहीं जाना, जो आपको जितना पढ़ा दिया, वह बहुत है, अब सांती से आपको एक्जाम दे के जाना, जो आपको पढ़ या उन्हीं में से ची और पिछले ग्यारा दिनों तक आपारा बारा गंटे एक जगे पर पढ़ते रहें और सभी टीचरों ने आपके लिए मैनत करी तो सभी टीचरों को मेरित और आपकी सब की तरफ से सुब कामना ही बगवान इनको इसी परकार स्वस्त रखे तंदुरस्त रखे ताकि आगे भी है ऐसे बढ़ात रही है थैंक यू बचों को अगया है इस मिशन में कॉंट्रिब्यूट करने वाले उन सभी युद्दाओं को जो है आपकी तरफ से समान दिया जा रहा है मैं दिने जी गोईल साब से रिक्विस्ट करूंगा फ्लीज आएं मैं मुक्ता मैं से इतको स्कुणगा फ्लीज आए लीला भजे खेंगा करूँ मीरे, सब्सक्राइब कर में बाद निद्यू करें, बत् divorce कुर्वादak, कि पार विडूर कारें। निद्यूब बेफेकराण बॢदह, वा पनगेति पार रामजी बिद्यूकिंथ एन्ड काना राम जी प्लीज आए जी तू शर्वन प्रेम देन द्याल जी कि अपर है जा कोई नहीं कि एक शांदर कोशिस आप सभी future nursing officers की तरफ से और यही होता है कि एक दूसरे को सम्मान देना जिंदगी में आगे बढ़ने के एक नया रास्ता तैक करने में वदद मिलती है तो अब फाइनली नॉर्सेट एस्पिरेंट जो 14 अपरेल को नॉर्सेट 06 का एक्जाम देने जा रहे हैं अब सभी को best of luck अब आप अपने आपको रिलेक्स रखेगा बहुत अच्छा आपने पड़ा है नेक्स्ट टू डे अपने आपको रिलेक्स रखने के लिए आप ज्यादा किसी से बात ना करो कोई आपको स्टिमूलेट कर रहा है तो सौरी बोल दिजेगा और ये नेक्स 48 आर्स का टाइम बहुत इंपोर्टेंट आपके लिए माइंड को स्टिर रखें डाइवर्ट ना होने दें और इसे कई एक्टिविट आपको डाइवर्ट करने की कोसिस करेगी स्बेशली जब आप सेंटर की तरफ निकलेंगे तो हो सकते आपके साथ टेंपो में, ट्रेइन में, बस में, बड़ी-बड़ी बुक के साथ पढ़ते वे कई बच्चे आपको दिखें तो गबराना मत सेंटर पे पहुंचोगे तो आप पर भी बड़ी-बड़ी बुक के साथ बच्चे आपको बैठे वे दिखेंगे गवराना मत सेंटर में जैसे एंटर करोगे, कम्प्यूटर डेस्ट आपके सामने उपन होगा आपको अच्छे से पता है कि 100 MCQ है, 90 मिनट का आपके पास टाइम है और स्पेशल इंस्टेक्शन जो है, 18 मिनट में आपको 20 MCQ करने बार-बार ये खुद से उम्मीद ना करेगी, मैं बाद में देख लूँगा क्योंकि इस बार बाद में देखने का मौका बिलकुल नहीं है शुरुआत आपकी होगी पहला MCQ, दूसरा MCQ, तीसरा MCQ दिए आपको नहीं आए गबराना मत जब आपकी शुरुआत हो जाएकी तो धीर दिर आपका जो चिप, मैमोरी कार्ड है, जैन सी वाला वो सब रिकॉल करना शुरू कर देगा और प्राउडली इस 120 घंटे की मेहनत को प्री क्रैक करके अब ये टीचर को समर्पित करे अब कल 12, 13 और 14 तिन दिन नौर्सेट बैच कर लिव रहेगा आप अपने सेंटर जा है, वहाँ यथावत पहुचें, टाइम से निकलें, ऊवर कॉन्फिडेंट ना हो और इस्पेशली आप जब पेपर सॉल कर रहे होंगे, तो पास वाले कंप्यूटर पे 30 मिनट में पेपर करके बैटने वाले बच्चे भी होंगे, पचास मिनट में पेपर खतम करके बोले, इस पेपर का तो क्या, मुझे तो सब आता है, हमेशा खुद पे वरोसा रखना, और इनका भी सम्मान आपकी तरफ से, आए, अभी सोग जी को एक नई जिम्मेंदारी के साथ स्कूल में पोस्टिंग दी हुई है, कुछ दिनों के लिए, फिर भी आपका प्यार इतना है इनके लिए, तो ये वहाँ से आपको best of luck कहने आए, तो असोग जी तरफ से भी आपको best of luck है, ओकी को लाँ, प्रिश करें, इस्पेशली दक्षा जो कह रहे थे कि सर मुझे जाना है, मैं करनी पाऊंगी, दक्षा आप इसी नॉर्सेट में बहुत अच्छा करके आने वाले, आना, और ये रियली लव यू और प्राउड अफ यू कि आप जिस स्टुडेंट जैन सी परिवार में है, आना, दन कीप हाड वर्क, टेक केर व यूर्सेल्फ, अब आपका परिवार जो है बढ़ गया है, जिमेदारियां बढ़ गई है, एक परिवार होता माम बाप का, दूसरा ससुराल और तीसरा आप का जैन सी परिवार, अना, अन्द वी आल लव यू, यू विल टेक कर यूर्सेल्फ, यू नू दू यूर बेस्ट, जल्दी ही परी के बाद फिर मुलाकात होगी चिंता नहीं करें, अन्द वी स्टॉंग, और कभी-कभी खुदा जो एक लिमिटेड टाइम देता, उसमें अच्छा करना होता है, अन्द वी सेलेक्ट हो कि आपको आना है, आना, दक्षा बेसिकली गुजरात, एमदबाद से हैं, जाम नगर से, और मैं बताना चाहूंगा, अल्मूस बच्छी एकजाम देने चले गए हैं, महारास्था से कौन-कौन है, महारास्था, मध्यपर्दीश, उत्रपर्दीश, हिमाचल, हिमाचल, दन, चत्तिसगड, गुजरात, तभी तो हम कहते हैं, JNC Mini India है, है ना, हर राज्य के बच्चे, JNC परिवार का इसा है, अगें, थांक्यू एवरी माच्छ, और लव यॉ अल, आ, किसी को कुछ बोल ला है, तो जरूर आये, मन में ना रखें, प्लीज, एनिवान, if you want to say something, you are most welcome, गुडविनिंग, आज नहीं लगता है कि नाम बताने के दरुवते हैं, क्यूमें कल ही आया था, और मेरे जाते, सर्थे एक बात कही थी, कि आज, जितेंदर ने अली सर की कमी पूरी कर दी, तो मैं इस बात पर कहना चाहूंगा, कि अली सर की कमी में, तो क्या, कोई भी पूरा ने कर सकता, क्योंकि, अली सर जो अपने आप में, एक प्रस्नल टी है, वो कोई भी नहीं हो सकता दूसरा और हमारे जयाइंसी के जितने भी टीचर है उनके सा कोई बन भी नहीं सकता और जो इस्टुडेंट लाइफ होती है वो एक बीच की तरह होती है क्योंकि बीच को अगर सही जगों रोपन कर दिया जाए तो खिल के एक बड़ा सा पेड़ बन जाता है फिर उस पेड़ को कोई ला नहीं सकता है और जो हमारे टीचर है वो वही काम करते हैं कि उस बीच को एक पानी देते हैं और अच्छे से मतलब उसका रोपन करके फिर वो रोपित हो जाता है वो बेच तो इसलिए हम आज जो के सारी और कहता है कि हम जाइंसी से पढ़कर आये हुए है जो किसी से अपनों में जान होती है सपनों में जान होती है पंग भर बनाने से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है थैंक यो सर आपने बहुत अच्छा पड़ाया पड़ाया तो सही पर चीवन में भी सब कुछ सिखाया कि कैसे आगे बढ़ना है कबीर जी ने गुरु जी के लिए कहा है कि गुरु गोविंद दोनों खड़े किसी को लागू उपाई बलियारी गुरु आपकी गोविंद दियो बताए चार लाइन है जब तक सफल ना हो और जब तक लक्षे ना प्राप्त हो तब तक हम नहीं रुकेंगे बुप अप्राइन से तब शब तक हम नहीं रुकेंगे आपकी बुप उपार लख दो किष़्ड को तो पता होगा आपकी नहीं जब पता होगा कि मतलब मैं किस कंडिशन पे थी किस कंडिशन पे यहां पहुंची हूँ, लेकिन मतलब जब मैं सर से लेके गई कि शायद मुझे जाना पड़ेगा, तो उनका एक मन पीजे एंडिगेड में रहके, उनका बॉन्न मेरो ट्रांस्प्लांट हुआ है, तो सबसे पहले कीमो थेरपी हुई, मेरे हर्स्वेंड है, तो उनको AML बलड कैंसर और शादी के six-month-बादी वो डाइगनोज हो गया था, तो जब मैं जयाइन्सी में थी तब बलड कैंसर डायगनोज होओ और मैं इस बेंच पर बैठ इठी थी और मैंने इस ही बेंच पर सर को रिपोर्ट बिताई थी कि सर ऐसे ऐसे हो गया, तो सर ने मुझे यही पताया थ सब शाहिए सर को पता लगे था कि ब्लेड का इंसर आ लेकिं सर ने मुझे नहीं बताया था सर ने बोला मुल्टिपल इंफेक्शन है किसी हॉस्पिटल में दिखा कि लाओ सर ने बहुत अच्छी वात उससे बढ़िया नहीं पुछ इसकता मुझे आज भी यादर समय नंबर दिया था मुझे बहुत मुश्क्री से काड बनता और यह मेरे से बैटर कोई नहीं जानता तो सर ने मुझे सर का नंबर दिया था उन्हें इतनी हल्प करी हमारी अव्मर्ज को अच्छी जोड़े थे वो जे आइंसी से पड़के गए थे तो उन्हेंने बहुत सारी हल परी जब उनको मैंने कॉल करी तो मैंने पीजी आइस से बाहर खड़के उनको कॉल करी कि मैं आसाइसर में को सर ने नंबर दिया भूल कोई बात निया पा जाओ ना किसी दे कि सर ऐसी बात है और मुझे जाना पड़ेगा सर ने मुझे लाइफ रूम क्लास्रूम तो दे दिया लेकिन जब मैं गर गई तो पीजिया में महीना रही तो मेरा हस्में बोड़ने लेगे कि तेरी पढ़ाई भुट फराव हो जाएगी तु चाहएगी तु चाहएगा मैंने तेरी पास है लाइफ रूम क्लास्रूम तो यहां से तो देख लेगी लेकिन जो तेरा हुने रहे जो तेला होसला आए न वह वहां जाके बढ़ेगा यहां पे नहीं बढ़ेगा तो थांकियो सर इतना प्यार देने के लिए और यहां पहुंचीओ बहुत बड़ी बात है इ लिटरली वो डॉक्तर को जब स्टाफ नसी डॉक्तर आते थे ना तो वो पहले उनको बता रहे थे थे दोक्तर बोलते तुम सीख्टे गाहों से हो तो मैं आजसी कमावर सेर के उनको कलास दिखाया करती थी कि देखो यह होता है उनको में गुगल सेच नहीं करने दिया है पांड़ में इसर के बेंचे कुछती सबदीया के क्या हपता है।। अम्हार सेफ्टीर में पूसितपियो होग है हुग से निकार कैन्सर में देखिती है। उनके ब्लड काइंसर में ओयड वोद्ध कर से निंदिमें स्टोरिस आते थे अशोक सिर तो वो उसको देखके बहुत पोजिटिटिव करते थे तो उनको वहां से हमल लेकर मुझे यहां तक भेजना शायर मेरे लिए बहुत बड़ी बाता है और थांक यू सो मैं सर थांक यू सर नर्बस फिल हो रही है गलती होगी तो माप कर दीजेगा ना सर हमारे तरफ से आपके लिए छोटी से गीत है अच्छे हैं भाग हमारे जो आप यहां है पधारे खिल उठी ये बगिया दिल की प्रांगन में आपका स्वागत है कीतन मन से स्वागत है नन्ने नन्ने फूलों से सुन्दर हार बनाए हैं भाव बरे पुसपो से स्रता गुछ सजाए हैं सिविकार हार कर लेना आसी से हमें दे देना जो खता हुई हो हमसे तो उसे माफ कर देना प्रांगन में आपका स्वागत है कीतन मन में से स्वागत है अंबर में जैसे चम के सूरज चांद सितारे है अत्ति आपके आने से दिखती वही नजारे थी जिसकी हमको प्रतीक्षा वो सुबदीन आउसर आया नैनों में चमक लाई जो दीदार आपका आया थैंक यू और बच्ची ने अपनी जो पीड़ा बताई मैं कहना चाहूंगा अर उसके बाद परिस्तितियां हर इंसान के साथ आती है अब जैन सी परिवार का हिस्सा हो और हम ट्राई करते हैं अपना बेस्ट करने की बागी उपर वाला हमेशा महरबान होता है तो मैं उस बच्चे राजेंदर का भी शुक्रिय अदा करूँगा जिन्हों आपकी हेल्प की और आप मजबूत रहें आप जल्दी सफल होंगे और परिस्तितियों से जो लड़के आगे बढ़ता है वो ही तो सिकंदर कहलाता है ना बिलकुल है और हमेशा परिस्तिति से आप लड़ें और आपकी जरूर बहुत जल्दी जीत होगी बीस्तों आप लिए बहुत इंपर्टेंट और जो नॉटसेट करेंगा जो आने वाले नॉटसेट करेंगे आप लोगों को बहुत है तो बुलाने चाहेंगे सबसे पहले आप लोग सबसे पहले आप लुग सरबादे घंडे तिर पादे घंडे सर तिर पादे घंडे सर अबी सेख जी प्लीश कांवान दस्टिश प्लीश कम डाउन, कम डाउन, कम डाउन, कम डाउन जैसे कि आप लोगों ने देखा हम लोगों ने सबसे पहले बहुत बड़ी माला लगबग 10 फिट की माला थी लगबग 10 फिट की माला थी हम लोगों ने सर को लगाया था और उस माले का बस एक ही मोटो था कि यूनिटी एक स्टेंथ होती है जिसको एक साथ अगर रखा जाए अगर सभी टीचर एक साथ रहेंगे तो कोई ब्रेकडाउन नहीं कर सकता है तो हम लोग ने जो माला बनाया था उसका बस एक ही मोटो था कि यतने भी जिए एंसी के फेकल्टी है वो सब एक यूनिटी में रहें ताकि बाहर जितने भी लोग आए वो कभी ब्रेकडाउन ना कर पाएं और जैसे अब जितने फेकल्टी है जो हाड़वर करते हैं उनको स अब प्रोग्राम करेंगे कि सिर्फ 20 मिनट और उस से अब लोगों को हर्मोन सीगरीट होता है है एक होर्मोन और है पी हर्मोन के बारे में हम लोग से अच्छा बेहतर कोई और नहीं जान सकता है अगा आई समय का मवावव है जल्दी खतम करेंगे हम लोग कि आप समों कि मुस्क्राइट काफी है शांदार एंड वी ओल और फ्रॉम बिहार क्योंकि मुझे लगता कि कोई बियार के भी सर इधर लोग बहुत हैं आप बियार को भूल जाते हैं हम लोग इंतजार कर रहे हैं सर बियार कम बोलेंगे बियार कर दोसक्ते हैं लेकिन लाजवाब रखते हैं कि आधिते अलग है हमारे दुनिया वालों से कम दोस्त रखते हैं लेकिन लाजवाब रखते हैं बेशक हमारी माला छोटी हो मगर उसमें सारे फूल गुलाब रखते हैं हमारे टीचर्स का इतना करवा है कि हम सब के बारें बोल नहीं पाते हैं जैसे मैं तो रिजनी के सुपड़े साफ करने वाले हमारे माणिये करन सर कहते हैं कि लगा दो आग पानी में चवानी उसी को कहते हैं जो एक ही दिन में पुरा मैं तो रिजनी के सुपड़े साफ करते करन सर उसी को कहते हैं हमारे यूथ आइकन सबके चाहेते हैं अली सर आज के जड़ में एक बात बता दूंँ आप लोगों को कि सबसे ज़्यादा इंडिया में फैन हमारे अली सर के अभी हम प्रूब कर देंगे कर देखिए अभी ट्रेंडिंग में कौन सा कोर से भी एसी नर्सिंग और नर्सिंग बहesten अचिअदा ट्रेंडिंग में कॉन स एए तो लिटवसर में और जयाइनसी में सबसे ज्यादा चाहने वाले लोग किसके हैं से अरीश के जिस और चाहिए उस और मोड़ी सभते कहते हैं कि तलुआरों के साहिब पर इतिहाँ समारा बनता है जिस और जमाने चलती है उस और जमाना चलता है कि जैसे जब शर्र अली nel कलास लह रहे इनके गला बहुत खराब था और हमारे मन्या अनुसर का भी एक बार गला में बहुत ज़्यादा प्रब्लम था फिर भी कलास ले रहे और एक बात सोचिए सर इतनी कम उम्र में इतना बड़ा नाम कमा लेते हैं सिर्फ पैसों की बात नहीं है ये लोग चाहते हैं कि हमारा ग्रेट रादर देर लॉंग और ये सारे लोग सिक्षा के बतावलत खड़े वाले होने वाले लोग है लेकिन कहते है ना कि सिक्षा और शर्णी का दूदे जो पिये का होता हाड़ेगा इस स्टेट्मेंट इस गेवन भाई सिम्बल अपनावलेज बदी सत्व बिश्वरात ने डॉक्टर भी आरमेट कर अब को कि लंगा तेकन नवर से तेकी जोगती है दुनिया जुकाने वाला चाहिए अश्मा को जमी पर लाने वाला चाहिए ढुखती है जुनिया जुकाने वाला चाहिए आस्मा को जबी पे लाने वाला चाहिए बने अजिसे अब स्कुछ कुछ दे दिया हरे बाउन को चाहिए समकुछ एक कहते है कि तो है तो मुझे फिर और क्या चाहिए तो मुझे और और क्या चाहिए ना किसी की मदद ना दूआ चाहिए तो है तो मुझे फिर और क्या चाहिए तुझे भूल जाना जाना मुम्किन नहीं तुझे भूल जाना जाना मुम्किन नहीं, तेरी याद ना आए, ऐसा कोई दिन नहीं, तेरी याद ना आए, ऐसा कोई दिन नहीं, देखता रहता हूं मैं, बस तेरी कलासे, गरदूंगा यूँई, सारी चाम कलासे, तेरे ग्यान को पाना मेरा पागलपन है तेरे ही यादों में मेरी हर धरकन है जैसा कि अभी मैं मेक रो रही थी अगर आप लोग जब भी एक्जाम सिंटर में जाहिएगा फोटिंग कोई होने वाला है ना तो सबसे पहले तो अपने आपके ऊपर कॉन्फिडेंस होनी चाहिए ठीक है अब यह दस मिनट का जितना भी महोल है ना अगर थोड़ा सा भी मायूस होगी है आप लोग तो इस महोल को याद कर लिजेगा और उस वक जो हॉर्मोन सीग्रिट होगा है पी हर्मोन वह आप लोग तो टूटे हुए प्याले में सराब नहीं आता और इसके मरीज को कभी आराम नहीं आता यह सबी लोग ने सुना है और हर स्टेज में सबी लोग मतलब की प्यार मोहबत यह सब कुछ करते हैं लेकिन यह जो सर लोग है ना चाहिए जितने भी टीचर हैं इन लोगों को देख मतलब की पता ही नहीं चलता है और दो लाइने आप लोगों के लिए कि बर्फ को पानी बदलने में समय लगता है और किस्मत के लगे दर्वाजों में किस्मत के लगे दर्वाजों में जो लग जाता है ना जंग उसको कम हूने में समय लगता है और थाइंक्यू सर यह 20 मिनट आप लोगों को देने के लिए सही में इन्होंने बोला जैसे कि निगेटिवीटी से दुर रहना चाहिए तो हमें मतलब हमारी तरीफ करने वाले की कमी हो जाए तो कोई दिकत नहीं लेकिन जलने वालों की कमी नहीं वनी चाहिए कहते हैं कि जलत हो तो जलने तो पुझाना हमारा काम नहीं चला कर राक ना कर दू तो जैंसीन हमारा नाम नहीं और लास्ट में काना चाहते हैं कि बहारे मुस्कुराते हैं जब चमन में फूल किलते हैं और हम मुस्कुराते हैं जब ऐसे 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 लोग मिलते हैं थैंक्यू थैं thank you so much thank you